चलते हैं, बड़ा ही अच्छा और सुन्दर टॉपिक पड़ते हैं, कौन सा, वाइस शुरू करते हैं, कल जो है आपको इसके हैंडाउट मिल लेंगे वाइस के, साथ के साथ प्रैक्टिस करते हुए चलेंगे, don't worry, question tag आज ही कर लेना, कल डाउट बता दूँगा, डाउट हो होता है वाइस, वाइस क्या है, वाइस क्या होता है भाई, आवाज, वाइस होता है आवाज, और आवाज नीचे, है न, मेरी बास नों धान से, वाइस आवाज नहीं होता है, वाइस आवाज अलग होता है, जब ग्रामर में बात करते हैं तो वाइस होता है, क्या होता है, व वाद्ची है, जितना हमें ये समझ में नहीं आया था, उतना ये नहीं आ रहा है। वाद्ची लिखने से क्या समझ में आ गया? मैं? वाद्ची क्या होता है मैं आपको बताता हूँ मैंने board पर एक sentence लिखा board पर देखना जरा?, मैंने लिखा tom आगे कुछ लिखा होगा सेंटेस आगे लिखा होगा मुझे बता दो यह सेंटेस अक्टिव होगा या पैसिव होगा थोड़ी देर के लिए पांतरस मन मुझे देदो कोई कुछ नहीं लिखेगा पहले समझा रहा हूं फिर आपको पर समझाएगा तॉम को देखकर बताओ कि यह सेंटेस लिखा होगा यह सेंटेस अक्टिव हो सकता है या पैसिव हो सकता है दोनों सकते हैं राइट अगर मैंने लिखा हिम सेंटेस कुछ लिखा हुआ था बाद में लिखा हुआ था हिम बोलो अक्टिव है या पैसिव है कैसा है कैसे पता चल को देख कर यह नहीं कहा जा सकता कि sentence active है या यह noun था और यह क्या था pronoun तो noun, pronoun, conjunction, preposition, introduction इन सब को देख कर नहीं बता जा सकता कि sentence active है या किसे देख कर बता सकते हैं आप किसे देख कर बता सकते हैं आप वब को देख कर बता सकते हैं आप अगर किसी sentence में लिखा is going ना मुझे subject बताओ, ना मुझे object बताओ, सिर्व बताओ, सर ये, active है, बोलो ये सुनो, और अगर लिख दिया गया है, is beaten, is beaten, सर ये क्या है, passive है, किसी भी helping को आपके साथ third form का आना, passive हो भी सकता है और नहीं भी, लेकिन मैंने 10th में पढ़ाया था, इस हमार was word के साथ ing आता है, अगर ing आए third form आए तो पैसे भी होता है, डिडाय में के clear, ना subject देखकर sentence का पता चलता है, active है, और ना ही object को देखकर, देखकर पता चलता है तो किसको, verb को, डिडाय में के clear, तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि, जो voice है, जिसे हम watch कहते है, is a form of verb, बोलो, form of verb ही तो है, और हमें क क्या बताता है, पता आपको क्या बताता है ये, लिखा है, he is beaten every day, he is beaten every day, और एक लिखा he beats them every day, दो ने समझना, he is beaten every day और he beats them every day, ये passive है और ये active है, वो आपको देखकर बता सकते हैं, अगर मैं he or them हटा दूं फिर से, तो फिर कुछ ने पता चलेगा, पता चल रहा है तो किस से, वर्ब से, अब ये भी देख लो, he is beaten every day, इस sentence में जो subject हो कौन है, ये की वज़े से इजा रहा है न, अगर दे लिखा होता तो क्या आता, क्या आता, आ रहा था, आवाज निकाला कूर, उसमें डरने मली कौन से बात है, अगर दे होता तो क्या होता, यानि हम कह सकते हैं, ये क्या है, subject है लेकिन doar नहीं है, क्योंकि ये पीट नहीं रहा, पिट रहा है, मेरी बात सम्म्म्यारी है, इस sentence का subject active नहीं है, अगर active होता, तो काम को करताव, ये काम करता है, जो बंदा active होता, काम करता है, ये काम ही नहीं कर रहा है, तभी तो पैसे वे, इस वाले sentence में आ जाओ, रहें बुलो यह सोनो यह अट्व हैं दौर भाग कर काम को कर रहा है पीट रहा है आद इस तो और पीटेगा यह सोनो तो यह एक्टिव वहीज है और यह पल्वीज़ है देख कर पता चलता किसे वर्ब को दूसरी बात यानि वहार्ब की वह फॉम जो हमें यह बता-दे व्व से हम voice बोलते हैं, अभी definition board पर लिख दूँगा, फिर से बोलता हूँ क्या, वब की वो form जो हमें बताए कि हमारा subject active है या नहीं, active है या inactive है, active है या passive है, उसी form को बोलते हैं क्या, passive form, डिदा में के clear, और passive form की अगर बात करें, तो passive form का subject जो होता है, वो active नहीं, passive होता है, doer नहीं है, voice verb की form होती है, मैं voice लेकल पैसे फोड़ी लिखा लहाँ, क्या लिखा रहाँ, voice, voice verb की form होती है, वो active हो सकती है, वो passive हो सकती है, वो जानकारी ये भी देगी की subject ही क्या है, और वो जानकारी ये भी देगी की subject क्या नहीं है, is that clear, समझ आया, yes or no, इस definition को हम पहले लिखते हैं, लिकिन इजरा voice, voice is a form of verb that tells us, that tells us whether the subject is active or not, यह definition आप लिख लेंगे, समझने के बाद, सभी ने नोट कर लिया, वर्ब की वो form जो हमें बता दे कि हमारा subject actively participate कर रहा है या नहीं, उसे voice बोलते हैं, इसे clear, tense का दूसर नाम active होता है, tense में मैंने तुम्हें हर helping verb के साथ आने वाली main verb का chart बना कर दिया था, याद है कि इसके साथ कौनसी main verb आती है, वो किस situation के लिए था जब sentence active होता है, क्या होता है, अगर passive होगा, तो helping verb चाहे जो हो, main verb वोप की कौनसी form होगी, third form, क्या यह बात सबको sound में आ रही है, yes, no, right, आ रही है, मैं रफ कर दूँ, लिख लिए होगा, चलिए, आगे बढ़ते हैं, समझते हैं, मैं आपको active passive पहचानना भी चिखाऊंगा, क्या होता बता दिया, definition है, इससे कुछ पात, इससे पलने नहीं पड़ेगा, पैचानेंगे कैसे, कैसे पैचानेंगे कि कोई sentence active voice है या passive voice है, उसे भी देखते हैं, कैसे पहचानते हैं कि कोई sentence active voice है और कोई sentence passive voice, ठीक है, देखते हैं, active, वैसे आप active पैसिव कैसे पैचानते हो, किस चीज की मदद से पैचानते हो, है, वर्ब की मतद से पैचानते हो, question समझ पातों में क्या पूछ रहा हूँ, अभी जो लिखा है वह ही पूछ रहा हूँ, active passive को पैचानना है, तो हमारा ध्यान किस पर होना चाहिए, वर्ब की form पर, वर्ब की form पर, और बिना third form कोई passive नहीं होता, जब तक sentence में क्यान आए, वीथरी नाए, तुम केरलिस रहना, वो passive हो ही नहीं सकता, इस बात की गरंटी पूरी मेरी है, लेकिन अगर third form आ जाए, तो तुम यह मत कह देना है कि वो passive ही है, without third form, there is no passive wise, but every third form is not passive wise, क्यों? क्यूंकि बात जब अब active की करो गे, तो इसमें वर्ब की कोई भी form आ सकते है, first, second, third, ing, s और es, यहां कोई भी form आ सकती है, तो सर यह कोई बहुत बड़ा difference ठोड़ी है, भी third तो यहां भी आ गया, और third वहां भी आ गया, तो difference क्या है, वो मैं बताने जा रहा हूँ, form कोई भी हो, लेकिन उस action को perform करने वाला, उस verb को perform करने वाला, अगर doer उसके पहले है, तो फिर चाहिए first हो, second हो, third हो, ing हो, s औ, es हो, sentence कैसा होगा, active होगा, यही तो active में doer active होगा, is that clear, fine, अब जब हमारे पास V3 है, तो याद रखना, V3 को करने वाला doer, या तो उसके बाद होता है, और या तो होता ही नहीं है, उस situation को क्या बोलेंगे आप, passive wise, कोई परिशानी किसी को, yes or no, बिना third form कोई भी sentence क्या नहीं होगा, passive नहीं होगा, लेकिन third form के साथ दो बाते मैंने आपको बता ही, कि वो जो होगा, क्या, दूर, वया तो वब के, या तो नहीं होगा, क्या बात मरी समंद में आ रही है, yes or no, Vimal में ये बात समंझ में आ रही है Dيرoo हाँ अभी बात मैं लेंगे Preeti समंच में आ रही है Preeti नहीं कूई गल्टी होई आगे लिए बोत में बाइस भए में बाले में चल जाता है कोई भी नाम रो रहो कोई नो कुई होता है अब देखो मैं क्या बता रहूं आपको, जैसे मैंने sentence लिखा, मैंने कहा, he is a teacher, he is a teacher, sentence active है या passive, कैसा है, clear है, तुम do or or के चक्कर में बाद में पढ़ना, सबसे पहले चक्कर में पढ़ो किसके, v3 के, v3 को देखना सबसे पहले ज़रूरी होता है, अगर sentence में v3 नहीं है, फिर चाई do or हो या नहीं हो पैसे हो गई नहीं, और v3 है तब दूसरी बात चेक करना, क्योंकि v3 को पैसे नहीं बड़ा असान होता है, इसमें v3 है नहीं, मैं बोलूँगा active voice, कौनसा voice, बोलो मरी बात समझे आ रही है और नहीं आ रही है, right, अच्छा अगर मैंने कहा, he has broken a chair, ये देखो मिल गए v3, ये v3 है, लेकिन v3 के बाद chances बढ़ जाते हैं कि sentence passive हो, ये थोड़ी की होगा ही, अब आप देखोगे उसके पहले ये करने वाला लिखा है क्या, काम क्या हुआ है, टूटी है, किसने तोड़ी है, यानि ये तुवारा subject ही नहीं, अपे तू, doer भी है, कदाप ही चंदे ना रखे, okay, the subject is both a subject and a doer, so the formation wherein you are writing the subject and the doer right before the verb is your passive voice, so this is again, sorry, active voice, कुछ भी बुलवा लो आप से, this is active voice, ये हमारा क्या हो गया, active voice हो गया, एक और ग्जाम्पल देखते हैं, मैंने कहा, she was, she was invited this time, she was invited this time, उसे इस बार बुलाया गया, वह की third form दिख रही हैं अभी को, कौन सी third form है, invited, बस हमें ये देखना है, इसे करने वाला अगर इसके पहले है, तो active है, नई तो क्या है, passive है, invite करने का मतलब होता invite करना, ना की invite होना, निमंत्रण देना, ना की निमंत्रित होना, निमंत्रण समझते हैं आप, आमंत्रण, ये नहीं समझते हैं, बुट पर देखो, इसने invite किया या invite हुई इतना बताओ हुई है या किया है किया है किसको बुलाया इसने इसने she को ही बुला लिया she इतर आओ अरे she को ही तो बुलाया गया है she ने बुलाया नहीं she को यानि यह तुम्हारा sentence का subject तो है लेकें did I make it clear और doer जब कहीं दिया ही नहीं third form का तो मैं इसे क्या माल लोगा क्या यह बात समन में आई छोटी सी बात समन में आई सभी को पहचानना आ रहा है third form का doer अगर दिया हो उसके बाद या ना दिया हो तो sentence होता है passive voice form कोई भी हो अगर doer पहले दिया हो तो sentence होता है active voice और अगर third form ना हो तो हमेशे sentence कैसा रहेगा बिना third form के कैसा रहेगा active voice ही रहेगा क्या मेरी बासन में आई अगर मैंने कहा sit down sit down यह लिखा active है या passive sit कौन सी form है third form क्या होती इसकी seated अचा चोड़ो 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 एक मिनट एक मिनट cut the tree cut the tree cut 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 तीनों cut होते हैं यह कौन सा cut है पहला वाला है तीसरा वाला कभी कोई sentence V2 या V3 से शुरू हुआ है V1 से शुरू होता है तो लाग हो दिखने में एक जैसा हो लेकिन V1 होगा हमें कोई चीट नहीं कर सकता हमें हो शयार right क्योंकि a sentence may begin only with V1 no sentence begins with V2 or V3 इवन एक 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 रिज़ेंबल्स another form हाला कि दुसरी form से मिलता जुलता है दिखता है उसके जैसा लेकिन ना हमसे ना हो पाएगा वबकी कौनसी form इड़ा में के clear कौनसी form तो यार ये कौनसी form होगी छोड़ो ना second और third और ये V1 होगा अगर शुरुआत में आया है तो V1 होगा दिमाग लगानी की जुद नहीं है इसमें third form है कहीं तो ये भी active और ये भी active कितना आसान पढ़ा रहा हूँ मैं आपको समझ में आरा नहीं आरा अब ही बताता हूँ थोड़ी देर में ठीक है पैसान आ गया active passive अगर third form ना हो तो sentence active होगा third form में एक चीज़ और देख लेना है कि उसका doer कहा है clear कुछ लिखना इसमें क्या लिखना है इसमें अब देखो जो मैं बताने जा रहा हूँ आगे बहुत ध्यान से समझदा exam में हर बार ऐसा नहीं आता कि तुम active का passive बना दो passive का active बनाओ कई बार ऐसा आता है sentence में error, improvement और fill in the blank होते क्या जरूवत आप पढ़ी कि sentence का passive बनाना पड़ा जबकि मैं कह रहा था कि मैं अंग्रेजी पढ़ाता हूँ तो क्या जरूवत है यह बात ऐसे बोलने की कि अंग्रेजी मेरे द्वारा पढ़ा ही जाती है मैं खाना खा रहा हूँ क्या जरूवत है बोलने की खाना मेरे द्वारा खाया जा रहा है क्या जरूरत है इन सब चीजों को बोलने की मैं आपको बताऊंगा मैंने कहा कल दरवाजे तोड़ दिये गए उसे उठा लिया गया पुलिस बुलाई गई मुझे कुछ नहीं बताया गया चार लोगों की हत्या कर दी गई जंगल में कई पेल काट दिये गए यहां ग्रिजी बड़ी अच्छी पढ़ा ही जाती है और भी बढ़ा ही जाती है सामने दुकान में कपड़े बड़ अच्छे बिखते है यहां इक्प्टर इखाया जाता है क्या मेरी भास मने में आ रही है मैंने कहा मुझे तो बोलाया ही नहीं गया, कुछ बताया ही नहीं गया, फल बाट दिये गए, किताबे जब जब दी गई, क्वेश्चन पेपर बना दिये गए, एक्स्पिनेशन नहीं दिया गया, सैल भाट दी गई, अरे भाई इसमें करने वाले का तो मैं नाम ही नहीं ले कहीं ही जो मैं एक्जामपल बोल रहा हूं, इसमें डूर इस अपसेंट, दो रीजन से अपसेंट है, या तो डूर इंपर्टेंट नहीं है, और या तो पता ही नहीं है, मैंने कहा मेरी बाइक चोरी हो गई, बाइक, क्या, मेरी बाइक चोरी हो गई, मुझे पता होता, तो म मुझा के लेता नहीं मुझा नहीं पता किस ने चोरी कि क्या बोलूगा my bike was stolen तो भाई पैसिवाइज दो तरह से बनाया जाता है दो रीजन्स होते हैं बनाने के या तो डूर का पता ही नहीं होता और काम हो गया और या तो डूर का पता हो लेकि उतना important नहीं कि पता है दिद्ध कि व्ट्श्व काम हुआ मैने गा मात्वा गांधि की हत्या हो गई मात्मा गांधी की लोग हाजारों लोग मरते हैं डेली की बात है लेकि आज इक भर कामों तक इसलिए जीए क्योंकि कौन बरे यह important नहीं किसने मारा किसने मारा यह important नहीं है शारुक ने मारा, आमिर ने मारा, सलमान ने मारा, इंपोर्टेंट नहीं है, अमिताब ने मारा, किसी ने भी मारा, इंपोर्टेंट कौन है, मिस्टर गांधी मारे गए, हमारे लिए ये इंपोर्टेंट नहीं है, किसने मारा, आज बड़ी बात कि कौन मरे, तो सब्जेक्ट यानि डूर से ज्यादा इंपोर्टेंट कौन है, मेरे लिए इंपोर्टेंट है मेरी बाइक, आमिर चुरा ले, अमिताब चुराए, शारुक ले जाए, सलमान ले जाए, होंगे घर के, मैं तो रिपोर्ट लिखा हूँगा, मुझे उनके साथ सल्फी नहीं चेह, मुझे मेरी बाइक चेह, डिडाय में किखला, मेरे लिए इंपोर्टेंट वो नहीं मेरी क्या है, वाइक इंपोर्टेंट है, उस कंदिशन में पैसिव बनाया जाता है, प्रैक्टिकली समन में आ रहा है, आप मेंसे कुछ लोगों ने प पढ़ा होगा, तो बताया जाता है कि तीनों profit continuous का नहीं बनता कौन-कौन से profit continuous present profit continuous, past profit continuous और और एक होता है future continuous इनका नहीं बनता लेकिन यहाँ उनका भी बनेगा, यह समझने वाली बात है, सुनना ध्यान से, मैंने कहा चार दिनों से अंग्रेजी पढ़ाई जा रही है या चार दिनों से पैसिव वईज पढ़ाया जा रहा है सुन रहा हूं मैं क्या करहा हूं सुन कर टेंस बता सकते हो कौन सा है चार दिनों से पैसिव वईज पढ़ाया जा रहा है में वह तुझ्अ मुझशा कि काम रहा हैं यह कौन रहा है इस सेंटेंस को अगर ट्रांसलीट कर इंगलिश में बोला जाएगा तो पैसिमें ही बोला जा सकता है अब तुमि गया कि perfect continuous chances का passive नहीं बनता है तो बतला बेचारा यह वाग के हिंदी में रह जाएगा यह तर्थ हेगा कि मुझे अंग्रिजी में एक पर बोल कर बता दू ऐसा होगा इसे भी इंग्निश में बोला जाएगा कैसे बोला जाएगा वो मैं आपको बताऊंगा कैसे इस चीज को report करेंगे passive wise में कैसे लिखते हैं मैं आपको बताऊंगा यह इसका भी बनता है data में कि clear हम समझेंगे इस बात को बहुत अच्छी तरह में समझाना चाहता हूँ कि passive की जरूत क्या पड़ी अभी मैं आपको practically समझा रहा था अब मैं आपको technically समझाऊंगा ठीक है क्या समझाया जब doer का पता और यह doer object से important ना हो जादा important वो हो जो हुआ हो ना कि वो जो कर रहा हो मेरी बाद समझा रहा है कि कपड़े सुखा देना कमरे साफ हो जाने चाहिए मुझे नहीं मतलब कौन करेगा तुम करो तुम आपने शागिर्दों से कराऊ मुझे मतलब नहीं है मैं कलाऊंगा मुझे क्या चाहिए कमरे साफ चाहिए इड़ाय मैं की क्लिया रहा है doer does not matter for me you get anyone and everyone but get my job done that's what I want from you people right so when the action is more important than the doer we take the help of passive voice समझ आ रहा है अब तकुछ टेक्निकली कि पैसिव की जरूरत क्यों और कप पड़ती है पैचानना आ गया यह पैचानना आ गया प्रैक्टिकली बता दिया क्या जरूरत पड़ती है अब टेक्निकली बता रहा हूं ठीक है ध्यान से समझना ध्यान से समझेंगे एक वर्ब होती है transition कैसी होती है आपको पता transition verb ही होती जो कह लेती है clear? अगर transition wave के बाद क्या आ गया और object होता noun कभी भी उसका passive voice नहीं बनेगा कभी भी उसका passive voice नहीं बनेगा इस बात का ध्या अगर किसी वर्ब का object उसके बाद दिया हो तो उसका passive नहीं बनेगा दिक्कत तब आती है कि verb कैसी हो लेकिन उसके बाद क्या छूट गया, क्या मिस हुआ तो अब या तो तुम इस verb का object लिख दो correction के लिए क्या लिखो इसका और या तो हमने पढ़ाए कि इसके बाद क्या लिखते है और या तो हम उस condition में इसका क्या बनाते हैं? Passive voice मेरी बात समद में आ रहे है? नहीं समद में आ रहे है? अब ही बताता हूँ बोड पर देखो मैंने कहा He He Hurt By a Stick कोई कुछ नहीं लिखिए का समझे का बहुत आसानी से यह वब की second form है हर्ट, हर्ट, हर्ट वाली यह इसका क्या हुआ? Subject अब doer है कि नहीं वह हम decide करते हैं हर्ट करना किसी को चोट पहुचाना यह के ट्रांस्टेव वब होती है यह sentence है गलत इसके बाद object वाय नहीं क्या गया? Preposition और object क्या होता? नहीं तो तुमने इसे object नहीं दिया अब इसका एक correction हो सकता है कि यहां तुम क्या लिख दो कोई sentence correct हो जाएगा He hurt them, He hurt her, He hurt me कुछ भी लिख दो क्या मरी बात सुनगे? दूसरा correction हो सकता है He hurt himself Himself क्या बन गया? उसका? object बन गया? क्या बन गया? राइट, यह हो सकता है by सही नहीं है, with कर लो with a stick, by living doers के लिए होता है जो कर सकते हैं काम को with done stick He was hurt with a stick क्या मरी बात सुनगा ही? He was hurt with a stick आपको पता ही, पैसिब बन गया अचा पैसिब बना की किया के आपने? वर्ब कैसी थी? कैसी थी? एक transitive verb बिना object लिये हुए correct नहीं हो सकती डिडाय में की clear? अगर तुमने object इसके बाद लिखा था तो correct हो गई थी क्योंकि object दे दिया और अगर self लिखा था तो correct हो गई क्योंकि self क्या बन गया? object बन गया और अगर तुमने passive बनाया इसकी demand एक ही मुझे क्या चाहिए? अब तुम्हारा लिखा हुआ subject subject भी है इस verb का और क्या है? object भी है ये doer नहीं है Is that clear? ये recipient है receive कर रहा action को ये doer नहीं है subject और क्या है? समझ आ रहा है कुछ या नहीं आ रहा है क्या समझ में आ रहा है? एक transitive verb को जब उसका object नहीं मिलता सही करने के तीन तरीके या तो object दे दो या self दे दो या पैसी बना दो पैसी बना कर क्या करते है? verb के subject को ही verb का object बना देते है समझ आ रहा है? y से वर्षा, एक और condition exam में क्या एगा? एक transitive verb लिखी होगी और उसके बाद उसका object लिखा होगा लेकिन उसे passive बना दिया गया होगा और वो गलत होगा इसे एक एक्जामपल देता हूँ जो मेंस में आया था जड़ा देखेंगे कैसे? इमर दोबर बताऊँ मैंने क्या कहा? एक transitive verb को क्या चाहिए होती है? अगर object दो sentence correct हो जाएगा दूसरा तरीका self लिखो correct हो जाएगा तीसरा तरीका passive बना दो correct हो जाएगा passive बनाते समय हम क्या करते है subject को ही क्योंकि transitive verb बिना object लिए correct नहीं होगी डेटाय में के clear? object supply करने के तीन तरीके ठीक उसके बाद object ओके self object बन गया? यहाँ subject को क्या बना हो? ओके, डेटाय में के clear? एक, वाज क्यों लिख रहे हैं? वाज क्यों लिख रहा हूँ? यह वर्ब की कौन से form थी? form थी? कौन से form थी? passive किस से बनता है? किस form से? तो अब यह 3rd form हो गई है लेकिन यह form थी कौन सी? तो टेंस भी तो नहीं बनना है, यह V2 है helping और के बगए तो passive बनेगा यह नहीं? इस र क्लिर? आपकी निजर में helping और है लेकिन अच्छली है नहीं लेकिन आप helping बनो कोई दिक्कत नहीं है active से passive आना या passive से active जाना कभी meaning नहीं बनता और याद रखना कभी tense नहीं बदलता अगर tense बदलेगा तो जाइट सी बात meaning बदलेगा meaning नहीं बदलता हर passive का active बनता है हर passive voice का active voice बनता है लेकिन हर active voice का passive voice नहीं बनता है क्यों नहीं बनता है? active की verb ट्रांस्टिब भी हो सकती है intrans्टिब भी हो सकती है passive-transitive verbs का ही बनता भी सिखा दिया passive बनाना मतलब एक transitive verb को उसका object देना होता है और अगर वो अभी intransitive है तो जो object मांग ही नहीं रही तो क्या जबरदस्ति object दे दोगे आप कुछ समझ में आ रहा है? यह सुनो, पढ़ा तो पहले भी होगा लेकिन यह सब समझ में नहीं आया होगा एक example और दे रहा हूं समझा जो exam में आता है ठीक है? exam में question आया the inspector no no inspector नहीं, officers the officers who were on inspection who were on inspection were discovered many discrepancies officers who were on inspection were discovered many discrepancies यह ए पार यह ब पार यह ब पार यह रहा सी पार्ट dean or error है, समझना जब तक concept को नहीं समझोगे exam में तुम्हें नहीं पता चलता sentence active का है कि passive का है, error कहां से आया है concept से पढ़ोगे बाद समझ में आ जाएगी is that clear? sentence को देखना शुरू करें सबसे पहले आपने sentence में क्या लिखा? noun है noun है या नहीं है noun sentence में क्या बनते? subject क्या? बोलो, subject बनेगा object क्या बनेगा? subject तब बने जब इसको वब मिले इसे आगे वब भी चाहिए होगी और हू भी वब लेता है? हू भी तो subject होता है पढ़ाया था नहीं पढ़ाया? हू की वब तो यह हो गई इसे वब चाहिए देंगे आगे बढ़ते चलो inspection work यह देखो वब मिल गई यह वब जो है ना वो किसकी है? officers की है लेकिन देखने वाली बात यह है कि discover जो होता है वो एक transcript verb होती है कैसी होती है? भाई ढूनना तो क्या ढूनना? बताओ कि क्या ढूनना? भाई हम यह थोड़ी कहते है I am discovering मैं ढून रहा हूँ मैं ढून रहा हूँ मैं खोज रहा हूँ तो मुझो क्या खोज रहा हूँ discover कौन सी वब है? transformative इसे क्या चाहिए होगा? many discrepancies part of speech में क्या है? part of speech में object नहीं होता part of speech में noun है part of speech में क्या है? जो चीज singular plural हो noun pronoun होता है noun है और एक verb के बाद आने वाला noun pronoun उस verb का क्या होता है? बोलो जी क्या होता है? अगर action verb है तो क्या होता है? और अगर non action होता है? तो एक compliment है object यह बता दो discover करना काम होता है नहीं होता है? तो यह उसका क्या है? एक transition verb को object चाहिए होता है तुमने verb के बाद लिखा है लेकिन तुमने sentence देखो passive voice लिखा है इसमार was work के साथ ing आता है लेकिन तुमने third form लिखा मतलब sentence passive लिखा है और verb के बाद object भी दिया है यह गलत हो गया आ रही बात समझ में अब हमें क्या करना पड़ेगा? यह जो तुमने पहले लिखा है न यह sentence का subject है object नहीं है यह उस verb का subject और doer है subject और बात भी इनकी कर रहे हैं और discover भी नहीं किया इन्हें discover नहीं किया गया यह object नहीं है जब verb का object बाद दिया गया है तो तुम verb के पहले भी क्यों दे रहे हो? कुछ समझ में आ रहे है? इसलिए इस form को active बनाना पड़ेगा या तो word discovering लिख दो या सिर्फ discovered V2 लिख दो समझ आया? जब verb का object बाद होता है तो passive नहीं active बनाया जाता है या active वही होता है जब उसका doer उसके अभी सिर्फ बना रहा हूं पढ़ा नहीं रहा हूं अभी आपको दिखा रहा हूं समझा रहा हूं बता रहा हूं किस तरह से question exam में frame किये जाते हैं एक और example दूँगा फिक लाज को शोड़ूँगा यह नोट कर लिया होगा? यह passive कैसे पहचानते? समझ में आ रहा है सभी को? कोई दिकत? तुम चिंदा मत को जब तुमको लास्ट टोपकी पढ़ाऊंगा तो इतनी सिद्दत के साथ पढ़ाऊंगा वो भी मुझे इतना ही आता है ठीक है? कौन सभाला? बता रहा हूं V2 को बात समझ में नहीं आया? देखो तुम यह बताओ अभी बताया है कि passive तब बनता है यह दो पैसिव चेक किया है तब बनता है जब ट्रांसिटीव को क्या नहीं मिलता है object नहीं मिलता तुम यह तो object देदो यह self-form देदो यह उसका क्या बना दो तुम ने यह बब के बाद noun लिखा तो इस बब का है क्या हो? object है तो भई जब object उसके बाद है तो पैसे थोड़ी बनेगा active बनेगा और सच में वो जो है ना officer उन्होंने discover किया है वो काम कर रहे है ना कि उन्हें discover कर दिया गया है isMR wasmar के साथ ing होता है ना कि third form होता है isMR wasmar के साथ क्या होता है? ing होता है तो यह बना इस ao you give it to the it might change और यह तो क्या कर दोगे? वी-2 लिख दो बना इस यह इस रहागा passive form में मत लिखो एक और example, लिखो just a video कि को when the same time जैसे मैंने कहा they were flown to तु अमेरिका येस्टरड़े कल उन्हें अमेरिका उड़ा दिया गया कल उन्हें अमेरिका उड़ा दिया गया कल उन्हें अमेरिका उड़ा दिया गया A part, B part, C और D part समझ रहा मैं क्या कह रहूँ? ध्यान से समझ ना यह वाजवर के साथ जब वीत्री लिखा जाता है तो पैसिव होता है यही ना वाजवर के साथ वीत्री लिखा जाता है तो पैसिव होता है ठीक है हलाकि मैं चार्ट बनाओंगा समझाओंगा इस बात को समझो आप इसका मतलब यह होता कि यह उड़े नहीं न उड़ा दिया गया अरे यह फ्लाइट से गए है भाई यह उड़कर गए न उड़ा है नहीं गया है फ्लाइट का मतलब उड़ना और उड़ना इंट्रांसिव वर्ब है मतलब क्या कि यह जो आपने लिखा है मतलब यह इस वर्ब के बोलो क्या है जबकि ऐसा नहीं है यह सब्जेक्ट तो है लेकिन अब्जेक्ट डूर है यह उड़कर गए है ना कि इन उड़ाया गया है कैसे समझ रहे हो यह जो verb है वो intransive verb है कैसी verb है और intransive verb को object नहीं चाहिए होता और जबकि passive voice में verb के पहले उसका object ही लिखा होता है और जब यह verb हमारी कैसी है in तो भई यह इसका object बनेगा sorry intransive verb है तो यह object बनी नहीं सकता इसमें object आये गई नहीं बलकि passive में यह उसका क्या होता है object होता है मतलब यह कि इस बब का passive बनी नहीं सकता तुम flew करोगे flew they flew to America yesterday they flew to America yesterday क्या मेरी बात समझ में आ रही है आ रही है जड़ा इसे note करें जल्दी सब्सक्राइब हाजी मैं क्या कह रहा था कि किसी in-transitive web का हम passive नहीं बना सकते कुछ समझ में आ रहा है थोड़ा बतो आ रहा होगा जब आप passive बनाते हो तो तो तुम में पहले लिखा होता है वो कहने को subject होता है बट ना वो उसी web का object होता है अगर web को object चाहिए ही नहीं तो भला कैसे पैसे बना दोगे यह सुनो कैसे पैसे बना दोगे यह तरीके होते हैं improvement, error और fill in the blank करने के बाकि वो तो बालक बच्चे करता ही है कि क्या I am teaching English English is being taught by me अभी में आपको चार ऐसे option दूँगा अभिया तो time हो रहा है अपका कल में आपको option दूँगा चारो ही तुम्हें उस sentence के passive लगेंगे लेकिन आप सही choose नहीं कर पाऊगे जब तब बारीकों को नहीं समझोगे एक्जाम के दो टॉफिक जो तुम्हें बहुत आसान लगते सर्फ पचास नंबर तो पूरे हैं मेरे इनमें तो एक नंबर नहीं हिलता ऐसा लगता है तुम्हें अभी एक्जाम में गए नहीं हो ठीक है एक्जाम में आएगा तो शायद यह भी ना पैचान पाओ कि एक्टिव या पैसे है वह पैचान नहीं सिखांगा कल इसके बारे में बात करें ठीक है क्वेशन टैक सारे सॉल्व कर लेना ठीक है कल वोईस को डिटेल में पढ़ाऊंगा कल हैंड़ मिल जाएगा मौनिंग में वोईस कापको ठीक है थैंक यू सो मजग गैस थैंक यू कि पढ़ रहे थे क्वेशन टैक अभी कप्म नहीं हुआ एक्वेशन टैक अच्छा बागी कल मैंने कहा था खत्म हो गया बोल दिया था मैंने का तक कर के आएंगे आप कर लिया होगा गुड एक दो कॉश्चंस में डाउट होंगे जादा होंगे इन आपके वो में आभी आपको बता दूंगा नया हैंड आउट मिलना इसे लिए आप एक मुझे भी दें हाँ मैं भी क्लास का हिस्सा हूं हूं मिल गया सभी कोई इस चलिए जी देखते हैं कि चलते हैं कोई परिशानी कोई दिकत किसी में बता ही जड़ा किस वाले में डाउट है क्या है 14 और 43 14 और 43 देखते हैं जरा सारे जो बच्चे बार भी है द्यान से 14 लिखा है एवरीबडी इंदी आफिस हैस लेफ्ट अरली हैंट दे खुद पर विश्वास रखो आंसर की गलत हो सकती है तुमारे दोस्त आस पड़ोस वाले गलत हो सकते हैं लेगे खुद पर यकीन करो ठीक है इसका एंसर कले दिया इसलिए परिशान हो रहो है इसका ज़ी ए हैवंट दे ही होगा क्योंकि बड़ी हमें क्या देता है दे तो दे के लिए हैसने तो आएगा नहीं क्या हो जाएगा haven't day चौदा नंबर क्वेशन था 14 चौदा नंबर क्वेशन टैग में वाइस नहीं क्वेशन टैग वाइस तो भी शुरू करेंगे ना ठीक है लिख लिए अच्छा अगला क्या है नंबर कौन सा 43 43 देख लिका है we used to see epidemic in villages earlier हम गामों में पहले epidemic ऐगे किसमा लिअपमिक होता है ठीक माहा गाय हमारी महामारी ओक Если महामारी फांप क्यों देखो तो भाए यूजस गया लिखा है क्या सिसुख श्वीं शुक्ष किशे हैं टैग बनाते हैं तो पहला टैग प्रफर करते हैं जैंड क्षा नहीं है यह आंसदर है तो फिर पूचा क्यों है समझ में नहीं आ रहा था यूज्टू को दोते से बताया ना अगर यह option ना होता तो यह होता लेकिन जब यह मिल गया तो इसकी जुषत हमें नहीं है क्ले ना क्योंकि यूज्ट को वीटू मांते हैं मैंने आपको पहले भोला ता क्या मांते हैं और किसी भी वीटू का टैक्ट डिद और डिड नॉट से बनता है इस दिये बड़ा असान हो गया डिद नॉट बन गया लोग बहुत आसान टॉपिक है, ज्यादा कोशन मत पूछना बना में निरास हो जाओंगा मैं प्लाणिंग कुछ और करके आया था ना इसलिए 22, none of the students attending your class answered your question बताय था न मैंने, ये तो कराय था none of the students attending your class answered your question answered वोप की कौनसी फॉर्म answered वोप की second form, कौनसी फॉर्म तो भई second form का tag किस से बनेगा didn't या did से अब वो sentence पहले से negative है क्योंकि none लिखा, क्या लिखा, तो none की वज़े से क्या आएगा अब यहाँ प्रणाउन क्या आएगा दे ही तो आएगा, क्या आएगा, दे 43 और देखें और आगे चलें 43 हो गया ना, और कोई doubt लास तक, कौनसा 20 95 और 100 95 कहता है कि nobody bothers इसका tag बढ़ाना है nobody bothers, यह sentence सही है गलत है यह बताओ सही या गलत hand out ले लेना यह दो बिला, वो भी nobody bothers sentence थो ठीकी है, क्योंकि हमसे error तो पूछनी रहा, और हम error निगाले भी तभी जब पूछा जाए आप सही हो लग रहा है कि इसमें object नहीं है यह जो bother verb होता ना, यह transit भी होती है और in transit भी होती है, इसे stop होता है क्या रुकना भी होता है और रोकना भी होता है, वैसे ही यह होता है इसे clear है, तो bothers का मतलब हम dust लेंगे यह negative है ना, तो positive बनेगा अब buddy के लिए pronoun क्या आता है दे, तो dust दे तो होता नहीं इसलिए do दे, क्या आएगा clear हो गया, do दे clear हो गया 100 अमरोर देखें, 100, 100 college girls seldom wear sarees these days, आज कल college girls शायद ही sarees पहनती है तुझी seldom word मैंने आपको पढ़ाया था देखने में positive लेकिन होता इसका tag positive बनेगा आपके बास जो वह वह वहर है क्या है, where जो वीवन है, क्या है, इसका tag या तो don't बने, या do बने आप बताएं क्या बने do दे होना चाहिए, और एकजाम में आया था कोई परिशानी, कोई दिकत 96 96 और देखते हैं it hardly rains here शायद ही यहां मुश्किल से ही यहां बरसात होती है it hardly rains here hardly कैसा होता है negative होता है, तो tag कैसा बनेगा यहां जो वर्ब है, वो rains है क्या है, तो यह तो does ले ले यह doesn't ले ले लेकिन does ले ले, क्या ले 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 और does it आजाएगा, क्या जाएगा does it does it, I hope अब हो गय होंगे, एक last कौन सा, 70 74, गरंटी ले तो last है भई और भी तो पूछ सकते हैं तुम्हारे ले ले last है चीक है अरे, बोर पर देखो न, आपको बुरा लग गया क्या हासकर बूला करो न, सर मेरा last है औरो को क्या पता, है न, ऐसा रहा करो 74 देखते है 74 क्या लिखाए I don't suppose क्या लिखा है, anyone will volunteer, will they? अच्छा यह लिखा हूँ, अच्छा question है, 74 अच्छा इसमें होता क्या है, मैंने आपको पढ़ाया था कि I know 102 और 191, बस यह न, 102 और 191, ठीक है, 74 पहले देखें, फिर 102 और 191 भी देखते हैं, हाँ, मैंने आपको पढ़ाया था है, जब कंजंशन that होता है, क्या होता है, तो that में हम करते हैं, बादवाले का tag बनाते हैं, क्योंकि वही information main होती है, पहले वाला तो बस एक additional information होती है, तो वैसे यह I don't suppose, इसमें एक चीज़ क्या है, मैं आपको बता देता हूँ, I don't suppose anyone will come, ऐसा लिखा है, anyone will volunteer, देखो one की वज़े से दे क्या आएगा, क्या आएगा, और यहाँ will, दे हो, या won't, दे हो, यह issue है, ठीक है, इसको हम conjunction के लिए छोड़ेंगे, मैं आपको जब पढ़ाऊंगो तो बताऊंगा, जब that लिखा होता है, तो that के बाद वाला part negative नहीं बनाया जाता, that के पहले वाला part negative बनाया जाता है, और sentence negative ही consider होगा, कैसा consider होगा, भई, दे हमें लेना यह पका है, issue इसमें है, यह नहीं, यही होगा, will they, मैं आपको बताया है, थोड़ा connection पर छोड़ देंगे इस चीज़ को, जब that वाले clauses होते हैं, तो that के बाद वाला negative नहीं रखते हैं, पहले वाला negative रखते हैं, हमेशा that की बा होता है, आपको conjunction में बढ़ाऊंगा, हमना principle clause का negative बनाते हैं, किसका principle clause का negative बनाते हैं, यह पहले वाला हो जाते है, इसलिए will दे लिखा हुआ है, ठीक है, 102 और 192 और देखते हैं, फिर शायद कात्म होगे होंगे डाउट, 102 देखें, क्या लिखा हैं, Each of the students has done well in the annual examination, haven't they, इसका answer पीछे क्या दिया हुआ है, नो अरर दिया है, hasn't he, Each of the students, तो each of the students आपने लिखा, has done, आप यहाँ दो को वर्ब क्या हमारे पास है, has, has का लेंगे तो क्या बनेगा, hasn't, is it clear, यह कोई everyone, no one, someone, anyone तो है, नहीं, बही, प्रेपोजिशन हो गया, प्रेपोजिशन के बाद वाला तो subject होता नहीं, हम यह subject लेंगे, और subject के लिए ही प्रणाउन लेंगे, और प्रणाउन तो यह खुद ही है, खुद ही यह क्या है, लेकिन कौन सा प्रणाउन है, कौन सा, कहा, Demotriative कहां सा। तुम सब बोलो को मैं मान लूँगा। Distributive है। कैसा है.. ख़खो बर खंब लेना कौन है परלस्टनल कौन है। Each के लिए दे लेंगे या ही लेंगे। May इसक लो क्कुलर होता है तो भूर क्या कर देंगे, hasn't he, कोई परिशानी, कोई दिखकत, हर एक लड़का, C, C नहीं, she, हाँ, तो each of हो सकता है, मैंने अपको बदाया है, जब जंडर करना पता हो, तो हम प्रफर क्या करते हैं, मेल, इसले, इसले मेल, ठीक है, 102 यह हो गया, एक क्यानवे नमबर और देखें, एक क्या कहता है, दा, कैप्टन, एज वल एज, फाइब अदर मेंबर्स, आफ दे टीम, वाज प्रेजन्ट, वरंट दे, यह तो गलत हो गया, यह सब कोई पता है, as well as, में subject कौन सा होता, पहले वाला, बाद वाला, तो पहले क्या लिखा है, कैप्टन, तो कैप्टन है, सिंगुलर, तो वोजन्ट होना चे यह क्या होना चेए, अब वोजन्ट ही होगा, या शी होगा, आप बता दो, जेंडर का ना पता हो तो क्या होगा यही तो होगा wasn't he 103 103 और देख लें दो ओल लेड़ी can can hardly walk and is now confined to her house तो hardly है ना hardly hardly कैसा है तो tag कैसा बनेगा इसलिए can't she ना बनकर can't he sorry can she बन जाएगा अहां मैंने आपको बनाता ना conjunction से जब sentence जोड़ते हैं तो हम कौन सा लेते हैं जो conjunction free होता है और conjunction free कौन सा हो गया she can hardly walk इसलिए can से बनाओ can she all right चले आगे चला जाए आगे चले है heading ला लेंगे जरा voice पढ़ते हैं जान से आपको handout मिल गया voice का voice से भी exam में error improvement black pen use करो हाँ ठीक है कि बाद हेडिंग लूगा है से बस हो कि हाजी क्या कह रहा था हमें वाइस से एक्जाम में सिर्फ जो है न एक्टिव से पैसिब बनाना यह पैसिव से एक्टिव बनाना ही नहीं आता है वो तो आता ही है साथ ही साथ हर टॉपिक से एक्जाम में error improvement और fill in the blank भी आते हैं तो लगबग 200 questions आपके पास voice topic से ही error के दिये हुए हैं अगली class यानी कल में आपको conversion वाला handout डिला दूँगा जो हम करते हैं active से या passive से उससे ज़्यादा complicated confusing और important है यह सीखपाना कि किस तरह से वहां से error और improvement बनते हैं ठीक है बाहर जो बच्चे बैठे हैं आप कोई doubt हो नहीं question tag में थोड़े अगर लेट question बताया जाएं तो परिशान नहीं हुआ करे कई बाड नेट भी slow होता है ठीक है मिलके सभी answer चलते हैं आगे क्या लिखा voice ध्यान से समझेंगे voice fruits बहुत important पाधने जा रहो अच्छा पढ़ाँ गश्लिए कह रहा हूँ कह क्या बच्चा मुझे बताए कि V Sing obt Gaut a है कल बताया इलच पढ़ा दिया कुछ क्या तो बताओ ना आप तो ऐसे बहाना कर रहे हो बेकार में महिनत कर रहा होगे नोटक के अच्छी लगती मुझे जब मैंने कोई चीद एक बार बैच में बढ़ा दी दुबारा पढ़ाने में कता ही मजानी आता अलग अलग बैचे में दस बार पढ़ा या पास्स और पहले होता है तो होता है छिए हाँ वाइस इसलिए बनाया जाता है ज किना अग्जा यहीं ना? ठीक है, चलिए, यह बात मैंने आपको बताई दी, टेजबुंदी भी एक बात और बताई थी, क्या? एक वब होते है, ट्रांस्टिव, कैसी होती है गईस? ट्रांस्टिव वब होते है, और ट्रांस्टिव वब को अगर उसका, क्या नहीं मिलता? नहीं मिलता ध्यान रखेंगे एक Transitive Verb को अगर आपने Object नहीं दिया तो भई ये Expression कैसा हो गया Wrong हो गया तो इस Right करने के लिए इस Incorrect को Correct करने के लिए हमने क्या देना होगा Object देना होगा या तो Object दे दो या Verb की Self-Form को इसका Object बना दो और या तो दिये हुए sentence का क्या बना दो Passive Voice बना दो मेरी बात समझ रहो Passive Voice बनाने से होता क्या है कि आगे लिखा के गया subject ही उस वह का क्या बन जाता है Object बन जाता है क्या मेरी बात सबको समझा रही है शाद यही बाते मेने कल आपको बताई थी यही तक बताया था हाँ इसमें subject क्या लेंगे Passive Voice में subject क्या लेंगे अभी देखते हैं Example दिया था कोई मेने कौन सा जरा बताऊ एक flown वाला और officers वाला यह example दिये थे ना ठीक है अब देखे जरा discovered वाला दिये थे थे ना officer who discovered ऐसे करके All right जब को जिसे मैंने बोड पर लिखा मैंने कहा she is given she is given him a pen today she is given him a pen today ऐसा sentence बोड पर लिखा हुआ है is given is MR के साथ generally कौन सी फॉर्म आती है ing कौन सी फॉर्म आती है ing फॉर्म आती है लेकिन हमने यहां कौन सी फॉर्म लिख दी third form जिसका सीधा सा इंडिकेशन यह है कि यह sentence कैसा है passive voice भाई जो structure है इसे देखकर तो यही कहेंगे कि sentence कैसा है passive voice है यह हमारा passive voice है वर्म को देखते हुए हम कह सकते हैं लेकिन फिर passive voice की जो conditions होती है parameters होते है वो fulfilled होने चाहिए वर्म की third form okay है लेकिन third form को doer उसके पहले नहीं होना चाहिए doer या तो या तो लेकिन देखने की कोशिश करते हैं यह पाद और भी होती है भाई जब passive बनाते हो ना तो passive का subject ही passive का verb का क्या बनता है यह वर्म का subject ही इस verb का क्या बनेगा यह verb होगे इसके बाद क्या लिखा him pronoun है appen एक noun है किसी action verb के बाद लिखा गया है noun pronoun उस verb का क्या होता है यानि एक object और object object समझ गया बत को हमने sentence को अगर passive बनाया है तो फिर sentence का subject ही sentence का क्या होना चाहिए था लेकर तुम तो object उसके बाद लिख रहे हो यह गलत हो गया कई तरीके से चीजों को समझेंगे आप do or ना दिया हो तो passive होगा पीछे दिया हो तो passive होगा उसका object अगर वर्ब के बाद दिया है तो वह passive नहीं होगा ऐसा कुछ करके अब यह sentence होगा गलत तो यह जो वर्ब passive form में है इसे गलत यह बदलना पड़ेगा क्यों बदलना पड़ेगा क्योंकि जो आपने structure लिखा है वो आधा active और पैसे भे या तो इसे पूरी तरह पैसी बना दो या पूरी तरह active बना दो तो हम क्या करेंगे या तो लिखेंगे she has given him a pen today या she is giving him a pen today ऐसा लिखेंगे जिससे यह जो doer है ना doer ही बना रहेगा और object बाद आ जाएगा इसे आप subject भी बनाओ और क्या बना हो तो आप is giving कर दो या क्या कर दो has given कर दो क्या मेरी बात समझ में आ रही है right क्या बना वब का object वब के बाद है वब का subject और वब के पहले है यह बिलकुल सही लिखा हुआ है active बन गया active पैसे बने हाँ इसको अटागर gives gifts भी लिख सकते हैं she gifts लेकिन थोड़ा सा यह भी समझना पड़ेगा has given को हटा कर gifts भी लिख सकते हैं लेकिन हमें time frame क्या लगा दिया तो थोड़ा impractical लगता है कि यार वो आज उसे पैन देती है आज एक दिन होता और वो आज आज ही होगा कलतो होगा नहीं परसो भी नहीं होगा तो यह काम तो एक बार हुआ और एंडेफरेंट में जो काम होते हैं वो रूटेन की तरह होते है तो इसलिए बहतर होगा या तो continuously करो और या तो एक बार has given कर दो लिख सकते थे लेकिन वो अगर always होता sometimes होता, often होता तो लिखते यह एक दिन का नाम है तो भई एक बार ही काम हो रहा तो habit नहीं बना पार है ठीक है एक और example दे रहा हूँ फिर मैं आपको सिखाना शुरू करता हूँ अभी तो मैं समस्यां बता रहा हूँ कैसी आएंगे the bomb was the bomb was hiding in the court in the which the terrorist was which the ऐसा कोई दिन नहीं होता जिस दिन मैं पूरी तरह क्लास में हूँ अगला क्या दूँगा ये एग्जयाणपल में चला है पिछले काधा नहीं दे रहा है ये एग्जांपल में लिखाए कि जो बॉम था वो उस कोट में छिप रहा था जो कोट आतंगवादी ने क्या कर रखा था पकड़ रखा था सही है सेंटेंस यह कुछ गलत है क्या गलती है बताओ है हा यह जो स्ट्रक्चर है वो active structure है कैसा है समझे लिजना न far aाइंटीय कography रहता है और अगे लिखागे सेंटश उसका नासर नासर उसका सब्जेक्स होता है साथ ही साथ क्या होता है तो क्या कभी बॉम चिप सकता है कि व向 नहीं चिपा करता बॉम के नेक होते उन्हें जो यूज करता हुनके रदोंपर डिपन्ड करता है कि वो क्या चाहते है बाम अगर चिप रहा होता तो फिर दिकत हो जाती बायो है नहीं रहा था तो ये active doer नहीं पैसिव doer है तो was hidden कर दिया जाएगा ये भी समझना होगा मेरी बास समझरों में क्या कह रहा हूँ बॉम जो है छिप नहीं रहा था बल्कि क्या था छिपा हुआ था छिपा था के लिए रहा हुआ जब को ऐसे questions भी कई बार एक्जाम में आ जाया करते हैं ठीक है चलें आगे कि दूर कौन है दूर मिसिंगे तभी तो पैसे भे थार्ड फर्म कर दूर ना हो या उसके बाद हो तभी तो क्या होता है इसलिए आपने लिखा भी हर तरह जब तुम करोगे सारी बाते फुल्फिल्ड हो रही होंगी दूर नहीं दिया होगा या पीछे दिया होगा और पैसे बनेगा ठीक है चले अब हम आगे चलते हैं मैं इसर फकर दूंग चलिए मैं सरफ करता हुँ आगे बढ़ता हूँ कि हाँ भी पैसे में कैसे है उस अगा पैसी में बनाय जाए हाँ पैसी में अगर बनाए जो कैसे बनाएंगे she has given him a pen पैसे बनाने के लिए हम क्या कर देंगे object को उसका क्या बनाएंगे subject तो object को ठाकर आगे ले जाएंगे अब हम आरे पास object दो हैं एक क्या है और दूसरा क्या है a pen, क्या मैंने आपको छीज़ सिखा ही थी object दो होते हैं, direct object याद है सभी को, right देखो, exam में क्योंकि हमें लिखना नहीं होता तो जो option आएंगे उनको देखेंगे आप दो तरह से पैसे बना सकते हम को आगे ले जाकर या आप pen को आगे ले जाकर ठीक है, him आगे जाएगा तो क्या बनेगा he has been given a pen by her या pen आगे जाएगा तो क्या बनेगा a pen has been given to him by her तोनों बाते हो सकते हैं दोनों exam में आएगे तो क्या करेंगा और एक आएगा तो क्या करेंगा अगर एक आया तो टिक करेंगे जो आया वही सही है लिखे अगर दोनों exam में आएगे तो सोचने वाली बात क्या है यह है कि हम पहले prefer करते है direct object को आगे ले जाना is it clear verb के direct object को पहले ले जाकर लिखना prefer किया जाता है did I make it clear अब आपको direct और indirect object में समझा चुका था आपको पता था direct object क्या होता है है क्या होता direct object जो क्या होता है verb हाँ जिस पर verb का सीधा आसर होता है यह मैं यूँ भी कह सकता हूँ यूँ भी कह सकता हूँ जिसके बगार जो verb है ना वो incomplete हो जाती है अधूरी लगती है इस में से अगर तुम हम हटा दो तो चलेगा लेकिन आप पहन हटा दो नहीं चलेगा तो ऐसे object जिनके बगार verb क्या होती incomplete होती है उसे क्या बोलते हैं आप direct object बोलते हैं कोई पारिशानी किसी को नहीं ना दोनों बाते मैंने आपको बता दी इस बात का बड़ा द्यान लगना चलेए आगे आगे हम यहां पर दबाम अबजेक्ट है यहां जो दबाम है वो subject है लेकिन डूर subject के साथ साथ वो क्या है object है बात सम्झा गई चलते हैं आगे रफ कर रहा हूं मैं अब हम सीखेंगे इन चीजों को जो हम कर रहे थे exam में बड़े अच्छे questions आते हैं बहुत अच्छा level होता है यहां पर the man was hiding in the court तो होता या नहीं होता मतलब passive बना देते हैं या active ही रखते हैं यह पूछ रहा हूं नहीं मैं समझ नहीं पा रहा हूं पहली बार में कुछ समझ नहीं पा रहा हूं मैं आपको बताता हूं मैं तुम्हारी जगे question पूछता हूं ठीक है क्या तुम यह जानना चाहते हो कि अगर sentence यहां the man लिख दिया जाता the man was hiding अगर यह लिखा होता तो क्या यह sentence सही होता यह तो तुम यह पूछना चाहरे हो यह तुम कहना चाहरे हो the man was hidden in the court अगर यह लिखा होता तो क्या मैं इसका active बना देते हैं इसा कुछ इसा कुछ फिट से फिट से बलो फिट से क्या हाँ हाँ आदमी ने कोट में वम छिपा रखा है वह अक्टिवाइज है यह sentence लिखो के कैसे यह तो बताओ आप नहीं the man was hidden in the court और नहीं नहीं यह नहीं हो सकता यह गला लिख दिया आपने the man was hidden in the court यह तो हो सकता है कि व्यक्ति जो है कोट में चिपाता है कोट बड़ा हो चिप किया हो सकता है और आप कहना चाहरो वह अभी ना हिंदी में सही बोला है इंग्लिश में गलात हो गया कुछ और बोलेंगे इंग्लिश में तब बात बनेगी कि अगर व्यक्ति नहीं वाम चिपाया तो क्या बनेगा बनाएंगे क्या डूर अगर पहले आ गया तो है क्या और बनाएंगे क्या मुझे समझ रहे हो मैं बोल लेता हूं भाई समझा करो बात को डूर अगर पहले है तो पहले से हो क्या है बोलो एक्टिव बनाओगे क्या उसका पस यही तो कह रहा था चले आगे चलिए जी देख पतानी कॉन जा रहा था मैं आपको वाइज वाला यह हो गया क्या बतानी जा रहा था आगा चीक है अभी मैं पढ़ा तेखो देखो दा थीफ के स्पेलिंग क्या होती है में बिल कुर सब्सक्राइब दा थीफ वाज गोज गट एंट ही वाज सेंट तू जेल बाइदा पुलीस बताएं यह सेंटेश सही है गलत है थीफ को पकड़ा गया और कहां भेज दिया गया किस के दौरा पकड़ा किसने भेजा किसने डूर कौन है और डूर पके बाद है तो सेंटेश कैसा है और पैसे भी हमने लिखा है जोड़ दिया करो पैसे भी हमने बस यह ही जानना चाहरा हूं कि सही लिखा गलत दिखाएं कि सही लिखा है बिल्कुल सही नो एरर कि सोच लो को ना बताएं कि ही वास को अटा दूं क्यों कि क्या कर रहा है रिपीट हो रहा है इसलिए हाँ पूरा काम पूलिस करा है ठीक है लेकि मेला भी तो यह ही गया है काम पूलिस कर यृह जै की हमने एक बार ही लख लगए त котором आ अंगजन कि किया एक में क्या हुआ था यहांसे सिर्फ ही अटा दिया गया था एक तो यह लिखा हुआ ऑप्शन इसे ए मान लो जो लिखा हुआ ए मान लो बी में क्या मान लिया अपने ही अटा दिया हां तो कि समँझा रहें ची में क्या हूब था ही भी हटायागा कि वाज भी हटाया गया है और डी में क्या हुआ बाहिदर पुलिस यहां भी लिखा गया बाई दा पुलिस वहां भी लिखा गया को I'll कौन्सा साउप्शन ठीक होगा पुलिस ने गली महले में चोर कई बार हम लोग भी तो पकड़ लेते हैं, yes or no, फिर पुलिस आके क्रेडिट ले जाती, मैंने पकड़ा, मैंने पकड़ा, पकड़ा तो हमने, ऐसा कई बार हुआ, तो क्या बात यही बताना चाहरो तुम, नहीं, पुलिस ने ही पकड़ा, पु ठीक है, इस वाले में जो option था, वो यही था, कि he was हटाया जाएगा, ठीक है, बहुत close options से आते हैं exam में, इसी चीज़ को हम ellipsis बोलते हैं, अगर same verb और same subject को अब repeat कर रहे हैं, उसे हटाया जाते हैं, तो कई अच्छे questions exam में आ जाते हैं, he was हट जाएगा, क्या बनेगा, that he was caught and sent to jail by the police, clear हुआ, understood हैं, he or was, नहीं लिखा जाएगा, अच्छे question exam में आते हैं, अब हम चलते हैं आगे, ठीक है? एक और example फिर हम आगे चलते हैं, लिखा है people, the people say that he helps the poor, यह sentence active voice है, है नहीं है, पैचाना तो आता होगा, वोपकी कहीं भी third form, तो बात सोचना मत कि यह passive है, active है, चलेगा काम, right, अब हम इसका passive बनाएंगे, कई बत्चों को पहले से आता है, आप इस बात का ध्यान अखेंगे, कि इसमें तुम्हें it, it का use नहीं करना है, और that कभी use नहीं करना है, क्योंकि आप fatak से पैसे बना देंगे, क्या, it is sad, it is sad that fatak से बना देंगे, वो बनता है, वो बनता है, लेकि एक्जाम में कई बार वो option में नहीं आता है, और आएगा तो थोड़ी सी कहीं गल्दी कर देगा वो, जैसे मैंने people के पहले क्या लिखा है, और वो क्या लिख देगा, it is said by people, अचा हम यह बारिकियों का अध्यान नहीं रखते, people के पहले जब दान ही लिखोगे नहीं तो general sense होगा, लेकिन यह किसी गली महले गाउं के कहीं कुछ खास लोग थे, जो कहते थे कि वो क्या करता था, गरीबों की मदद करता है, समझरों में क्या करा हूँ, तो people के पहले से दा हटाने का मतलब पता क्या हो जागा, दुनिया जहां के सारे लोग सभी यह कहते हैं, जो कि sense नहीं है, तो हमारी आदत क्या बनाने के it is said that, it is said that, ऐसा option दिया होगा, लेकिन थोड़ी सी गलती कर देगा और दूसरा, तीसरा चौथे में कभी यह लिखा ही नहीं कहीं भी, it is said, it is said, it is said ही नहीं, it is said का एक ओप्शन उसमें गलती है, दा हटा कर people लिख दिया गया है, तो मैं चाहता हूँ कि आप में से कोई भी इस sentence को, it और that को बिना इस QA passory में convert कर सकता है, कोशिश करें, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, जल्दी बताएं और आगे चले, यह सब बताकर आपको इसलिए में रियलाइज गराना चाहता हूँ कि टॉपिक को हलके में ना लें, बराबर बढ़ेंगे, बहुत इत्मिनान से बढ़ेंगे, जल्दी से बताएं इसका अगर पैसिव बन रहा हैं आपसे तो, है, जल्दी बता देता हूँ इसका मैं बता देता हूँ अगला वाला पना के दिखाना, यह तो मैं बता देता हूँ, उसके बारे में कहा जाता है कि वो गरीबों की क्या करता है, मदद करता है, यह भी बिल्कुल सही पैसे वह है उसका, एक वो भी जो आप जानते थे बनता है, इट इस सेड, इट इस सेड बाइद बाइद पीपल, आगे पुरा हूई क्या, वो भी हो सकता है, वो आपको पता है, सिखा यह आला, इसलिए रहा हूँ, क्योंकि एजाम में कभी-कभी वो आला ओप्शन नहीं आता है, यह आता है, तो कहीं कोई थोड़ी सी गल्ती हो जाती है, इस वाले को दुबार एक्स्मेंड करूँ, इसको दुबार एक्स्मेंड करता हूँ, तो इसे इस तरह से भी बना सकता है, क्या मैंने आपको यह नहीं बताया था, कि दैट के पहले जो लिखा जाता है, वो इंपॉर्टन नहीं होता, अभी तो शिखा कर आगे बढ़ा हूँ, तो फिर हमने किया क्या, मैंने आपको बताया था, अच्छली जो यह बात होती है, यह इसका अब्जेक्ट होता है, यह इंपॉर्टन होता है, अगर ही हल्प दपूर है, हम इसका भी पैसी बना सकते हैं, लेकिन कहीं नहीं कहीं वर्प कॉण सी इन्वाल्वड है, उसे भी तो कहीं दिखाना है, तो हमने क्या किया, उसको उठा कर आगे लिखा, यह इस सेट तो हैप दपूर, यह इस सेट तो हैप दपूर, जड़ा यह वाला सेंटेश बनाना, मैंने कहा, इसमें भी तुम्हें इट और दा यूज नहीं करना है, जल्दी बताएं, इतना तो यही बनेगा, इसके आगे की कहनी आप बताएं, अच्छा इन दोनों में कोई डिफरेंस हमन में आ रहा है आप लोगों को, क्या डिफरेंस है, है, हाँ, इसमें वो करता है, इसमें उसने मदद की या करता था, दोनों में टैंस का देफरेंस तो है, अब वो टैंस का देफरेंस कहां से दिखाएं, जबकि यह वोफ बनों में से और, ऐसे टिफिकल कोषटन अग्जाम में आ जाया करते हैं, Did I make it clear? He is said to have helped the poor. He is said to have helped the poor. If you remember, I told you that to have third form action is the same as the third form action. If you remember, the gerund was shown to have third form. So we will get these complicated options and we will never have thought about it is in a place. It is the option, it is the wrong, it is not the option. And if it is not the option, we will not understand how it will be. Do you understand my story? If the place where the set is written, then it will be so much. How much is the difference? And if the set is written here, then what happens? If the set is written there, then what happens? The sentence is wrong. The sentence is wrong. You guys are doing anything. Before the past and after the conjunction, what will happen? We have all forgotten. We have to forget to forget. Now, voice shallas or voice. It means tense again, we will forget. Is that clear? If the first principle clause is in the past, then it doesn't teach the camera app. Then it will be wrong, it will not be right. Is that clear? Is that clear? Is that clear? In which case? In this case? There people said that he helped the poor. This is verb's second form. This is the activity. This has made money. When the asset has made money, then what will happen? Is that clear? The rest of the structure will remain here. Are you understanding me? Do you understand the present past? Do you understand the present past? How do you understand the present past? Okay, if it is present present, then it can happen later. But if it is present past, then it will not happen later. Think, first someone will tell you, or will this work happen? Reporting happens in any kind of thing, when it is done. Either it will help or not, this will be told later. So, the work that happens later, if it happens in the past, when it happens in the past, then the first thing happened, which will happen in the past? It will happen in the past. This is the logic that happens. Is that clear? You have told me that the market is gone. So the market is gone, then it will say that. If you are saying in the past, then when will it happen? Past or past? Is that clear? Let's go ahead. If you haven't read it yet, tell me what kind of questions can happen. Now, I will start studying. Now, I will start studying. I will study very easily and slowly and slowly and slowly, I will take it here. I will tell you. Let's see. Now, you have a big surprise. What about the sound? You don't understand? You don't understand? Now, you will come. Don't do it. Now, I will start rule number one, two, three. Okay? Some kids sit in the past, when will it start rule number one? When the movie starts, the money will be gone. Okay? Now, the advertisement is going to start doing this, which will be added to 10 minutes. Let's see. Let's see. Voice. Voice. Guys, you know, voice. You know what happens? Active and passive are two voices. What do you have to study on this topic? Let's see on the board. Slavers. This is a syllabus. This is a syllabus. Oh-oh. This is a syllabus. You know. We have... We have three types of sentences, which we will learn from active and passive to active. What is one? Assertive sentence. And what is the second? Tell us what is. Interrogative sentences. And what is the third? Tell us. Imperative sentences. Do you understand me? Do we understand all these structures? And what do we do? Do we know? Do we know any assertive sentence? Who starts with the subject? Who ends with the subject? Full stop. And what does any assertive sentence do? What does it do? It gives us some info. What gives us? Information gives us information. He is a teacher. I'm giving this knowledge. He is not a dancer. I'm giving this knowledge. Do you understand me? All right? Interrogative sentence. You all know that what will come to this? Question mark will come. And what does it do? Questions ask. What do you ask guys? Is there any trouble for anyone? How do you understand an imperative sentence? How do you understand? How do you understand? Any sentence that starts with someone? V1. V1 starts with V1. And what does this sentence do? What does it mean? It means request, order, suggestion. Tell me, I understand. What does it mean? In the sentence, request, order, suggestion, and that will start with the first form, we will say, what is imperative sentence? What does it mean? I understand? How do you understand? How do you understand the sentence? First, we will recognize these three sentences. We will begin with this. Then we will recognize the sentence there is active. Or passive? Active-passive-passive-passive-passive. Explain it to you? Explain it? Do you understand? If you understood through that form, it is active. The third form is active. The third form is that doer. It is passive. Do you understand the same thing? Right. Do you understand the sentence? Right. right दूसरी और यह तीसरी बात बताने जा रहा हूं धान देंगे तीसरी बड़ी important जो बात बता रहा हूं वो क्या है तीसरी important चीज ये है लिख लिया हो तो लिखना बंद कर board पर देखेंगे तीसरी जो important इंपोर्टन चीज है वो क्या है वो मैं आपको बता रहा हूं तीसरी इंपोर्टन चीज क्या है हमारा सेंटेंस अगर अगर असर्टिव और इंटरोगेटिव है क्या है असर्टिव और इसमें object नहीं है, तो remember कि इनका passive पॉसिबल नहीं है, कोई नहीं बात तो नहीं पढ़ा रहा है, थोड़े पहले क्या बताया था, भई उस वब का passive बनाते हैं जिसे वब का object ना मिला हो, और उस वब का object देने के लिए ही उसका क्या बनाया जाता है, अगर किसी sentence में वब का object ही नहीं है, तो passive कैसे बनाओ गे, मतलब यही है, कि अगर verb transitive है, तो passive बनाओ गे, और अगर intransitive है, तो क्या passive बनाओ गे, वजब का he is sleeping, वह सो रहा है, he is, इसमें object है, तो क्या passive बनाओ गे, और object क्यो नहीं है, अगर sentence without object correct है, तो the only condition, situation is that the verb is इन-transitive अरे अंग्रेजी समझ में आती है नहीं आती तो बोल दिया करू ठीक है तो अगर sentence without object भी correct होता है तो that means the verb is intranesitive and intranesitive verbs are not translated into passive वाइस बास समझ में आ गई यहां clear हुआ आगे बढदते हैं अगर हमारा sentence कैसा है बोलो कैसा होगा तेनी तो पड़ने यार दो उपर लिग दे नीचे क्या आएगा ऐसे चला करो English के साथ reasoning भी लगाया करो मुझे लगे कि आप जो है mentally healthy है imperative sentences अगर नीचे हैं अब देखे आगे फिट दिमाग लगाना imperative sentences है इसमें दो बाते हो सकते हैं अबजेक्ट हो भी सकता है और अबजेक्ट नहीं भी हो सकता है आप बताएं इन दोनों conditions में पैसी बनेगा या पहले वाले का पैसी बनेगा दूसरे वाले का नहीं बनेगा दोनों का नहीं बनेगा दोनों का बनेगा दोनों का बनेगा दोनों का ही पैसी बनेगा क्या लगता यह क्या लिखा था? इनमें object नहीं तो passive? अगर इनके भी object नहीं पर passive नहीं बनना था, तो अलग से क्यों लिखा गया? यहीं लिख देता? क्या लिखता? assertive, interrogative, imperative, no object, no passive. अलग से लिखने का एक मतलब है, object है तो भी बनेगा, और object नहीं है तो भी बनेगा. बोलो कुछ समझ म में आया, yes or no? मेरी बात समझ में आ गई? कि भई imperative sentences अगर हैं, तो उसमें दोनों ही conditions में हम passive बनाएंगे, इस बात का बड़ा ध्यान रखना होगा, object है तो भी और object नहीं है तो भी, कोई परिशानी हो तो बताओ मुझे, को दिकत, यह बात आप नोट करें, मैं syllabus और रूल व active voice or in passive voice, can we do it, can we recognize the sentence being active voice or passive voice, yes or no? yes we can, second thing, name or type of the sentence, the given sentence is whether an assertive sentence or interrogative or imperative, can we recognize that, yes or no? and the third important point is, the given subject is with object or without object, can we do that, can we recognize the verb being a transitive with object or intransitive without object, yes or no? हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा, हम, जब यह तीन बाते आपको आने लग जाएगी, तब मैं आगे की बाते सिखा पाऊँगा, यह तीन बाते आनी बहुत जरूरी है, यह note करें, यह तीन पॉइंट नोट करें, और मैं आपसे कुछ पूशने जा रहा हूँ, जल्द से लिखें और आगे चलें, समझें और आगे चलें, इहां इंपरिटी में क्या हुआ, तब ही पॉसिबल क्यों है, यह कहना चाह रहे हो, मैं अभी बताता हूँ, प्ले नोट करो, गौतम थोड़ा सा किसका नहीं चेर फसी कैसे, निकल आएगा न, थोड़ा किसका होगे नि हो गया, हो गया, हो गया, पानी ना बैठके पीना चाहिए, लिख लिख लिया सभी ने, हाँ जल्दी से लिखो फिर आगे चलते हैं, जल्दी से, यह बात अभी बता रहा हूँ क्यों होता है, अब नोट करो पहले, नोट कर लिया होगा, चलिए, अब यह बाते में आपको समझाओंगा, ऐसा क्यों होता है, उससे पहले मैं तीन बाते आप से जानना चाहता हूँ, पूछना चाहता हूँ, अब सारे लिखना बंद कर दें, और मैं कुछ sentences बोलूँगा, आपको पहला काम यह बताना है, कि उस sentences कैसे हैं, उनका नाम क्या है, assertive है, interrogative है, या imperative है, पहला काम यही करना है, पहला type questions का यह होगा, दूसरा मैं आपसे पूछूंगा कि उनमें अब्जेक्ट है या और तीसरा आपसे पूछूंगा कि वह एक्टिव है जभी तीनों चीज़ें आप पहचानने लग गए तो मैं आपको पढ़ाना शुरू करूँगा ठीक है कोई कुछ लिखे के नहीं बहुत जल्दी जितनी जल्दी आप बता सकोगे बताओगे मैं पहला सेंटेस भोला हूं वाट अरे तुम क्या करने वैसे थोड़ी करना है जै कोई बात नहीं अच्छा लगा तुम पूरी तरह मेरी बातों को सुनते हो तो अब मैं अगला बोलूँगा फटाक सेंटेस का पहला नाम बताएंगे फिर मैं अगला जो बोलूँगा उसमें बताओगे और तीसरे में क्या बताओगे एक्टिव और पैसे बताओगे पहला बहुत अच्छी तरह कर पाओगे दूसरे वाले में सॉफ्ट्व थोड़ा सा हैंग होगा तीसरे वाले में सॉफ्ट्व पूरा करप्ट हो जाएगा अभी बता चल जाएगा ठीक है चलिए करते हैं दटीचर इस टीचिंग पैसी वाइस असर्टिव है और कहां चक्कर में यह तरीके होने चाहिए जल्दी करेंगे आप अगले सेंटेस बोल रहा हूं ही इस अनाइस टीचर वाटर वी दूइंग वाइर वी शाउटिंग प्ले क्रिकेट सॉल्ड़ क्वेस्ट्व थो नॉट मेंक अनॉइस लेट उस प्ले क्रिकेट लेट वर्प की फर्स परमती सो तो इस वाटिचर वाटर वाटर देश वाटर वाटर वी लर्निक पैसिव इस आर वी गोंप दो नॉइस सब्रोपर ली सिंग ऑ सौंग विरी गुड कुछ भी नहीं बैरी गुद संटेंश नहीं भाई ना वीवेन ए नहीं चेलिए यह काम सब को सम्च अनु आया दूसरा तो बोलने जारों क्या करेंगे या पैचने के ऑबड़ेक्ट है या नहीं यह कैसे पैचने के बतातूं मैं बतात mêmes किसी भी構 में अगर ऑब्जक्ट है तो उस भुख के बाद ही तो आता है कि वो होता क्या नाउन या अब तुम ये पहचान ने के चक्कर मत पढ़ना कि सेंटेंस कैसा है असर्टिवेंट इसरो सीधे पकड़ोगे क्या वब और वब के बाद क्या ध्यान दोगे कि सर ने कोई नाउन प्रणून बोलाया ऐसे पहचान पाऊगे इसे क्लियर मैंने का sit in the corner sit in in अगया ना इंदो प्रणूजिशन है तो नहीं होगा चलो खर मैंने मान लिया तुम्हे आता है इसमें टाइम जादा लग जाएगा भई आपको आता है मैं जब लिख दूँगा तो वर्ब के बाद अगर प्रणूजिशन आ गया तो अबजेक्ट नहीं है और अग English is being taught, he has been invited, they will distribute the prizes, he is coming today, they are driving my car, he is writing a sentence, why are you playing, सब को सुन प्या रहा है, good very good, अच्छा एक चीज़ और सुना दू, बता देता हूं आपको, sentence बोट पर लिखा, he is ill, he is ill, all right, he is ill, यह sentence active है या passive, इसका passive बना लेंगे, क्यों, क्यों नहीं बने, object, क्या object नहीं हो तो कभी passive नहीं बनता, assertive, interrogative कर नहीं बनता, assertive और, यह assertive है या interrogative, imperative तो नहीं है, तो नहीं बनेगा, क्या मैं यहां से एक बात बोल सकता हूं कि हर active का passive पॉसिबल नहीं है, active है, passive बनेगा, बोल सकता हूं ना, लेकिन ऐसा कोई passive नहीं जिसका active नहीं बने, हर passive का क्या बनेगा, लेकिन हर active का क्या नहीं बनेगा, yes or no, right, एक और चीज़ बता दो जिता हूं मैंको, क्या, active से passive ब मेनिंग नहीं बदलना चाहिए का मतलब यह भी होता है कि टेंस नहीं बदलना चाहिए क्योंकि अगर टेंस बदल गया तो मेनिंग तो अपने आप ही बदल गया ठीक है अगर मैंने यूं कहा कि he is driving a car तो नहीं है तो एक्टिव है असर्टिव है पैसिव तभी बनेगा जब इसमें क्या होगा है या नहीं है क्या है हम इसका passive बनाएंगे, passive बनाते हैं किया होता है, door का पीछे जाना होता है या door को हटाना होता है, और लिखे गया object को आगे लाना होता है, यही तो होता है ना, आपको बता यह था, passive voice मैं subject ही का होता है, कैसे बन जाई यह object, जबके object वो है, इसे आगे लाओ, बोलो क्या करें, आकार, passive कैसे बनता third form से, driven, और by क्या हो गया, by him, अच्छा, अब तुम ध्यान देना, ये जो tense था, present continuous, tense क्या था, अगर tense बदल दिया, तो meaning बदल जाएगा, और meaning बदलता, लेकिन passive बिना third form बनता, तो passive की third form तो आ गई, लेकिन tense की requirement तो फ इसका being हो जाएगा, tense की requirement को fulfill करने के लिए, हम बी की form ले लेंगे, और passive बनाने के लिए, वो वाली, उसकी जो हैना, कौन सी form लिख देंगे, third form लिख देंगे, ये present continuous है, और ये passive है, समझ कर देखो, अब ये car चला नहीं रही, चला ही जा रही है, जिसके द्वारा, वो दिमाग को एक बात लाओ, हर passive का active बनता है, हर passive का, लेकिन हर active का passive, is it clear, active passive पैचानना आ गया, sentence का नाम पैचानना आ गया, object है या नहीं आ गया, हाँ बोलो, being इसमें, क्या है, मतलब, हाँ, ये, helping of है या main verb है, क्या कहते हैं आप, helping of या main verb, ये जवाब इसका मैं नहीं दू क्या है, यार, ऐसा तो पहली बार हो रहा है, मतलब, main verb, पहली, helping of, बाद में, कुछ भी बोलते हो, क्या, मतलब, बोलना है, तो कुछ भी बोल दोगे, कभी भी ing किसी भी sentence में helping of नहीं हो सकते, कभी भी third form यार helping of नहीं हो सकते, is it clear, ये helping है, ये main है, लिखागे है, ये v3 है, v3 मैंने आपको ये भी तो पढ़ाया था, कि past participle होता है, पढ़ाया था, past participle adjective की तरह use होता है, बताया था, तो यहाँ पर लिखागे v3, ये verb वाले v3 नहीं है, ये adjective वाला भी 3 है, ये कोई नहीं बताता, ज्यादा बताओं तो confused हो जाओगे, ठीक है, ये helping है, ये main है, यही तो मिलकर tense बताते हैं, बाकी लिखे के third form जो tense नहीं बता हैं, वो भी नहीं होते हैं, वो participle non-finite होते हैं, साहिमा तो मेरी बात से, yes or no, कई ऐसे दुख दर्द मैंने ना सीने में छिपा रखे हैं, कोई मानता ही नहीं, मैं बता दूँ तो मानता ही नहीं, मेरे बच्चे तो मान लेते हैं, वो भी थोड़ा सा जबाव डालो तो मानते हैं, ठीक है, नहीं सर फालाने तो वो पढ़ा रहे हैं, धिमागे तो वो पढ़ा रह नहीं उलाव एंण दो हराएं रॉल नहीं पड़ता है और बार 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 बताता है पस्लोल ऐधको थो फरक नहीं पड़ता इसे मीनिग पड़ता हैं मीनिग बड़ल जाएंगा Kollege Leek और जोइन के और या वह क invece न ऑखराएं नहीं पड़ता हो रमजाएंगा हाँ बताएं क्या करो कुछ कह रहे को दुवर मिसिंग नहीं है लेकिन बाद में तो है दुवर कौन है इसमें दो बाते इती बाद में आया नाय वह होता है अभी लिखो तो भी आता दो तो भी हो जाए गैं किलेर है सभी को चल पड़े अब हमागे हर पैसिफ का क्या बनता है लेकिन हार एक्टिव वो क्या नहीं बनता पैचान लोगे आप जिसे पैसिव बोलोगे उसका एक्टिव बनाने के लिए तैयार रहना और जिसे एक्टिव बोलोगे उसका पैसिव बन भी सकता एक सेंटेस बोड़ पर लिखता हूं बताना एक्टिव है कि पैसिव यह बड़े मुद्दे हैं जिन पर कई बार बहस होती थी डेमो में बहुत पहले मेरा भी डेमो हुआ करता था अब तो नहीं होता आप देता है निजया डेमो लेता मैं पढ़ाता नहीं जागे कि तुम भालतियों की बाते करोगा आता तो मैं कुछ ने डेमो लो कि मैं वैसे गलावित कर दूँगा अब आप इस पर भाहस हो गई ठीचर बहुत पहले आज की बाद साल चोड़ो यह सेंटेंस था इस पर भाहस यह एक्टिव है पैसे एक्टिव है एक्टिव है इसमार के स कोई बात नहीं एक्टिव एक्टिव बाकि सारे एक्टिव करें तुमने पैसिव कहां तुम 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 अकेले बढ़ गए कोई बात नहीं अगर आप पैसिव कहते हो इसका एक्टिव अना दू इसलिए इनों नहीं कहा था इसलिए ना लेकिन को भी रह था लेकिन देखी एक्टिवी है बनेगा इसका एक्टिव जी नहीं यह पहले से एक्टिव है इसे क्लियर ना जाने कितने वर्षियों तक पढ़ाने के बाद दाड़ी सफेद हो गई बाल भी सफेद हो गए आप इसलिए बड़े अध्यापक बनगे क्योंकि आपकी उम्र हो गई यार त करता रहा उसे उसका तजरुबा है कि इसे क्लियर तुम 10 साल गाड़ी चलाते रहे 11 सल पढ़ने लग गए तुम यहां गाड़ बनने आए थे गाड़ की नोकरी की दसजार में बाद में मुझे वहां फलाने वाले में मोका मिला मैंने बाद बढ़ाना शुरू किया तुमने वहावश खराब किया वह गाड़ भी बन पा रहे हैं तुम तो बन भी कए थे क्योंकि उनका जमीर नहीं कहता कि मैं गाड़ वनू को और तुम यह बात फेस्पूप डालते हो लाइक पटोडते हो कहते हैं क्या वह यहां से वहां क्या क्या करते हैं वह सलम्डॉक मिलेनियर दूंगा तो क्या तुम इसको पैसे बोल दोगे जब इस सेंटेंस में कोई अक्षिन होई नितए रहा कि लिए इसका कोई एक्टिब बने गई यह एक्टिब होईज ऑ लेकिं ध्यान देना अब बताओ वह इंज्ट है यह सेंटेंस एक्टिब भी हो सकता हूँ और पैसिब ना भी हो मैं सम्झाता हूं कैसे इसका एक्टिव बन सकता है संबडी इंजर्ड हिम इंजर्ड हिम वी टू और यहां तो इंजर्ड विंजर्ड नहीं हुआ उसे चोट लगी थी मैंने देखा ने मैं कै Cert. जरूरी चोट मारें तुमसे खुद लग गई हो तुम दरवाजे से निकल लें ख्रोजा लंग गए चोट लोग में समवन तो नहीं आ है एप्क्टिर में बोले है सूनों तो यह यह ल worksती है और उसे चोट लगी देखकर मुझे क्या पत mineral नियुक्द की या किसी ने दोने बाते हो सकती हैं, तो सर अगर इसमें आप passive कह देते हो, तो इसमें क्यों नहीं कह रहे हो, मैं कहे रहे हो, इसका active बना दो, इसका active यह बना ओगा, क्या मैं बना देता हो, जो उस विक्ति ने बना या था, उस teacher ने बना या था, वो यह था, कि someone injures him, उसे ये समझाओ, इंजर्ड सिम ये बनेगा, आपको पता ही क्या है, समवन इंजर्ड सिम का मतलब है कि कोई जो है रूटीन बिजनेश की तरह, हैबिट की तरह, उसे रोज जो है गायल कर देता है, वो मूर क्या क्या, दोचार को भी लेकर आएगा, किसी तिन वो भी तुम्हें गयल करेगा यह क्या चल रहा भाई सम्वन इंजर्स इस डाट रूटीन बिजनेस डाट अपन एवरी देश्ट पॉसिबल तो भाई ऐसे रटना नहीं होता है कि अजमर किसा थ्रेट फॉर्म आगे तुमने का पैसे यह लो इस अकलार? गलत हो जाएगा यह सेंटेस मीनिग्लेस है मैं नहीं नहीं चिहर ब्रोकन और ज़ु इस डाट बीक्न जो इस से पैसे मांते श्क्टिव बनाएंगे संबड़ी ब्रेट्स डिस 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 बमी luggage डिस डिस को उठता होगा लेकिन टूटी हूई चेयर को तोड़ देता है याद जरा सी भी चेयर तोट गई तो अगली बार क्या तोड़े गाउट तूटी हूई है कि मेरी बाद समझरो लेकिन ना वो इसका भी पैसे मानते हैं और active attack कि बनाके ये देते हैं क्या someone breaks this share, उन्हें सम्झा दें कि यह सेंटर प्रक्टिकल ही नहीं है, क्या तो लिख दोगे, समबडी डाइज, कोई मर जाता है, औरे मर नहीं जाता है कोई, मर गया होगा, ये तो चलेगा, समबडी डाइज गलत होगा, ये लिको everybody तो बहुत ध्यान से चीजों को समझना कि active है या passive है अब आगे चलें गाई तीनों बाते आपको आ गई अब आगे चलते हैं समझते हैं और बताना चाहरा हूं ठीक है रफ कर दूसे सब नौट कर लिया यह सारा कुछ नौट कर लिया अब मैं आगे चल रहा हूं और बोड पर बारा सेंटेसस लिक रहा हूं मेरे साथ लिक्यें अब 12 सेंटेस जो मैं लिख रहा हूं जब तीन बाते आपको пैचाननी आ गई हैं उसके बाद हम चीजों को सीख सकते हैं एक sentence लिखा, we should fight for our, क्या, country, एक बात मुझे बता दो, यह sentence assertive है, interrogative है, imperative है, कैसा है, कैसा है, assertive, right, जब sentence की शुरुवात किसे हो, assertive कह दे न, हाला कि सुनने में लग रहा है, यह suggestion है, लेकिन फिर वो क्या होगा, जब यह लिखा जाएगा fight for our country वो suggestion होगा यह statement हमें तुम्हें जानकारी दे रहा हूँ assertive है active है active है active है active है जब तक third form नहीं तब तक कैसा है active है तीसरी बात बताओ इसमें object है या नहीं है और अगर है तो कौन सा है है या नहीं है है नहीं है कितने कहते है residence object है कितने कहते है नहीं है सारे कहते है नहीं है good क्योंकि जो main verb हो कौन सी है उसके बाद object होता तो यह होता noun pronoun होता तुमने क्या लिखा object नहीं है clear हो अब हो अब हो आ रहा समन पर right इसे लिख लो आप उसके बाद नहीं यह लिखो जो मैं लिख रहा हूँ पहला sentence sing a song हाँ बता है हाँ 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 imperative कैसे नहीं है कैसे नहीं है वही बात है कि imperative कैसे नहीं है और assertive कैसे है तो अगर यह imperative होता तो वीवन से शुरू होता वह की यानि किसे शुरू होता fight for our country फिर we should ना लिखा होता subject की शुरू होने वाला कैसा होता है assertive होता है clear है चलिए जी sing a song दूसरा लिखे sleep early today तीसरा लिखे do not disturb your roommates तीसरा चौथा don't go out alone पाँच मा let him play cricket let him sleep in the room let him sleep in the room please solve this question please solve this question it please do not shout please do not shout next never insult the rich never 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 dance dance here here always respect your elders always come on time always come on time this ते ठीक है चलिये लिखे ये ट्ल्प सेंटर से लिखने के बाद आज जो तुम्हारा काम है मैं बता देता हूं, तो मैं फिर से यहां तीन बाते करनी है, इनका नेम यह एक्टिव वाइज है या और इनमें अब्जेक्ट है या नई है, यह तीन बाते हमें समझनी है, इन तीन बातों को हम समझेंगे, उसके बाद आगे चलेंगे, लिख लिया सभी ने अगर लिख लिया हो तो जाते जाते ये तो बता ही जाओ कि इन में से कितने सेंटेस एक्टिव हैं कितने पैसिव इन में से कितने एक्टिव हैं और कितने पैसिव इन में से कितने एक्टिव हैं और कितने पैसिव सारे एक्टिव हैं अरे शौर, सारे अक्टिव हैं, सबका यही मानना है, बिलकुल सही है, ठीक है, मेजरिटी विंज, एक साथ हो तो सही भी गलत होता है, गलत भी सही होता है, तो यह सारे के सारे क्या अक्टिव हैं, रीजन है किसी में भी थर्ड फॉर्म है यह नहीं, है क्या, जब किसी में थर बताएं इसारे इंपरेटिव कौन से नहीं इंपरेटिव है वो बता दो पांचवां थ्री फॉर फॉर फाइव थ्री फॉर अच्छा यह बताओ यह इंट्रॉग्रेटिव हैं है कोई भी ऐसर्टिव हैं का मैं यह इंट्रॉगटिव होता तो क्या होता किसी में है व्येंट्रॉगर्डिव नहीं है तो सपटसप्चर्प कहते थे इम्पेरेटिव हैं इसे क्लियर यह सारे सेंटेसें इंपरेटिव हैं वीवनी तो है यह दूवीवन नहीं होता क्या वह उसका नेगेटिव तो डूनॉट गो हो गया हर जगह वीवनी है रिस्पेक्ट के पहले ऑल्वेज डवाफ है लेकिन आलवेज राटा तो इसे तब भी 10 8 पिंप कि आपको पता है कि कि पैसिफ्ट है कब बनाते हैं वह इस हां यहीवाले का आ एना बहुत सारह में हो जाएगा किसी बास नहीं है कि तीन चार बच्चीं वक्रांद आप सभीको पताए ER भानाते हैं ऐऊ आनå पैसिब पंदा मैंने आपको बताया था जब हमारी वप एक ट्रांसलिफ हूब होती है लेकिन उसे क्या मिलता आपज오 नहीं मिलता ता फिर उस वब कहां में आथा पैसे बना दे या उसका आपजेट उसे दे दे या उसमें सेबुसल में है ठीके आप सभी के पास हैं हैंडाउट्स बलाओ हाँ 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 ओके बता देता हुआ मिल गया सभी को आपने कहा की ही आज ब्रोकन अचेयर ही हाँ ब्रोकन अचेयर कप इसमें इंक और डाल देना अचेयर ही हाँ ब्रोकन अचेयर इसका पैसिव क्या बने का आप जानते हैं यह पैसिव वइस है यह अक्टिव वइस है पैसिव वइस हमें भी थी चाहिए होता है यानि हमारे पास भी थी पहले ही था हमने इसमें बीन क्यों लिख दिया यही ना मत्तब अगर अगर इसका पैसी बनाएंगे तो चेयर को आगे लिख देंगे बाइं पीछे लिख देंगे और यह लिख देंगे क्या चेयर है ब्रोकन बाइं ऐसा करके कि बीन क्यों लेते हैं एक्स्ट्रा बीन की अब यहां देखो तो माना जाएगा क्योंकि इसकी वादे क्या रहाए ? अगर इस को इस फोटा नहीं सकता तो इस बात से कोई मुक्र नहीं सकता है वो माने ना माने sbjč यहे इस अPlayer subject को चेंज करता है यह subject है लेकिन, दूर नहीं है अब ये में क्या कह रहूं सोर कौन सी नहीं बात है, doer है, doer नहीं से अगा फरक्ष पड़ता है देखो जी, यहां यह काम इस पर कर रहा है तो यह action verb है यहां यह काम इस पर हो रहा है तो being verb चाहिए है नहीं चाहिए नहीं समझे यह परफॉर्म कर रहा है, एक action होता है, एक non-action होता है, action और, is it clear? यहां लिखा किए V3 और V3 नहीं है, adjective है passive voice में लिखा किए V3, V3 नहीं, कहने को V3 होता हूँ, adjective होता हूँ, मैं बरबर आपको बता जुका हूँ आचा, passive voice में जबाब आते हैं और किछी के लिए adjective लिखते है, तो उसकी state होती है जिसे I have been worried, I have been worried since morning, सुवे से मैं परिशान रहा हूँ तो उसमें I have been, been क्या है होने की third form, और worried क्या है, adjective तो यहाँ जो broken है, वो adjective है, इसका actual translational meaning यह होता है, एक कुरसी हो चुकी है, टूटी हुई उसके दौरा, इसका मतलब जो कुरसी है, वो टूटी हुई बना दी गई है, किसके दौरा, उसके दौरा, तो यह इस समय कोई काम नहीं, बलकि state है, और state बताने के लिए हमेशा किस की form आती है, वो अब की form, बी की form आती है, तो यह बी की third form लेना जरूरी इसलिए है, क्योंकि डूर, डूर नहीं, अब recipient हो गया है, action का recipient यहाँ आगया, और डूर वहाँ चला गया, तो आप बीन कर दिया आपने, that's the logic, इसलिए मैं कहता हूँ, जब भी passive बनेगा, जब भी passive बनेगा, तो उसमें हमेशे किसकी form आती है, बी की form आती है, उसकी form आती है, उसका reason क्या है, उसका reason क्या है, पैसिए में लिखा गया वी थरी, कहने को वी थरी और अज्यक्टिव होता है, क्या होता है, यानि उस sentence में actually कोई काम नहीं हो रहा होता, is it clear, कोई काम नहीं हो रहा English is being being taught by him clear हुआ present continuous present continuous यह taught हमारी verb की third form हमारे लिए है लेकिन ना यह तो adjective है is it clear यकीन ना हो तो मैं बता देता हूँ English is being easy English is being taught का मतलब है English है हो रही कैसी पढ़ाई हुई यह स्टेट है English की clear इसलिए पैसिव जो है बिना बी की फ़र्म के नहीं बनता है क्योंकि पैसिव में कोई काम ही नहीं होता काम active में होता है पैसिव में वो काम किसी की स्टेट बन जाती है that's the only reason इसलिए बी की बिन लिखा जाएगा या बिन लिखा जाएगा कोई ना कोई फ़र्म बी की जरूर होती है जैसे he will, he will drive the car he will drive the car क्या होगा पैसिव कोई बता है बच्चा बोलो, यह क्या लिख रहा हो मैं the car the car will be driven by him यहां काम हो रहा है वह कार चलाएगा, action हो रहा है अब इसमें नान अक्शन स्टेट है तो बी की फ़र्म चाहिए आपको आप देखो ना आप इसका मतलब पता है क्या निकलेगा तुम कोगे car उसको दौरा चलाई जाएगी यह समझनी होता, car होगी, चलाई होई car चलाई होई होगी बन जाएगी, चलाई होई बन जाएगी, उसके दौरा state होता है समझना है, तो हिंदी निकलनी पड़ेगा, समझना पड़ेगा तो वीत्री जो होता है पैसी वहस में, वीत्री नहीं हमेशा एजेक्टिव होता है, और एजेक्टिव बनाने के लिए, यानि किसी की state बताऊ कि नाउन प्रणौन की क्या बताते हो, quality तो वो इस नाउन की अब क्या है, quality चले आगे, yes or no, और यहीं से प्रूव होता है कि यह adverb है और किसका adverb है, इस अजेक्टिव का, driven by, ठीक है जले, आगे, चले, हमें वो पता रहे है, चलिए, जी, हाँ, बुलाया, बथाया, लिखना है, लिखना है, नोट कर लो, फोटो कहोगे, कीच मेरा फोटो, जल्दी करो, ने, मतला, board का यार, तुम तो, कोई मोका नहीं छोड़ तो मांस्टर की बेस्थी गरने में और मैं उतर आया तो फिर समझ लेना hire कि आनिा पाई करला इंटासेवा पाउसका पैसिव नहीं बनेगा na कि इंटेस्टिव की असपित ने बंता एंटासेव यहाँ डिया सtte में अथा आप अपन कर्म नहीं होता कूछ काम कासर खुद ऐस पर होता है तो उसकी आखा सब चाहिको यह ही तो चाहित ह JUDGE की की वह टोड़ रही है तो जब उसकी कि घृत रही है तो जब उसकी ह होगा का सब्सक्राइब चाहिक और जब कुरसी की बताओ पैसे बना रोगा है चाहिक कि नहीं जाननेगी आपको, वरना विद्वान बन जाओगे, किसी पीपल के पेट के नीचे आपको गयान के प्राप्ति होगी, is that clear? चले आगे, फिर फायदा क्या रहेगा, अंग्रेजी पढ़ना पढ़ना लोग बंद कर देंगे, हाँ, हाँ, कार चलाई, गई नहीं जाएगी हाँ, हाँ, मैं कुछ और बता रहा हूँ, मैं क्या करूँ, मैं मजबूर हूँ, मुझे ये बताना ही बढ़ेगा, क्वश्चन यह था कि B क्यों आता है, B, वो में समझा रहा रहा था आपको, हिंदी जोमन में आम निकालो कि कार उसके दौरा चलाई जाएगी, ठीक है, मैं तो वही है, अगर धान से समझो, बस कहने के तरीके अलगे है, आपको समझो कोई बात नहीं, ठीक है, चले आगे देखे, दो-चार कॉश्चन वहां से करा रहा हूँ, फिर आगे पढ़ा रहा हूँ, कितने पॉइंट लिखाए थे मैंने कल, कुछ लिखाए था पॉइंट, नहीं, याद है, मैंने 12 एक्जाम्पल्स लिखे थे बोड पर, 12 एक्जाम्पल्स लिखे थे, वही लास्त था ना, उससे पहले मैंने आपको सेंटेस का नाम पहचाना, एक्टिव पैसे पहचाना, अबजेक्ट है या, यह पहचाना आपको बता दिया था, राइट, हाँ, अच्छा, अब यह हमारे पास हैंडाउट है, हैंडाउट निकालेंगे और आगे चलेंगे, मैं दो-चार कॉश्चन आपको करा देता हूं उसमें से, और फिर हम आगे चलते हैं, Wait for me, Wait for me, अगर sentence, इसका question tag क्या बनेगा, वेट for me, पढ़ाया था हम इन्यापको? नहीं पढ़ाया? Question tag topic नहीं नहीं पढ़ाया? अचा यह sentence नहीं नहीं पढ़ाया, मतब जो exam में है, तर आपने नहीं पढ़ाया, हम नहीं नहीं कर पए? बेट फार मीं इंपर्टिव है विइसे चुडूव फस फर्म से अब हरे इंपरर्टिव सेंटेज में तीन बाते हो सकती है रेक्षेस्ट ओर और अगर प्लीज लिखा होता तो हां अभी तो कंफो मिशन है नहीं कुछ भी कुछ भी हो सकता है तो यह तीने यह बाते हो सकती है जो फिसले से छे टायक्स बन सकते हैं? तीन पॉस्टिव तीन नेगटिव। तीन रिक्वेस्ट के पॉस्टिव। तीन मतलब पॉस्टिव। रिक्वेस्ट्व। और और किस के.. सब्सटिशन के.. और तीन उसी के.. अगर अम बाद से शलाह माल लें तो यह बनेगा, want you or will you, want you, यह उस बुक में यह दिया हुआ, जो आप पड़ते हो, ठीक है, नीचे दो आंसर दिया है, अबलिक लगा कर, उसके बाद चार और कॉन से बनेगे, can't you, can you, रोक नहीं सकता है क्या मेरे लिए, रोक सकता है क्या मेरे लिए, यह order हो गया, और अगल आगे, sentence देंके पहला, हाँ जी पता है, have some more tea, हाँ, यह यह भी question है, have some more tea क्या होगा, अब यह समझने वाली बात है, तुम चाय बनारो किसी के लिए, have some more tea, तो उसे जबर से तो पिलाओगे नी, कि तो तुम आगे मैंने चाय बना दे, तो पीना पड़ेगा, तो कही ने कही तो वो एक request यह सला मान लेते हैं, order तो कम सा कमो नहीं है, have some more tea, हो सेकता मैं request करो, चाय पी के जाए, महारे घराओगे, बहुत दूनों बाद आए, आप काई तुनों बाद आए, चाय पी कर जाए, तो वो क्या हो जाएगा, will you or want you, sorry, wouldn't you or would you request, और नहीं तो सला, अरे भार थंड है, थोड़ा, गलाद सही रहेगा, चाय पी कर जाओ, तो यह बन जाएगा, will you or want you, अब जब अब जब दस्ती तो प्लान लेका, चाय नहीं पी सकता, क्या, मैंने बनाया, सोबे से महिनत कर रहा हूं, नहीं कहीं का, तो क्या बोलेंगे, आप, can you, can you, option वहाँ गलाथ ह हो जाएगा, तो वह दो नहीं दिया होंगे, बाकी चार में से को यह बनाया जाएगा, चले आँगे, तौारा पहला कोशन क्या है, एक तुम्हें दूसरा भी कोई मिल गया था क्या, वोइस, यह नरेशन वाला मिल गया था क्या, तो यह नहीं है, तो मुझे क्या कुछ और ह जाएगा, अगर एक मिटको धूंढ रहा हूँ, हाँ, सॉंग, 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 आस सॉंग इस संग बाइ माई सिस्थर, अब आप सबको पता है कि जो संग का काम है, वो किस ने किया, सिस्थर ने, और अगर दूर पीछे होता है, बाद में होता है, तो हर पैसिब यह पाम तो इस संग नी इस संग हो जाएगा बीं क्यों नी आया जब को ऐसा है इस संग करने से भी तो संटेस हो जाएगा इस बींग संग से संटेस का मीनिंग बदल जाएगा गाया जा रहा है जबकि गाया जाता है यह उसका पैसिव है इंडेफिन टेंस का वह में भी सिखाऊंगा फिलाल पैस्टिव बने का यह समझ में आपको, अगर आप बिंग संग लिखोगे तो भी तो पार्ट भी ही रॉंग होगा, संग का संग पड़ेगा और बिंग जोड़ना पड़ेगा तो पार्ट कौन सा रॉंग होगा, बी, बी, solution दो नजर आ रहें, लेकिं पार्ट एक ही ए, एैज कान सा, बी कांपे नियुक हम तो बिन बी एक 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 पंद द। ईजर्णिंने ओग एक वास्ट सफषी और चाहरी अविल को कि फूटते निदा पूत यह लिए टाथ पूट का एक अगला कुश्स्यन नमट अगर हम पाचवर म अगणitive officers who were on inspection, in this factory were discovered many discrepancies, यह मने आपको बताया था ना, इसमें जो discrepancies निकाल रहा है वो कौन है, officers, तो doer अगर verb के पहले होते हैं, तो sentence कैसा होता है, active होता है, इसलिए were discovered गलत है, आप सिफ क्या लिखेंगे, discovered लिखेंगे, क्या लिखेंगे, discovered, क्या लिखेंगे, discovered, क्या इसका मतलब जो officers ना, इंस्पेक्शन पर थे, निरक्षार पर गए थे, उन्होंने बहुत सारी discrepancies को ढूंड निकाला, discrepancies क्या होते हैं, कम्या, कम्या नहीं होता, discrepancies क्या होता है, discrepancies, नहीं बता, समझतो रहो ना, ऐसा होता है कभी-कभी, ठीके, चलें आगे चलें, ना, कर सकते हैं, कर सकते हैं, इसमें जो ना, were discovered गलत होगा, were हटादो, discovered या तो ठीक होगा, और या तो were discovering, इसे active form में लिखना है, अगला देखें, sentence number, 12, 12 number, the book has been stolen by someone, सही है, गलत है, बिलकुल सही लिखा है, उसके ठीक पहले 11 number, क्या लिखा है, the bells has rung by the pion, तो एक तो हैव आएगा, और फिर बीन आएगा, है ना, क्योंकि बेल पर काम हो रहा है, यह उसकी state है क्यों बजाई होई हो गई, इसे clear, यह नी, दूर बाद में आगया, तो पैसी बन जाएगा, has been sung होगया, क्यों ग्सक्त, हाँ, have होता है, बीन कहाँ था, बीन कहाँ था, जही ना, बीन कहाँ था, तो बीन जो हना पना यह आता, इसी पार्ट में, क्योंकि यह रंग तो ठीक लिखा हुए, तो आमें रंग के लिए नही ब्लकि हमें have के लिए बीन चाहिए, थाट फर मे वह जो चाहिए, have have जो चाहिए, ठीक है, चले, पैसिवाइज में है यह सेंटेस, नहीं, बेल्स को पहले, बेल्स है तो have करो, और फिर been करो, have been, बेल्स की वज़े से have होगा और have, have been होगा, एक और question नमर देखते है, 96, इतो बस आपको सिब बताना है कि भई कैसे क्या है और क्या नहीं, the burglars were broken into the house, and took away some cash and many precious things, एक अलद है, क्यों, समझ गया ना, जो सेंद लगा रहे हों बगलर्स से, और बगलर्स दूर है, और वब के पहले हैं, तो पैसिव क्यों लिखा, समझ गया ना, बद को, इसको किस form में लिखना पड़ेगा, active form में, तो active या तो कर दो, word breaking, या क्या कर देंगे, सिर्फ broke कर देंगे, second form past indefinite में, यह भी सही हो जाएगा, समझ रहों में, क्या क्या रहूं, हाँ, इसलिए गलत हो जाएगा, क्योंकि पीछे वाला काम हो चुका है, तो जब काम हो चुका है, तो उस तरह से लिखो, वी टू लिखा जाएगा, ठीक है, हाँ जी हाँ, नहीं, past में है ना, past में, तो past का correction, past में होगा, अब हैड ब्रोकन क्यों नहीं कर सतते हैं, क्योंकि हैड ब्रोकन तब भी लिखते हैं, जब कोई दो का action, compare होते हैं, एक आम पहले होतार, एक वो इसमें है नहीं, इसलिए ब्रोक ही लिखा जाएगा, ठीक है, क्वेस्टन नमर और देखेंगे, 68, His behavior is so rude, that everybody disgusted with him, वो इतना अभद्र है, कि हर कोई उससे घ्रना करता है, disgusted with him, देखो, इसमें आंसे कौनसा पाट है, कौनसा, B है, ठीक है, और होगा क्या है, everybody is disgusted with him, disgust एक verb होती है, जिसका मतलब होता है, हेट, क्या होता है, इससे समझ आ गया होगा, कैसी बब है, यह सही हो जाता, अगर इसके ठीक बात क्या था, लेकिन आपने तो ठीक इसके बाद विद लिख दिया, क्या लिखा, वो तो प्रपोजिशन है, अब हमारे पास कोई option भी कि विद को हटा दे, क्योंकि कहां चला गया विद, किस पार्ट में, C पार्ट में, अच्छा, तो सर C पार्ट में भी जाके हटा देते, C पार्ट में ही विद को हटा लेते, और यह एक्टिब बन जाता, समझने वाली बात है, आधा सेंटेस पहले वाला प्रेजेंट रेफरेंट है, जा सुनो, अगर मैं डिस्गस्टिट को सही मानकर, अगले वाले C पार्ट में जाकर विद अटाकर, अब्जेक्ट बना दू, तो आधा प्रेजेंट में तुम रूटीन बता रहे हो, फैक्ट है, और आधा कैद हो कि पास्ट हो गया, तो वो इतना अभद्र है कि सारे अभी भी उससे घणा करते हैं, ना कि अभद्र है, लोगों उने घणा की, ऐसा तो ही होता न, इसलिए क्या कर देंगे, आप प्रेजेंट का ही इसको पैसे बना देंगे, क्या हो जाएगा? He is disgusted, समझ आ रहा है? He is disgusted with, जो भी था, सॉरी, he is नहीं, everybody is disgusted with him, everybody is disgusted with him, ठीक है? अब भी पैसे हो गया? इसके साथ disgusted क्या गया? थर्ड फर्म हो गया? ठीक है? चलिए, और एक दो दिख लेते हैं, फिर में आगे पढ़ाने जा रहा हूँ आपको. 172 172 172 समझ आ रहा है सभी को? क्या लिखा हुए? It will not be denied that he is a great rogue. बताये हैं. क्या होगा? It will not be denied. इस बात से इनकार नहीं किया जाएगा. It will not be denied that he is a rogue. क्या मेरी बात सब को सुन में आगई? रोग क्या होता है? रोग नहीं जनते है? है? क्या होता है? एक मुवी तो थी अजय जोगरिं के और क्या था? रोग बद्बांश को बोलते हैं. बड़ा नेगटिव करेक्टर जो हता है. इसे देखकर रोग लोग ना रोग एए. रोग उसे बोलते हैं रोग. यासा बंदा होता हो आर किसी को रोला देता है. रोग है और रोग है वो. क्या बोलते हो रोग तो नहीं बोलते हो अब लोग? क्या प्रणूंस करते हो? यह होता है जो मैं करता हो मैं करना मुझे आता है करना, ठीक है? इस रोग, रोग रोग दिक्शनी यही मिलेगा आपको. अगला, क्वेस्चिन नमर देख लेंगे. 174. The unreasonable behavior of his daughter was thoroughly upset Mrs. Mr. Gupta. एक सो कौन सा है यहे? 174. क्या? कि जो unreasonable behavior है ना उसकी daughter का, उसने Mr. Gupta को पूरी तरह से upset कर दिया. किसने upset किया है? है? दोटर ने? उसके behavior ने. यानि एक्शन का doer को ने? behavior क्या उसके पहले है? पहले है या बाद में बब के? तो पहले है तो पर passive क्यों लेका? एक्टिव लिखो ना? Yes or no? तो यहाँ was upset नहीं होगा. office daughter thoroughly upset होगा. was upset गलत है. क्योंकि जो Mr. Gupta है वो upset बब का object है. कोई परेशा नहीं है? एक single concept से error के सारे question निकलते चले जाएंगे. अगर आप सही से उसे apply कर पाएंगे. अगला question देखते हैं. 68? सिफ 68? 68 देख लें. लेकिन everybody जो है ना? everybody doer है यह कह रहो ना? घ्रना करने का doer है ना? अगर वो घ्रना करने का doer है तो disgust के ठीक बात क्या चाहिए आपको? यहनि आप डिस्गस्ट के ठीक बात नाओन या प्रणाओन आता? लेकिन आपने तो इसके बाद भी लिग दिया. जिसका सीधा समतलब है तुमने object दिया नहीं. इसलिए हमने इसको पैसी में लिग दिया था. एवरिबड़ी इस डिस्गस्टेट विद हम. एवरिबड़ी डिस्गस्ट हम. यह भी सही होता है. एसे जोड़ देना. हर कोई उससे घणा करता है. या हर किसी में उस किरपती क्या है? घणा है. एवरिबड़ी इस डिस्गस्टेट विद हम. यह भी सही होता है. कई बार पैसी वाइस में हर बार प्रेपोजिशन बाइ नहीं आता. कई बार तू आता है, एट आता विद आता है. इसे क्लियर? ही इस नोन बाइ मी नहीं होता है, ही इस नोन तू मी. क्योंकि हम शायद हर बार बाइस सही पैसी डूणते हैं. तो मैं आपको इस लिए बता रहता हैं, ना बाइस देखना, ना आत देखना, आप देखो किया वीतरी और डूर का कहा होना. यह पैसी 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 पाएगा, बाकि नहीं समझा पाएगा. एक और क्वेस्चन देख लेते हैं, क्वेस्चन नंबर जो होगा, 158, 158, उसके बादे पढ़ा रहा हूँ आपको है, बता दे कोई गल्ती है क्या? मताएं, क्या हुआ, कोई गल्ती है? है कोई गल्ती है? ही वोस क्या हैौ? करें, क्वेस्चन देखो, ओवकं क्या होता है? काभूपाना? ओके ओवकंऑ इसकी स्जल्ड़ने और फ़र्द परादे झांट्भन कर्द तैंस दे जती है क्या क्या क्या? एक बाद दोर दिखने वाली बात है काभूपाना मैं तुमसे को काबू पालो समझ में आया तुमको क्या काबू पालो किस पर काबू पालो यह तो बता दो कि बस काबू पालो यह सुनो मतलब करना ओवर कम करने का मतलब होता है उस पर अपना कंड्रोल करना तो भाई यह एक वर्ब कैसी है और इसे क्या चाहिए लेकिन तुमन के बाद proposition आने का मतलब तुमने object लिया नहीं तो यहां तो इसे पैसी बना दो कुछ ऐसा करो लेकिन है क्या जो तुमने पहले लिखा है वही तुसका doer है यह सुनो वही इसका doer है तो तुम्हें काम करो इसे पैसी मत बनाओ इसको एक्टिवी रहने दो डिड़ा में की क्लिया पैसी बनाकर हम क्या करते हैं अब्यक्त को क्या बनाते हैं सब्जेक्ट लेकिन यहां तुमने object को बनाया ही नहीं है वे धाटादो बस कर सकते हैं लेकिन इसमें object दिया हुए इसलिज नहीं करेंगे इसक्लेर नहीं तो फिर खुद पर overcome करेंगा लेकिन वो overcome समस्या पर कर रहा है हर वार सेल्फ नहीं लिगा सकते हैं इसक्लेर आइवसन में जैसे he died himself यह गलत होता है आ हैं बाठ रहा है यह क्युंद हो सकता है या ही किर्डं 9ः सल आगया कैसे होगा के हरवार तुम यह तो ट्रहशी इंशिप लिख रहे होगे और उसका आप तो पैस्फि generating मैं सकते हैं ठांसी बहु लिखे होगे उसका object उसके पहले चला गया active लिख रहे होगे ट्रांसी ब प्रणाउन के पहले आता है लेकिन हर नाउन प्रणाउन के पहले नहीं आता है किसके पहले आता है उस नाउन प्रणाउन के पहले आता है जो सेंटेस में क्या नहीं होता ना सब्जेक्ट होता है नहीं यह बहुत बड़ी बाते हैं जो मैं क्लास में आपको बड़े हलके में देता हूं पूरी लाइफ अब यहां घुमोंगे तब पता चलेगा प्रपोजिशन मार्केट में क्या पढ़ाया जा रहा है मैंने बड़े मज़ाक में एक जगे एक इस चुन में पढ़ाया था बैंड लगा कर ऐसा ही पानी बानी पी रहा था मुझे नहीं पता क्योंकि मैं वीडियो बना रहा था तो बड़े हलके में पढ़ा रहा था कि मैंने कहा अगर किसी वब के बाद अगर कहीं कोई प्रपोजिशन आ सकता है तो कोई भी प्रपोजिशन आ सकता है कोई प्रपोजिशन आ सकता है तो कोई भी प्रपोजिशन आ सकत me due to me सारे सही होते हैं अब आपने रटलिया कि सलीप इन ही होता है मैं अगर तुमसे कहूँ कि फिल इंद ब्लाइंक करो तो ही स्लेप्ट, ही स्लेप्ट यहां और यह लिख़ा दें तो बोलो क्या आएगा परली बात तो आएगा ही क्यों मैं बता दूँ यह वब है यह कदूर हैं सब्जेक्ट भी और क्या है तो पैसिव भी नहीं पने गए निए इस दूसरी बात और यह वर्ब के साथा आई लिखाने जाता, ऐससा यह पता चला कि यहा अएगा, कौन साओब, आप बता दू वद? वद लेगा, मैंने वद लेग दिया. लेकिन तुम्हें कैसे बता चला कि वद लेगा? तुम्हे कहानी का पता नहीं, क्या चलादाश कूछ चल्दाश कीच उनके पास हो सकता है, उनके पहले सो सकता है, उनके ही वजे से सो सकता है, तो मैं क्या कह रहा हूँ, प्रेपोजिशन आएगा, नहीं आएगा, यह चेक करना, और अगर प्रेपोजिशन आएगा, तो for different meanings, we can take different propositions, आ रही बात को समझ में, यहां अगर आ सकता है, तो कोई भी proposition आ सकता है, चले, अब हम पढ़ते हैं, जो पढ़ रहे थे, यह question solve कर लेना, बड़े आसान है, answer भी पीछे दिये हुए हैं इसके, ठीक है, कल पे आते हैं, जो हमने कल 12 sentence लिखे थे, 12, तो उनमें से कुछ हमने डून लिया था, कितने sentences active हैं, कितने passive हैं, शायद कल वाले सारे sentences क्या थे, active थे, और शायद सभी में क्या था, क्या था, हाँ, सारे imperative थे, सारे active थे, दूसरा काम जो अब रहता है हमारे पास, यह देखना था, उनमें से किसमे object है, और किसमे object नहीं है, तो जल्दी से 12 sentence निकालेंगे, फटा-फट यह check करके मुझे बताएंगे, कि उनमें स है, और किसमे object नहीं है, जल्दी से, check करेंगे, और मुझे बताएंगे, फिर हम आगे चलते हैं, जल्दी से बताएं, कितने sentences में object है, और कितने sentences में object नहीं है, चेक करेंगे, और बताएंगे, कर्लिया कर्णाओ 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 सारे सेंटेसें इंपरिटिव हैं तो कितने में अब्जेक्ट हो कितनों में नहीं जरी से बताओ है साथ में फाच में नहीं है साथ में पाच में नहीं है यह ऌन्सरह सभी का साथ में पांच में नहीं है एक Centrum तो फिर उसमें उबजेक्ट है और अगर वब के बाद क्या नहीं आया नाउन पाडाउन नहीं आया तो फिर हम कह दें गे कि ऑप्जेक्ट नहीं है तो यही चीज तुम्हें अभी चेक करनी थी इने एगसामपल्स में और आप देखोगे कि पहला sentence लिखा हुआ है sing a verb क्या है a song क्या है noun है तो यह इसका क्या होगा पहले में object है clear हुआ सबी को दूसरा लिखा है sleep early today यही ना sleep early इसमें verb कौन सी है sleep कौन सी है sleep के बाद क्या लिखा है क्या यह noun या pronoun है नहीं है तीसरा लिखा है do not disturb your roommates यह लिखा हुआ है disturb verb है उसके बाद क्या लिखा है यह noun है object है तीसरा लिखा है do not do not go out यही ना verb क्या है उसके बाद क्या लिखा है out noun pronoun होता है क्या होता है तो फिर object नहीं है इसी तरह से पांचवे में है, छटवे में नहीं है, साथवे में है, आठवे में नहीं है, दसवे में है, ग्यारवे में नहीं है, बारवे में, बस बहुत हो गया, ठीक है, बारवे थी ना, तो कहने का मतलब पहले में है, दूसरे में नहीं, तीसरे में है, चोथे में नहीं, पांचवे मे तो वो जो सात्मा है तो कौन सा लगा जिसमें है प्लीज डॉन्ट यवला इसमें नहीं है इसमें लग रहा है लग रहा है तो इसमें जब वह पर हो तो शाउट है चिलाओ मत तो जब वह पर ही sentence खतम हो गया तो अब्जेट तो हो गई क्या है ना और बताएं जिसका जो अंसर गलत था छे में है छे में नहीं है आप बता दो किसा इसमें मुझे लग रहा है आप केरो नहीं है मुझे लग रहा नहीं आप केरो है वो बता दो मुझे कोई दिक्कत हो तो जल दी बताओ कहां answer mismatch हुआ वो मुझे बताओ let him play क्या था cricket let him play cricket और अगला क्या था let him sleep in his यही था ना let him play क्या cricket और अगला क्या let him sleep in the इन में object है या नहीं है बताएं दोनों में है पहले में दूसरे में नहीं है यह answer अभी का दोनों में है दोनों में है जल्दी बताओ पहले में और दूसरे में यह answer है देख लेते हैं एक बार समझना आज के बाद हमेशा समझना यह है कि जब भी sentence जो है न let से शुरू है let वब होती है लेकिन आप let को इग्णोर कर देना ठीक है let को इग्णोर कर देना अगली वाली वब पकड़ लेना यह क्या है और यह क्या है यहां से हिसाब बिठाना इसके बाद क्या गया noun object इसके बाद क्या गया object नहीं let वाले में let को वब मत मानना अगले वाले को वब लेना और वहां हिसाब इठाना बताओ क्या TV, ITV वो एक ही बात होती है यह इंट राश्टिव वब यह अबजट नहीं लेगी यह राश्टिव वब यह अबजट लेगी लेकिन अगर मैंने कहा let him sleep तुमने नम बहुत लंबा है में बार बार याद करने कुशिकरता है याद नहीं आता है तुम शॉट बाला बताओ कोई नाम ऐसे कोई घर का निक नेम राम ये चलेगा अब तुमने भुले तुमने भुले अग्य क्या तुमने ही भूले जाओगे चलेगा All right Let him sleep a sound sleep Clear हैं Let him sleep a sound sleep उसे चैन की नीन्स होने दो इसमें लेखा गया वो अब sleep फिर से इंट्रांस्टिव है ऐसा हमें लग रहा है इस बार इसका object है तो भाषा में कोई भी क्रिया पूरी तरह ट्रांस्टिव इंट्रांस्टिव नहीं है Context से ही पता चलता है कि वो ट्रांस्टिवली यूज हो रही है या इंट्रांस्टिवली Is that clear? He died, ये इंट्रांस्टिव है He died a glorious death वो बड़ी शांदार मृत्वी मरा ये उसका object है तो नो वब इस ट्रांस्टिव ए नो वब इस इंट्रांस्टिव Did I make it clear? जब क्रिया से मिलता जुलता object बनाया जाता है Sleep और Sleep ऐसा होता है तो उसकेस में होता किया मैं आपको बता दूँ ऐसे objects को cognate object बोलते हैं क्या बोलते हैं? Cognate objects कौन से वाले? Cognate object खर ये सब तो कोई एक्जाम मैं पूछता ही नहीं क्या object direct है, indirect है, cognate है या क्या है? जैसे मैंने कहा Run Run A Fast Race एक तेज दौड़ दौड़ो आपको कि गलत है? गलत नहीं है यह verb है और यह इसका क्या है? Is it clear? ऐसे जो किस से बने वर्ब से ही बनाए जाते हैं किसी फॉर में इसे Cognate object बोलते हैं तो in fact मैं आपको बता दूँ ना कोई verb पुरी तरह Transitive है ना ही कोई verb पुरी तरह Intransitive है sentence देखेंगे सही है और वहाँ देखेंगे कि noun pronoun ले रहा है या अगर ले रहा है तो object है नहीं ले रहा तो वो Intransitive है और object नहीं है उसका ठीक है? चलिए तो यह आप समझ गे लेट वाले में अचा से मैं लेट को इगनोर क्यों कर रहे हैं हम? लेट को इगनोर क्यों कर रहें? आपको पता है जो लेट वर्ब है वो एक कॉस्टिव वर्ब है हाँ कॉस्टिव याद है भूल गए? क्या था कॉस्टिव कोई बताए? जब दो बंदे मिलकर दो डूवर्स मिलकर किसी एक काम को परफॉर्म करते हैं यही तो था? जब दो doers मिलकर एक काम को परफॉम करते हैं तो उसे क्या बलते हैं? कॉस्टिव तुम एने लग रहा है दो बन्दे, एक तो यह काम कर रहा है यह खेले दो जब तुम इसे खेलने दो यू कॉस्टिव सब्जेक्ट है, यह कॉस्टिव वब है इसलिए कॉस्टिव वब कॉम भुला देते हैं, मेन वब पर चलते हैं इसलिए क्लियर? चलिए तो जब यह हमें 12 सेंटेज पहचानने आगे तब में आगे की बात आपको सिखा रहा हूँ मैं बोर्ड पर दो तरह के स्टुक्चर्स लिखूँगा, चाहिए? बोर्ड पर, हाँ कौसा? डोन डिस्टॉब यहूर तो डोन डिस्टॉब में वब कॉनसी हो गई है? उसके बाद क्या लिखा है? यहूर, रूमेट्स इसके बाद लिखा है यहूरूमेट्स तो वो नाउन हो गया, इसलिए उसका अब्यक्त हो गया लेकिन आपने बोला कि don't go out alone तो verb क्या है go और go के बाद क्या गया out तो out हमारा क्या होता है noun pronoun नहीं होता, preposition होता है इसलिए उसमें object नहीं है never dance never dance here never dance here object है या नहीं है कौन सा है ये जो hair है ना ये noun pronoun नहीं है ये है क्या adverb है क्यूं पढ़ो इन चक्कर में देखलो ऐसे देखलो dance question पूछो, क्या नाचो किसको नाचो न what का answer आया, न होम का answer आया object नहीं है, ये भी अच्छा नहीं लगा तीसरा तरीका देखो dance यो करेगा उसका असर उस पर ही पड़ेगा जब डूरी वब का object हो तो वब होती है intransitive he is sleeping, so कौन रहा है सोने का असर किस पर पड़ रहा है वही subject, वही object, अब ये क्या लेगी object, मैंने का उसने दरवाजा पेंट कर दिया क्या पेंट किया पेंट करने का असर किस पर दिखेगा और किया किसने है दो अलग अलग बाते हैं तो जिस पर असर दिखा हूँ object जो कर रहा हूँ subject जब subject ही object होता तो वह कैसी होते इंटराशिक, तीन तरीके सिखा रहा हुँ है या तो पहचानों की पाड़ आव स्पीच कौन सा है या तो यह पहचानों की इसका असर कही खुद subject परी तो नहीं है या तो वाट और हूम का question पूचिए सबसे बचकाना यह होता है वाट और हूम और मार्केन मी यही बट दोड़ रहा है क्योंकि आप भी तो बच्चे ही हो यह सुनों वाट और हूम पूच लेते हैं आंसर मिला कई भार वाट का आंसर ना आपको subject दे कर चला जाएगा कई भार वाट के आंसर से subject भी मिलता है इसे क्लियर तो इसलिए मैं इस बात को इस trick को पूरा नहीं मानता अगर मैंने कहा यह पर्फॉर्मेंस इस डिस्टर्विंग मी तुम्हें पूचा क्या डिस्टर्ब कर रहा है यह पर्फॉर्मेंस वो क्या है subject कहा मिला object कहा मिला object बड़ा असान है कोई बच्चा बताएं का वाट क्या होता है वाट या तो इंट्रोगेटिव प्रणावन होता है और मैं पढ़ा चुका हूं आपको यह वाट कैसा प्रणावन जो सेंटेज में सब्जुक्ट भी बंता तो तुम्हार यह कैसे करो कि वाट से ऑब्जक्टी मि speech क्या है उसका असर किस पर है या water home का question पूछ ले ना काफी हद तक यह चल जाता है चले आगे तो इसमें object यह adverb है अगर object नहीं तो वर्ब के बाद दो ही बाते आती है यार एक तो object होता है या उसका यह adverb होता है अगर कुछ भी तुमने उसके बाद लिखा और object नहीं तो वह होगा क्या सब्सक्राइब नहीं पढ़ाया अपने यार नाउन पर नाउन तो पढ़ाया है वह पैचान लो अगर वह नहीं है तो वह adverb ही होगा इस एक्लेर चले आगे अब देखो मैं क्या बताने जाए कोई और डाउट किसी कोश्चन में बताओ मैं आपको पूरे जीवन की पूरे लाइफ की बाते बता देता हूँ कि ऐसा बोल दिया तो यह होता रहेगा आप अब आप हम दो बाते सीख गए object होगा या object नहीं होगा sentence imperative पैशाना सीख गए active passive पैशाना सीख गए अब मैं उसी बेस पर दो structure बोट पर लिखने जा रहा हूँ हमारा sentence imperative है और sentence में क्या है object है तो उस case में उसका passive क्या बनेगा मैं वो लिखने जा रहा हूँ आप heading डाल सकते है passive voice of imperative sentences शादी heading डाली भी थी हमने passive voice of imperative sentences जब बोट पर बारा sentence से लिखे थे तो heading डाली थी है okay imperative sentences लिख ले जरा इस बात को let object be third form by plus doer ठीक है जी by plus doer पर check भी है और cross भी है यानि आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है ये कब कैसे होता है वो बताता हूँ क्या लेखा पेंट अवाल टुदे पहला पहला हूँ Let him solve this question today. ये दोनों वों सेंटेंसें जो बोड़ पर लिखें क्या imperative हैं? क्या active है? Yes or no? imperative है और active है और एक बात और बताओ object है कि नहीं है? है object? दोनों में हैं? पहले में क्या है? the wall दूसरे में क्या है? this question, good. ये क्या है? है? बहुत अच्छे है आज तुम बिलकुल सही जा रहे हो वह object के बाद जो कुछ बचे वो होता क्या है? adverb होता है, ये adverb और वो भी adverb, ठीक है? चलिए हम इसका बनाते है passive voice. कहता है कि परदे लेट लिखेंगे, तो लेट लिख दिया, let आगे बताओ, the wall be painted today. तो नहीं करते हैं? नरेशन में करते हैं? कुछ बच्चे इसी में करने ही उस रहते हैं, this का that, today का that, ये ही करते हैं. वाइस नरेशन में जभी आसमान का अंतर है, वाइस में बोलने का तरीका बदलता है, मीनिंग नहीं बदलता है, ठीक है? और डिरेक्ट- इंडिरेक्ट में बहुत कुछ बदल जाता है? हम का यह बर बोलते हैं, डिरेक्ट बताओ ना क्या बात है? तो बदल नहीं गया? इंडिरेक्ट कुछ और बता रहे हैं, तो बदलने का तरीका बदल जाता है, कोई गुस्रे में बात करता है, कोई प्यार से बात करता है, बात तो यही थी थी, मुझे मुझ नहीं तो समझ जाएंगे जब एक दो बार हम जाएंगे, ठीक है? Let the wall be painted today हो जाएगा, इसमें by plus कुछ भी नहीं लिखा जाएगा. Na doer यहां लिखा गया, na doer यहां लिखा गया. लेकिन यहां देखो क्या बनेगा, क्या बोले अपने? Let object कैसका? This question, आगे बताओ, be solved by, today कहां जाएगा? Today by him, today by him. यही बात में आगे example में आपको बताओंगा. Today पहले लिखे हैं, बात में लिखे हैं, हमें यह समझना है. Today कहां लिखा जाएगा, यह हम समझेंगे. लिख लिया? अभी समझ में आजाएगा एक example और देखो. लिखा हुआ है. क्या? Let him clean the bathroom with new tiles and taps. Clear है? Sentence कैसा है? और imperative, active or imperative, object है नहीं? है, तो पैसे बनाएं. बता ना, मैं लिखूँगा, आप बोलेंगे, बता हैं. Let the bathroom be, okay, be cleaned, आके बता हूँ. With new tiles and taps. With new tiles and taps. और आगे बताओ. बाए, क्या? यह option जरूर तुम्हें मिलेगा exam में. Okay? वो सारे option जरूर मिलते हैं, जो आप बनाते हो. लेकिन यह guarantee नहीं वो ठीक ही हो. क्या यह साही लिखा है? क्यों गलत है? क्या होगा? Okay? ऐसा बताओ, tiles साफ होंगे, ऐसा करो अप. यही बात में बता ना, तुम्हें बाए करके पीछे क्यों लिखा गया, आगे क्यों लिआए, पीछे क्यों लिआए? यह बड़ा बुद्धा है, पैसे को बड़े हलके में बढ़ाया जाते हैं. यह मुश्कल चीज़ आती हैं तो पढ़ा ही किया जाएं, और एक्जाम में मुश्कल ही आ जाती हैं. क्या तुम्हारा अबजेक्ट बात्रूम था? हैं? शूर? इस बार अबजेक्ट बात्रूम ही नहीं पूरा है. नहीं समझ रहे हैं? बात्रूम नहीं वो बात्रूम जिसमें न्यू टाइल्स और टैप्स हैं वो. नहीं तो तुम बात्रूम यहां ले आए तो टैप्स कहां जाएंगे? मेरी बात समझ में आ रहे हैं नहीं यह बताओ. नहीं तो तुम बताओ इसे कहां लिखोगे? ऐसा लग रहा है कि बात्रूम को साब किया गया पता किस से? समझ रहो ना? और अगर तुम ने इसको «by him» के बाद लिख दिया? «by him», लेड बात्रूम बी क्लींड बाइ हैं AU BY HIM वेद यू टैइल्स और तैप्स ययानि जो हिम हिना हिम वो बंदा क्या है? टैइल्स और तैप्स के साथ उठी. आर बात्रूम साब करेगा. यह चीजें पढ़ाने की नहीं समझने की हैं कौन सा वर्ड कहा प्लेस होगा मैं आपको बता देता हूँ मैं आपको सुझाया था कि नाउन प्रनाउन के पहले प्रेपोजिशन लिखकर हम उसे उसका क्या बनाते हैं एडवर बना देते हैं क्या बनाते हैं और यहां जो किसी को मौड़फाय कर सकता है सिर्फ इतना होता है जैसे इस वर्ड को मौड़फाय कर रहे हैं तो उसका बस एक उसकी डिमांड होती है कि भाई मैं तो पहले आउंगा यह मैं क्या होंगा इतना कहता है वाकि उसे तुम कोई भी वर्ड दे दो उसके बाद लिको उसे मौड करेंगा कोई वर्ड दो अगर पहले आने वाला उसका नेचर ए तो पहले आकर किसी को भी मॉड़िफाय करेंगा तो भाई यह तो वैसे ही हो गया ना विद न्यू टाइल सेंट टैप से एक तरह का दो पे तुम यह पीछे आकर मॉड़िफाय करता जिसके पीछे आकर मॉड़ अरफाइर बन जाएगा कैमली बात संजा हरी है बाथरूम के ठीक बाद आया थो बाथरूम का बन जाएगा क्या? Let the bathroom with new tiles and taps. The bathroom with new tiles and taps be cleaned by him. Is it clear? Be cleaned by him. बताया था मने आपको? यह example बहुत चलता है market में, कभी मैंने आपको बताया भी होगा इसके बारे में. I love you करके, यहां एक adverb होता है to, बताया था मने आपको? यह to इसका nature होता है जिसको modify करता उसके बाद आता है. जानकारी वाली बात यह है. आप तू यहां लिखो sentence बिल्कुल ठीक. आप तू यहां लिखो sentence ए absolutely correct. आप तू यहां लिखो sentence ए absolutely correct. लेकिन तू यहां लिखो पुरी तरह गलत. समझ रो मैं love to you. इसका मतलब मैं तूमें प्यार भी करता हूं. मैं तूमें प्यार भी करता हूं. सिर्फ तू आने मदद ही नहीं करता हूं. तीसरा क्या? I love you to. इसका मतलब मैं तूमें करता हूं. sentence के meaning बदल रहे है ना? ऐसे ही जहां तूम से लगाओगे यह बिल्कुल तू जैसा हो गया. बाद में आने वाला हो गया. जिसके बाद आएगा उसको modify करने लग जाएगा, meaning बदल जाएगा. और अभी मैंने बुला voice में आवाज बदलती है, meaning नहीं बदलता है. कुछ सामन में आ रहा है. चलें आगे हैं? चलें. यही reason था कि today को मैंने वहीं लिखा जिसे modify कर रहा था. अगर today यहां लिखा गया था, तो हो सकता था ही नहीं है, तो अभी आया, इसे कैसे modify करेगा? ड़ा में की clear? इसलिए adverb को जहां लिखा था, उसको तरह पा सकते हैं. वब के बाद दो ही बाते हैं, या वब का, या वब का, और अगर दोनों आने हो तो कैसे आते हैं? पहले कोन आता है वब के बाद? क्या आता है? दोनों आएंगे, तो पहले object आएगा, बाद में क्या आएगा? हाला कि ये इसी को modify कर रहा है, लेकिन object वब का सब से near होता है, सब से खास होता है. तो reason यहां यह है कि वो today जो है न, कर solve को रहा है, लेकिन बीच में क्या आगया था? object चला गया, कोई बाद नहीं, वब के पा वाले का? थर्ड वाले का पैसी वाइस? हाँ, let the bathroom with new tiles and tabs be cleaned by क्या हो जाएगा? ठीक है, बस इतना सा होगा, पहला structure सब को sound में आया, क्या था? sentence imperative था और उसमें क्या था? object था, दूसरा structure लिख रहा हूँ, sentence कैसा है? imperative और उसमें क्या नहीं है? बस, point number two लिखो point number two क्या कहता है, sentence imperative है, but the sentence hasn't got any object, I hope you guys can now recognize the sentence being with object and without an object, yes or no? if you can't, it's your own responsibility, मैं सिखा चुका हूँ, चीजों को समझना सिखेंगे आप, अब सेंटेंस में अब्जेक्त नहीं है, sentence में object नहीं है, for example, example, अगर मैंने कहा, stay outside, stay outside, sentence imperative है, passive है, active है, मैं समझ गया, तुम active कहना चाहरे थे, जवान से गलत निकला, यह तो आसान है, तुम जानते हो कोई बात, stay जो है, imperative है, और वीवन से शुरुआ थर्ड फर्म नहीं तो active है, तीसरी बात बताओ, अब जवान नहीं पसननी चाहिए, object है और नहीं, adverb है यह, object थोड़ी है, इसमें, कैसे adverb है, तुम क्या करो, preposition, हाथ हो बोल दिया, तुम दिक्कत क्या है, out preposition होता है, side noun होता है, किसी भी noun पर noun के पहले preposition लिखकर, उसको adverb बनाते हैं, मारो मेरी बात, इसमें कोई object नहीं है, अब हम इसका पैसी बनाएंगे, क्या बनाएंगे, इसमें कोई object नहीं है, अब हम इसका पैसी बनाएंगे, क्या बनाएंगे, पैसी बनाएंगे, कैसे बनाएंगे, वो मैं आपको सिखाने जा रहा हूं, ठीक है, यहां यू लिखा, क्या लिखा, और एक imperative sentence में तीन बाते होती हैं, कौन-कौन सी, request, order, suggestion, यह होता है, अपने बच्चों को पढ़ाने का यह मज़ा होता है, जब शिरुवा से पढ़ा हो तो अपनी रा में, मतलब अपने ही रिदम में चल रहा होता है, आपको पता तीन बाते होती है, वही तीन बाते हैं लिखूंगा, या तो तुम यू से request करोगे, या तो यह तो जब यह प्लॉरल था, यह प्लॉरली है, आगे मैं इसके लिखूंगा वी थरी, क्या लिखूंगा, जो कि इसको क्या बनाएगा, वाइज बनाएगा, और वो होगा कौन सा, यह देखो, requested, ordered, या क्या, advised, या क्या, forbidden, समझ आ रहा कुछ यह नहीं, उसके बाद लिखत हैं, to, क्या लिखेंगे, उसके बाद जो sentence बना, पूरा लिख दो, कोई दिखकर थो तो बताओ, sentence में object ना हो, तो this is the way to translate a sentence into passive voice, क्या मेरी बात समन में आई, sentence active है या passive, जो मैंने board पर structure लिखा हूँ, active है या passive, यह structure जो लिखा है मैंने, क्या है, passive है, इसका passive बढ़ा रहा हूँ, you are ordered, आगे बताओ, to, पूरा, stay outside, अब पड़कर बताओ, यह active है या passive, पैसिव है, बाहर कौन ठहरेगा, कौन ठहरेगा, तो जब काम करने वाला doer उसके पहले होता तो active होता है, पैसिव होता है, यह तो हम पैसिव लिख रहे है, हाँ, यह वाली, कई बार यहाँ लोग कन्फिउज हो जाते हैं, देखो यह ऐसा है, मैं आपको बताता हूँ, इन इफिनिटिव का doer उसके पहले है, ओडर कौन कर रहा है, यह तो बताओ, ओडर कौन कर रहा है, यह तो बताओ, ओडर कौन कर रहा है, यह सुनो, डिडाय मेक इट क्लियर, है ना पैसिव, कन्फिज होने की जोओता है, एक और सेंटेश जगूँगा, उसको आप अप अप्टिव है, हिसाब क्या बिठाया, कि सर स्टेक अन कर रहा है, यू, आप तो कहते हो, जब doer पहले होता तो नहीं होता, मैंने का इसे खाया था, मैंने का था, थार्ड फर्म दूना करो, हर चीज का doer दूनते हो, क्या हर वर्ब का doer दूनते हो, पैसिव वाइज के दिया था मैंने, समाज रहा है भाई सभी को, कोई दिक्कत तो नहीं, तेज तो नहीं जा रहा है, good, he is forbidden to stay here, forbidden क्या होता है, जनते हो, forbidden क्या होता है, हाँ हाँ, मना कर देना, He is forbidden to stay here, यह sentence लिखा हुआ है, stay कौन करेगा यहाँ, he करेगा, तो अगर आप यह formula लगाओगे, यह logic लगाओगे, तो क्या पता, तुम्हें अक्टिव लग रहा हो, तो फिर मैं क्या दूंगा जरा इसका पैसिव बना दू, और किसी पैसिव का दूसरा पैसिव थोड़ी ब पता, जो माना कर रहा है उसका तो नहीं पता ना, वह अपकी थर्ड फर्म कौन सी है, दूर इसका ढूंडो गया उसका ढूंडो गया, थर्ड फर्म का दूर ढूंडते हैं, उसका दूर तो उसके पहले नहीं है ना, दिया ही नहीं है, यह भी कैसा है, पैसिव कैसा है, Do not, वो तो यह लिखा हुआ है, Do not stay here अगर करोगे, तो यह बंजा का You are ordered not to, या You are forbidden to stay here, अगर आप Do not stay here लिखोगे, तो You are से बनेगा वो, तुमने He को तो उड़ाई दिया picture से, He का आए उसमे, Do not stay here में कौन stay नहीं करेगा, You करेगा, अरे भाई, अगर मैंने का stay here तो कौन करेगा, तुमना यही कहां से आगया, उसमें तो He ही नहीं, आप समझे देगा मैं क्या कह रहा हूँ, आपने का सर इसका active यह बना, Do not stay here, इसमें He दिख रहा है कहीं, तुम तो मुझसे कह रहो यहां मतर को, He को कहो ना, इसका active बनाओ, क्या, बताओ, कोशिश तो सही कह रहा है तुम बताओ, कल क्लास में थे क्या, थे, अधा याद रहा है क्या, अधा भूल गए, हैं, His, यह अंगरी जी तो बिल्कुल गलत है, इस forbit क्या होता है, इसके साथ वीवन तो को भी आता नहीं, कुछ और कोशिश करो, सी कोशिश ऐसी करनी है, मीनिंग नहीं बदलना, आप समझ रहो मरी बात को, आपने अक्टिव तो बना दिया, लिकिए इस सेंटेस का अक्टिव नहीं, क्या यह बात समझ में आती है तुमें, यह भी एक्जाम में या जाएगा, ऑप्शन में लिखा होगा, अमपटाक से व आप में के खिला, तो मेक्शूर भी अंडरस्टैंड यह अक्टिव तो है, बत्रा मतला बत्रा नहीं मुखर जी नगर की बात कर रहा हूं, मैं क्या बताना चाहरा हूं, यह इसका अक्टिव नहीं है, कुछ ऐसा, कुछ ऐसा होना चाहिए, नहीं तो मन है, कर इंपरिटिव बनाने का तो don't let him stay here, यह बना दो, do not let him stay here, अब लग रहा ही आया पिक्चर में, कौन इस्टे नहीं करेगा, कौन इस्टे नहीं करेगा, ही नहीं करेगा, और यहां भी ही नहीं कर रहा था, ही को मना किया गया था, मैंने भी मना कर दिया, यह तो यह बना दो, क्या बनाओ के do not, let him stay here और या तो एक बन सकता है क्या लेखा, somebody forwards him to stay here somebody forwards him to stay here present and definite का भी जो बनता है वो यही बनता है यह भी हो सकता है क्या दो बाते समझ में आ गई एक जब sentence में object होगा और एक जब object नहीं होगा दो तरह के imperative sentences है यह जब object नहीं होगा और यह जब object होगा अगर double object है तो क्या होगा मैं आपको बताऊंगा वो थोड़ी दर बात बताऊंगा आपको कि double object है तो क्या होगा लिख लिया सभी ने, नोट कर लिया, रफ कर लूँ, हाँ, एक एक जम्पल और, ताकि अब रात बर सो न पाओ, ठीक है, अगर समझोगे तुम, सर कोई फर्क नहीं पढ़ता, अब चाहिए जो कुछ कर लो, रात बर क्या दिन बर सो जाएंगे अब, देखो, मैंने कहा, let us, let us, go there, sentence imperative है, active है, passive है, object है या नहीं है, नहीं है, object नहीं है, तो अज क्या है, सही है, ठीक है, इसमें object, let को अबनी मानते हैं, और गो के बाद क्या लिखा, there क्या होता है, इसलिए object, तो यह object नहीं वाले किससे बनेगा बताओ इसका पैसिप्ध क्या बनेगा जाबतो मैं लिखता हो बलो आगे बो आगे बो औरt ऑगे लेंटte एंगा तु गोदियर। यहीं नअ? इसका पैसिव ना? इसका पैसिव लिखाओ इसका पैसिव है। समझ रहे हो कुछ। यह जो पैसिव लिखाओ इसका पैसिव है। Go there में V1 है, object नहीं है, you are order to go there बनेगा, यह जो लिखा है, यह इसका passive नहीं है, क्या आप कुछ भी नहीं समझते हो, sentence की meaning को नहीं समझते हो, advise कर दो, advise, चलो advise कर देता हूं, और बताओ क्या करना है, requested, आप बात ही नहीं समझ पा रहे है, उपर काम कौन कर रहा है, तुम यहां कम किसे कर रहा हो, जाने का काम कौन कर रहा है, यहां कौन जा रहा है, यह समझ में नहीं आ रहा है, ऐसो options exam में आएंगे, is that clear, यह तो समझो यार की उपर कौन जा रहा है, let us go, कौन जा रहा है, और नीचे तुम order भी U का ही दे रहो, so you ही जारा है, कुस समझ में आया, क्या बनाएंगे बाब, यू की जगे वी लिखा जाता है, कहां तक रहम रटा हूँ आपको, समझो ना बात को, ऊपर यू नहीं जा रहा था, तो नीचे भी तो यू नहीं जाएगा, वी जा रहा था, वी जाएगा, क्या मेरी बात समझ में आई, और आपको याद होगा, लेटस का क्या बनता है, क्या बनता है, शेल क्या दिखाता है यहाँ पर, सजेशन, क्या दिखाता है, सब भूल जाते हो गया, शेल क्या दिखाता है, सजेशन, लेटस का हड़ सेंटे सजेशन दिखाता है, तो तुम वी तो लिखना, आर वी लिखना, लेकिन ना ओर लिखना, और लि वी आया क्यों आया समझ में आ रहा है अगर मैं यह लिख दूँ मैंने का let us play cricket बस यह पर छोड़ रहा हूं let us play hockey इतना बता हो sentence imperative है active पैसिव है object है या नहीं है क्या है बता हो कैसे बनेगा let hockey be played by us अरे object है ना तो उसे बनाओ ना let hockey be played by us अब तुम इसमें डर गया तुम इसमें डर रहे हो यह आसान है यह उसी से बन जाएगा let hockey be played by us दिमाग नहीं लगा होगे तो ऐसे डरते रहोगे चले आगे मतलब कल मिलते हैं इसके आगे समझ में आरा कोई तो नहीं हो रहा है अगर कंफ्यूस हो रहे है तो तो तुम्हारा सॉफ्वेर अपडेट हो रहा है ठीक है दिकेत वाली कोई बात नहीं समझ में आ जाएगा कोई परिशानी वाली बात नहीं इसमें है थैंक्यू गैस क्या अगर हमारे पास अबजेक्ट नहीं है और मैंने कहा कि let us let us protest against let us protest against corruption let us protest against corruption इसमें फिर से वर्ब कौन सी बानी जाएगी सेंटेंस कैसा और कैसा और अबजेक्ट है नहीं है ठीक है न थीन बाते सबको बता है imperative ए, active ऑबजेक्ट नहीं है औपजेक्ट नहीं है अबजेक्ट नहीं है लिए हमने क्या लिखा था you are requested you are requested you are रिक्वेस्टेट यूर आसे करके ना तो आप देखेंगे कि इस इसमें object नहीं है जो अच्छे बार बेटें जखेंगे Let us Renaissance against corruption इसमें object नहीं है तो इसको यो आर से नहीं बनाएंगे क्यूंकि जब अस बोलते हो तो असमें अल्यडी आई भी होता है है यू भी होता है तो अगर आपने you are requested बोला तो we तो picture से निगल जाएंगे, इसलिए इससे किसी बढ़ाना पड़ेगा, we are, लेकिन उको और भी लिख सकते हैं, we are suggested, we are requested, we are advised हो सकता है, लेकिन let us से बोला गया sentence हमेशा एक suggestion होता है, क्या होता है, इसलिए यहाँ पर प्रफर करेंगे, we are suggested to, क्य अगे क्या था, against corruption, against corruption, ठीक है ना, तो यह तो आसान हो गया, कि भई, are suggested और क्यों लिखा हमने भी, क्योंकि यहाँ subject जो था, doer था, we ही था, पहला वाला sentence जो ने किया, जो बच्चे बाहर बैठे हैं, let us solve this question, में this question हमारा क्या था, इसलिए let के बाद this, यह क्या है, problem है ना, let this problem, this problem यहाँ गया, let this problem, और अमने क्या लिखा, क्योंकि पैसिव वाइज में action, action नहीं रह जाता, action state बन जाता है, और किसी भी state को बताने के लिए B form का होना ज़रूरी है, वो being हो, या be हो, या being हो, तो आमने लिख लिख लिया, और पैसिव बनता किसे वापकी, third form, so let this problem be solved, बायस हो गया, clear, इसमें कोई बड़ी बात नहीं, बड़ा असान है, इसमें थोड़ा सा दिमांग लगाना है कि you are कि जाएगा, we are हो जाएगा, तो तीसरा structure में बोड पर लिखने जा रहा हूं, clear है, तीसरा structure पर लिखूँगा, अच्छा, अगर ऐसा लिखा होता, please let us solve this problem, please let us solve this problem, तो फिर बस, फिर हमको requested बनना पड़ता, we are requested to solve this problem, please का वही फंड़ा है, requested से ही बने का, लेकिन अगर object नहीं है, suppose object नहीं होता और यहां भी please होता, तो फिर हमें कहा लेना पड़ता, requested लेना पड़ता समझो ना, अगर please नहीं लिखा है, तो latest suggestion है, और please लिखा है, तो requested है, please नहीं लिखा है, तो latest क्या है, suggestion होता है, order नहीं होता, और प्लीज लिखा है, तो हर सेंटेस क्या होता है, request होता है, इतनी सी बात हमें ध्यानक नहीं है, ठीक है, तो point number 3 मुझे लगता नहीं कि मैं अग अगर object है तो bias लिख दोगे, अगर object नहीं है तो यहाँ जाओगे, और अगर please है, तो फिर चाहे object हो, और चाहे ना हो, we are requested बनाना ही पड़ेगा, कोई दिक्कत किसी को यहाँ तक, चले आगे, नोट कर लो इन examples को, फिर आगे चलते हैं, point number 3 देखते, नहीं 3 को देखने से पहल चाहे, सारे के सारे active थे और उनमें 6 में क्या था, हाँ यह था, 6 में object था और 6 में object नहीं था, अहाँ बता है, उपर आले में और please आएगा, तो भी आपनाएगे, we are requested to solve this problem, please का मतलब ही है कि requested से बनाना पड़ेगा, और फिर आपनाएगे, we are requested to solve this problem, यहाँ आएगा, तो भी हो जाएगा, ठीक है, कर लिया, तो वो जो है ना, 12 sentences अभी थोड़ी दर में करेंगे उनको, आप करोगे हैं और हम मैच कर लेंगे, 6 उनमें से क्या है, with object, जहाँ 6 क्या है, without object, जहाँ please kindly आजाएगा, you are requested, please kindly नहीं आएगा, तो हम अपने इसाब से उसको बनाएगे, अब हम इंपरिटिव सेंटेज का पैसिव बनाते हुए, तीसरे स्ट्रक्चर पर चलते हैं, और जो कल हैंडाउट आपके पास था, मैंने का था, क्वेश्चिन कर लेंगे आप, कात नकल, कर भी लिय होंगे, असान है, कितने दोसों थे ना, कितने कर लिये, साथ, 60, आप बिलकुल मेहनत नहीं करते हो, घर पर पढ़ाई नहीं करते हो, क्या पढ़ते हो सिर्फ, रिजनिंग, जियस, मैथ्स, ये सर, तो इंगलेश सही क्या ऐसे, मतलब खुननस क्या ऐसे, रफ कर दू, चलिए देखते हैं, सब कुछ पढ़ा करो, हैं, एंटीपिसी में नहीं हैंगरीजी, जिंदेगी के कड़ में अंगरेजी है, तुम एंटीपीसी के चक्कर में पढ़े हो, आज एंटीपीसी आ गया, और एग्जाम नहीं टागेट कर रहें, एंटीपीसी दोगे सिर्फ, और नहीं देना, लगबग सारी एग्जामनिशन एक जैसी होते हैं, आपका जब एक अँप एक्जाम में आपको लगए, एक अग्जाम में पढ़े हो कि उसके बगार लाइफ चलती नहीं है, इसलिए यह सोच के पढ़ोगे तो आगे जाओगे आप और एक्जाम में आती इसलिए पढ़ोगे तो तो दिकत आनी या नहीं, देखो जीए, अब हम लिखेंगे तीसरा structure, imperative का कौन सा, तीसरा structure, एक क्या हो गया, जिसमें object है, एक क्या हो गया, जिसमें object, अभी तीसरा क्या बचा जो मैं पढ़ाने जा रहा हूं आपको, है, double object, अच्छा, हाँ, यह बात भी सही है, अगर दो अबजेक्ट हो तो क्या होगा, मैं अभी बता दूँगा, दो तो क्या होगा, मैं आभी बताँगा, उससे पहले मैं आपको confuse नहीं करना चाहता, देखो जी, एक sentence लिख रहा हूँ, पहले समझना, मैंने एक एक्जामपल लिखा, get this room, बताया था, get this room cleaned today, get this room cleaned today, क्या ही sentence imperative है, yes or no, अकर वीवन से शुरूँ हो तो imperative ही है, उसमें तो कोई दो रहा ही नहीं है, यह हमारा वीवन है, क्या है गाइस, उसके बाद imperative हो गया, अब यह बता दो active है पैसिव है, active या पैसिव, active या पैसिव, active, passive, active, कितने कहते हैं active, resonance active है, put down, passive है passive, put down, बागी लोग क्या क्या रहें, अभी तक यह पैसानना नहीं आया कि active है कि पैसिव है, तो यह सब क्यूं पढ़ रहे हो फिर आप, हमें get से मतलब नहीं है, get verb की कौन सी form है, इसका doer दिया हो ना दिया हो, हमें मतलब नहीं है, भीवन के doer से लेना दिया होता है, doer चाहिए होता किसका, थर्ड फॉर्म का, तो क्या यह थर्ड फॉर्म नहीं दिख रही है, यह वब की कौन सी form है, get कौन करेगा, you, get कौन करेगा और clean कौन करेगा, यह तो पता नहीं, get तो you करेगा, लेकिन clean जो करेगा उसका पता, मतलब वर्ब की third form cleaned का doer दिया, नहीं है, और यह लो मनें दे भी दिया, by John, अब बताओ active है कि passive है, अब भी passive है, और पहले भी passive ही था, क्या मेरी बात समयागी, यह यह imperative sentence देखने में हम ठोड़ा confuse हो गए, लेकिन यह था क्या, और हर passive का क्या बनता है, imperative में तो हर active का भी passive बनता है, बी की form होनी चीज़, ऐसा कुछ बोले हो, हाँ, यही तो धोखा है, get जो है ना, get ना जाने कितने मतलब देता है, get वर्ड को डिक्शनी में डालो और ना जाने कितने मतलब तुम्हें निकल कर आते हैं, get का मतलब b भी होता, become भी होता, पाना भी होता, मिलना भी होता, पहुचना भी होता ना जाने क्या-क्या, get एक ऐसी वर्भ है तुम लिखो के तो दो-चार महिने get भी पढ़ते रहो के डिक्शनी में, एक अची वर्भ है, यह sentence passive voice है, कैसा है guys, हम इसका active बनाते हैं, बताएं कैसे बनेगा active, जल्दी से, get, doer को पले लाना पड़ेगा न, get John to clean this room, आगे बताओ, today, ठीक है, get John to clean this room, today, get John to clean this room, today, यह बन गया active, क्यों बन गया active, अब इसमें कहीं कोई third form, ठीक है, get करने वाला you उसके पहले है, लिखा नहीं गया, understood है, clean करने वाला doer John उसके पहले है, ऐसे structure जिसमें doer उसके पहले होते हैं, क्या होते हैं, active होते हैं, अगर John न दिया होता, तो हम क्या करते हैं, अगर John न दिया होता, तो उस condition में, यह तो हम someone लेते, क्या लेते, किसमें पढ़ाया था पढ़ाया भी था कॉजटिव बढ़ाया था किसमें कॉजटिव में पढ़ाया था तो गेट जॉन क्यूंकि दिया था तो लिख दिया और जब में नहीं लिख रहा था तो सम्वन लिख देता और सम्वन भी अगर अप्शिम ना आता तो क्लीन कौन करता है cleaner या sweeper commercial doer लिखना नहीं होता है यह तुम लिखे दो commercial doer get commercial doer to clean the room today ऐसा मत कर दे ना get commercial doer cleaning का कौन बनेगा the cleaner और the sweeper उससे बना देना ठीक है यह बात समझ में आगी आपको तो यह imperative का एक और structure है जिसमें sentence पहले सही क्या है passive voice है और हमने उसका क्या बना दिया है active voice बना दिया है इस sentence को में बोर्ट पर भी लिखूंगा clear उससे पहले एक और example देखो यह पहला हो गया आप बात को समझ गया दूसरा देखेंगे मैं क्या बता रहा हूं दूसरा मैंने लिखा मैंने कहा make the servant make the servant to clean the room to clean the room सिफ यह sentence बता तो active है या passive है imperative है नहीं और अगर है तो क्या इसमें कोई गलती है तू नहीं आएगा क्यों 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 नहीं आएगा बोलो क्योंकि यह चीज मैंने आपको पढ़ा रखी है किसमें positive verb में और पढ़ा है था अगर sentence active है तो make के बाद to बस यही error exam में आ सकता है सब को समन में आ रहा है असर्टिव से imperative होने में इस भी तना फरक पड़ता है कि assertive में doer सीधा सीधा मेंशन किया जाता है और assertive का doer I, we, you, he, she, it, they भी हो सकता है लेकिं imperative का doer सिर्फ क्या होता है यू होता है और you बोला नहीं जाता है यू understood होता है क्या मेरी बात समन में आ गई यह sentence कैसा है imperative है कैसा है active है और object है या नहीं है imperative है active है object है या नहीं है क्या है object दा रूम यानि object है चलो मेरी मदद करो इसका पैसे बनाओ क्या बनेगा मैंने passive बनाया let the room be cleaned by क्या कौन का रा clean अच्छा servant था by the servant यह बन गया passive बनाया नहीं बना बन गया क्या यह इसी सेंटेज का passive है यह उपर लिखा हुआ है फिर किसका है let the servant clean the room इस active voice का यह passive voice है इसका यह passive voice है यह इसका यह passive voice नहीं है समझ रहे हो दोनों में difference इसमें उससे काम कराया जा रहा है और इसमें कह रहों कि करने दो मेरी वाद सम्झा रहे है इसका passive यह है लेकिन इसका passive यह नहीं है इसका passive क्या होगा क्या मिस कर रहे है हम make मिस कर रहे है ना make का जो sense था, जो make का meaning था वो sentence में मिस कर रहे है इसलिए जो लिखा गया passive voice है वो sentence का passive voice नहीं है are you getting my point? इसलिए गलत है तो हम इसमें कुछ ऐसा change करे है कि meaning में चेंजना है यहाद रखना इस active का यह passive है लेकिन इस active का passive यह है क्या बनेगा let let the servant be made क्या? let the servant be made to clean the room to clean the room समझा आगया? कुछ समझ में आ रहा है और नहीं आ रहा है? passive voice बनाते समय वर्ब की third form की जरूरत पड़ती है बी की form की जरूरत पड़ती है दूर पहले नहोकर बाद में होता है यही ना? तो सब कुछी तो है yes or no? यह बाते हमें समझनी हैं यह दो स्टक्चिस में अभी बोट पर लिखूँगा एक सेंटेस और लिखूँगा एक और लिखूँगा जैसे मैंने कहा हां? वाला? मैं यह बताना चाहरा हूँ कि इसका पैसिव वो है क्योंकि जो वर्ब मेक थी ना यह जो मेक थी इसका आना भी तो जरूरी था तो मेक की थर्ट फॉर्म लिखी है मेट इस वाले का पैसिव यह है इसका यहने ऐसे ही बहुत close options exam में आ जाते हैं बहुत close मिलते हैं अशलगता है यह भी इसका passive और यह भी passive है लेकिन बहुत थोड़ा सा difference दोनों में रहता है और एक सही वाला टिक किया जाता है ठीक है? जैसे एक और example लिखता हूं और समझाता हूं हां? जैसे मैंने sentence लिखा मैंने कहा, make a new painting make a new painting sentence imperative है या नहीं है? active है पैसिव है? object है या नहीं है? क्या है object? a new painting यही ना? तो उसको बनाते हैं let a new painting be made let a new painting be made अब इसमें तो कहीं आपको इस sentence उस sentence पर डिफरेंस है रहा है कोची? make a new painting और इस वाले में बहुत बड़ा डिफरेंस है इसमें दो डूर है इसमें दो डूर हैं कौन-कौन से? एक तो सर्वेंट और एक यू पर इसमें पर इसमें गए और कौन है? you make a new painting और कॉस्टी वाब वो होती है जब दो डूर मिलकर इकाम को करते हैं इसे क्लेर? तो ये structure वो structure अलग-अलग है किस वाले में? इस वाले में? नहीं है इसमें क्या है? समझो बने बात को कि ये जो वाब है इसका तो ये डूर है यह नहीं हमें डूर किसका देखना होता है? थर्ड फॉर्म का, किसका? थर्ड फॉर्म का और थर्ड फॉर्म इसमें क्या है? made है, इसका डूर काहा है? इसका डूर है काहा? बताया है नहीं गया? let the servant be made to clean the room did I make it clear? ये चीज है यहाँ पर अब ये जो है ना दो structure में बोर्ड पर लिखूँगा क्या समझाए मैं आभी आपको बता देता हूँ एक get वाला मैंने आपको पढ़ाया ठीक है? get वाला और एक क्या बताया? make वाला get और make दोनों ही मैंने आपको कॉस्ट्यम में बताये थे सिफ इतना है कि वहाँ assertive था और यहाँ क्या पढ़ाया हूँ? imperative assertive imperative में मात एक डिफरेंस होता है कि आप subject को हटा देते है ठीक है? अगर आप कहते हो कि they play cricket every day सिफ they हटा दो बन जाएगा play cricket every day तो ये दो structures में और बोर्ड पर लिखने जा रहा हूँ और फिर एक passive एक active के passive बनाने के लिए हमारे पास कम से कम 15 या 16 तरीके है 15 या 16 तरीके है चलिए देखें द्हान से अगर sentence में get लिखा हुआ है पहले से ही get लिखा है पहले से ही get के बाद क्या आता है get the question solved, get the room clean, get the AC repaired, get the car painted ठीक है buy him, buy them, buy John, buy Julie, जो भी buy करके doer हो भी सकता और नहीं भी हो सकता है अगर doer दिया होगा तो वही doer वापस लिया जाएगा लेकिन अगर doer नहीं दिया गया है तो structure बदल जाएगा ठीक है? यह structure कैसा है? active या passive? कैसा है भई? passive है यह समझे रहो ना बात को? इसका क्या बनाएंगे हम? बोलो कैसे बनाया था? क्या लिखा था? get object लिखो के V3 के पहले तो पैसे भी रहेगा तो एक क्या करें? बोलो क्या करें? यहाँ doer लेना पड़ेगा जो doer दिया उसे लिया हो और ना दिया हो तो क्या लेते हैं? और अगर यह ऐसा भी ना हो तो फिर कैसा होता है? commercial कैसे प्रिणाउंस करते हैं इसको? commercial यह लिखा बोड़ पर जड़ा बताओ इसे क्या पड़ते हैं? यह बहुत कराते हो, क्या है? facial ना कि facial इस facial ठीक है? यह क्या लिखा हुआ है? है? jacket यह क्या लिखा हुआ है? wanted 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 जब भी td कभी last में आता है, जब भी ted नहीं होता है, तिड होता है चलो खर यह बात की बाते हैं, ठीक है? आगे देखते हैं commercial doer commercial doer यह लिखा commercial doer इसके बाद आपको to लेना होगा इसके बाद क्या लिखोगे? वीवन और क्या लिखोगे? आपचेक्ट, ऐसे ही बनाया था है ना, क्या बनाया था? get someone to paint that door नोट करें, यह get वाले structure का active और passive है जली से नोट करें अगला structure हम make वाला लेखेंगे make अगर हमने make लिखा या cause लिखा, cause यादा है? cause के बाद हम to लिखते थे, लेकिन make के बाद to नहीं लिखते थे याद आया, यह sentence active है या passive है? कैसा है? active है भूट पर लिखा है मैंने, चीक है? और जब तक वब की third form नहीं, तब तक passive होता नहीं, अब हम इसका बनाएंगे passive, क्या बनाएंगे guys? passive बनाने के लिए हमें लिखना पड़ेगा, let, क्या लिखना पड़ेगा? और फिर हम क्या लिखेंगे? यह term जिसे हम subject और object कहते हैं, उसे लिखेंगे, उसके बाद लिखा जाएगा B, क्या लिखा जाएगा? और make की third form क्या होती है? और cause की third form क्या होती है? अगर ऐसा लिखा तो इनके बाद two आना जरूरी है, जरूरी या जरूरी? ओके, उसके बाद हम लिखेंगे V1 और object, नोट कर लें इस बात को, नोट करें बाकी में terms जो हैं, अभी example देके समझाओंगा, कि किस चीज को क्या कहा गया है और कैसे treat करेंगे? नोट करें इस चीज को, फिर मैं example देता हूँ और समझते हैं कि मैं कहना क्या चाहता हूँ, लिख लिया सभी ने? जली से लिखें, two का बड़ा ध्यान करेंगे ना क्योंकि यहां से error भी बन सकता है, यहां से वो error भी दे सकता है, two लिख देगा, तो कभी सही भी होगा और कभी गलत भी होगा. हां? किस वाले में? पैसी में? पैसी में जो वीत्री है वो made और cost है. जो वीत्री हमें चाहिए, पैसिव की, वो क्या यहां पर है? made या, cost है, तो अलग से ने लेगे, ठीक है? यही हमारा वीत्री है. Example देखेंगे, अब एक दो example देखेंगे, चीज़ें clear हो जाएंगे. जैसे मैंने लिखा है, get, get him punished, get him punished, get him punished, get, get home, get there as soon as possible. तीस्रा, make him to make him, हाँ, हाँ जी बहलें, हाँ. बी नहीं आया ग्या? get वाले में? पैसे भू जो पहले वाला है? नहीं, इसमें भी नहीं आएगा, भी तो पॉलड़ी वह हो गया, वह जो रिखा न, get, वह भी की फॉम होती है. get जो है, भी जैसा ही मतलब देता है, तो उसमें हमें कोई दिक्कत नहीं है. चीक है? चले, make him to learn everything. थर्ड लिखा आपने. फूर्थ लिखे हैं? लिखे हैंे लेखेँ लिखे मेंने आपने विर संच कहा को भी से पर गड़ता है? लिख लिया सभी ने एक और एक्जांपल देखे जड़ा, तीसरा होगया, चौथा देखते हैं लिख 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 लि एक और देखते हैं पांचवा चौता हो गया पांचवा देखते हैं स्ट्रक्चर साभी ने नोट कर लिया है जैसे मैंने लिखा लिखा कर लिखा कर देखते हैं to cook to cook something for me for me ठीक है? और एक लास्ट एक्जामपल छटमा देखें जैसे मैंने कहा let him, let her go let him let her go let him, let her go चलिए, इनका हम पहचान कर active-passive बनाएंगे और अगर कोई error है तो पहले error को find out करेंगे फटाक से देखें और आगे चलें तेखें और अथी yazि पहले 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 चुआ कोईशँ पहले पहले बनाएंगे, एक बनाएंगे पहले है क्पह सबसक्लेह घ। नोट कर्या? पहला लिखा है get him punished, क्या लिखा है? इसको जरह हम देखते हैं समझते हैं, यह जो get है, वो तो get है v1 ने, him जो हमारा हमारा object है इसमें, subject नहीं है, क्यों नहीं है? क्योंकि नहीं है, क्योंकि नहीं है क्यूंकि नहीं पणिश कर रहा है, get करने वाला you और punish करने वाला का पता नहीं है तो sentence कैसा हो गया? Passive voice हो गया passive? यह sentence कैसा हो गया guys? Passive voice हो गया अब passive voice है तो आमने जो लिकाता है यहां हो सबसे करते हैं यह जाएगा get someone to आगे बोलो क्या? punish आ रहा हा समझ में doer मेंशन नहीं है तो हमने समझ ले लिया और पीटने के लिए कोई commercial doer होता नहीं इसलिए हमने समझ ले लिया तो क्या लिखा अपने get someone to punish him यह आपका बन गया doer नहीं दो काम हो रहे नहीं get करना और क्या? punish करना हमें V3 का doer देखना होता है अब कानभीश में थो हम्एशा V3 का doer देखते हैं मैंने चाहता है V1 or V2 है तो पैसिफ हो गा ही नहीं और V3 होगा तो V3 का doer ढूंढ़ना V1 V2 में पैसिफ हो गा ही नहीं और V3 में तभी होगा जब उसका doer या तो दिया नहीं होगा या उसके बाद होगा वही चीज़ दिखने आपको जहन से, ठीक है? आप जो को गला, get these, sorry, get there as soon as possible, get there as soon as possible, तो यह sentence imperative है, वीवन से शुरू imperative है, अब दूसरी बात यह बताओ, कि यह जो है, वो active है या passive है, क्या guys? active है, हर get वाला वही नही होता, जो मैंने आवी आज पड़ा दिया, कुछ get वैसे भी होते है, तो get there का मतलब यहाँ पर ही sentence active है, क्यों active है? sentence में कोई वीथरी नहीं है, तो active है, लेकिन अब यह तो देखोगे, imperative है active है, object है या नहीं है, object है या, बताएं जल्दी बताएं, object है या नहीं है, object नहीं है, तो जब object नहीं है और get वाला structure नहीं है, तो दूसरा वाला structure था उसे बनाएंगे आप, you are ordered to get there, you are requested to get there, you are advised to get there, clear? हर get इससे नहीं बनेगा, इससे वह get बनेगा जिसमें object और V3 होगा, तो आप इसका बना ले, get there as soon as possible क्या बनेगा, लिखो, you are ordered to get there, you are ordered to get there, or you are advised to get there or you are requested to get there, मेरी बात समन में आगई, कोई एक लिख सकते हैं, कोई भी एक, you are to get there as soon as possible, ASAP, as soon as possible, अगला देखेंगे, क्या लिखा हैं, make him to learn everything, हाँ, तू यहाँ गलत हो गया, समझ रहो ना, active है कैसे बता चला, learn कौन करेगा him, make कौन करेगा you, ठीक है, अब हम इसका पैसे बनाना, पैसे बनाने का क्या मतलब होता है, verb की third form लानी है, verb की third form लानी है, और doer v3 का उसके या तो हो ना, यही तो होता है ना बजी, चलो कर लेते हैं फिर, इसका बना, let him be made to learn everything, ठीक है, क्या, let him be made to learn everything, इसमें जो him थाना, वो structure में S O है, यह subject भी है और क्या है, यह S B है और O भी है, S किसका है, इसका, learn का, और O किसका है, make का, समझगे ना मत को, तो हमने object को पले लाना होता है, हम object को V3 के पले ले आए, इस verb का यह object है, doer का पता नहीं है, V3 के doer का पता नहीं है, किसका, Is that clear? चलिए, अब अगला क्या लिखा है, make a bigger box this time, इस बार एक बड़ा box बनाए, तो इसके बाद, make के बाद, इस तुमने लिखा नहीं है, S O नहीं है, सीधा O है, यह कोई काम तो कर नहीं रहा, ऐसे पहचानों के नहीं, तुमके make देखके वही चिपका दो, ठीक है? make a bigger box this time, इस बार एक बड़ा box बनाए, इस बार एक बड़ा box बनाए, इस बार एक बड़ा box बनाए, तो भाई, यह जो है, active है, और इसमें दो doer ही नहीं, तो object है, यह let से बन जाएगा, let a bigger box be made this time, क्या, this time, let a bigger box be made this time, note कर लिया, तो differences हमें समझने होंगे, कि कौन सा कहां यूज होगा, यह हमें समझना होगा, नहीं पासंजा गई, कोई परिशानी, चलें आगे, हाँ जी बताए, किस वाले में, हाँ इसमें 2 आएगा, यह वाला 2, लेकिन यह वाला 2, पैसे में 2 आएगा, active में 2, नहीं आएगा, समझ आ रहा है सभी को, आगे चलें, आगे यह रफ कर दूं पिछे, यह रफ कर देता हूँ, आप जड़ा यह जो सेंटेस लिखा हुआ है, यह जो सेंटेस लिखा हुआ है, आप बताएं कि क्या इसमें कोई एरर है, बहुत कॉंप्लिकेटेस सेंटेस आ सकते हैं, में एक दो एक्जामपल देकर आपको डिफकल्टी का लेवल बताना चाहता हूँ, दिखाना चाहता हूँ, समझाना चाहता हूँ, देखे जी, इसमें होगा क्या, यह जो मेक लिखा है, इस मेक का हर S और O है, अबजेक्ट इसका है, अबजेक्ट इसका है, लेकि अगले वाले मेक का यह सबजेक्ट है, क्या मरी बात समझ में आ रही है, इधर वाली एक्शन के लिए सबजेक्ट है, और इस वाली बब के लि समझ में आई बात, यह तू गलत, आगे बढ़ो, मेक हर डॉर्टर तू कुख, अगर इस सेंटेस यहां से होता, मेक हर डॉर्टर तू कुख, तो क्या तू आता, तब फिर तू आता, वही चीज है, फिर यह तू भी गलत है, समझ में क्या कहना चाहरा हूँ, भाई, इसको ब्रीक करके पढ़ लो आप, क्या पता, उतना ही सेंटेस है, भाई, जो नहीं लिख सकते, वो नहीं लिख सकते, तो मेक हर, मेक हर डॉर्टर कुक सम्थिंग फो मी ऐसे बनेगा, अचाहा, अब हमें देखना है कि अक्टिव पैसे बता दिया, अक्टिव है, कोई फॉर्म थर्ड नहीं है, अक्टिव है, और इसमें देखना है कि अबजेक्ट है की नहीं, यह मेक हो गया, यह मेक हो गया, तू लिखना नहीं होता, फिर क्या लिख रहा हूं? यह विवन हो गया और फिर क्या? यानि हर दोटर क्या हो गया? ठीक है? अच्छा, इसका पैसिव क्या बनेगा? बोलो, let, क्या होगा? हम एसो को उठाकर यहां ले आते हैं, तो let her be made to, made to, उसके बाद सेंटेस बैसा ही था, आप भी लिख दोगे, let her be made to, made to के बाद यह पूरा, यह पूरा, क्या हो जाएगा? ऐसे के ऐसे ही लिख दिया जाएगा, जा लिखेंगे, यह पूरा स्ट्रक्चर ऐसे ही यहां पर नोट किया जाएगा, ले भी अवगादा, जा ले मत वाम गान से बाद सेंगे, दुए अगता हैं, यह जा वाम मन किया जाएगा जाएगा हन तो nowौरा स्सक्टबना है, वह झाम जाएगा, गिजरा मत जाएगा कैंसे ही अवहागा, और सक्टबना हम दोटना है, झाम उत हॉरा भी एजाय यहगात झाल झाल पता चला क्या गलती है गलती इसमे ये है मैं बताता हूँ आपको सब्सक्राइब तो होगा सही होगा ना पैसिव क्या बनेगा लेट हर बी मेट टू पूरा सेंटेस रिख दिया जाएगा भूलो क्या मेक हर डॉटर मेक हर डॉटर तू तु थानी फिर क्या एगा कुक अगे क क्या सम्थिंग फॉर मी सम्थिंग फॉर मी नोट करें चीज को इसका पैसे बना ले आप कर लिया इसमें कोई परिशानी थी इस वाले में सेंटेस बड़ा था लेकिन आप उसी कॉंसेट पर चलेंगे तो सहुझ में आएगा एरर है क्या और कितने पार्ट का हमें यूज लेना होता मैं आपको बता दूँ अ में उसके बाद ऐसो और वीवन से मतलब होता है अगर अगर आप धियान देंगे तो हम सिब इतने ही पार्ट को बदल रहे हैं इतने पार्ट को उसके बाद तो जो कुछ लिखा है वैसा ही लिखा जा जा रहा है वह हम जो वी थरी बना एं किसको बना रहें में को और उसके बढ़त तू लगा देते है पैसी बैस तो कितना ही कनि इस्ट्रक्टर आजै अगर मैं कह दू कि मेइक दे कैप्टेण, मेइक दप्लेयर्ट, मेक दा बालर्स, मेइक दे बिकेट जीर्स, प्रक्ट्रश इन दूर्निंग, तो हमें दुनिया से लेना ने इन ने पहला ने प तू मत लिख देना, कितनी बार आप मेक लिखो, उसके बाद सो लिखो, उसके बाद वीवन लिखना, तू मत लिखना, अक्टिव वाइज में, पैसिब बनाओगे, तो जहां आना चाहिए, वही आना चाहिए, यह तू आ गया, आगे फिर नहीं आएगा, मेक हर डॉटर तू यह तू नहीं आएगा, क्योंकि आप यहां से बढ़ो, मेक हर डॉटर तो यह पार्ट तो एक्टिवी लग रहा न आपको, तो मेक हर डॉटर तू नहीं लिखेंगे, जिसका पैसिब बना था वो क्या है, उसके बाद तू लगा दिया आपने, वह से ता पैसिब में भी टू ठीखेंगे, चलिए, किस माले को, से इंड़ की हम चैपत करी, इसका मतलब है, उसकी डॉटर से मेरे लिए कुछ पक्व हा उत हूट था की वह तूर मेरे लिए कुछ पानने को कहे और झॉटर से कुछ झाय आप生ं से कह रहा हूं कि सुरू तुम ना उससे जाकर कहो कि वह अपनी पुत्री से कहे कि मेरे लिए कुछ बखार पड़ा लंबा है चैनल ठीक है दो चार और भी आ सकते हैं डिटाय में कि क्लैर तो आपने टू एड नहीं करना में के बाद डूर वीवन डूर वीवन डूर वीवन च make the driver, make the conductor to check the tickets देखना, sentence, make the driver, make the conductor to check the tickets यह sentence active लिखा हुआ है, जब तक आपको बी की फॉर्म ना दिखें तो आप क्या मानेंगे उसे, active मानेंगे बी की फॉर्म और थर्ड फॉर्म, दोने उनिचे, थर्ड फॉर्म इसमें है नहीं, तो यह sentence active wise है, active wise में make के ठीक बात यह जो बना यह क्य क्या बनेगा? ऐसो, क्या बनेगा? आपने इसके बाद तो नहीं लिखा, ठीक किया, लेकिन फिर sentence हम यहां से बढ़ेंगे, make, make के बाद, जिए तो दा conductor है वो, इस make क्या है? ऐसो, उसके बाद क्या लिख दिया? यह गलत, clear? अचा हमें मतलब से इतने से है, हम बना देगे, let the driver be made to, बाद की पूरा वही, let the driver be made to, make the conductor check the tickets, clear है ना? let, क्या बनेगा बोलो, let the driver to, sorry, be made to, let the driver be made to, बाद की पूरा वही, कहां से? यह पूरा, पूरा लिखे, full stop, लिखो, लिखो ध्यान से, ठीक है? जल्दी लिखें, और let him, let her go का जल्दी से पैसे बनाएं, let him, let her go, note करें, यह बताएं, हाँ, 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 आसकते हैं, तू, हाँ, फिर तो ठीक लेगा, वो अगर लिखा, वो तू, अगर उसकी विज़े से आ रहा है तो ठीक आ रहा होगा, ठीक है? इसका यह बन जाएगा? यह बताओ पहले, active है की passive है, let him, let her go, active है? यह एक इंपरेटिव सें नहीं बनता है, लेकिन let, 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 तीनो form, let होती है, तो क्या पता है रही में से कोई वीथरी हो? तो मैंने माना वीथरी हो, लेकिन आपने इतने स्क्षास देख लिए हैं, कहीने कहीन बीकी form तो होनी चीए, यह सुनो, और doer जो होता हो, क्या होता है? यह तो बाद में होता ह नहीं है, समझे इस बात को यहां, let him, let her go, go कौन करेगा? और her को let कौन करेगा? और him को let कौन करेगा? कुछ समझारा मैं क्या करा हूँ? हिम को तुम let करो, और him let करेगा हर को, तब हर जाकर क्या करेगी? गो करेगी? बई जो actions की doer हैं, वो respectively उनके क्या है? पहले हैं, तो sentence कैसा हो गया? बले हम confuse हो रहे हैं कि let third form है कि second form है कि वीवन है से क्या फरक पड़ता है? मैंने doer भी पैसान आपको बताया, तो हर action का doer उस बताया है, यह रफ कर दू दर वाला, ठीक है? जली से बनाएं, क्या बने का अजरा बताये मुझे? you are order to let her go, all right, यह हम तब बनाएं, जब हमारे पास sentence में क्या ना हो? object ना हो, है ना? क्योंकि हर sentence का असानी से you are ordered request बन सकता है, लेकर अगर आप देखेंगे, हमने इसे मानना let, let वाला let, तो यह let तो verb माना जाएगा, एक let को मैंने छोड़ दिया, मैंने का एक let को छोड़ दिया करो, अगली वाली verb को verb मानते हो आप, तो यह verb हो गई और हर इसक क्या होगा, rest part, यह अपको कम समझ में आ रहा है, मैं इसी के परलल एक sentence लेकर रहा हूँ, let him play hockey today, अब समझ में आएगा, यह let, यह him, यह him, यह play, यह let, यह hockey, यह her, यह today, यह, सम्झ में आया, इसका बना ले, जो इसका बना ओगे, वो इसका बना देना, बोल इसका बना देन बोलो, let hockey be played today by, by, यह तो बन गया होगा, let hockey be played today by him, बन गया, बन गया पैसे, नहीं बना, let hockey be played today by him, object वाले से बन गया, जो तुमने टम्स के साथ यहां किया है, वह ही यहां कर दो, यह जो let तुमने लिया है, तुम्हें यहां भी लेना पड़ेगा, तुमने क्या लिया, और वहा होगी क्या था, क्या था, तो लिखो न, let her be let, let her be let, और go क्या था, जो today था, लिख दो, by क्या, let him let her go, उसने उसे जाने दो, या उससे कह दो वह उसे जाने दे, यही न, उससे कह दो कि वह उसे जाने दे, यही न, उससे कह दो कि वह उसे जाने दे, है क्या इसमें कोई एरर है कि अहां है तो क्या दिक्कत होगी नहीं आता जी यह मैंने पढ़ाया था जब वब एडवांस आप नॉन्फरनिट वब पढ़ रहे थे मैं आपको बता रहा था कि लेट की किसी भी फॉर्म के बाद तू नहीं आता याद है भूल गए मैंने लेट बोला था कि लेट के बाद अबजेक्ट हो या अबजेक्ट ना हो दोनों ही कंडिशन्स में टू नहीं लिखा जाता लेट हमेशा बेर इंफिनिटिव लेता है या तो वहां से समझ लो या तुमने यहां तूड़े के पहले टू लिखा है क्या प्लेट टू तू तूड़े टूड़े ही तू लिख दिया तो यहां लिखा गया गो आर पार्ट है कौंसा पार्ट है रिमेनिंग पार्ट है उसके पहले टू लिखने का क्या मतलब अनता इसका पैसे भी है बनेगा लेकिन टू नहीं लिखा जाएगा हां हूं हूं यूऊ आर-इक्षेस्ट टू फिर क्या अगी क्याओ अबज्च्ट नहीं यह एना पात तो यए फिर यह श्यक्यन देख और नहीं है देखो कैसा मैं आपको बताता हूं ऑबज्ट है lis करते है, मैं आपको यह बताय था कि लेढ जो पहले वरा लेट होता है उसे आप एंग्नोर कर देते हैं और उस फेमले में में लेट के बाद वाली जो वभ होती है उसे हम क्या मान दिते है, वहोती हम सुर घू कार अन्या होता ज्रम और नो साथ तो ऐसा नहीं है क्यों ऐसा नहीं है रिजने साफ साफ इसका क्या है हम सब्जेक्ट और इसका हर क्या है अब्जेक्ट यहां क्यों नहीं हो रहा था यहां यू लिखा नहीं जाता इसलिए इस वाड़े लेट को जिसके पहले का subject mention नहीं किया गया को वब न मानकर अगले वाले को मानते हैं इसका subject भी लिखा है इसका object भी लिखा है इसका object भी लिखा है इसका object यहाँ जाएगा subject भाई करके पीछे चला जाएगा इसका इसका आएगा एकजाम में तू मत लिख देना तू नहीं लिखा जाएगा पांच structure समझ में आपको पहला object होगा दूसरा object नहीं होगा तीसरा get वाला बताया और चौथा कौनसा make वाला मैंने आपको बताया पांच वाला नहीं लिखाया तेखता ना please वाला लिखाया था राइट मैं sentence जड़ा एक बोड पर लिख रहा हूं उसके कई passive बोड पर लिख रहा हूं अब सिफ नोट कर लेंगे यह नोट कर लिया कर ले नोट अब मैं एक sentence लिख रहा हूं बोड पर लिखाये sing a song sing a यह sentence imperative है active है object है नहीं है बताओ जी object है की नहीं है sentence imperative है active है object है सबसे पहले मुझे इसका पैसी बनाओ क्या बनेगा देखना जी पहला इसका पैसे बिये बनेगा let a song be sung क्या मरी बासन में आगई second इसका क्या बनेगा third क्या बनेगा fourth क्या बनेगा fifth, sixth, seventh, eighth, ninth and so on यह बनेगा you are requested to क्या sing a एक ये भी बनेगा गलत नहीं होता है एक बन जाएगा you are order to sing a song you are advised to sing a song you are expected to sing a song you are supposed to sing a song you are अग्रा देखेंगे a song has to be sung by you a song must be sung by you a song must be sung by you अग्रा देखेंगे यहाँ ठीक है आटव हो गया नहीं देखेंगे यहाँ a song is to be sung by you 10th a song should be sung by you 11th a song is required to be sung by you a song is supposed to be to be sung by you you are required to sing a song you are are requested to sing a song or singing singing a song is to be done by you singing a song should be done by you singing a song must be done by you singing a song has to be done by you done by you और इसके चार और बन सकते हैं ठीके? एक सेंटेंस के इतने पैसिव ओईज और ये पढ़ाई नहीं जा सकते हैं इसके चार और बन सकते हैं इसके पैसिव ओईज़ अब एक्जाम में ओप्शिन आते सिफ चार इन चारों में से या तो चार आएंगे सही और एक ये जरूर आएगा और सब से पहला ओप्शिन यही है अगर कोई भी चार ले लो और ये जरूर होगा तो यही आंसर होगा इस बात को समझना इसा क्लियर? चार सही आएंगे तो यह जरूर होगा यह टिक किया जाएगा और अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर इन में से कोई भी एक सही आएगा और तीन गलात आएंगे इससे क्लियर? एक सही तीन कुछ भी गलत कि See दिखने के सही होगे तो यह सही होगा बोले लिया जाएगा संवज अगर मैं क्या कर ना चुझना अब आउरेसा क्यूं होरा कि चार इन में से कोई भी आएंगा एक यह तीन कोई भी, यही क्यों लिया जाएगा, sentence क्या लिखा है, sing a song क्या लिखा है, क्या इसमें order है, guarantee, request है, advice है, हमें क्या पता, तो sentence जैसा लिखा तो उसका passive यही तो बनेगा, ना इसमें order है, ना request है, ना solution है, जैसा लिखा वैसा, जैसे ही तुम लिखा है, तो तुमने क्या बना दिया, प्लीज कहा है उसमें, मैं यह नहीं कह रहा, यह पैसिव नहीं बन सकते, बन सकते हैं, लेकिन मीनिंग में चेंज टो किया ना, तुमने, क्या पता, बोलने वाला request ना कर रहा, उसने पैसे दिया, जवर्स्ति कवाएगा, रोकर गओ, लेकिन गाना पड़ेगा, यह सो नो, तो इसलिए, अब कोई भी सेंटे उठा कर देखो कि यह दो को अड़ाइस दे रहा है, इसलिए, कहीं भी देखो आप, जब आप शुड़ भी बोलते तो सला होती है, अपने आप गलत होंगे, कहीं इस बीइंग कर देगा, कहीं वाजवर कर देगा, कभी थर्ट फॉर्म भी नहीं लिखेगा, तीन गलत कर देगा, चौथा जो बचेगा, इनमें से कोई भी, वो हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, क्या मेरी बात समझ में आ रहे हैं, राइट, चार जो इसके बनते हैं, वो कल में और लिख दूँगा, ठीक है, चार इसके इसके इनिफिनिटिव से बन सकते हैं, टू वी बन से, वो कल बता दूँगा आपको, यह नोट कर लिया, आप समी ने, इंपरेटिव दन है, कल एक दो चीजां और सिखाऊंगा, और इसके बाद असर्टिव इंट्रोगेटिव के पैसिव सिखाऊंगा, असर्टिव और इंट्रोगेटिव के, कल मिलते हैं गाईस, थैंक यू सो मच, कल कहा है, कि वोइस चला था, कितने एक्जांपल्स होए थे उसके, मलाव इंपरेटिव शायद हमने किया था मझा याद है, इंपरेटिव कर लिया था, इंपरेटिव के चार पांच स्ट्रक्टर्स मैंने बोट पर लिखे थे, ना, चलिए आगे चलते हैं, टिए और होते होते हैं, यह ऐसा कुछ है, कौंसे एक्जाम है, कौंसे एक्जाम है, BA, अच्छा, कब है आपका एक्जाब, 12th, इसकी 12th को, आज क्या होगी, 8, 7, 8, 8 है, 8 है, चलि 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 बता दो, बता दो, देखो जी समझते हैं पेज में ने दो पोल बना कर डाले थे एक क्वेश्चन था ही इस इंजर्ड डाला था ही इस इंजर्ड और एक मैंने लिखा हुआ था अगर आपने देखा हो seldom does he come here to dance इस question में पूछा गया की कितने adverbs हैं है न है एडवर्प कितने हैं और इसमें पूछा गया था कि active voice है या passive voice है क्या है आंसर आपका इस question के लिए या active है पैसिए है जिन्नोने ने उनक्लास में नहीं पड़ा है जिन्नोने नहीं पड़ा है वो यही बोल सकते हैं कि यह क्या है पैसिव है लेकिन आपको बढ़ाया था कि हर एक्टिव का क्या हर पैसिव का एक्टिव बनता है अगर आप इसे पैसे बोल तो इसे का एक्टिव बनाओ शाद यह एक्जम्पल देंकर समझाए भी था मैंने आपको सेम एक्जम्पल तो भाई यह सेंटेस कैसा है एक्टिव इस पैसिव नहीं है यहाँ पर एक तरह का एजेक्टिव की तरह युजवरा जैसे में को ही इस की इस संटेंस में हमारे पास तीन इन्फिनिटिव हैं मेरी बात समझ में आगी चलिए एडिवर के बारे में बतहता हूं आपको और ऑनला जूपढ़ रहे थे उसे देखते हैं और आगे चलते हैं छीजओं को समझते हुए तो का कि हाँ जी बताये हैं बताये है इसका मतलब यह हुआ कि seldom does he come here to dance शायद वो कभी यहां आता है dance करने के लिए ठीक है नानी नहीं देगा नानी नहीं देगा लेकर adverb क्यों मैंने आपको बताया थे समय वर्ब क्या है क्या है अगर आपने वर्ब से question पूछा what who or whom बताया था ना इसका answer मिलेगा noun या pronoun लेकर अगर आपने वर्ब से question पूछा how why where when यह त्रिक आपके लिए है तो इनसे हमें क्या मिलेगा adverb मिलेगा अगर आप इससे पूछोगे क्यों आता है तो answer मिलेगा dance करने तो इसमें लिखा किया infinitive क्या है adverb है डिटार में की clear लेकिन अगर मैं ऐसे कहूं he wants to dance he wants to dance तो जान देना वो क्या चाहता है to dance यह noun है क्योंकि यह sentence क्या है object है क्या guys तो object noun pronoun बनता यह noun है समझ गया मत को ठीक है तो यह चीज है adverb को पहचानने के लिए simple तरीका यह adverb topic थोड़ा बड़ा है कि दीव ही पढ़ाओं आपको पहचानने के तरीका होता है why how when where यह questions जब मिलते है तो इनका जब answer मिलता है तो क्या होता है adverb होता है ठीक है चलिए हम लोग पढ़ रहे थे imperative के बारे में एक चीज में बताता वह चलता हूं imperative मैंने पढ़ा दिया object होता है object नहीं होता है और please kindly होता है तो हमेशा वही होता है और मैंने आपको क्या बताया था एक get वाला structure बताया था और एक make वाला बताया था good अब मैं एक sentence board लिख रहा हूं जैसे मैंने कहा give him a क्या pen today give him a pen today उसे आज एक pen दो यह sentence imperative है वह आपकी first form से शुरू है imperative है active है या passive है क्या है क्योंकि third form नहीं है अब इस sentence में दो object हमारे पास एक क्या है और दूसरा क्या है क्या मरी बात संभ्यागी अब हमें जब पैसे बढ़ाना होता है तो लेट से शुरुआत करते हैं यह object लिखते हैं लिखें क्या let him be given a pen today let a pen be given to him today है ना तो आप धान रखना generally हम prefer करते हैं direct object को आगे लाना क्योंकि direct object ही वो object होता है जिसके बगएर वो क्या होती है incomplete या गलत होती है क्या मरी बात संभ्यागी आ रही है लेकिन यह कोई hard and fast rule नहीं है मैं आपको बता रहा हूं ठीकी ना आप कोशिश करेंगे direct object को लेकर passive बनाने की क्या मरी बात संभ्यागी लेकिन अगर यह option नहीं है तो फिर हम इसे भी लेकर बना सकते हैं तो पहला जो answer बनना चाहिए तो मारा passive में यह होना चाहिए क्या बोलो let a pen be given to क्या him और यह क्या today क्या मरी बात संभ्यारी let a pen be given to him today clear अगर यह मिला तो यह टिक करना यह direct object पे आगे ले आया या direct indirect यहाद है अपको अगर यह ना मिला तो यह गलत नहीं होता है कि let him be given a pen clear हाँ बोलो हाँ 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 को बताता हूं हमें यह देखना होता है जो adverb है वो modify किसे कर रहा है किसके लिए यह आया है एक बात ध्यानकना वाप के बात क्या आता है तब कहीं जाकर क्या आता है तो हमें क्या पता कि adverb इसको modify कर रहा है इसको कर रहा है बस यह हमें समझना है data make clear, अगर वो इसके लिए आये तो इसके साथ ही आगे जाएगा, और इसके लिए आये, ये today गिव के लिए आये, पिन की कोई quality पिन को modify या हम को नहीं कर रहा है, इसलिए वही लिखा जाये और ये भास में, चले आगे आज ना दे आ ये भास में, तो हम direct object को आगे लाते हैं और उसका passive बनाते हैं, अगर वो option नहीं मिला, तो ये indirect object से भी बन सकता है, let him be given up and today हो जाया, सब को आगी बात समन में, चली आगी चलते हैं, आज हम पढ़ेंगे passive voice, वो hand out कर लिया है समीने, 200 questions वाला, error वाला, spotting errors वाला, कर लिया होगा, बहुत आसान questions हैं उसमें, कल में आप passive और passive से active बनाने वाला, अब यब heading डालेंगे, passive voice off, पर्सों से comprehension को फिर से लाएंगे, हम लोग, daily जो है, एक sheet करेंगे, जो हम कर रहे थे न, बीच में थोड़ा नहीं हो पाया था, रफ कर दो उसे, कर लिया, करो, कई बार exam में पता नहीं चलता आपको कि जो question आया, वो किस topic से आया है न, अकसर आप पूस्ते रहते हो, और 2 के साथ V1 का बाता और NG का बाता अच्छी तरह मैंने आपको समझाया था class में, समझाया था न, 2 के साथ, नहीं बताया, तुम तो ऐसे blank कुछ आता है, यसे कभी नाम ही नहीं लिया, 2 के बाद V1 का बाता और NG का बाता है, एक्जाम में बात आता है, ये question आता है कई बार, तो मैंने समझाया हुआ था, और exam में क्या सच में ये जरूरी होता है, ये पता लगाना, कि जो question आया है, वो किस topic से आया उस अप्रोच को, और 2 के बाद V1 आएगा ये आएजी आएगा, ये दोने वीडियो आज श्याम को पढ़ जाएंगे यूटूब पर, ठीके ना, कोशिच की है, I am not used to that camera and all, so I am trying my best to be in my rhythm, यहान क्लास में तो ठीक होता है, तेज बोलो तो भी आप समझ जाते हो, क्योंकि आ और, एक्जाम्पल्स भी दे रहा हूं, डिटेल में सजी चीजों को समझेंगे, कुछ ऐसे मुद्दे में पहले दालूंगा, जो बहुत परिशान करते हैं, जो जादा परिशान करते हैं, मार्केट में बड़ी दिक्कत देते हैं, फिर हम चलेंगे सीक्वेंस में, फिर हमेशा हमें नाउन ही नजर आता है, इनिफिनिटिव ही नजर आता है, लेकिनों कभी-कभी एडवब भी होता है, चले आगे, चले हेडिंग के डाली, पैसिव वाइज ओफ, क्या, असर्टिव एंड, इंटरोगेटिव सेंटेंस, ग्रामर में जो भी पढ़ते हो आप, या तो आप सेंटेंसिस की ग्रामर पढ़ते हो, अगर दिमाग खोलकर और ध्यान से बढ़ोगे, तो आपको पता चलेगा, जब हमने टॉपिक टेंस पढ़ा था, उसमें दो ही तरे के सेंटेंसिम आपको पढ़ा रहा था, एक असर्टिव और इंटरोगेटिव, कि अ तो actually आप indirect और direct वाले topic में 5 sentences भी सिखोगे, साथ ही साथ complex sentence कैसे सही लिखा जाता है वो भी सिखोगे यह सब topic topic के नाम दे दी जाते हैं जो non-English background से होते हैं, पढ़ाया है वो सही जाता है लेकिन सच्छा ही क्या है, English की destination है वो 8-8 है 8-8, 8 types of words और 8 types of sentences शब्दों को सही प्लेस करना सिख गए, प्रणावन यहां लिखा जाता है, प्रपोजिशन यहां लिखा जाता है, sentence अपने आप ठीक बनेंगे इड़ाय में के clear, यह है English की destination, चल किया रहा है, 24 topic पढ़ा देंगे वो कायब हम याद कर लेंगे, यह यह नब नहीं होता है, इस अपने होता है, तो किसी भी part of speech की सिफ definition याद नहीं करने है, उसके function समझने होते हैं, और जो भी sentence आप लिखते बोलते सुनते हैं, वो इन आर्ट में से कोई एक होना चाहिए, structure-wise और meaning-wise, एक assertive sentence कैसे शुरू होता है, ऐसे, यह structure होता है, और साथ ही साथ करता क्या है, इट गिव्ज यू साम, दोनों बाते होनी चाहिए, क्या मरी बात सम्मे आरी है, दोनों बाते यह होनी चाहिए, तो यह चीज होती है, और हम topic topic करते रहते हैं, आट-ाट का सब मुद्द है और क चलिए समझते हैं, assertive, interrogative की बात करते हैं, assertive and interrogative, ठीक है न, आप पैचान लेते हो assertive, interrogative sentences, सबसे पहले यही सिखाया था, interrogative वो जो question पूछेगा, assertive भी बता दिया मैंने आपको, ठीक है, in sentence का active से passive और passive से active करना हम सीख रहे हैं, पहली बड़ी बात जो बता रहा हूं ध्य in sentences में, क्या, object नहीं है, तो remember, कि ऐसे sentences का passive पैसी पॉसिबल नहीं है, imperative था, उसमें object हो नहीं पैसी बनता था, लेकिन assertive, interrogative में अगर object, तो इसका passive, did I make it clear, क्या मेरी बात समझ में आ रही है, yes or no, अब देखें आगे जो मैं आपको बता रहा हूं, हाँ, तो ये बात समझ लेना कि assertive, interrogative sentences में objects हैं या नहीं हैं, अब मैं आपको बताता हूं, जब होते हैं और बनता हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, ये तीन points हैं जो हमें follow करने होते हैं हमेशा, हम, क्या लेका हमने, subject नहीं बोलेंगे, अब हम क्या बोलेंगे, बौत हो गया subject, subject तो वो होगा जो आपको decide करेगा, voice में clearly क्या बोलना पड़ेगा आपको, हम doer को बनाते हैं sentence क्या, object तो बढ़ा ही नहीं सकते, जो नहीं हो कैसे बन जाएगा, समझो, place change हो जाते हैं place, object उठकर आगे subject की जगे, और subject उठकर पीछे कहा, object की जगे चला जाएगा, क्या मेरी बास हम जा रही है, did I make it clear, यह यहाँ जाएगा और यह यहाँ आजाएगा, clear है सभी को, चलिए, दूसरी बात, हमें हमेशा क्या लेना पड़ेगा, यह बहुत परिशान करेगा, और तीसरा, हम जो मेंवर्ब लेंगे ना, पैसिव वर्इज में, हमेशा वर्इज वर्वकी थर्ट फॉवर्ब रहेंगे, और बस यह एशर्टिव इंटर्गर्टिव सेंटेश इस पैसिमें रहें, हमें पड़ा दिया था, लेंग्विज की सारी helping us मैंने लिख दी थी और उसकी respective क्या लिख दी थी main verb पैसिव की बात करें तो helping us कोई भी और वर्ब की third form आईगी है ना सिर्फ यही करना होता हूँ सिर्फ तीन चीज़ आपको करने होते है मैं example लेकर समझाता हूँ मैं असानी से एक-एक steps करूँगा आप भी मेरे साथ करेंगे पहला example मैंने का Tom teaches English यह हमारा क्या हो गया यह क्या हो गया और यह क्या हो गया sentence कैसा है assertive active या passive क्योंकि इसमें कोई third form नहीं है यह भी देखना होगा क्या object है नहीं है क्या है object क्या है object क्या मैंने बात समय आगी अब पहला step इसको इधर उसको उधर करते हैं लोजी कर दिया इधर उधर English और बाए क्या हो गया Tom teach की third form क्या होती है दो बाते हो गए पहला और दूसरा यहां क्या आएगा इतना हमें पता हैं लिग दिया आपने English is taught by him क्या मरी बात समय आगी बड़ा आसान सा कोश्चन था बन गया हम से एक और देखते हैं दूसरा एक्जामपल सबको पता है यहाँ इस आएगा इस वाले में बता था रा शी दिद नॉट हाव तो call मी शी दिद नॉट हाव तो कॉल मी उसने मुझे कॉल नहीं करना था यह सेंटेज भी असलेटिव एक्टिव पैसे तुकिसमें भी की थैट फोर्म यह हमारा क्या है कैसे बता चला यह अबजॉक्ट है कुछ और तोनी कैन मी क्या होता है और करेंगा ऑब्जॉक्टी बनेगा ठीक है ना और इसका जो सब्जॉक्त हो क्या है पहला स्टेप उसको इधर लाओ क्या बनेगा यह उधर जाएगा कि बलो क्या बनेगा कॉल की थर्ट फर्म क्या हो गई और बीच में हमें क्या लेना है यही परेशान करेगा उपर आसान एक जम्पल दिया था आपने इस लिख दिया इसमें हेल्पिंग अब क्या है कि बताएं किया है यह है वाज नॉट कॉल्ट पर चनली तो यह होता है वीटू जो होता है या ड वाज सही रहेगा है सोचके बताओ I need not have अगर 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 यह ना होता शी डिडिड नॉट कॉल मी होता तो पैसिफ बन्जाता I was not called by तो तु तो तो विचा भी यही बनाते I was not called by her और इसका भी बना रहे हो एक्टिव से पैसिफ जओ पैसिफ से अक्टिफ जओ – मेनिं पस not change, meaning नहीं बदलना चाहिए, इसमें जो helping of आईगी वो यही होगी, I did not have to be, तो क्या समझ आया, यह समझ आया, कि subject औब्यक्ट हम change कर लेंगे, वो अपकी third form ले लेंगे, दिक्कत जो देने जा रहा है हमें वो क्या होगा, helping of, कब कौन सी helping of ली जाए, इसे clear, एक बात और समझ लेना, बहुत कुछ आपने समझा इसमें, मैंने बहुत आपको मुश्किल बढ़ाया शुरुआ से, वड़ी आपको यातना ही दी, ठीक है, लिगे एक बात ध्यानकना, बिना B के form के, कौन सी form? B form और B3 के बगार passive नहीं बनता, तो 3rd form तो आपने लिख ली थी, 3rd form तो आपने, अब हमें B भी चाहिए था, आपको लग रहा, वज सर B की form ही तो थी, वज लिखने से meaning बदल लाता, आप समझते हो, she did not call me का मतलब उसने मुझे कॉल नहीं किया, और she did not have to call me का मतलब उसने मुझे कॉल नहीं करना था, मतलब कर दिया, आप समझे नहीं रहे हो, हमनों तो अमीर असमान का अंतर कर दिया, समझे में नहीं रहा है, तो कॉल नहीं करनी थी, उसको यही लिखो, I did not have to be called by her. इड़ा में कि क्लिया, तो बड़े close options आपको मिलेंगे, द्धान से समझेंगे. सिर्फ एक चीज परिशान करेंगी हमें, कि कब कॉन सी helping of ली जाये, उसके लिए मैं चार्ट बनाऊंगा. बड़ा असान, बड़ा स्वादिस चार्ट बनाऊंगा, ठीके, बड़ा अच्या सब चार्ट बनाऊंगा, उसे हम लिखेंगे, ठीके, यह आप भी नोट कर लो, जली से नोट करो फिर अगे चलते, क्लिया नोट, क्या हो गया, है छोले बटूरे, क्या का क्या नहीं होगा वेज होगा मिर्स थोड़ी कम चाहिए अच्छा हा नी बताएं बताएं कुछ कह रहा है कोई यहां बोलो हाँ यह पुरी helping of है क्यों है मैं भी समझाऊंगा आपको हम कैसे बैचाने के did है और वो नहीं है हमें तो कई बार क्या तो को मैं बताई देता हूँ है जो में बहुती है तो उसका मतलब बहुता प्रश्शन दिखाना क्या मैं कि इस चीज़ प्रश्शन दिखा रहा हूं क्या I have a car, I do not have a car, that's not the case here, okay? मैंने का ना शब्दों का खेल है, जब भी confused होना, जिस वर्ड को लेगे confused हो वर्ड दिक्शन में डाल देना अपने आप दिखलने क्या मतलब निकल कर राएगा कि मेन बब की तरह यह मतलब होते है अगर वही मतलब निकल रहा है तो मेन बब है, और नहीं है, तो हेल्पिंगा मेन बब, ठीक है? चले जी आगे, कर लिया नोट सभीने, अब आपका हॉल दिर पर दिने अच्छा होता चला जा रहा है ना? गोरा होता जा जा रहा है, देखा आपने? यह थोड़ा दिक्कत दे रहा है बस, यह भी कल ठीक हो जाएगा, पढ़ते पढ़ जाएंगे, चले आगे, रफ कर दू, अरे कैसे सो रहे भाई, आवाज निकालो, पूरा दिन पढ़ा है, तुम ही सो जाओगे तो भी शाम तक या होगा, है, चले, एक समय में बहुत हैं, रात को आता है, रात को पढ़ा करो, टी बिकाम देखा करो, चलो, देखे जी, अब मैं क्या बताने जा रहा हूँ, हाँ, अब में एक शार्ट फॉर हेल्पिंग वर्ब किन्वर्प किन्वर्शन, किस केस में कौन सी हेल्पिंग वर्प किस में बदल दी जाएगी, वो आपके first form में, या do, या does, अगर किसी sentence में ऐसा होता है, ड़डा में की clear, और हमें इसका क्या बनाना होगा, पैसिब बनाना पड़ेगा, क्या बनाना पड़ेगा guys, तो ध्यान अखेंगे, इसका पैसिब बनाते समय, is, m, r लेना होगा, लेकिन भूले नहीं, इनके बाद object होन आपके बनाना चाहिए, शर्त पहली वही थी, अब यह मत कह देना, कि he sleeps at seven o'clock, तुमने कह सा, s or yes आगया, इस हमार लगा दे, नहीं, उसमें क्या होना चाहिए, object होना चाहिए, इसमें object नहीं था, पैसिब नहीं बनेगा, और I have a car, I have a car, इसमें यह वह की first form है, यह हमारा क्या है, और यह हमारा क्या है, क्या है यह, object है, है, क्या है, यह ही तो समझना है, यह object नहीं है, क्योंकि car हमारे पास होना कौन जा काम है, मैंने छेवाने पर एक नहीं कार ली, तब से कार मरे पास है, यह काम में लगातर कर रहा हूं, एक वर पैसे दिये, नक्की किया, कार मेरी हो गई, जब से को कार मरे पास है, क्या मैं व। कार रखने का काम कर रहा हूं, ध्यान से समझना, यह object नहीं है, इसे objects को बोलते हैं objects of possession ठीक है क्या बोलते हैं objects of possession बोलते हैं अगर आप compliment बोलो तो मैं गलत नहीं काऊंगा हलाकि compliment इसले नहीं क्योंकि linking verb नहीं है compliment जो होता या तो subject के बारे में कुछ बतता है या object के बारे में कुछ बताता है क्या ये कार आय के बारे में कुछ बतारी, इसकी कॉलिटी है मैं कि और ήम टॉल यिसकी कॉलिटी है ये को कंपलिमें कर रहा है इसकी कर रहें चाठी के अरू इसकी काड़िगरी होती है बोलते है on objects of possession क्या बोलते है गई इसलिए इसका passive नहीं बनेगा, एक कुछ महान परिशान करने के लिए बच्चों को बना कर देते हैं, क्या पता है, आकार is had by me, क्या ये ठीक है, ये sentence इसका grammatical structure तो है, लेकिन ये sentence प्रैक्टिकल नहीं और गलत है, आप समझे निरे बात को, object थोड़ी था जो आगे आजाएगा, ठीक है, तो नहीं बनाएंगे, शर्त क्या है, ये तो हो, इनके बाद क्या हो, object, समझ में आरी बात, I hope अब को आज रहा होगा, चले आगे, शेयर लिए जी, अब अगर sentence में हमारे पास पहले से ही क्या हो, is, am, are, was, were, तो जब हम इसका पैसे बनाएंगे, बोलो क्या करेंगे इसके साथ, पैसे बनाते समय, ढ़िटो, सेम ले लेना, ढ़िटो के साइन को समझना, ऊपर वाला यहां नहीं आएगा, जो ये लिखा, इनमें से कोई भी वो यहां आजाएगा, ये ज़रूर नहीं, इस लिखा तो इस ही आएगा, आर भी आ सकता है, वो जखा है, वर भी आ सकता है, वो तो डिपेंट करता है किस पर, जो आगे आया उसके नंबर पर, समझ रहे हो बात को, और इसके साथ हम जोड देंगे, क्या जोड देंगे बोलो जरा, हम जोड देंगे बिञ, क्या जोड देंगे, क्या मरी बात समझ मरे आ रही, अच्छ, बिंग क्यु जोड रहे है, बिंग का मतलब तो होगया ई और अटर है, अकेला वोज वर का पैसिव नहीं बनेगा, आए वोज टीचर का पैसिव नहीं बनेगा, ना इसमें बिंग जोड़ देना, a teacher was being by me अगर आप बिंग जोड़ और इन जी फॉर्म भी उसकर रहो और मैंने का था कि मीनिंग नहीं बदलता, मीनिंग नहीं बदलता का मतलब tense तो वाज बिंग नहीं होगा, पहले से यहां इन जी फॉर्म भी होगी और उसके साथ अबजेक्ट भी होगा, इन एक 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 बनेगा, ना कि आए वज बना देंगे, कुछ समझारहा है लोगो, राइट, चले आगे, और इसके बाद, जो फॉर्म होगी कौन सी यहीं, थर्ड फॉर्म क्यूंकि पैसी बना रहे हैं, चले आगे, इसमें जो मैं ल अगर sentence में हमारे पास क्या है, has, have, had, क्या है, has, have, had तो जब हम इसका पैसे बनाएंगे, ditto, same ले लेंगे, और इसके साथ क्या लिखेंगे, been लिखेंगे, clear, क्या लिख देंगे, b, double, e, n, been शर्त यहां वही है, been वर्व की third form है, तो third form तब ही आएगी, जब sentence में पहले से third form हो, यानि इनके बाद third form भी होगी और object भी होगा, तब ही है, ठीक है, और अगर यहां V2 है, या did है, V2 या did, इसका passive बनाते हैं समय, हम क्या लेंगे was या were, clear है सभी को, was या were ले लेंगे, क्य second form होती है, इसके अलावा जो बचा, उसे हम X मान लेंगे, बहुत अपने मैस पे माना X, अब यहां भी, माना वो helping above X है, let that helping above be X, है, और उस X का जब पैसे बनाएंगे, तो उसमें क्या जोड़ देंगे, बिना B form के तो पैसे बनता ही नहीं, बी जोड़ देंगे, अब आख किर X क्या होगा, जो कुछ यहां नहीं, वो सब X होगा, जो कुछ उपर नहीं लिखा, वो सारे X होगा, can, good, will, what, shall, should, need, ought to, dare, must, is to, am, to, are to, was to, were to, don't have to, doesn't have to, will have to, shall have to, सारे के सारे, जो कुछ उपर नहीं लिखा, वो सब क्या है, और उसका जब पैसे बनाएंगे, क्या मेरी बात समझ में आ रहे है, यह बात में लिख देता हूँ, X होता क्या है, आज कल X से होता क्या है, कुछ भी नहीं, X क्या होता है, सारे मॉडल्स, कितने मॉडल्स से, 13 मॉडल्स से, X एक तो यह, यहां पर यह है, दूसरा X क्या है, X कोई भी ऐसी HV, जिसमें आपने 2 जो वो भी हमारा किसमें आ जाएगा, मैं आपको बता दू कि मैं यहां helping up लिख जरूर रहा हूँ, लिगको उस केस में helping up नहीं होती, helping up प्लस 2 ऐसा नहीं होता, जैसे मैंने का I am to teach, तो M यहां helping up थोड़ी है, I am to teach, आप मुझे बता हो जरा, parting करो उसकी, I am to teach, इसमें I क्या है यह क्या है, वर्ब में क्या, कौन सी वर्ब, भई, finite, non-finite, transitive, intransitive, linking, couple, positive, monotransitive, bitransitive, factitive, कौन सी वर्ब है यह, सरी ज्यादा हो गया, है ना, देखो जी यह है वर्ब, यह है वर्ब, और कौन सी वर्ब है, चलिए देखें, बोट पर देखें, यह जो है ना, एक non-action verb है, linking verb है, यहाँ लिखा गया to teach, इस verb का compliment है, क्या है, क्या है, क्या मेरी बास अन्मे आ रही है, अब अगर मैं इसे helping आप बोल रहा हूं तो सच में गलत बोल रहा हूँ, इसे clear, कैसे, क्यों नहीं, क्यों नहीं, अगर यह helping है, तो main होती, और अगर यह main होती, तो tense बताने में इसका रोल होता, इसका जो tense simple present है, उसकी वज़े से, ना यह continuous है, ना perfect continuous है, डिटाय में के clear, लेकिन चलने तो यही चलता मार्केट में, इसे clear, जादा समझदार बढने क कभी-कभी नहीं भी करने चाहिए, लिखने दो, helping हो plus 2 भी क्या माना जाएगा, x, और इसका जब passive बनाएंगे, तो क्या जोड़ जाएगा, b, clear है, यह x भी समझ में आगया, अगला देखें, एक क्या है, क्या जोड़ा हो, have जोड़ा हो, क्या जोड़ा हो, x के साथ have, तो याद अखना, कि जब हम इसका passive बनाएंगे, तो x have been कर देंगे, क्या मरी बासन में आगी, क्या कर देंगे, x have been कर देंगे, note करें इस बात को, और ध्यान देंगे, एक बात, कि यहाँ x क्या है, इस structure में, last वाले में, x सिर्फ models है, इसमें कोई helping of 12 अफंडा नहीं है, इसमें सिर्फ क्या है, models है, जैसे हो should have, तो क्या बनेगा, should have been, could have, could have been, would have, समझ रो न, should have been, could have been, must have been, would have been, यह बनेंगे आपके passive voice, note करें इस उसको, तो भाई, helping of, कब कौन से आती है, यह मामला है मैंने सुल्जा दिया, main web की threat form, बच्चा-बच्चा जानता है, है ना, और subject को क्या बनाना, और object को क्या बनाना, यह हमें पता होता है, चले आगे, चले, मैं कुछ examples दिखता हूँ, उन चीज़ों को समझते हैं, परले general बातों को समझेंगे, फिर आएंगे उन बातों पर, जो चीज़ें हमें confused करती है, general परले यह पढ़ा जाएगा, इसके बाद मैं बाते बताओंगा, क्या object नहीं, फिर भी passive बन रहा, कई बार यह chart follow नहीं होगा, पहले यह समझ लें, फिर वो समझेंगे, कि वो कब follow नहीं होता, आप सबको पताओंगा कि chart tenses का passive नहीं बनता, पता है न, सर बड़ा सम्वान दे रहा हूँ हमें, तो भी नहीं पता, कौन से chart tenses जिनका नहीं बनता, इनका नहीं बनता, लेकिन ऐसा नहीं है, यह भी बनेगा, धीरे धीरे उसको भी बनाएंगे, नोट कर लिया है सभी ने, जल्दी से नोट कर रहें, जल्दी से, कमाल याज याला इसी भी चल रहा है, है, यह नकली, यह नकली, और राइट, नोट कर रहें, यह नोट कर रहें, चल रहा है, कुलिंग नहीं कर रहा है, गैस नहीं है इसमें, नोट कर लिया, अमें एक्जाम्पल्स दूंगा, चाहे सेंटेस असर्टिव हों, और चाहे कैसे हों, इंटरोगेटिव हों, चाहे असर्टिव हो और चाहे इंटरोगेटिव हो, चार्ट फॉलो, यही होगा, और में वब की, थर्ड फॉर्म लिखेंगे, ठीक है, अब्जेक्ट आप्यक्ट पैचान लोगे, पैचान लोगे, अन्दर से आवाज नहीं आ रहे हैं, सार अभी एग्जामपल मिलेगा, उसमें तो हम फच जाएंगे, देखो भी तिखाता हूं, चलिए, रफ कर दूँ, 80% assertive integrative खत्म हो चुका है, लेकिन कहानी अभी बाकी है, क्योंगी कई ऐसी बाते हैं, जो मैं confuse करेंगे, वो देखेंगे, पढ़ेंगे और आगे चलेंगे, चलिए, जैसे मैंने एक sentence लिखा बोड पर, पहले आप मुझे बताएंगे, मैंने sentence लिखा, one of whose brother has stolen stolen one of your published books, one of the published books, चलिए, इन चीज़ों को देखेंगे और बताएं, मत अब देखना, बताना क्या मैं बताता हूँ, sentence interrogative है, है ना, यू तो बतावोगे सभी को, सही लिखा है interrogative, यू गलत लिखा है, कहा भे, शुरुवात में one of ने आना चीए, क्या आना चीए, है, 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 सुनो, brother की तरह की आएगा, ये नहीं दिखा रहा आपको, one of अगर लिखा है, तो plural noun कैसा लिखा जाएगा, noun कैसा लिखा जाएगा, plural, पहले ये समझो आप, sentence अब बिल्कुल सही लिखा हूँ, इसमें एरर ना निका लें आप, अब बिल्कुल सही लिखा हूँ है, इसका meaning क्या है, है, इसका मतलब ये है, किसके भाईयों में से एक ने published books में से एक को चोरी कर लिया है, sentence active है, और sentence interrogative है, हम passive के लिए तब बढ़ेंगे जब इसमें क्या मिलेगा, object मिलेगा, तो हम वही दूनेंगे, हम क्या दूनेंगे, object और subject पहले दूनेंगे, चलिए दूनते है object और subject क्या है, जल्दी बताये, क्या है object और क्या है subject, one of the क्या, यह क्या है, यह object है, यह object है, क्या है, publish books, okay, subject क्या है, जो को बता हूं यहां काम हो रहा है क्या है इस टोलन में वर्ब के पहले सब्जेक लिखा होता है एक्टिव वाइस में कुछ बात है आप लोग भी रूल कॉंसेप्ट ट्रिक बनाये करो और मनी मन खुश हुआ करो पड़ोसी को नहीं पता इसा कुछ किया करो जिसे तुम्हेना खुशी मिले आप ध्यान दखो के कभी भी इस इस स्ट्रक्शर में अगर आपका सैंदेस्ताइव होता होोसी को नहीं करना क्या सकता में है और यू crying आ की लिधिल कि उस्प्रिकम के बा-दो ये तो गवाइव के पहले है तो कभी कर सब्यक्तक्य को चलिए तो इस सेंध्टेस को सब्जीक्ट हैं अब ये तो सब्यक्त होगा नहीं, यह तो पूरी वह भी है न, यानि यह पूरा, इसका क्या है, राइट, है इसलिए आरहा है, प्रेपोजिशन के पहले वाला, लेकिन आप अलग नहीं कर सकते इसको, यह एक साथ ही लिखा जाएगा, और इसका जो अबजेक्ट है, वो पूरा अबजेक्ट है, नह आप इसे पार्ट में डिवाइट नहीं कर सकते, अगर आप सिर्फ वन को उठाकर आगे ले आए, तो वो कहां लिखेंगे, और अगर वो सिर्फ आगे ले आए, हो ही नहीं सकता, क्योंकि जो वबका सब्जेक्ट होता ठीक, उसके बाद होता है, आप आप से बोल रहे थे, आप से त्रोड़ी वन से है पुरा, आगे बास अब को संच में, तो इसमें वो आगे आएगा, ये पीछे जाएगा, मैंने इसे X मान लिया, उसे Y मान लिया, ज्यादा बड़ा इसलिए, Y को आगे लियाते है, Y has been or have been, Y has been stolen by X, मन की बात, या सुनो, क्या की लिखा क्या मैं आप मने बता देता हो इक बार, one of the published books, has been stolen by one of whose brothers, समझ रहो, सही लिखा हो है, has been क्या था, stolen by क्या, one of whose brothers, हाँ बता है, क्या हो जाएगा, वो चार्ट में, क्यला तो क्या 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 इसमा लिख दिया मैंने, दिखा हो काहा लिखा है, नहीं, डिटो का साइन लिखा हो है, has, have, head में, डिटो का साइन है, प्लस बीन है, यही है ना, अरे भाई, सुजान कहा हो, इसे भी लिखा, मतलब वो तो पूछ भी रहा है, तो पूछ भी नहीं रहे हो, बागी समने लिखा है, दिटो वाला, फिर में गलत नहीं हूँ, उनना मुझे कई वार खुद पर डाउट होता है, ठीक है, हो जाता है कभी-कभी, नहीं भी, डिटो वे डिटो का साइन है, है, यह यहाज है, में से कुछ लिए ना, और उसमें क्या जोड़ देंगे, बीजोड़ देंगे, चले आगे, चलो बोड़ पर देखो, बोड़ पर देखो, वो तो बहुत छोटा मुद्दा, सही कर ले ना, बोड़ पर देखो, तो डिटो जो होता है वो ऊपर की चीज के लिए होता है, डिटो जो होता है उपर के लिए होता है, तभी तो मैंने बहुत महनत की, ऐसी नहीं बनाया, आप आप ब्लोट पर देखो, ये सेंटेंस इसका प्षाइवार चीओ को मैं शोलिभी बढ़ा रहा हूँ, जो, बिलकुल ज़िया है, और यह बिलकुल गलत है, आप बेसिक बाते भूल गे, लास्ट में कुश्चन माग लिखा हुए, यानी सेंटेस कैसा है, और इंट्रोकटिव सेंटेस कैसे बनाते हो, शुरुवात में कम से कम क्वेस्चन वट और ना मिले तो कम से कम, लिखा है, का माम लिखा है, आप बनाते हैं, वृ। आप eller बोत खुलू हैं, वीख देसी कैं, यह बिलिख की बैस्था हैं, यह बास्ट का आना ना मिले लिखा हुए, अब बहुत परश्ण नियों क्या बोले हुए, बलत हैं, और बहुत बहुत परश्ण की, यह बोले हैं। अबूले में आजाता है ये गलत है कैमरी बात संवियाई कभी भी लिखे गए question word को हम पीछे नहीं ले जा सकते हैं interrogative में अगर कोई question word आया है तो चाहे वो subject हो या लिखा वहीं जायेगा are you getting my point or not? एक आसान एक्जांपल से बात संझाता हूँ दुवारा इसका पैसे बनाऊँगा समझ लो बहुत आसान है पैसे लेकिन अगर मुश्किल आजाए तो दिक्कत आजाती है दूसरा एक्जांपल देखते है जैसे मैंने बोट पर लिखा एक बैच में बच्ची तो कहते है सर मिनने तो सिफ बाई हूम पढ़ा है आज अब बाई वोट पढ़ा रहे हो बाई विच भी पढ़ाते हो बाई हूस भी पढ़ा रहे हो मैंने का देखो शाय सही पढ़ा रहा हूँ, देख लो, भाई हूम ही नहीं होता और बहुत कुछ होता है, क्या लिखा, what is disturbing you, question mark है, मैं इसाथ बोर्ट पर बताएं, active है, passive जल्दी बताएं, interrogative है, interrogative है, मुझे sentence का passive बनाने के लिए दो बाते ढूननी पड़ेंगी subject और, उन्हें एक्षेंज करना पड़ेगा, जल्दी से बताओ, इसका subject क्या और इसका object क्या, इसका subject क्या और इसका object क्या, इस वाले में object, नहीं है, अच्छा कोई नहीं subject बता दो क्या है, subject नहीं है, low, आदे कहरे subject नहीं, आदे कहरे, object नहीं, कुछ कहेंगे सर, इसमें वह भी नहीं है, कुछ कहेंगे सेंटेंस ही नहीं सर, दिखी नहीं रहा, what is disturbing you, subject अभी जल्दी बताओ, अभी सिखाये तो तो 2004 में मैं कन्वर्जी जोइन किया था, तब मुझे बहुत तगड़ा MTI था, MTS मजते हैं, mother tongue influence, my name is, alright, hello guys, is it clear, था होता है, सब में होता है, पड़ा सी जगे से लेकिन रहें जाता है, क्या करें माँ, teacher है ऐसा है, है सोल को साउल बोलता है, साउल, तो आरा साउल बहुत अच् is not at all in your life, अभी बताया था, sentence active के पैसी बताओ, मैंने क्या था, मैंने क्या था, मैंने वर्ब के, फिर कहा चले गए, तुम अपनी मानतों मेरी सुनते ही नहीं हो, फाल तू खड़ा कर रखा मुझे, यह मैंन वर्ब है, यह तो नहीं होगा, मैंन वर्ब, action मैंन वर्ब के बा अच्छा यह subject होता part of speech, तो वो बताओ नहीं, प्रणाउन, very good, प्रणाउन और कौन सा, इंट्रोगेटिव है सबको बता, इंट्रोगेटिव सबको पता, प्रणाउन बड़ी बाती जो तुम में बता दी, अब प्रणाउन sentence में यह तो subject बनता है, यह object बनता है, यह compliment बनता object कोई और बन चुका है तो object तो नहीं बचेगा, तो बचा गया, तो फिर कहा हो, is that clear, sentence का subject क्या है, राम, मेरी बास नम्यारी है, आपको एक पुरुष्कार भी मिला, that's good, मैं लाइक करना बूल गया ता आज करूँगा, ठीक है, कल्राद मिला, that's very good, memory का कोई कोई कॉंटेस तो तुमने याद कर लिया सारा कुछ, मतलब you performed well, good, good, very good, what is disturbing you, यह subject है guys, रो क्या है, यहाँ आजो, जारा बताओ मुझे subject का object जल्दी से, sentence कैसा है, active, कैसा है, बताओ, बताओ, जल्दी बताओ subject क्या और object क्या, है, subject क्या है, है, subject क्या है, हाँ, ऐसे चलोगे तो बहुत आ रीन आप के ठीक पहले लिखागया noun, प्रणूस का क्या होता है, डैढय में कैसे क्लिया यह क्या लिखा है, इससे भी चेक कर लेते, और गिस के लिया आता है, वाट के लिए तो नहीं आता, यह subject है, क्या object है, क्या ही तो ऑबजेक्ट है, यही तो ऑबजेक्ट है, इसमें ल बनेगा, सब्वेट को बन गया, तो बिशार आभी क्या करेगा, बनेगा, बनेगा, बहुत छोटा एक्जामपल दिया, ऐसे बहुत सारी बाते आपके काम आएंगी, डिटाय में के क्लियर, चलिए जी, अब मैं इसका पैसिव और इसका पैसिव बना कर दिखाऊंगा पहले, फिर मैं आसान एक्जामपल आपको दूँगा, इस बैच में मैं उल्टा ही बढ़ाता हूं, पहले मुश्किल एक्जामपल देता हूं, बाद मैं आसान देता हूं, बागी समें मैं उल्टा पढ़ाता हूं, पहले आसान पढ़ाता हूं, बाद मैं मुश्किल पढ़ाता हू क्योंकि तुम जब subject को पीछे ले जाते हो बाई लेखते हो और यह पीछे करना मैं नहीं जाओंगा उसे आगे लाओ क्योंकि इंटरोगेटिव सेंटेंस है आप ऐसा भी लिख सकते हैं और आप एक फॉमिशन और दे सकते हैं What are you being disturbed by? वो भी हो सकता है Did I make it clear? अगर दोनों एक्जाम में आए तो क्या टिक करेंगे? बाई आगे यह बाई पीछे? बाई आगे यह बाई पीछे? क्या? आगे लिखा हो बाई पीछे? क्या? आगे लिखा हो अला? नहीं सरकारी नो करी है जो लगता वही गलत है Did I make it clear? सब कुछ लॉजिकल है आप मानते है नहीं बात को यह प्रणावन है उसके पहले यह क्या लिखा? क्या लिखा है? क्या लिखा है? बाई लिखा है? क्माल है? प्रेपोजिशन लिखा है? मैंने जूते बाई नखें? अब तो समझ जाओ मैं क्या पूछ रहा हूँ? ब तो फिर यह रीजन है कि बाई अगर पहले भी आया और बाद में आया तो प्रफर किया जाता है बाद में. क्या मरी बात समझ में आ रही है? राइट. अब आपने देखा बाई कोशन बटके साथ भी लग सकता है. क्यों लगा था? क्योंकि वो सबजेक्ट था. डूर था. ड बाई यू होगा. क्या बनेगा? वाट इस बीइंग रिटेन आगे बोलो बाई यू. वाट इस बीइंग रिटेन बाई यू. आगे बाद समझ में? यह इसका पैसिव है वो उसका पैसिव है. कभी भी सेंटेंज में जब वर्ब लिखते हैं तो बही सबजेक्ट उस बब का पैले ही होता है. कहने को यह सब्जेक्ट है, लेकिन यह अक्चुली अबजेक्ट. पैसिव हैस में जो सब्जेक्ट होता है, उसकी जगे वो अबजेक्ट होता है. जड़ा यह फटाक से नोट कर लें, इसका मैं भी बना दूँगा, इसमें सबको सही हुआ है, सिफ क्या यह बाई यह ही लेलेगा. By one of whose brothers have, no, has, one of the published books been stolen, बनेगा. इसे आप यह मन लो कि यह जो लिखा यह पूरा what है, और यह जो लिखा आपने इसे आप मन लो him लिखा हुआ है. और इस subject है, वो अबजेक्ट है, by what has he been stolen, यह तो लिखोगे, by what has he been stolen, यह तो लिखोगे. तो हम की जगह वो आजाएगा, और हैस यहीं बीन पीछे चला जाएगा, यह नोट को और इसका पैसी बना के दिखाता हूँ, हाँ, बाई, बता दो, हाँ, बलो क्या, यह बला, यह बला, what are you being, what are you writing, क्या बनेगा, what is being written by you, आगे, यहाँ कौन काम कर रहा है, तो जो दूर जि यह तो दिस्टर्ब हो रहा था, what is a disturb, कर रहा था, by what, इसमें by पीछे चला जाएगा, क्या बनेगा, what are you being disturbed by, चिक है, दोनों आएगे तो प्रफर करेंगे, जिसमें by पीछे लिखा हो, कहाँ पर, बीन बीन वाला, बीन, या हैस बीन पुरा, पुरा एक साथ के लिखने चा तो helping ही तो पहले आती है, अब विमल तुम्हें यह लगता है कि has been पूरी helping अब है, है, यही पढ़ाए जाता है, और क्या, has been के साथ ing आता है, third form आता है, लेकिन सच्चा ही है कि पहला वाला word सिफ helping होता है, आज बता रहा हूं मैं तुम्हें, यह root helping अब होती है, इसके यह third form होती verb की, इसलिए not never जो लिखा जाता है, main verb के पहले यहां लिखा जाता है, he has not been doing it, जादा पढ़ो तो दिखकत याकीन उटी जाएगा मझ पट से, ठीक है, सिर्फ यह helping verb है, वो नहीं, helping verb पहले लाओ ना, main verb क्यो ला रहा हो पहले, वो जो bean यहा, ing लिखते हो, he has not been playing यह उसकी state होती है, समझ जा रहा है, तो सिर्फ has पहले आता है, bean नहीं आता, will पहले आएगा, bean नहीं आएगा, is पहले आएगा, being नहीं नहीं आएगा, अब तो दिखकते हैं, is being, is helping or being क्या है, main verb क्या है, note कर लिया हो तो आगे चले, चले भाई, हाँ बताए, बताए, बता प्रेपोजिशन हाँ, नहीं आता, आफ के बाद, क्यों, समझाओ तुमारा दोस्ता नहीं पिर मुझसे बुरा हो जागा, समझाओ, बात करो, किसी भी प्रेपोजिशन के साथ धीरो, नहीं प्रेपोजिशन ही तो आता है, क्या तुमने हमेशा मुझे गलत सुना इक्लास मे किसी भी प्रेपोजिशन के बाद, we always write a noun or a pronoun, वही तो लिख रहा हूँ में, यह था, शायद तुमने गलत सुन लिए उसको, अरफ कर दो भाई, पहले का बताने जा रहा हूँ में, अब आसान एक्जमबस दूँगा, समझ में आएंगे आपको, लेकिन subject और object पहचान पाओ होगे या नहीं, भी पहचान पाओगे नहीं, मेन मुद्द यह यह, by कब लिखा जाएगा, by whom ही नहीं होता, by what होता, by which होता, by who's भी होता है, और कही बाद हो तो by पुरा clause लिखा होगा, पुरा clause, अगर वोड़ा है, याद आया कुछ है, नहीं, sentence का subject za clause है, और वह काम कर र वरा उसके यहां रोज आने के द्वारा, रफ कर रहा हूं है, इसका पैसी बताता हूं, आगे चलता हूं, कोई दिक्कत तो नहीं, ऐसा तो नहीं मैं नाव नहीं पढ़ा पाया था, वाइस नहीं बढ़ा पा रहा हूं, है, ये कौन गया यह सर, यह सर किसने गहाँ भी, पीछ one of whose brothers has one of the published books been stolen, ठीक है, ये इसका पैसी बनेगा, अगर चाहो तो आप बाय को, लास्ट में भी लिख सकते हो, ठीक है, नोट कर लें इसको, बाय, इसमें भी, इसमें भी, बाई, क्योंकि question word क्या था ये, noun pronoun नहीं था, तभी तो subject था, तो noun pronoun नहीं रहने दो, हाला कि आप लिखते हैं, तो अब लिख सकते हैं, पीछले जाए, कोई issue नहीं है, अब मैं दो चार एक्जम्पल दूँगा, सब को समझ में आएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, जैसे मैंने पहला sentence लिखा, मैंने का, she likes your books, he doesn't like your, और, हाँ जी बताये, नहीं, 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 दो बतनों काले, he does not like your performance, अजी बताये, मैं बताया कई, अगला, he works on time, fourth, he does his work on time, he does his work on time, अगला देखेंगे, third हो गया, fourth, does he drive your car fast, why does he drive fast, why does he drive fast, which brand made you crazy, crazy, which brand made you crazy, which brand do you like, which brand do you like, he is about to win the game, the train is about to come, the train is about to come, who is that leader, who is that old man, who wrote this letter, who do you support, support, who do you support, ठीक है, इतने examples में पहला काम यही होगा, sentence का नाम पैचानना, active passive पैचानना, object है या नहीं यह पैचानना, ठीक है, फिर passive हम मिलकर बनाएंगे, जल्दी से लिख लें और फिर आगे चलते हैं, जल्दी से लिख लें और आगे चलते हैं, make it fast guys, जल्द लेजिग, लेकले हैं सबीने? सबीने नोट कर लिया? अब हमें सिर्फ इतना पैचानना है कि कौन सा सेंटेंस अक्टिव है, कौन सा पैसिव है, किसमें अब्जेक्ट है और किसमें अब्जेक्ट नहीं है, है न? चलिए चीज को देखते हैं और आगे चलते हैं यह सेंटेंस इंटरोगेटिव है और यह सेंटेंस अक्टिव है, सब्जेक्ट पैचान लें, इसमें जो में वह क्या है? ड्राइव है, क्या है? ड्राइव है, तो ड्राइव के पहले क्या लिखा अपने? यही हमारा क्या होगा? सब्जेक्ट होगा इसके नए बैटरी जारही है, कफळ, बैटरी ड्राइव यहर कार्ट फास्ट, तो इसमें जो यहर कार्ट से हमारा क्या होगा? अपजेक्ट होगा बैटरी है अपने बस अगला वाई ड्राइव फास्ट subject क्या हो गया यह हमारी verb हो गई object है इसका passive भी नहीं बनेगा ठीक है क्योंकि इसमें object नहीं बनेगा अगला which brand made you crazy इस sentence की जो verb है वो made है sentence active है main verb के पहले जो लिखा जाए वो subject होता है तो इसमें subject क्या है which brand क्या है which brand clear what अभी को और you क्या इसका है तो जब इसका passive बनाओगे तो बनेगा by which brand were you made crazy हम बना लेंगे बात में पहले तो पहचाल ले which brand do you like main verb क्या इसमे like है क्या है तो subject क्या निकला क्या पसंद करता है क्या पता brand नौन होता है एजेक्टिव लेकर भी नौन ही रहेगा और नौन सेंटेज में subject क्या subject कौन बन गया तो यह बिचारा क्या बनेगा क्या मेरी बात समन में आई आई वाल्यम बढ़ा कि दिखना शफ़ज्टिव भ्लुम बढ़े है शर्फ़ए का में आप अर्यवाद सभी खोको बस ठीक है चल्लेंदों ठीक है शायद काम लिखा लेखा शी लाइक्स योर बोक्स क्या दिखा शी लाइक्स योर बोक्स इसे एपन के सा काल? और इसे भी तो फिट्ट आगताएा झालब कोई रूल लाइंडेंज सा एटार यह आपा है निर्फॉर्फॉर्स यह बाद किया तो '' mission came? this what happened? weoon he wewn?' सझा हुआ On! इस दिए प्रॉपोदिशन? ओप्रोचिन लिखा है और कोई अप्रोचिन है टाकि कोँ अच्छो, इसका पैसेव नहीं बनेगा He is about to win the game He is about to win the game, all the good He is about to win the game What is your subject? He Now this part is about to, is considered, is going to be considered, helping verb. X, remember? इसे X माना जाएगा, और उसका पैसिब क्या बनेगा? XB बशरते, प्रोवाइद इस गॉट अबजेगा, Does it have an object? विर अमारी वर्बोगी दा गेम क्या है? नाउन पर नाउन सेंटेज में क्या बनेगा? सबको बात समझ में रहे हैं? बनाएंगे इसका पैसे, मिल कर बनाएंगे. The train is about to come, the same structure, about to come. The train's object हो गया, is about to work part हो गया, ये इन ट्रांस्टिव इसमें object, इसलिए इसका पैसे पॉसिबल नहीं है. कि मेरी बात समझ में रहे हैं? अगला कह लिखा है? Who is that old man? subject क्या है? Who है? Who है subject? That old man की जगह कर लिखूंगा, these old men, व अब क्या हैगी? is या are? क्या हैगी? यार अब तो बड़े हो गए, और अभी तुम इसी में बड़े हो. First class लेकर याभी तक तुमको यही सम्झाता रहा, subject, object, compliment, कम सब कम बेस्ती खराब मत करो. ठीक है? जानबुषकर बोल रहा है, बोलना आता है. ठीक है? Who is that old man में subject है क्या? The old man, यह हमारी क्या हो गई? जरा बता हो यह क्या है? देखने में subject है? और subject है नहीं? जो देखने में subject और subject नहीं बिचारा क्या होता है? यह कोई object होते है? कोई बरें डरूमत नहीं, कोई बाता है. Compliment होता है, क्या होता है? मुझे तुमसे यह आशाय है, don't worry. ठीक है? यह compliment है. बस यह मत कहना बार कि यादव बढ़ा नहीं पाता है. यह से आशाय होता है. यह कहना कि मैं सीख नहीं पाया, मैंने मेहनत नहीं की. यह compliment है, जब sentence में काम ही नहीं हो रहा, तो object होगा नहीं. subject जब कोई और बन बैठा, तो प्रणावन क्या बनेगा? प्रणावन ही तो है यह. क्या बनेगा? क्या बनेगा? कोई परिशानी, चले आगे. Who do you support? Who do you support? मैं अरर नहीं निकलवारा आपसे. नहीं तो हूम होना चाहिए. अरर नहीं आजाए था एग्जाम एक्टिपैसी में के एरण मन निकाल देना. जब कहिए तभी निकालना? Is it clear? Who do you support में उसे डाउट नहीं? उसको पता है. क्या बता है? इसमें में बब क्या है? उसके ठीक पहले वाला नावन पर नावन क्या बनेगा? यह क्या बनेगा? अब्जेक्ट क्या कॉम्प्लिमेंट? जब काम होरा तो अब्जेक्ट बनेगा? होना चाहिए तो हूम लेकिन चलता है इसका भी पैसी बनेगा क्या मेरी इतनी बात समझ में आगी तो यह ग्यारा बारा एग्जांपल मैंने आज आपको दिये हाजी बताएं हू क्या है? बिल्कुल सभी बात है होता है क्या हू और हूम में डिफरेंट थोड़ा नहीं गया तो यह चीज ना पैसी बाइस में आ सकती है वो अपको कन्फूज करने के क्या करें हू लिखेगा जो आपको सब्जेक्ट लग रहा होगा लेकिन वो या तो अब्जेक्ट होगा या कॉम्प्लिमेंट होगा चलता है क्योंकि यह तो मेरे निका लेंगे ठीक है यह बारा के बारा पैसी वाइस आप कल बना कर लाएंगे और आगे कि जो बाते एक्सेप्शनल हैं जो चीज ने थोड़े complicated है वो में discuss करना शुरू करूँगा ठीक है कल यह में मैच करूँगा सारे बना लेना प्लीज भूलना मत चली थैंक्यू सो मच गैस थैंक्यू गोड मॉनिय गैस आवाद आरी सभी को चले कल क्या पढ़ रहे थे कहां तक पहुचे आप हैं किसके अचा चार्ट बनाया था याद आगया कितने एक्जांपल से 14 14 एक्जांपल से 16 15 पंदरा पंदरा एक्जांपल से और मैंने का था हमें उनका क्या बनाना है पैसे बनाना बना लिए सभी ने चले बना लिए दो आगे चलते हैं ठीक है कल 2v1 आएंजी डाल दिया था अगर आपने इसे किसी न देखा हो है ना अचा कई बच्चों के कमेंट आ रहे हैं कि सर इसमें लाइक तो स्टेटिव भूती है तो सर को पता है आपने तो सर इसमें नहीं होती है तो इसली होता है बाकी आद ही यह लिंकिंग है कपला इस्टेटिव ए तो सब पता है धिरे भाते में एक्स्टेव एक्स्टेव करूंगा आज फोड़ी तर में पढ़ जाएगा क्या था वो क्या नम उसका शाम तक शायद वो क्या नम था उसका क्या क्या था मैंने आखिर टॉपिक कौन सा आखिर टॉपिक कौन सा बड़ा इश्यू है कि इसना में जब कॉश्चन आते हैं हां हां यह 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 था आपने बास गया एवाद देख लो मैं ने यह तो मिल जाए तो निने तो फिर कल दे ने को अणा आभ औहनों को बोला कि औहाउं कर दिस्काट इंग्लिस का वह लिंए दिखता है ना कि हाजी देखें चलिए फिर और आगे चलते हैं तो टॉपिक कौन सा देख लेंगे अभी हम आगे चलते हैं गाइस फटा फटाए मुझे जो सबस्ते objects बताए पहला है छलित तो पढैम है पर चाहरा है सिर लाइक सो अजोल सिर्फ नाबना और यह संप्रॉग्हस्या का शील जॉर बोक्स तो बाओ तो माइई दूना थे दूमने हम अफ्रिट हैं क्या बना वर्टे मिधा पारा जब का यह बना हुए, simple है, बहुत आसान है, your books are liked by, हर हो गया कोई दिक्कत नहीं, अगला बताएं, अगला क्या लिखाएं, He does not like your performance का बनेगा, Your performance is not liked by her, sorry him, by him, ठीक है, अगला, He works on time का तो कली बता दिया था, इसका कोई passive नहीं बनेगा, अगला क्या था, He does his work, इसका बन जाया गा, His work is done on time by him, बन गया जी सभी का, His work is done on time by him, ठीक है, हाजी हाजी, अगला, देखो, इसमें ऐसा है ना कि, मैंने आपको बताया था कि, वर्ब के पास जो adverb लिखा होता है, उसे अब वर्ब के जितना पास प्लेश करेंगा, उतना बैतर होता है, या तो इस वर्ब के पहले, या इस वर्ब के बाद, तो यह जो by him लिखा हमने, यह तो पिक्चर में था ही नहीं, तो अभी आया है, यह वाला adverb तो देखा है, यह तो हमने अब लिखा है, पहले था ही नहीं, तो इसे रखो पीछे, इसे लाओ पहले, अगला बताएं, ड़ज ही ड्राइव यॉर कार्ड्स फास्ट, यही, आर, बना, यॉर कार्ड्स, यॉर कार्ड्स के लिए आर ही तो आएगा, इस थोड़ी आएगा, डू ड़ज में इसमार लेते थे, तो आर लेंगे आप, आर यॉर कार्ड्स ड्रिवन फास्ट बाई हिम, बन गया, आर, यॉर कार्ड्स ड्रिवन फास्ट बाई हिम, क्या मेरी बात समझ में आगी सभी को, अगला, यॉर कार्ड्स ड्रिवन फास्ट बाई हिम नहीं हो सकता, इसमें ऑब्जेग, अभी यॉर को बन भी सकता है, वाई इस फास्ट ड्रिवन दन बाई हिम, तो ऐसे पैसिव भी बन सकते हैं, एक्जाम में नो पैसिव का उप्शन नहीं आता, उसके लिए आपको प्रैक्टिकल होना होगा, रटी बातें काम नहीं आती, इसरे क्लियर, चार उप्शन आएंगे, चार में से कभी भी नो पैसिव नहीं आता, तो मीनिंग वही निकले, बात तो बही है, वाई इस फास्ट ड्राइविंग दन भाई, उसके दौरा फास्ट ड्राइविंग क्यों की जाती है, यही चीज़ है, फिलाल तो आप बोलो कि इसका पैसिव नहीं बनता है, आगे चले, विच ब्राइड मेड यू क्रेजी, विच ब्राइड मेड यू क्रेजी, तो भाई इसका बनेगा, ब्राइ ब्राइड वर यू क्रेजी, इस्था ब्राइड मेड बढ़ यू क्रेजी? प्राइड इसका ब्राइड दिये ब्राइड प्राइड यू? अगला, which brand do you like, which brand is liked by you, which brand is liked by you, clear है, अगला, he is about to win the, the game is about to be won by him, the game is about to be won by him, clear है, अगला, इसका passive नहीं बनेगा, इसमें object नहीं है, अगला बता दे, who is, बनेगा, नहीं भई, इसमें भी क्या है, object नहीं है, very good, who compliment है, अगला, who, by whom was this letter written, by whom was this letter written, next, who do you support, who is supported by you, who is supported by you, next, खत्म हो गए, चलिए जी आगे चलते, सारे खत्म हो गए, अच्छा, ये तो पैसे बन गए, कैसे बने, कैसे नहीं बने, कुछ समझ में आगे होंगे, कुछ समझ में शायद ना भी आ रहे हो, वो अब समझ में आ जाएंगे, कल मैंने आपको तीन बाते बताई, और यायनिट बनाते हैं, उबजेट की जगह ले जाते हैं उसे, और आपडेट को टाकर हम आगे ले आते, ये बताया हो, पेला स्टेप तूसरर के बताया था..., helping verb लेते हैं और कब कौन सी helping verb लेते हैं उसके लिए मैंने एक बड़ी मेहनत से क्या बनाया था चार्ट बनाया था अवदेश सही कर रहा हूं नहीं वहां अथ काल लेकार हो यहां कर रहा हूं ठीक है देखो मां कर रहा हूं ठीक है कोई बाने डरो मत मझे बता है मैं क्या बता रहा था हां helping verb में कब कौन सी helping verb ली जाएगी मैंने बता दिया तीसरी बात मैंने बताई में हमेशा वब की 3rd form आती इन जेनरल इबाते तो apply करनी ही आपको अब एक बात मैं और आपको बताने जा रहा हूं मैंने आपको बता है तीन तरह के sentence का active से passive और passive से active बनाते है ठीक है वह error वाले questions कर रहे हो आप लोग चार्ट से और help में लेगी सचाई यह है कि 90% यह जो इस error वाले questions होते है न वो इस chart से हो जाते हैं दो बाते ध्यान रखनी है कि वह अब किसमें बतलेगी और दूसरी बात passive बनेगा कि नहीं बनेगा तब बनेगा वह अब कैसी हो एरर की बात कर रहा हूँ मैं active passive बनाने की बात नहीं कर रहा हूँ उस case में इसके बाद अगर object तो या तो क्या देंगे आप या तो लिखेंगे self या इसका क्या बना देंगे इसके अगर किसी सेंटेंस में जो कि active है उसमें लिखा ब्रोक ब्रोक दा चेयर ऐसे कुछ लिखा हूँ है यह एक्टिव होगे पैचान लोगे इसका passive बनेगा या तो वौस या वर के साथ क्या तो मैं कुछ और देख ही नहीं रहा हूँगा सिर्फ ऑप्शन में क्या देख या वर ब्रोक न अगर ऐसा एक option है तो तीन पढ़ना मत और आज एक तीन ऑप्शन है तो जागे की कहाणी देखना काई को हम कर दिया होगा शीस को हर कर दिया होगा नॉव को दें कर दिया होगा तोड़े का दैड़े कर दिया होगा अगर तीन options में यह नहीं और एक में है तो टिक कर देना बहुत time saving है और ऐसा हो ता 90% question chart से हो जाते है जब यह अब ही अब को conversion का मिले का है अब हैंडाओ मिले का 200 question का active passive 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 वो इस से हो जाय करता है तो चलिए हमने सीखा कि हमारे पास तीन sentence होते है assertive interrogative imperative imperative पूरा done हमने पढ़ लिया है assertive interrogative की शुरुवात हमने कर दी है chart कौन सा होता है आप समझ गए बात को अब मैं आपको ना इनका क्या बनाओंगा structure बना कर दूँगा मैं आपको ठीक है structure बोट पर लिकर दूँगा लेकिन आप समझ चुके जैसे sentence मैंने बोट पर लिखा what is troubling you है ना यह बताया थे example मैंने आपको नहीं बताया okay मैंने कह what is he writing लिखना नहीं समझना है लिखना नहीं है समझना है यह दोनों sentences अच्छा अगर active है तो भी यह चेक करना होगा कि इनका पैसिव बनेगा यह नहीं बनेगा और यह कैसे object करेंगे object है या चलिए यही पता करते हैं दोनों sentence active है आप देखें third form कहीं नहीं तो यह active sentence है हमें find out करना है क्या sentence का subject और object मैंने आपको बताया था जब आप कह देते हो कि sentence active है जब कह देते हो कि sentence active है तो active voice में verb के पहले ही subject लिखा होता है सच्चा ही बता हूँ पैसे में भी यह होता है बस पैसे में object ही subject होता है और active में subject अलग object अलग तो object पीछे आता पीछे आ जाएगा चलिए यह यह एक्टिवर यह एक्टिवर इसका subject object बताओ इसका subject object बताओ जल्दी से उपर वाले का उपर वाले के तो किसी को नहीं पतास तक तो उपर वाले से उपर निकले है पहले sentence का किसका कोई नहीं थोड़ा मजाग करने का बन था ठीक है पहला हो गया यह दूसरा हो गया तो उपर वाले में क्या बताओ फिर से बोलो subject क्या है what है are you sure क्या नाम तुबारा मनीशा मनीश ओके लास्ट में श्वा होता है श्वा बताऊंगा क्या होता है ठीक है वो sound होता है ऐसे उल्टा लिखा जाता है डिक्शनी में इसकी सपेलिंग होती है श्वा अश्वा श्वा ऐसा कोई शवा नहीं जिसमे ये sound डा हो हिंदी में इस बोला ही जाता है जैसे हम ने लिखा अमर के लिखाल यह हमर तब जब उपर डंडा लगा और ऑ अलाय tha होगा है आयसे, ऐसे, ऐसे, तो पता के लिए लिए आ, म, र, और ये क्या है? समझे? ये शोज़े है. जिए हिंदी में बोलते हैं, चोटा आ, और बड़ा आ, कभी पढ़ाया गया, नहीं पढ़ाया गया? अ, अ, ए, ए, इ, हा इंगलिज में होता है. तो जो अ वाला होता है न छोटा वाला उसे शौ बोलते हैं शौ ला के 5 साउंड होते हैं प्होगर में तगणी बस tätä हा से पढ़ा ए मैने बढ़िया वाली काभी सो ही खॉए इस पुकर में लेयन बढ़र स्क्रापच बाद में अभी पड़ लो रहे अभी what is troubling you, मैं आपने बिल्कुल सही कहा, यह मेन वर्ब है, मेन वर्ब के ठीक पहले लिखा गया है, यह तो नौन प्रणौन है नी, तो बचा यह तो हमारे क्या निकला, और यह क्या निकला, सबको सुन मिया की बाद, यह यह जी एक्जाम्पल लिख रहा हूँ, बहुत देक रहा है, भाई, नौन प्रणौन है, यह नौन प्रणौन सेंटेस में ऐसे थोड़ी आएगा, यह तो subject होगा, और अगर subject भी नहीं और object भी नहीं, तो कैसे आएगा, प्रपोजिशन लेकर आएगा, देखा, आपको मैं ने पढ़ाया है, गर फील करते हो, खुद पर य क्योंकि जो मैं Structures Board पे लिखूंगा आज तक मैं Assertive Interrogative के Structures नहीं लिखे, Tense में भी नहीं लिखे, क्योंकि मैं तब भी आपको उतना Confuse नहीं करना चाता है, अब आप मेचियर हो गए, ठीक है, अब आप मेचियर हो गए, मैं अब आप जो Structures लिखूंगा वो ना Arm Structures से थोड़े अलेग मिलेंगे, लेकिन होंगे सही, अगर मैं आप से Question पुछूंँ अगर कोई Sentence Interrogative है, तो उसमें Helping of आएगी ही, या नहीं आएगी, या आभी सकती और नहीं भी, Interrogative सेंटेंस में Helping of आएगी ही है, या नहीं, आएगी ही, पक्का, अच्छा, नो क्या, आभी सकती और नहीं भी, आएगी, मतब हो भी सकती और, आच्छा, जी आप बिल्कुर सही कह रहे हो आप, मैंने का, Who teaches you English, sentence कैसा है, Interrogative, का है Helping of, data में की clear, नहीं है ना, और Who is teaching you English, है ना Helping of, तो हो भी सकती और नहीं भी, इसलिए पहले structure लिखकर में confused नहीं कर रहा था, लेकि अब लिखना पड़ेगा, क्योंकि एक में question word क्या बन रहा है, और एक में क्या बन रहा है, याद हो वो दिन, जब मैंने आपको पढ़ा है था, question word तीन तरह के होते हैं, language में, बताएगा कोई क्या-क्या, इंट्रोगेटेव, प्रणाउन, इंट्रोगेटेव, और बतादो जरा, इस दिन के लिए उस दिन मैंने कमर तोड मेहनत की थी, is it clear? कि ताकि आज आप समझ जो, अगर कोई sentence में question word कैसा है, इंट्रोगेटेव, प्रणाउन, तो प्रणाउन को रोल दो ही होता है, subject या, बन एड़व, ना उन लेकर आता है, ना देकर जाता है, ना ये subject बनेगा, ना ये object बनेगा, क्या मेरी बात समझ में आ रहे हैं? एक में question word subject होगा, एक में question word, object होगा, और एक में question word, कुछ भी नहीं होगा, ना question word subject होगा, ना object होगा, वो सिर्फ adverb होगा, मेरी बात सम्झा रही है, practically समझ में आ गया, एक में object, और एक में क्या, subject, एक और example देखो, मैंने का, why will he beat them? why will he beat them? आखिर वह उन्हें क्यों पीटेगा? बताओ, जल्दी बताओ, why will he beat them? sentence interrogative है, और active है, इसमें कोई third form नहीं है, क्या मेरी बात सम्झ में आ रही है? yes or no, हम ढूनेंगे अगर, तो main verb क्या है, तो ये क्या निकला, और किसे पीटेगा, तो ये क्या निकला, तो फिर ये कर क्या रहा है, ना ये subject है, ना object है, इसमें क्या है? ये question word आज adverb है, तो ये interrogative का तीसना structure है, when a question word is only a question word, what I mean is, that is an adverb, neither a subject nor an, and when a question word is going to be either a subject or an object, that is mandatorily either an interrogative pronoun or an interrogative adjective, अगर वो subject के object बना, तो या तो वो ये है, और या तो वो ये है, क्या मेरी बात सम्झ में आगी? है ना, right, चले आगे, चलिए, इसे नोट करने की जोट नहीं, इसमें समझा रहा था, इसी जिसको बोड पर लिखूंग, हाँ, नोट करना है, example, जैसे मैंने कहा, which brand, कल आपने लिख रहा था, which brand made you crazy, ठीक है जी, द्यांचे सम्झाएंगे, इसमें वोब क्या है, ठीक है, कम मैंने थोड़ा यूज गो, मैंने जब पनाई वीडियो देखा, तो बादर लासमें उने कहा, बोला, don't forget sharing, liking, ऐसा कुछ बोला मैंने, और वीडियो बनाते ही, जब मैंने उस सुच को देखा, तो मैंने रिलाइस किया, market में तो शायदी कोई पकड़ पाय, लेकिन मैं गलत दोल गया, don't forget sharing, liking नहीं होता, don't forget to share, to like and all, मैं आपको बता रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ, आपको किसी कोई, आपको कमिट मत कर देना जागे वहाँ, ठीक है, बिकिस मुझे बता, वर्प के बाद जब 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 जाता, तो एक्शन हो जुका होता है, अ active है, magic है, जब यथरी नहीं हो active है, तो यह ते हमारा क्या बनेगा, और यह हमारा क्या बनेगा, इसो क्लेर यह विच क्या लेकर आया है, तो brand क्या है, noun, तो which integrative, adjective है, यह subject निकला, यह क्या निकला, कोई बच्चा बताई क्या है, यह क्या है, ऐसे थोड़ी चलेगा, adjective तो है टम टम क्या है subject है verb है object है adverb है respect है कि सोचो और बताओ कि क्या आपको पता यह objective है crazy crazy craziest होता है है ना क्या है कि मैंने आपको कभी compliment object compliment बताया था है बताया होगा subject compliment होता और object compliment होता आज वो time आ गया कुछ यह पा नहीं सकता मैं आप से लिखा गया यह जो word crazy है adjective है adjective adverb तो है नहीं जो word की बात करें इस बाहर लिखा गया word crazy object compliment है आप समझो द्यान से यह बात मैंने पहले वाले वीडियो में डाली है functions of noun noun अगर यह noun भी लिखा होता है noun noun भी बनता है किसी object का compliment बनता है ठीक है इसे he called me a teacher he called me a तो मी तो क्या है object है लेकिन आप टीचर object थोड़ी है क्योंकि मी भी living है और टीचर भी living और दो living directing direct कैसे हुए समझरों मैं क्या करा हूँ मी object है और आप टीचर उसका compliment है लिखा गया word crazy जो के objective है आज इसकी बात कर रहा है इसकी बात नहीं कर रहा है crazy कौन है object compliment I hope you are getting it clear है आया तो ठीक हमने एक्जाम में नहीं आएगा ठीक है चले आगे हाँ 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 किसको इस crazy को वो तुमाने कैसे माने कि मैं तुमारा नाम बोल गए फिर से बताओ प्रदीप हाँ ठीक प्रदीप ओके प्रदीप देखो ऐसा ना यह objective है और कोई object क्या होता नावन या तुम तो समझदार हो हाँ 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 और दोनों living हो गए तो नहीं होगा यह कह रहा हो हाँ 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 कौन सार नावन लुगे क्रेजी इतनी तेरे बोलने के बाद मुझे लगा तुम नया question बूछोगे ठीक है अभी मैंने कहाने adjective है और subject object कौन बनता noun या answer मिला नहीं मिला क्या यह बढ़ी नहीं सकता यह कहला लिखाओ तब भी नहीं बनेगा क्योंकि तो adjective है ठीक है सुन लिए अगरो आधा question पूछने के बाद में बीच में बोलने लगा तो सोचो कि मैंने question पूरा समझ लिया है मैं एक समझदार अध्यापको बार बार बता रहा हूं ठीक है रफ कर दूशे चलिए यकिन करो में समझ जाता हूं तुम्हारा पहला वर्ड मुझे बता देता है दिक्कत कहा है चलिए अब में लिखूंगा structures एक question आप से पूछ रहा हूं अभी आपने का कि सर इंट्रोगेटिव में helping हो आ भी सकती है और नहीं भी आ सकती है ऐसा ही question और बताओ मुझे sentence positive है कैसा है positive positive assertive दो होते है एक positive और एक negative है ना sentence positive है उसमें helping आएगी ही या नहीं आएगी या आभी सकती है और नहीं भी दोनो मैंने कहा Tom teaches English sentence positive no helping of yes और मैंने कहा Tom is teaching English sentence positive or helping of समझ रहो ना यह समझा कर जब बोर्ट पर लिकूंगो तो पूरा समझ में आएगा इंट्रोगटे में आभी सकता और पॉस्टे में आभी सकता और अब एक और बात बता दो sentence negative है कैसा है कैसा है इस बार समझ के आंसर देना sentence negative है helping of या नहीं या दोनों आएगी ही या नहीं आएगी या दोनों सोच लिया क्या कहते हो आएगी ही सारे क्योंकि मैंने का सोच के इसलिए है इसलिए और अपने सोच लिया जी नहीं दोनों दोनों बाते हो जकती है दोगोजी कैसे ही ड़स नॉट टीच इंग्लिश ड़स पिंग नेगेटिव में या आप साही थे की आएगी ही अगला देखो ही नेवर टीचेस इंग्लिश नेवर क्या होता है नेगटिव हल्पिंग अप का है है या नहीं ही हार्डली कम्स एर यह सेल्डम डांसे नाओ यह बर्ली वेर शिस्पेक्ट्स यह सारे कैसे होते हैं नेगटिव लेकिन नहीं आई क्या आभी सकती है he is not teaching negative है helping of आ गई he does not teach English negative है आ गई तो मेरी बार समझ आ गई इंट्रोग्रेटिव में आ भी सकता और positive में आ भी सकता और negative में आ भी सकता और होता है तो मैं आपके लिए श्ट्रक्चर्स बोड पर लिखुँगा ठीक है धान से समझ लेंगे और याद अखना सेंटेंज का सब्जेक्ट क्या हो सकता है आज फिर से बताने की जूद हुई क्या क्या уже कर तो अब नान यह जरी ना क Success कि क्या यह को सकता है कि क्या यह को सकता है कि आपको June कुम होगया, सीता, गीता, रिता, ही, यह होगया, क्लॉज आपको पता हैए यह पूरा-पूरा सेंटेस बन सकता है और क्या फ्रेज भी पता होगा, वर्ड का कॉंबनेशन होथा है यह भी हो सकता है और क्षचन वोटब हुआ भी मैंने आपको बता है था जो कुछ subject बन सकता ह वो सबकुछ object बन सकता है, तो इस फिराक में मत रहना कि दिया गया subject बहुत छोटा होगा, या object बहुत छोटा होगा, वो छोटा भी हो सकता है, और बड़ा भी हो सकता है, लेकि हमें पहचानने में कोई दिक्कत नहीं होनी छे, इसे clear? बात समन्मियारी सभी को, noun-pronoun होगा, ये सारे noun-pronoun ही है, सिर्फ इन, ये जो है ना, थोड़ा expressions में बड़े हैं, हैं ये noun-pronoun ही, कोई दिक्कत चले आगे, right? एक example लिख रहा हूँ, फिर में structure लिखने जा रहा हूँ, परला example, Why, Will, How, He, Comes, Here, Disturb, Disturb, You, पहला sentence, दूस्रा, Why, Will, You, Follow, What, He, Has, Been, Doing, Since, His, Childhood, Tisra, Why, Will, How, He, Comes, Here, Why, Will, How, He, Comes, Here, Make, You, Make, You, Make, You, Do, Do, What, The Teacher, What, The Teacher, What, The Teacher, Has, Been, Doing, Since, Monday, मेरी बात समन में आरही है, ये तीन sentences है, पहला काम यही है हम sentence में क्या पैशा रहेंगे, subject और object और active और passive और फिर हम देखेंगे बनेंगे और नहीं बनेंगे, ठीक है, किसी को दिक्कत तो नहीं हो रही, परिशानी तो नहीं, कुछ चीज में बड़ी हो सकते हैं, complicated हो सकते है लेकिन आपको सेखनी पढ़ेंगे, एक बार यहां से सिख एने ले passive voice ना, तो गली महले में ब्रांड बन जोगी passive voice के, ठीक है, passive voice नरिशा, जब नरिशा बढ़ाऊंगे तब बद बड़े टोपिक हैं, लेकिन बड़ा कम टाइम में आपको सुल्जा कर पढ़ाऊंगे, जि कर मैं पढ़ लू कही सेंटेस गलत तो नहीं लेकिया मने, वा विल हाव ही कमस हेर, मेक यू दू what the teacher has been doing since morning, वा विल हाव ही कमस हेर, डिस्टर्ब यू, वाविल यू फोल्व वाव यू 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 फोल्वाव तेनों सेंटेस से ब्लगुछ चीग लेकिया है, और तीनों इं third form नहीं है तो हम यह कह सकते हैं कि तीनों कैसे हैं एक्टिव हैं यह सुनों guys और आप सभी को पता है मैं बार बार बताता रहता हूं कि active wise में the subject has to be before main verb यही ना subject हमेशा कहा होता main verb के पहले होता है अब हम main verb ढूंदते हैं कि आप main verb ढूंद लेते हों हां पुनीत रवाइट प्रदीप बासम जा रही है विमल सुजान राम काफी नाम याद हो गए हां गुट गुट मेमरी देखें मोट पर मैं क्या बता रहा हूं इनमें हम ढूंदेंगे subject verb object डिटाय में कि क्लियर देखते हूं और समझते हैं मेरी मदद करो बता वही इसमें subject verb object बताओ मुझे उस हिसाब से इसका पैसी पैसी बनाएंगे जल्दी बताएं हैं पहले वाले में क्या ने पहले object बता दू क्या है कि जान से समझता सब को पता जब sentence interrogative होता तो सबसे पहले या तो आएगा या नहीं आएगा क्या question आ भी सकता और अगर इना होता तो कहां से ह ली गई इसका इस वर्ब का रिस्पेक्टिव जो में वर्ब होगा इस वर्ब की जो रिस्पेक्टिव फॉर्म जो यह लेता है वो इसकी में वर्ब होगी विल क्या है model है दोदमन लिखी दिया है model है और हर model क्या लेता है वब की चलते चलो चलते चलो यह मिला कुछ सम्मन में आ रहा है अभी सिखा रहा हूँ बाद में का निफ्यूज करूँगा यह main verb है तो आप सबको बताएं कि इंट्रोकेटिव सेंटेसेस में question word, helping verb और main verb के बीच में जो लिखा जाए वो क्या होता है और यहां जो लिखा जाए वो object होता है कोई परिशानी हो तो बताओ दोबरा बताओ जैसे मैंने लिखा why is he calling her इससे compare कर लेंगे यह question word, यह helping verb और यह main verb helping main के बीच में हमेशा और यह हमारा वही why question word, will helping verb अब उस helping verb के main verb क्या है comes तो नहीं होगा disturbed होगा तो उसके बीच में जो कुछ लिखा गया subject होगा यह तरीका समझा रहा है yes or no right यहां why will you follow what he's been doing since his childhood इसमें मताएं subject or object यह क्या हो गया और यह क्या हो गई यह कौन सी फाम लेती है वीवन गाहा लिखा है काहा लिखा है काहा लिखा है follow follow यह लिखाओ कहां चलेगे भई यह follow तो यह हमारी क्या हो गई और यह हमारा क्या हो गया और follow एक ट्रांस्टिव बब है क्या follow करोगे तुम what he has been doing since his childhood उपर subject बहुत बड़ा था और नीचे क्या है object काफी बड़ा है चाहे जितना बड़ा हो तुमसे बड़ा नहीं है हमारे मस्टिश के पर एक कोई भी चीज नहीं इस ब्रह्मान में ठीक है तो guys देखें this was your subject and that was your object अभी बनाएंगे passive फिर ये पूरा उठकर आगया आएगा और वो जो उतना बड़ा लिखा subject वो पीछे जाएगा तब आपको दिक्कत नहीं होनी चीज अभी मैं समझा रहा हूँ clear है अभी को क्या subject क्या object समझ में आ रहा है तीसरे वाले एक्जामपल में तो मेरी मदब को रहा है बहुत बड़ा लिखा हुआ है जल्दी बताएं क्या subject और क्या object बताएं में क्या में क्या main verb है ये तो मैंने पूछे ही नहीं मैं तो subject और object पूछ रहा हूँ सही कह रहा हूँ ये क्या हो गया question word ये क्या हो गई इसकी जो main verb है वो make है समझ रहे नहीं तो भई interrogative sentences में main verb और helping verb के बीच में जो लिखा जाए active voice में subject होता है clear और make के ठीक बात जो लिखा गया वो इसका क्या हो गया object हो गया did I make it clear how I will he comes here make you do ajajaj doubted hello इसकी बात जाँ बात जाए और प१ि इसकी बात जाँ मैं यह कह रहा था कि इस सेंटेंस में सब कुसुन में यह एल्पिंग और यह क्या यह पूरा किया और यह क्या क्या चोड़ो क्या करना है हमने एससे करना हाम में तो सब्चेकов मतलब होता है सब्चेक को पीछ लिजा अब्जट को आगे लिए किसी को समुरार है कि संवाओ स्वाण केटियों नहीं हूआ म crisp catch मैंने आपको बढ़ा है था कोई भी मॉडल वर्ब के हमेशा फर्स्ट फॉर्मूले था वर्ब है लेकिन इस हेल्पिंग वर्ब नहीं है यह अक्चुली क्लॉस है यह नौन क्लॉस है तब ही तो सेंटेस का क्या बना है सब्जेक्ट बना यह कम्स किसके लिए आया है सेंटेस के स्टुक्टेस होते हैं अभी आपको बहुत कॉमॉस होते है अभी मिन पड़ा रहा ह। is he clear? sentences के अपने ना formations होते है, वो हो भी सकते है, और में पम鬼 स्पोकन में कुछ सब इस भी चलता है हम तो हम एक बार में कि बहुत समय बहले की बात है, इसमें की बहुत समी बाट है, है मेले को बात है कुछ लोग बात कह रहे, थि मेरे माँ मेरे dif क différentes है वो निगरों रोते होते हैं बहुत पार जाते हैं तो मैंने गाए वेर आर यू फ्रम उससे इतने लोग कॉस्टें पोच्छोंगे तो वो बत इरिडिएट था तो जब मैंने पूछा है, मैरी मेरा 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 मैननुड़ है यू फ्रॉम होना चाहिए था। इड़ा में बहुत कुछ बोल रहे होता है यह संटेज पुरी तरह से लाया है वेर यू फ्रॉम प्रॉम तो विर आस्किंग संबडी दो नॉट से वेर यू फ्रॉम आस्क वेर यू फ्रॉम कोई बाल ने इंडिया की सारे हंदी से भोलेते हैं तो कभी इंप्रेशी संब था ना ना तो हमिशा नहीं होता है कि इंग्जिंड और अमेरिका के बाद तीसरा व्ल्ड में अकर हम बात करें तो वह इंडिया है पुरे वर्ल्ड में जो सबसे अच्छी और सबसे ज्यादा अंग्रीजी बोलता है, it's only India. अकर वहां अंग्रीजी ने सीख पाई, तो यह ही सिखो के तुम. हमारे साक्षातकार जो होते हैं, इंटर्वीज जो होते हैं, वो कैसे होते हैं? हिंदुस्तान में हिंदी में होते, घुसते हैं, मैं अगल दे लास्ट मुवी क्या थेंगी, इंगलिश में हिंदी में नहीं, आपने का मेरा शुब नाम, वो पले कहते हैं, इसको भाहर गुरु बहुता शुब है है, जुरूत ही नहीं है, तो आफ्टर इस तो कंट्रीज और learn English only India where you can learn English technically grammatically and as a native speaker तो यह बात होती है तो आगे आप देखोगे कई बार sentences को अगर sentence ऐसे लिखा जाए why he comes here why he comes here will make me make me happy समझना और लास्ट में ओब है कुश्चन आके बोलों यह जिखा है why he comes here will make me happy लास्ट में क्वेस्चन मांकर क्या यह सेंटेश सही है यह गलत लिखा हुए है यह गलत लिखा हुए यह जिखा हुए हम समझ लेंगे समझ वाई किया होगा वह यह क्यूं आता है मुझे खुश करता है अब यह समझ मेरा क्वेस्टन कॉन सा है जुद र सुद्वा shaped a question is ने कहीज है कि वह या क्यों आते है यह बडबाटपटा लिखना समुद्ट इसको आती उसको दिक्क्त आती है जिसे नहीं यह थो आपसे बात कर रहे होते आंसर भी आता है यह गलत लिखा हुआ अगर इंट्रोगेटिव बनाना है तो पता क्या करना बढ़ेगा यह विल बाहर लाया जाएगा विल वाई कम्स एर मेक में हैपी इसे क्लियर और यह तो तुम कोश्चन मा को हटा कर क्या लिखोगे तब यह स्टेट्मेंट बनेगा तुम किछी को बता रहे हो क्या मरी बात सम्जा रही है तो चलता है लेकिन इंग्लिश में आ जाएगा तो माक्स कट जाएंगे असर्टिव फ्ट्रॉ ऐस्ट किसे क्वा इससा कर रहे हो ऐसा कर रहे हो यह पीछे कुछ नहीं लिखा, वो लिखा हुए है, हाँ बस ठीक है, ठीक है, यह वाई विल ही काम एर, आप देहां से समझ ना, क्योंकि आप समझ सकते हो, वाई विल ही कम एर, तो सेंटेस तो यहीं खत्म हो गया, यह क्या कर रहा है, क्वेशन वर्ड, हेल्पिंग वर्ब, सब्जेक्ट, मेन वर्ब, उसके बाद एडवर्ब, यहां तक तो सेंटेस का फॉर्मिशन सही गया, यह फिर से क्या आगया, यह वर्ब के वाद वर्ब काहां से आगई, वाद आगया, विल एटा दूँ, विल एटा दूँ, जोलो हटा दिया, मनलब आज तुम टीचर को ओढ़ा रहू, ठीक है, हटा दिया, मैं यह उक्सले तया, यह यह वब नहीं है, यह नहीं है वह कर है थोड़ी आथा यार इस ऑन meantow noun मेरी बात मानो इसे माना on sentence ka subject many तबहरों कर से संदेज बना हो गए तो वक के बाद उसका अब जेक्स के एक एकर और यह जड़ाई कि वो right के बाद यहां थो उसका उप्जेक्ट नन्ग प्रणाउन लिखा जाता है या तो इसका एड़ लिखा ते हैं तुम तो sentence' यह कहत्म कर बैठे एक इड़ भॉप क्या गया हं यह खट्म हो गया तो फिर भॉब लिख रहा हूं कर दो कि वॉब पकी आगे लागी और तु ब़स्ते मेर्प खरता हूं तो प्ट रहे हो जानते वो समझ साकते हो इसलिए मना श्रम इतला डिया सर मैं यहां से बना दूहूं वाइफ वाइब हुआ जिल एक मी हैपी या मेक्समी हैंपी तो तुम पता यह क्या सो एक बस्तम schw firmly क्या हो गया और यह object compliment हो गया है sentence तो तुम यहीं खत्म कर चुगे थे why will he come here यह adverb हो गया इस adverb के वर्ब कैसे आई तो तुम इसे वर्ब और ड़र नहीं बनाओगे इसे noun मनाओगे ताकि यह noun उस वर्ब का क्या बने subject बने चले आगे हम समझ में आ रहा होगा आशा करता हूं आएगा आगे चले रफ कर दू अब मैं तीन चार structures लिख रहा हूं हाँ कहां पर है इस वाले में है हाँ कोई कोई नहीं है मुझसे बोजाता है वीडियो में ठीक है इसकी जगे इस लिखने है और और क्या करो आगे क्या नहीं समझे नहीं यह जो वर्ब है इसकी है अकर यहां इस लिखोगे ना तो यहां लिखोगे disturbing कि यह दिक्कत देख रहा है क्यों विल्ट इस वाले में अच्छा यह मॉडल है यह मॉडल है मॉडल के पर कौन सी फ़ाम आती है तो यार इसकी वीवन यह है और कहां वीवन दिख रहा कहीं है तो इसकी यह होगी इसमें वीवन डूनों यह वीवन है क्या यह तो सिंगुलर है यह इसका नहीं हो सकता तो आगे बढ़े यहां तक क्लेर है कोई दिक्कत कैसे करेगा प्रदीप दिक्कत कभी नहीं होगी ठीक है राफ कर दूँ इसको अब मैं तीन-चार इस्ट्ट्चर लिखुंगा अब आप समझ गयोंगे सारे कि अटक कि अगुद है कि अचलिये चलिए ध्यान से समझेंगे देखिए जी पहले में structure देने जा रहा हूँ आपको किसका असर्टिव का इतना समझा लेने के बाद अब structure लिखूँगा ठीके बुक्स में आपको कुछ और मिल सकता है मैं आपको कुछ और पढ़ा रहा हूँ लेकिन बिलकुल सही पढ़ा रहा हूँ इसे क्लियर जब उस दो तरह के होते हैं कौन-कौन से पॉसिटिव और कौन सा नेगेटिव बताओ मैंने positive में क्या समझाया था मैं उसके active का structure लिखूँगा और फिर उसके passive का लिखूँगा सेम यहां ठीक है active में पहले क्या लिखा होता है बोलो फिर क्या लिखा होता है क्या helping of आती है या नही उसके बाद main verb भलो आ भी सकती है नहीं भी या आएगी ही बिना main verb के sentence बनेगा क्या आएगा ही उसके बाद क्या लिखा होगा object उसके बाद full stop फुल stop क्या R, R समस्तव? rest part आएगा ही या आ भी सकता और नहीं भी rest part के भी कोई ऐसी ज़वत नहीं होती कि वो आएगा ही आ भी स अच्छा अब हम बनाएंगे इसका passive इसका क्या बनाएंगे passive subject के place पर क्या ले आते हैं helping बो आएगी या नहीं आएगी या आ भी सकते हो नहीं भी passive voice में आएगी ही हाँ आएगी ही और वर्ब की कौनसी form थर्ड passive बना रहे हो भाई कोई भी passive बिना बी की form और third form के नहीं बनता यह बी वाली helping over यह हो उसके बाद लिखा आपने R उसके बाद by plus subject plus full stop ठीक है बन गया ना passive structure बन गया जो चीज थी वो लिखने ना जो नहीं थी वो नहीं लिखी जाएगी लेकिन यह ध्यान अखेंगे passive में helping जरूरूरा आता है लेकिन इस helping work का number कैसा होगा singular or plural con decide करेगा यह यहां con decide करेगा अगर आया तो con decide करेगा देखो जी कहने कोई object होता यह object अब नहीं रहा object come subject बन गया है यह जो word decide करे वो object नहीं होता है ऐसे कई confusing terms है जिने कोई teacher कुछ कहता है कोई बच्चा कुछ मानता कोई कुछ मानता है ऐसा ही बच्चा जो है है confused रहता है लेकिन वर्फ decide करें वह अच्छे हम क्या मानेंगे subject मानेंगे चले आगे यह कैसा structure था कि positive कैसा अब क्या देखेंगे आप negative कि negative में भाई help करो क्या होगा और कैसे होगा बताओगे मुझे सबसे पहले क्या आएगा उसके बाद क्या आएगा helping में बब आसकती या नहीं, बोलो आसकती या नहीं, उसके बाद क्या एगा, बोलो में बब आएगी ही, उसके बाद object, उसके बाद rest part, उसके बाद full stop, rest आ भी सकता और नहीं भी, टेखे, जिसने समझा नहीं जुछंग यह मैं थोरदे पहले समझा रहा था, उसे यह जो जो है structure इतने confused करेंगे में क्या बता हूँ कभी आ रहा कभी नहीं आ रहा अभी आपको लगेगा सार आपको positive भी वही है जो negative अभी structure देखना positive नेगटिव में कोई difference ही नहीं देख लो है क्या not नहीं लिखा मैंने क्या negative सिफ not सी बनता है तो क्या लिख दूँ not and never hardly rarely barely seldom seldom or ever seldom or little अभी क्या क्या लिख दूँ इसे clear यह तुम समझ लेना लेकिन जो भी not लिखा जाएगा वह main above के पहले आता है helping up के बाद आता है इसे clear अगर no not आये तो यहां लगा देना seldom seldom आये तो यहां लगा देना और यहीं लगा देना और यहीं लगे काई बनता है तो क्या लिख दू चलने दो इसे ऐसे इसे clear दोनों structure में कोई बड़ा difference नहीं लेकिन यह कैसा है negative है तो negative वाले negation दिखाने वाले words आपको दिखेंगे को दिखेंगे को दिखेंगे अब इसका बनाते हैं क्या पैसे अब इसका पैसे बनाएंगे तो जब पैसे बनाएंगे तो आपको पता क्या आएगा और helping verb अब इस बार verb की कौनसी form और यह क्या लिखा rest और उसके बाद क्या लिखा by plus subject और full stop ध्यान देना जो था वो है जो नहीं था वो नहीं है इस बार verb decide करेगा यह यहां decide करेगा यह क्या मेरी बात समझ में आ रही ठीक है नोट कर लेंगे इस चीज को और मैं चार इजी example देकर concept clear कर दूँगा चलिए पहले नोट करें जल्दी से नोट करें जल्दी से इसे आप नोट करें करें जल्दी से आप पहचानेंगे उनमें तम्स को और पहचानना सीख लेंगे हम वह बस हमारा काम हो जाएगा हम तम्स को अगर पहचानना इसके बाद जो structures दूँगा वह जो structures होंगे आपके वह होंगे interrogative कैसे होंगे इंट्रोगेटिव होंगे ठीक है हां मताएग हाँ तो अपने लिखा हम अब्जेक्ट भी होता है और subject भी होता है अब अब इसे subject भी होता होगे तो यही चला रहा है इसे यही चलने दो समझ करखो, अगर वब को डिसाइड कर रहा तो इस subject या object तो नहीं है, did I make it clear? इस वजए से subject होता है, आपको कर्सी तोड़ दी गई? इस या object बोलेगा तो subject का है? आपको जिसने तोड़ा हो हो, जिसने तोड़ा हो, तो वो तो ही नहीं ना इसमें, तो बिना subject कि संटेज बना बहुत कन्फूजिंग है। चलिए अब मैं चार एक्जाम्पल्स लिखूँगा जरा इन से मैच कर लेंगे कि टम्स को समझ लेंगे जो मैं बताना चाह रहा था। जैसे मैंने लिखा तॉम टीचेस इंग्लिश इन दे मॉर्निंग फिर मैंने कहा तॉम इस टीचेंग इंग्लिश थीज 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 फिर मैंने कहा तॉम दस नॉट इंसल्ट इनीबडी एट अनी गॉस्ट तॉम लğाट सुआ युभ सुआ झाल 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 Tense negative है ये वाला भी ये वाला भी हा ये बात बहुत obvious है सब को दिख रहा होगा अब तम्स को एक बार समझ लें छोटे examples में अगर तम्स को आप समझ जाते हैं तो चाहे जितने बड़े अब लेक्जामपल सो हमने रिलेट कर लेते हैं जैसे मैंने अभी example दिन्ट्रोग्रिटिव बहुत बड़ा example दिया था ऐसे असर्टिव बहुत बड़ा हो सकता अभी बड़ा करके दिखाऊंगा आपको देखेंगा आप सम्झेगा तीचे समारी क्या होगी गाईज यह हमारा क हो गया helping of नहीं है कोई बात नहीं है यह मैंनोब है English क्या है और in the morning क्या है क्लेर हो गया इस पर आजाओ tom क्या है subject is क्या है और यह क्या है और English क्या है और these days क्या है इस अचलेर तो देखाँ आपने helping of आई भी और नहीं भी आई जो बच्चे बार बेटे इतमिनान से देखें समझे इस बात को इसमें नहीं आई और इसमें आई हैंस प्रूफ दोनम तरवाणी बात बता दिया ये आपको इसमें आरहा इसमें नहीं आरहा मतलब इसमें नहीं आरहा इसमें आरहा नगटिव देख लेंगे tom क्या है का इस subject और डॉस क्या है नेगटिव आले से helping or insult क्या है और anybody क्या है at any cost क्या है यानि helping verb के साथ ही negative है tom never plays bullets here tom क्या है never क्या है negative बनाने वाला लेकिं helping verb नहीं है और यह क्या हो गई main verb और यह क्या हो गया object और यह क्या हो गया confuse मत रहना वब के बाद दो ही बाते आती है या तो वब का object या वब का adverb did I make clear compliment भी आ सकता है वो तुम पैशा लेना तो tom never plays bullets here यह adverb rest part यह object यह main verb यह subject तो negative है लेकिं helping verb नहीं है is that clear assertive के structure को दिमाग में डाल लो मैं बता रहा हूँ कैसे डालना है कोई भी assertive sentence यह होता है उसके उसमें सबसे पहले subject लिखा होता है फिर क्या आती है helping आभी सकती और फिर क्या आएगा और फिर क्या आएगा इसके बाद subject आएगा फिर जाकर क्या आएगी में वब helping और में वब के बीच में जो कुछ लिखा हो प्रदीप क्या होता है यह बात मेरी पास नहीं आगई चले रफ कर दू रफ कर दू रफ कर रहा हूं इसे अब अब एक्जांपल दूंगा बहुत बड़ा यह मतलगा ना यह यह तब है जब तुम्हारे पास टाइम ना हो एक्जाम में मेट्रों में जा रहे हो फटा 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 रिवीजन कर लेना लेकिन समझा नहीं तो किसी काम नहीं आगा यह मैं पहले बता दू यह चेक क्र क्या है ना समझेंगे आप कोई तुम्हारा नोट्बुक चुरा ले चुरा ले ने दू वापस यह यह तो तुम्हारे पास यह मेरे पास ठीक है नोट्बुक उपर नाम डाल दिया को अपना भी और मेना भी ठीक है इंग्लिश भाए जैसे आदव सर ओके कहीं लिखा नहीं अब बनाओं को शेल कें एक सेंटेज लिखा मैंने कहा थे लोट फी खीणच रिद्विलक है किल गभी कैंडिट दोटीं कैंके दिखुंट इस चांड हुड थोट गव सिंसर्थथे चांड होटं सिन्सर्थे चांड हुड बएक गवल अ संसर्थें श्याइव ने सक्र फिक happy makes us happy पैला कोस्टिन दूसरा कोस्टिन लेखेंगे ठीक है ठीक है लेखेंगे इस सेंटेंस में सब्जेक्ट और अब्जेक्ट अपने पहचानना है एक और एक्जम्पल में दूँगा शी दस वाट हर मदर हाज बेन बेने दिक बेनी बेनी है तू सेंस्डियुश तूसंच्टीन तू सूसंटूसंच्टैंटू what he has been doing since his childhood makes us happy she does what her mother has been doing for her since 2002 ये दोनो ही sentences ये दोनो ही sentences assertive है है या नहीं नहीं assertive है या नहीं मैने ये तो काने अरर निकालो जब अरर निकालने को नहीं बोला तो पीचे फुल सॉफ है और फुल सॉफ का मतलब क्या है assertive है जादी मग मतलग हो question word interrogative ना ना हर question word interrogative थोड़ी होता अभी समझाए clause भी होता है noun भी तो बनता है वो दोनों sentence assertive assertive का structure अगर याद हो तो ये बाते तुम्हें समझ में आ जाएंगी मुझे subject object ढूंड़ना करेंड में ढूंड लिया तो आगे दिक्कत नहीं हो नहीं कभी भी difficult वाले समझा रहा हूँ अभी Tom teachers English वाला तो सब को याता होगा Tom subject है English object है बात कहतम होगी और exam में आगे हमने खा लिया हलवा है है सोड़ी आएग exam में subject object ढूंड़ते हैं बताएं इसमें subject object इसमें subject object दोनों sentences active हैं ठीके ना किसके पहले मेक्स के पहले पूरा पूरा subject कैसे बता चला सारे यह कहते हैं चलिए मैं भी मान लेता हूँ अचा आगे चलते हैं इस वाले sentence में subject object ड़स के बाद पूरा हैं सबका यह answer है कुछ तो बताओं यहीं क्या समझ में नहीं आ रहा कि जिसने answer किया है अब मैं पूछूंगा क्यों कैसे बता चला बताओ सुजान क्यों क्यों क्या रहो कि इसके वाद यह पूरा object है हां कि उसमें में नहीं क्या है mix तो तुम्हां मुझे यह बताओ कि तुम्हें वहां में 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 नहीं लगती यहां ड़स क्यों लगती है कि सब्यक्ट के बाद तो ठीक है तो यह यहां भी तो subject था यह में नहीं हो गई कि इसमें तुम्हें यह दॉस क्यूंकि एस में टुम्हें इसमें तुम्हें यह क्यों क्या क्या रहा हूं उइक भी करता शी इस डूइंग कुछ लिए धान इंटेंशली लिख दिया मैंने आपको थोड़ी हल्ब के लिए लेकिन अगर लिखा हो तो she is doing तो वो तो does हो गया, मतलब makes हो गया, ये doing हो गया, कैसे बता चलेगा, समझ अजरबात को, हमें यही चीज़े यहां समझनी है, ठीक है, इंट्रोकृटिमें असान होता है, helping of पहली आ जाएगी, अब कौन सा वीथरी उसका है, और कौन सा वीथरी helping of का है, वो समझ लेते हैं, अगर उसे वीथरी के ठीक पहले subject दिया, तो उसी का है, तो अब जो वीथरी बचा, वो उसका होगा, समझ रहे हो, अब ही देख लेते हैं, इस sentence में जी हाँ, जो main verb है, वो क्या है, में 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 मे यह तो question पूछेंगे intr plac成 अगर अगर यह question नहीं पूछते तो याद रखना हे क्लाॉज बनाते हैं क्टास बनाते हैं क्लाॉज बनाते हैं इस बात का धियान ना और वो लो ग्लॉज या तो पूरा sentence sentence में या तो subject होगा या object होगा अभी के लिए हाला कि adverb भी होते हैं वो बाद में पढ़ा होगा अभी के लिए noun की तरह पढ़ा रहा हूँ noun की तरह clause होते हैं या तो पूरा sentence एक word नहीं एक word होगा या तो वो sentence में है question word होगा वो अलग ही दिख जाएगा तो इसमें अकर मैं what को लेकर चलता तो what को छोड़ कर इसे नहीं ले सकता क्योंकि ये पूरा clause लिया जाएगा is that clear? what he has been doing since his childhood ये clause लिया जाएगा और ये clause sentence का या subject बनेगा या object बनेगा main word कौन सी इस में है? makes makes के बाद us क्या है? objective case क्या है? objective case मेरी बाद सम्या रही है वो object है ये पूरा subject है और वो object compliment है बाद में लिखा हुआ clear है सभी को? यहाँ जो she does what अब देखरा हम what बात करते है what यहाँ से लेकर वहाँ तक पूरा एक clause है बीच में नहीं कर सकते है ये verb हो गया ये subject हो गया तो फिर इसके बाद object ढूनोगे क्या? नहीं ये पूरा एक noun की तरहे treat होता है और ये पूरा noun इस main verb का object समझ के इस बात को? इसमें ये object है और इसमें वो object था ये पूरा subject था इस तरह से भी हो सकता है और कई बार sentence में subject भी बहुत बड़ा हो और object भी बहुत बड़ा हो हो सकता है फिर बिल्कुल हो सकता है जैसे मैं लिखता what he has been doing since his childhood since his childhood उसके बाद मैं ऐसी verb लिखूँ उसके बाद फिर clause लिख दूँ तो subject भी clause और object भी clause हो सकता है बिल्कुल हो सकता है sentence बड़ा हो जाएगा लेकिन हम पहचाना सिखेंगे clause जो है what when दिमाब के बात आगी मैंने क्या कहा यह कोई रूल नहीं होता why when जितने question words जब हो question पूछेंगे interrogative बिल्कुल अलग दिखेंगे और जब हो question नहीं पूछेंगे तो पूरे clause में आते हैं वो एक word individual treat नहीं होते पूरा एक sentence या तो clause की तरह subject बनेगा या object बनेगा कोई परिशानी कोई दिक्कत अभी हम questions बाद में करेंगे यहां पहचाना सिखाया था मैं तीन structures interrogative के और लिख दूँ फटा फट ताकि बात समझ में आजाए अच्छा interrogative में क्या समझाया है वो भी जड़ा देख लेते interrogative थोटी दर पहले मैंने तुमसे पूछा था अगर एक sentence interrogative है तो क्या जरूर यह helping up होगी होगी ही या हो भी सकती और नहीं भी हो भी सकती और यही तो कहा था आपने interrogative sentences sentences यह दो तरह के होते हैं interrogative sentences जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं कौन-कौन से होते हैं देखेंगे कौन-कौन से पहला यह पढ़ चुके हैं आप क्या लिखा है starting with क्या helping up or starting with याद आया अब सोचो कर यहां से कोई बच्चा देमो में आ जाए तो तो तुम्हें लगता हो कनवर हो पाएगा आज इसी टाइम पर दो पहर में डेमो है यही पढ़ा रहा हूं उसमें अब आज बच्चे आएंगे और पढ़ेंगे आज उनके धारी की परिक्षा है ठीक है या तो केंगे कि कताई इसको कुछ भी नहां था और मैं समझ सकता हूं यही बोल पाएंगे और ना देखतें करना क्या है स्टार्टिंग विड क्योंकि सेम ऐसी उस उस वाले बैच में यही चल रहा है तुमारे पो पैलेल चल रहा हूं बैच स्टार्टिंग वे एक में कुछ भी नहीं एड़वह यानि एक में question word क्या बनेगा? subject एक में question word क्या बनेगा? और एक में question word क्या रहेगा? क्या मरी बास अन्म में आ रही है? तो question word वाले में तीन formula लिखूँगा, इसका एक ही formula होता है. इंट्रोगेटिव के दो structures हैं, पहला और दूसरा. पहले वाले का active formula मुझे बताओ, शुरुवात किस से होगी? इसमें helping of आएगी या नहीं आएगी? यार ये लिखा है है, और तुम कहरो आ भी सकती ने भी? कमाल करते हो पंडे जी, हैं? देखो जी, यहां तो आएगी ही, इसका नाम ही ये है, नहीं, क्या हो गया? नहीं, सुजान पंडू, मैंने तो एक्जांपल दिया, पंडे जी और भी होंगे पंडे, वो अकेला पंडे थुड़ी है, देखो, helping, helping verb, उसके बाद आएगा subject, और फिर क्या आएगा? में वर्ब, और फिर object, rest part आभी सकता और नहीं भी, ये हो भी सकता और नहीं भी, क्या मेरी बाद समझ में आ रहे है, yes और नो, पैसे बना दो जड़ा, इसका क्या बनेगा, पैसे बनाएगे, helping up जरूर आएगी, बस subject के place पर क्या जाएगा, object आएगा, वर्ब की कौन सी form, प rest part को इधर लाओ, और by plus subject लिखो, ठीक है, ये तो हो गया, helping up बाला, इसका सीधा से एक ही फंड़ा होता है, note कर लिए जड़ा, कर लिया, हाँ, और अब इंट्रोगेटिव जो question word से शुरू होंगे, उनके तीन structures होंगे, एक में वो क्या होगा, subject होगा, एक में क्या होगा, object होगा, और एक में वो सिर्फ, आप ड्लोकोंने सुना होगा, कभी-कभी passive by whom से बनता है, सुना होगा, किया सिर्फ by whom ही होता है, क्या by what, by which, by, यह सब नहीं हो सकता है, बिलकुल हो सकता है, अगर यह question word पहले से क्या रहा होगा, subject, तो passive बनाते समय, doer के पहले by लगा देते हैं, इसे clear, अगर by लगता है, तो by लगेगा, अगर कोई और preposition लगता तो वो भी लगेगा, by whom अगर होता है, to whom भी होता है, with whom भी होता है, at whom भी होता है, तो सिर्फ यह याद करके मत बैठना कि सर, हमने तो by whom भी पढ़ा था, आप by which भी बता रहे हो, तो which जब subject बनेगा, तो by which होगा, और by which क्यों होता है, देखो जी, question word चाहे subject हो, चाहे object हो, एक बात ता है, वो पीछे नहीं जाएगा, सबसे बात दू लिखने जा रहा हूं, तीन structure लिखेंगे, फिर मैं class को over कर दूँगा, रफ कर दूँचे, यह देख लिया, चाहे लिए, पहला, दूसरा और तीसरा, पहला structure है, जब हमारा question word sentence में क्या है, subject है, तो इस case में active voice कैसा देखेगा, बताओ भई, लिखा मैने question word, क्या लिखा, question word, question word लिखा मैंने है, अच्छा जी, question word ही तो हमारा क्या है, subject है, subject है, subject लिखते है, question word, बताओ इसके बाद helping of आएगी या नहीं आएगी, आप ही सकती, और who teaches यह English में नहीं आई, who is teaching में आगई, उसके बाद लिखेंगे main verb, mandatory है, फिर लिखेंगे object, rest part, question word, clear हो गया, और, इसका जब पैसे बनाएगे, तो question word क्या था आपका, subject, तो बाएगे कहां लिखना पड़ेगा, नहीं लिखेंगे न, फिर लिखेंगे क्या, question word, helping of पहले आभी सकती थी, नहीं भी, और अब जरूर आएगी, और यह हो जाएगा, ले जा सकते हैं, बिल्कुल, ले जा सकते हैं, बता दूँगा वो, पहला structure, इसमें question word subject था, अगले में, question word जब क्या है, object है, helping verb आएगी ही, फिर subject, फिर main verb, फिर rest part, ठीक है, हुआ क्या है, जो question word जो object था, आप क्या बन गया है, subject बन गया है, यहonan decide करेगा यह question word, यहाँ यहę वर्प decide करेगा यह, यहाँ decide करेगा यह, यहाँ decide करेगा यह तीसरा जिसमें question word सिर्फ एक adverb है क्या guys क्योंकि यह इस बार ना subject होगा ना ही object समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है formula मैं भी बहुत बना सकता हूँ एक topic में 200 formula मैं भी बना सकता हूँ लेकि मुझे समझ में जाता है जाता formula बनाने का मतलब क्या होता है यह देखें आप question word सिर्फ question word है तो भाई helping verb भी आएगी subject भी आएगा main verb भी आएगी object भी आएगा यह भी होगा और इसका बना देंगे passive ठीक है ना question word helping verb object v3 rest by plus subject है ना हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है एक बात धानकनी है कि इसमें helping of condeside करा है इसमें condeside करा है subject इसमें condeside करेगा object समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है check cross पहले समझाया है तब लिखा है data में के clear तो ही समझ में आए का अगर मैं लिख देता तो कम सकम 6 classes और चाहिए होती थी यह बताने के लिए कैसे बनाएं ठीक है guys यह आप सिफ नोट कर लेंगे detail में कल इसके बारे में बात हम कल करेंगे ठीक है इसके बारे में detail में कल बात करेंगे और मैं आपको बहुत सारे examples दूँगा जब बड़े-बड़े sentences होंगे ना तो sentence को समने लिखेंगे और ऐसे करेंगे question word, helping verb, mean verb तब ढूढ़ेंगे subject कहा है इसे clear? और अगर आपने समझ लिया है तो इसकी जूत नहीं पड़ेगी चाहिए इतना बड़ा sentence ठीक है? कल मिलते हैं, thank you so much thank you guys चलिए यह देखें आप आप जो है पड़ रहे हैं गाई हमारे पास ना error वाले questions के शीट थी है ना? error वाले questions तो बड़े आसान लगे होंगे आपने किया होगा answer दिया उसमें पिछे उसमें पिछले वाले में answer दिया हो है ना? जिसमें 200 questions थे? पहले वाले में पूरें नहीं हुए है अच्छा नहीं दिया हुए है वो तो मैं फिर करा दूँगा 28-60 में यह करा दूँगा बागी एक answer दिये है अच्छा अब हाँ जैपोर से question पूछा किसी बच्चे ने अभी में बताऊंगा बटा शुरू कर रहा हूं अभी मैं आपके सारी doubts बता दूँगा मुझे मिल गया message आपका अभी बता रहा हूं चलिए अभी बहुत सारी बाते बाकी थे जो हम सीखेंगे और मैं आपको बताऊंगा बताना शुरू करूंगा ठीक है फिलाल तो अभी जो हमने सीखा है बहुत जनरल चीजें सीखी हैं मैं आपको एक बार recall करा देता हूं जैसे एक दो कॉस्चिन करूंगा बड़ी आसानी से हो जाएंगे हैंडाउट मिल गाए सभी को सबको अनुझे बाहर भी पहूंच के अपरांच में सबके बास एवाग कन्फिर्म करना देखो जड़ा एक दो कॉस्चिन देख लो जड़ा बारा नमबर देखें पीपल स्पीक इंग्लिश ओल ओवर दा वर्ल्ड यह एक्टिव वइस दिया हुए है है यह हमें खुदी पहचानना है एक्टिवे की पैसिव है और खुदी उसको बनाना जो बनाना ठीक है तो दिया हूँआ सेंटेस कैसा है एक्टिवेस का क्या बनाएंगे आप तो स्पीक वर्ब की फॉस्स फॉर्म है कौन सी फॉर्म है फॉस्स फॉर्म का पैसिव इजमार थर्ड फॉर्म से बनता है किसे बनता है हम इसमार दुढ़ते हैं तो पहले में है या चौथे में इस दिह रहाँ भी जे निए खाचiğ नहीं Terry yeah तो बहिए तो A होगा या D होगा बाकि बता दो कौन numa होगा है है होगा दी में तो ओल ओवर दवर्ड हटा ही दिया है तो वह दो हो नहीं सकता कितना असानी से बनेगा मैं आपको बता नहीं सकता अबर पीपल आठा दिया उसमें देखो अभी यह चीजे पढ़ानी बाकी है जेनरल डुवर्स जो होते हैं या समबडी समवन जो होते हैं वह हटा भी दिया जाते हैं और पढ़ने पर उन्हें वापस लेकी लिया जाते हैं उससे फ़क नहीं पढ़ेगा ठीक है ना लेकिन फरक किस वाज गिवन गिफ्ट वें शी रिटायर्ट अबर कुलीग वाज गिवन वाज गिवन अगर पहचान होगे तो पैसिव इस है ना वाज वर के साथ वपकी थर्ट फॉर्म है और अगर ऐसा होता है तो इसका जब एक्टिव बनेगा तो वी टू से बनेगा ऐसे बनेगा वी वीटू से वीटू कहां है जिसमें वीटू होगा वो आंसर होगा कहां परे बताओ A और D में है लेकिन D का तो अनर्थ हो गया पड़ो ज़्या ध्यान से We gave our college a gift Sorry, we gave our colleague a gift और A में क्या लिखा है हाजी हाजी, D ही सही है, D ही ठीक है, reason क्या है A वाले में na colleague खुद गिफ्ट दे रहा है, जबकि question में colleague को gift मिल रहा है, तो V gave हमने दे को V अपने पास से ले लिया Meaning भी समझना होगा ना मैं, meaning बिल्कुल नहीं change होना चाहिए, इस बात का ध्यान दखेंगे आप ठीक है, question number देख लेंगे जड़ा, 29th, 29th number, 29th number, क्या लिखा है I saw him leaving the house, I saw him leaving the house, ठीक है, तो I saw him leaving the house, 100 का पैसे बनता है, was seen, was seen किस में किस में लिखा हुए है A में है, B में है, D में है, सिर्फ इसमें C answer नहीं हो चकता, A, B, D में से कोई एक होगा, meaning भी समझेंगे आप Leaving the house, he was seen by me, यह बनेगा, या he was seen to be leaving the house, या he was seen leaving the house by me, कौनसा लिखा जाएगा? B answer, कौनसा? B answer लिखा जाएगा, is it clear? चलिए, कौस्चन नमर देख लिए, उसी के चीक बादवाला, 30, तीस नमबर, someone pulled the bull violently, pulled कौनसी form है? 2nd form है, कौनसी form है? और 2nd form का पैसे बने का was word, 3rd form, तो जहाँ was word 3rd लिखा होगा, वह आप लिख लो, कौनसा है? D answer लिखा है, है ना? D है ना? D हो गया, अब अगर हम देखें, question number 17, 17, the principal kept the staff members wailing, तीस का, नहीं, तू तो था ही नूसमें ना? तू भी तो था है, कौनसा नमबर बोला मैंने? 17, the principal kept the staff members wailing, kept का बने का was word से, है ना? क्या बन जाएगा? were kept, कहां लिखा were kept? be answer होगे, कितना आसान है, बहुत आसानी से हम इसे कर सकते हैं, question number देखेंगे, आप 19, the king gave him a reward, gave कौनसी form? कौनसी form? तो भई इसका passive किससे बनेगा? was word, third form से, हाला कि इस sentence में दो passive है, बन सकते हैं, दो object हैं, एक him और एक reward, एक direct object और एक indirect object, मैंने सिखाया था, direct को पहले ले जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं बोला था, कि दूसर option नहीं रखते हैं, भई हमारे पास अगर वो option ना मिला, तो दूसर बना सकते हैं, कैसे बनेगा? तो give की third form क्या होती है? given और उसके पास was कहां लिखा है? was given, was given, was given, was सभी में लिखा हुए, he was given by the king a reward, he was given the reward by the, by a king, he was given a reward by the king, कौन सा होगा? C answer है, बिल्कु ठीका, D, a reward was given by him थोड़ी था, king ने दिया था, हां, हां, इन चीजों को बड़ा ध्यान लखेंग हैं अब ठीक है? हां तो यह ही लिए जाता पहले, फिर हम डिरेक्ट अबजेक्ट ले लेते हैं, ठीक है? मेरी बात सब को समन में आ रहे हैं, बड़ा ही आसान है, चीजों को कर पाना बड़ा आसान है, 36 नमबर देखें, कौन सांसर होगा, कैन का जब पैसी बनाते हैं, तो कैन बी से बनता, किसे बनता गईज? तो कैन बी, कैन बी कहां है, सभी में है, तो फिर कुछ और भी देखेंगे, देखो, अब यह पढ़ाना बाकी है, अगर कंजंक्शन की बात हम करते हैं, तो दोनों ही पार्ट का हम पै अगला लिकाै, nothing can be done, unless more information is given, nothing can be done, unless we are given more information by someone, nothing can be done unless we are being given, तो गलत हो गया, being तो मतना ही नहीं बनता अब जो आउसर होगा, वो या तो भी होगा, या सी होगा, कॉन सा लेंग यहाप, कॉन सा? nothing can be done unless we are given more information by someone nothing can be done unless more information is given see answer है क्योंकि उसमें कहना सारी बाते लिखी गई है by someone और we को आगे लाए गया है चीक है हाँ ना ना वो direct से indirect में होते हैं can का रहेगा can ही बस बी जोड़ देंगे can का कुड़ तब होगा जब हम present से past जाएंगे वो direct से indirect में होते हैं एक question यह है और देखें फटा फट अठारा नंबर क्या लिखा है who taught you grammar who taught you grammar तो by whom were you taught grammar है ना by whom were you taught यह जो बनेगा बस taught जो है ना वो second form में was word से बनाएंगे बाकि यू के साथ क्या आता है यू के साथ वर आता है सबको बात समन में आगी चलें आगे हाँ question number देखेंगे 20 number क्योंकि मैंने आपको बता है इसमें जो subject है वो who है और who को ही हम क्या बनाएंगे object मतलब इसके पहले proposition लिखना पड़ता है ना वह राम के लिखते हैं काम करता तो बाय राम श्याम तो बाय श्याम तो हू काम कर रहा तो बाय हूम हो जाएगा question number देखेंगे he teaches us grammar 20 number grammar was grammar are grammar were grammar will be तो कौन सा होगा दूसरा होगा सिर्फ ismrc तो बनता है खतम होगी बात कुछ नहीं होगा आगे बढ़ेंगे बढ़ते चलेंगे question number देखेंगे 200 कैसे बढ़ेंगे जनरली हम डिरेक्ट को आगे ले जाते हैं लेकिन हमारे पस option नहीं हो गया नहीं समझे डिरेक्ट हाँ उसे बोलते हैं डिरेक्ट और दूसरे वाले को जनरली होता क्या है एक non-living object डिरेक्ट होता है और living हमेशा इंडरेक्ट होता है लेकिन फिर exam में हमारे पस options आते हैं हमारे पस कोई choice तो होती नहीं तीन गलत तो ले नहीं पड़ेगा तो डिरेक्ट लेते आगे ठीक है हाँ जी कौनसे नमबर 200 200 क्या लिखा है are they receiving the chief guest at the station तो is the chief guest being received कहां लिखा ऐसा A गलत, C गलत और D गलत और तुम जो ढूंड रहे हो है भी नहीं है ना तुम सोचोगे कि by them होना चाहिए नहीं दिया है कोई बात नहीं बी आंसर है कौनसा है is the chief guest being received at the station ठीक है ना, clear है ना? यह सारे question बहुत आसानी से हो जाएंगे कुछ एकदो नहीं होगे क्योंकि अभी बहुत कुछ पढ़ना बाकी है जो मैं आगे आगे आपको पढ़ाने जा रहा हूं ठीक है कुछ question कुछ बच्ची ने वहाँ से पूचा है women love men to flatter them यह question exam में आया था 37 ने पूचा है जैपूर से दोको मैं बता दूँगा अभी मैंने पढ़ाएं नहीं आपका answer में बता रहा हूं बाकी जो questions आगे मेरे पास वह मैं सारे भी बताऊंगा धीरे धीरे जैसे पढ़ाऊंगा आगे ठीक है तो question क्या था exam में आया था आपने लिखा इधर women क्या था मैंने बुला like men to flatter them to यह exam में आ रखाएं to flatter them बताएं जार क्या बैसे बनेगा इसका women like men to flatter them अगर हमें बोलना जाये बनाने के लिए तो क्या बनाएंगे लेकिन हमारे पास exam में options होते हैं जो हमारी बहुत मदद करते हैं चीक है इसका जो passive बना था वो मैं आपको बता देता हूं चीक है या भी मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा women like to be flattered yes to be flattered by men यह इसका passive बना था is it clear यह इसका passive बना था हम in infinitive का भी passive बना सकते हैं infinitive का passive किया था to be third form तो यह भी आपको सिखाऊंगा जैसे मैंने का I want him to paint the room I want him to paint the room तो इसका यह बनेगा I want the room to be painted by him अभी आना बाक्य है अगर मैंने का it is time to open the shop it is time to open the shop तो यह बन जाएगा क्या बोलो it is time for the shop to be opened यह भी बाक्य है अभी आना बाक्य है ठीक है और जो एक दो चार questions है वह मैं भी और बता दूँगा अभी मैंने एक आपको बताया है बता दूँगा कितने structures लिखा दिए मैंने आपको एक लिखाया था object होगा object फिर उप्लीज वाला make वाला और get वाला फिर हम आगे थे असर्टिव इंटरुटिव में असर्टिव के दो थे पॉस्टिव नेगरिटिव इंटरुटिव का एक था हेल्पिंग वाला अलग से करना रिकॉल करना बड़े असानी से what month what one must do one must do properly look at the poll result do they inspire hope okay get him to dance women like men ये तो मझे आ था she made him play cricket okay she made him play cricket इसका बन जाएगा ये तो आसान वाला फटाक से बना लेंगे he was made क्या बना होगे he was आगे बताओ to play cricket ये तो बन गया ये तो आसान था है है ना अच्छा what one must do ये लिख लिख लिए है इसको हटाके एक और रहन से बताता हूं फिर आगे चले what one must do what one must do समझा रहा है सभी को क्या what one must do one must do properly अच्छा ये सारे questions जो ने एक्जाम में आय हुए है तो वहां पर हमारे पास options ये और बड़े असान हो जाता अब ही मैं आपसे बनवा रहा हूं हम बना रहे हैं को कर्विकर कर्विकर कर्वा कर्म कर्या एला के चिकें, grammar मुझे आती हो नाती हो लिके इंगि आती है, ठीकें? इटाब में की क्लिया? इटाशापन. See, the thing that is not practical, we cannot practice is nowhere in grammar. यह भी सीडी ना, यह ना उन प्रणाउं तो बाद में करना पड़ता है. Is that clear? यह तो जी, what one must do, one must do properly. अब हमें यह समझना है. सब्जेक्ट और अब्जेक्ट ढूंड़ना है, क्या ढूंड़ना है? कई तरह के option exam में आते हैं, बताएं इसमें subject क्या और object क्या? फिर हम कर पाएंगे. sentence assertive है, कैसा है? यह बात होता है? integrative तो है नहीं, imperative तो है नहीं, बनता तीन का ही है, तो बचा क्या? असर्टिव है, असर्टिव कर तब बनाएं, जब उसमें subject और object हो, वो ढूल लो, बात खतम, इसमें सारी जो दिक्कत है, इसी चीज़ किया है. है? मैं समझा देता हूँ, मेरी बात ध्यान से समझना, what one must do, one must do properly. do एक verb है, और do एक verb है, और do हमेशा कैसी verb है, तुम भले ही, क्लाज लिखो, लेकिन क्लाज में भी अगर ट्रांस्टिव वब आएगी, तो ट्रांस्टिव वब क्लाज में भी अपना क्या लेगी, object लेगी, अगर क्लाज का subject singular है, तो वो वब कैसी लेगा, क्लाज में हो या में हो, समझरों मैं क्या कहना चाहरा हूँ, तो भाई, एक object इस do अप का होना चाहिए, और एक उस do अप का होना चाहिए, समझना बहुत ध्यान से, इस do अपका object है what, समझना चाहिए बता रहा हूँ, बहुत अच्छा question है ये, ठीक है, तो मैंने कहा, इस do का ये है, क्योंकि ये जो है यहा रेलेटिव प्रणाउन है, कौन सा प्रणाउन है, रेलेटिव प्रणाउन है, क्या मेरी बात समझ में आ ये जो है हमारा रेलेटिव प्रणाउन है, तो ये तो इसका हो गया, अब बात करते हैं उस वाले उस वाले डू का कौन सा है, उसका कौन सा है, तो मैं क्या बता रहा था, कुछ समझ में आ रहा आपको, भई डू जो हमारे पास क्या है बार बार, बोलो, टांस्टिव अब हर टांस्टिव को अपना क्या होता है, अब्जेक्ट होता है, ये जो वाट हो रेलेटिव प्रणाउन है, समझ में आ रहा रेलेटिव प्रणाउन पढ़ा चुका हूं, या तो इंट्रुटिव होता है, रेलेटिव होता है, रेलेटिव प्रणाउन कोई प्रणाउन क्या बने का सेंटेंस में सब्जेक्ट या इस मस्ट दू का सब्जेक्ट कौन है इस मस्ट दू का सब्जेक्ट कौन है इस दू ट्रांसिवप का अब्जेक्ट कौन है उस दू ट्रांसिवप का अब्जेक्ट कौन है बना दो उसका पैसिव डिटायमे की क्लि तो what one must हमना subject object का passive नहीं बनाते, sentence का बनाते मैंने आपको सिखाया था, तो यह जो है ना object था मैंसे subject बना रहा हूं, क्या बना रहा हूं? और must का अगर passive बनाएंगे तो कैसे बनाते हैं? क्या जोड़ेंगे अपने पास से? क्या जोड़ेंगे? be, क्या जोड़ेंगे? तो बोल must be properly done, must be properly done, मेरी बात संदम्यारी है, यह इसका पैसे बनेगा, option होता तो बड़ा आसानी से में आपको बता सकता था, लेकिन options बहुत close दिये होते हैं, is it clear? यह हमारा object था और मैंने से object बना लिया, subject क्या बना दिया, और किसी भी model को X मान कर क्या लगा दिया, और हमें चाहो तो लिख लो, और चाहो तो ना लिको क्योंकि जर्नल फैक्ट है, समझे रो ना, जर्नल में ना, वी और एवरीबडी बगारा हट भी सकते हैं, और लिखे भी जा सकते हैं, कौन-कौन हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, एक और बस बताता हूं, एक मैं पढ़ों क्या बता हूं, एक और बताता हूं, फिर एक रज आएगा, भी बाद में बताऊंगा, get him to dance, get him to dance, questions पर पूछा करो ना, अगर आप तो बहतर हो कि अगर आप question को सीधे photo कीचो और भेज़ दो, कहीं भी, क्योंकि options में आपको यह बता पाऊंग, यह तो मैंने बता दिया, क्या ब इसका क्या बनाना हम देखेंगे, पहले दो को sentence active है, passive है, active है, passive है, और imperative है, जैसा है, आचा imperative में तो सब का बनता है, जाए object हो, जाए object ना हो, इसमें है या नहीं है, कौन सा है, him, object, object, him है, किस चीज़ का, get कौन सी वह है, है, अचा चलो, इसका पैसी बनाओ, छोड़ो सारा कुछ, पैसी बनाओ, कैसे बनेगा, है, कैसे, let him be God, let him be God to dance, या दखना मरी बाद ध्यांते सुनना, आज के बाद जो B forms होती है, get forms होती है, वो stative verbs होती है, वो action verbs नहीं होती है, अगर मैंने का he got angry, he got angry, तो angry ना adjective है, इसक ना, object नहीं, इसका compliment है, compliment तभी होगा, जब non-action होगा, यही ना, देखने में लग रहा वर्ब की second form है, second form है, इसका मतलब यह, he was angry, he became angry, और he got angry, तब तो सुम्झाएगा compliment है, इसका compliment है, non-action verb है, तो जब action, verb ही non-action है, तो object कहां से आएगा, object नहीं आएगा, इसमें object, object नही नहीं है, तो imperative का वो formula लगा दो, जो मैंने आपको सिखाया था, object नहीं होने पर, you are advised to get him to dance, you are ordered to get him to dance, you are requested to get him to dance, clear, आ रहे ही बास समझ में, चल पड़े है मम आगे, एक रहा गया question कोई मैं बता दूँगा थोड़ी देर में, चले आगे, चले यह शीट बढ़ी आसानी से ह हो जाएगी, आज जब मैं मैं थोड़ा सौर बता दूँगा उसके बाद हो जाएगा, रफ कर दूँ सारा, रफ कर रहा हूं, आगे चलता हूं, चले, कितने structures मैंने लिखे थे, अगर आपको एक बार याद हो, मैं एक बार समझा देता हूं, कितने structures लिखे थे, एक हमारे पास था imperative में, जिसमें object था, एक था जिसमें object, एक था जिसमें object, एक था जिसमें कहता था please or kindly, याद है आपको, नहीं था यह, लिखाए नहीं था क्या, कोई नहीं, you are requested, क्या, you are requested से बन जाता है, और एक हमारा शुरू हरा था किससे, get से, याद है, एक मैंने आपको बताया जो शुरू हरा किससे, make से, इतनी बाते तो imperative में बताई है, यह R.O.S. बताने वाले, कौन से sentences हैं, समझा रहा है सभी को, imperative sentences के बारे में इतना मैंने आपको बताया था, recall कर लो एक बार, object होने पर let से बनता था, let object be third form, object ना होने पर you are requested, you are वाला बन गया, यह होने पर you are बन गया, get वाला मैंने आपको बताया था, get the room painted, get someone to paint the room, commercial doer, get the painter to paint the room, get John to paint the room, get driver to drive my car, active यह भी दिया था मैंने आपको, get driver to drive my car, इसमें object इसली क्योंकि आगे दिया हुआ है, तो इसका क्या बन जाएगा, get my car driven by the driver, is it clear, get my car driven by the driver, get the room cleaned by the cleaner, यह बन जाएगा, get हो गया था, make क्या था, make him clean the room, make him clean the room, तो क्या बनता है, let him be made, let him be made to clean the room, एक बात बहुत ध्यारखनी होगी, बड़े ही मिलते जोलते options दिये जाते हैं, लेकिन मेनिंग नहीं बदलना चाहिए, तुमने जो समझा active sentence से, वही passive से समझ में आना चाहिए, तुमने जो समझा active sentence से, वही passive से समझ में आना चाहि कर दो, जबकि मैं क्या कह रहा था, उससे room को कराओ, इसा clear, तो meaning को समझ कर चलोगे, तो दिक्कत नहीं होगी, बी third form passive होता है, लेकिन साथ ही साथ मेनिंग चेंज नहीं होना चाहिए, यहीं थोड़ी कोई भी third form दिख के आपने passive tick कर दिया, clear है यहां तक, assertive के दो में तो को कौन-कौन से, positive, positive और कौन सा, कि दोनों एक जैसे लिखे थे मैंने, अगर आपको यादो, कोई difference नहीं रखा था, क्योंकि दोनों हो भी सकते हैं, जैसे और नहीं भी हो सकते हैं, अब जब हमने बात कि थी interrogative की, किसकी guys, interrogative की, तो यह दो तरह के होते हैं, कौन-कौन से, हां एक helping verb से, और एक question word से, helping verb का एक ही formula, एक ही structure, helping verb, subject, main verb, object, question, mark, और बापस जाएंगे, तो helping verb, object, V3 करके ऐसा हो जाएगा, संब्यागी बाद, question word, question word, question word तीन थे, याद हैं, कौन-कौन से बताओगे, subject, object और adverb मतलब सिर्फ question word, question word सिर्फ इसमें क्या करेगा, question पूछेगा, तो जिसमें question word subject होगा, वो बाए से बनेगा, by whom, by what, by which, by whose, क्यों बाए लगा, क्योंकि वही doer है, और पैसे में यही बताया जाता है, काम किसके द्वारा किया गया है, होगी बात बन गई, अगर यह होगा, तो अच्छी बात ह आगे लाना होता है, तो यह पहले से आगे बैठा हुआ है, आपने इसको लिखा, helping of लिखी, V3 लिखा, ठीक है, और by करके doer, पीछे लिख दिया, कोई दिक्कत, और यहां आ जाएंगे, तो simple है, question word subject लिख रहेगा, ना आगे जाएगा, ना पीछे जाएगा, और ना ही हम इसमें क्या करेंगे, बाय जोडेंगे, subject को ले जाएंगे पीछे, और object को ले आएंगे आगे, मेरी बास अंजाई, कल कुछ हमने complicated examples भी देखे थे, कुछ examples दिये थे मैंने आपको, मुझे आदे लंबे sentences दिये थे न, नहीं दिये थे, हाँ पैचानने के लिए, अब ज़र से complicated कि infinitive का कप ऐसे बनाते हैं, it is का कप बनाते हैं, कैसे करते, वो सारी बाते हैं, मैं साथ board पर sentences लिखो जरा कुछ मैं लिख रहा हूं, मैं board पर कुछ sentences लिख रहा हूं, मेरे साथ तुम लिख लो, ठीक है, अभी गला sentence बूल दिया थे मैंने, participle कहीं और लगा दिया था, रफ कर दू, यह क्याय तो लिखा होगा, कभी आप लोग के लड़ाय व्लाय हुई कभी, बहुत, यार यह तजरूबा नहीं रहा कभी लाइफ में, हैं, हैं, ऐसे ही हो गया तो लास्टोले क्लास में, ऐसे मजाग करे थे, अभी तो मजाग हो रहा क्लास के बाद हो लोग, गुथम-गुथ हो गया, ठीक है, उठा धरी इसको बोलते हैं, समझते हो और नहीं समझते हो, सब समझते हो, इमोशन तू समझ में आते हो, वर्ट बहलीने समझ में आते हो, चली आगे चलते हैं, नहीं मेरे नहीं नहीं कभी, अच्छी बात, और होगी भी नहीं कभी, ऐसे पर दोस्त कम हो तो दुश्मनी कमी रहते हैं, आपका बहुत लंबा थे रुपए, हाँ तो आदे में ही आगा है, बीच में ही संटेस पूरा भी नहीं हुआ, चलिए देखते हैं, क्या समझा रहा हूँ, कुछ एक्जाम बस देख रहा हूँ और वहीं मिलकर हम सीखेंगे, कि उसमें subject क्या हैं और उसमें object क्या हैं, सारी चीजों को देखते हैं, ठीक है, चलें आगे देखें, पहला लिखा हैं, मैंने लिखा, when will you, when will you open your new branch, पहला, दूसरा, what have you, what have you sent to him, तीसरा, whose car has he stolen, पहला, whose teacher, whose teacher helped him or helps him, what sorts of, what sorts of dresses, what sorts of dresses, do they buy, do they buy, where is he working, where is he working, और एक लास्ट और देखते हैं, where have you kept my, where have you kept my key, where have you kept my key, लेकल सिस्कों. कि नोट कर लिया सभी ने नोट करने के पहला काम हम यह करते हैं मिलके कि हम इसमें पहचानते हैं सब्जेक्ट क्या है और अब्जेक्ट क्या है पहले यह पहचानते हैं जब यह पहचान लिया तो बाकी काम अप कर लेंगे क्यों कोश्चन बड़े नहीं है असान है से पहचान कर लिया चलिए पैचानते हैं वो चलते हैं फिर आप इनका पैसे बना लेंगे और सारे सेंटेंसे अक्टिव वईज हैं सारे क्या हैं एक्टिव वईज हैं इसे क्लियर और किसी में भी ना सेंटेंस की शुरुवात में हल्पिंग अपनी आई सब में क्या आया है question word आया है, तो question word वाली इम चीज़ अप्लाई करेंगे, यहां क्या लिखा अपने, क्या लिखा, यह क्या पूरा, question word वहां तक treat होता, जहां तक helping आपना मिले, is it clear? चाहिछी तना बड़ा लिखा, one of whose friend's relatives have or has done it, पूरा वहां तक, helping आप से पहले जो कुछ लिखा होता है, integrative में पूरा क्या होता है, question word रीट होता, द्यान अखना, इसमें यह हो गया, इसमें, यह हो गया, इसमें बोलो, यहां जी, यहां तक, समझ रहो ना, फिलिका, where is he working, इसमें, इसमें बोलो, चलिए, question word रीट हमें सम्में दिख गया, अब हम subject object ढूंड लेते हैं, ठीक है, सारे sentence active है, सबको समुन में आरी बत, सारे active हैं, तो active के विन एक trick बताई आपको, main verb के ठीक पहले का noun pronoun क्या होता है, subject होता है, अब main verb ढूंड तोंटे है, इसमें क्या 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 है, बहुत जल्दी कर लिया, है ना, सब में main verb मिल गई, उसके ठीक पहले का noun pronoun उसका क्या हो जाएगा, subject हो जाएगा, open के ठीक पहले कौन है, यह हमारा दूर हो गया, ठीक है? send के ठीक पहले क्या है doer हो गया stolen के ठीक पहले doer हो गया helps के ठीक पहले teacher अकेला है नहीं ये पूरा क्या हो गया buy के पहले क्या है doer हो गया working के पहले क्या है he हो गया kept के पहले क्या है you हो गया subject मिल गया सभी को doer मिल गया अब हम क्या डूनेंगे, object, जिसे हमें change करना है, कर लिए भी सभी ने, वर्ब के बाद होता है, generally, क्या object, लेकिन देखो, question word जो होता, वो पीछे कभी जाता नहीं, तो कई बार question word subject होगा, तो भी आगे लिखा रहेगा, और object होगा, तो भी आगे लिखा रहेगा, Is it clear? अब हमें ढूनना object है, subject तो मिल चुके, सभी में subject मिल गए, अब हम अब जिखते हैं, क्या क्या इसने, open क्या, क्या open क्या, क्या open क्या, इसमें जो your new branch ये पूरा क्या है, object, क्या मरी बास सम्झा रहे है, your new branch, इसमें लिखा गया question word ना subject है, ना ही object है, ये सिर्फ एक question word adverb है, क्या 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 इस, adverb है, what have you sent to him, तुमने उसे क्या भेजा है, sent के बाद देखो कि तो two आ गया, two क्या होता है, preposition, तो ये object रहा नहीं, हम क्या ले ले हैं, सम्झ में आ गया, इसमें question word क्या निकला, object बन गया, कोई परेशानी, बिलकुल नहीं है, अगला, whose car has he stolen, उसने चोरा ली है किसकी कार, तो stolen हमारी transitive verb है, उसे object चाहिए ही होगा, और अब और कुछ दिख भी निरा, he निपट गया, और has निपट गया, has होती है, verb, बचा क्या, तो whose car क्या निकला, कोई परेशानी, चले आगे, whose teacher helps him, helps के बाद क्या लिखा, him तुमा परेशानी है, ये, ये पूरा क्या है, object है, कोई परेशानी है, अगला, where is he working, subject क्या है, he, working, object क्या है, working है, working in transitive verb है, अब हरा बार थोड़ी तुमें पीछे ना मिले, तुमकर तो ये object है, इसमें object है ही नहीं, इसमें object, क्योंकि where is he working, खुद में complete है, वो कहां काम कर रहा है object तम मिलता है, जब हम question पूछते है, water, home का, water, कहां का छोड़ी पूछेंगे, तो वो आपको मिले का नहीं, क्योंकि water, home ही हमें क्या देते है, noun, pronoun, बनेंगी हमारे क्या, subject, object बात यहां बनेगी नहीं, इस वाले का passive हम बनाएंगे नहीं, इस पाले का passive हम बनाएंगे नहीं, यह sentences तुम कल करके लाओगे मैं चेक करूँगा, जो बच्चे बार बैठे हैं वो भी, कल मैंने चेक करूँगा, आगे पढ़ा हूँ, पैसे तो बनी जाएगा, yes or no, चले आगे, रफ कर रहा हूँ, चले, हाँ, हाँ, फिर से पढ़ दो, क्या था, जैसे लेट वाले sentence में औब्जेक नहीं होता, तो यू से बनाते हैं, वैसे गेट वाले sentence में औब्जेक ना होतो, तो यू से तो बनाया था मैरे, किस से बनाया था, you are advised to get him to dance Satish you are advised to get him to dance you are ordered to get him to dance get him तुम्हारा question यह था get him to dance तो get him to dance के यह बना तू था यह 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 चले आगे हाजी हाजी have someone हाजी have someone to paint the room actually इसमें two नहीं आएगा आया तो कोई बाद में बता रहा हूँ में passive नहीं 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 तो have someone paint the room ऐसा होता है इसका जब passive बनाएंगे तो क्या बन जाएगा have the room painted have की जगे get आ रहा है get to लेता है लेकिन have to नहीं लेता is that clear? get the room painted यह get someone to paint the room exam question आया था get the box broken get the door broken इसका बनेगा get someone to break the door या have someone break the door बनेगा have the door broken, vice versa जब options मिलेंगे तो इस बात का बड़ा धानक that's it बन जाएगा चले आगे यह मैं रफ कर रहा हूँ अब आगे चलते अब जो बाते में बताऊँगा वो जनल नहीं है वो कई बाते जो है अलग है थोड़ी सी कई चीज़े सिखाता वो जलूँगा अभी तक क्लियर है कोई confusion तो नहीं imperative के तीन देखे हमने तीन-चार फामले देख लिए structures देखे हमने बताए आपको और assertive के मैंने दो बता दिये positive, negative, integrative कितने बताए चार, एक हेल्पिंग अबला और तीन तीन question उनमें पैचानना आगया subject होता है, object होता आगया समझ में, अब हम आगे चलते हेल्पिंग का चार्ट हमिशायद रखना, सधे वियाद रखे सधे उस्परण करें साहे क्रियों का दिया गया वो निर्देश ठीक है, वो आपका परक्षा के दौरान माल प्रशंस्थ करेगा ठीक है, आगे चलते हैं थोड़ा practice होनी चे हिंदी की भी, है न चलिए जी, अब मैं आपको जो बाते बता रहा हूँ वो point करके लिख सकते हैं, point number one point number two करके लिख सकते हैं, पहला point वो चार टेंसेज, जिनका passive नहीं बना करता है जिनका passive नहीं बना करता, टेंसेज है ये, टेंसेज सबसे पहले हम उन चारो का active structure देखेंगे और फिर उन चारो का passive देखेंगे, क्या आपको पता हैं, वो चार कौन से हैं बोलो, कौन से, तीनो perfect continuous और एक होता है future continuous, is it clear? जो वो चार टेंसेज हैं, देखेंगे PCT, perfect continuous और एक होता है FCT, FCT का मतला future continuous तीन, perfect continuous और एक future continuous इनका passive क्यों नहीं बनता, अगर ध्यान से देखोगे तो समझ में आ जाएगा पहले इनका active structure देखेंगे, फिर देखेंगे इनका passive structure, active और passive, समझ रहों में क्या कह रहा हूँ? मैं जब tenses की बात हो रही है, तो sentence उसमें assertive भी होता, interrogative भी होता है, assertive ही, interrogative ही मैं assertive का structure board पर लिख रहा हूँ, हार assertive कैसा होता पहले? उसके बाद helping भी होगी और, यहां बता होगी की नहीं होगी? होगी या नहीं होगी? यहां होगी ही, उसके बाद main verb होगी, यहां main verb कौन सी होगी? active voice में, क्या लिखा है, क्या लिखा है, और कोई भी continuous tense कैसे बनता है, इस दिन के लिए मैंने इतना चिला चिला कर उस दिन पढ़ाया था तुम्हें, ताकि कुछ नहीं याद करना पड़े, मैं तुमसे जब जहां जो पूछूँ, तो मुझे वो तब तहां बता दो, मतलब वहीं, वहीं, subject, helping of, अब जो वहब आएगी, वो इन चारो ही tenses में common क्या होती है, और फिर क्या हुआ, और फिर क्या हुआ, और यह देखो, क्या है माद समन में आ रही है, या तो has been होगा, had been होगा, have been होगा, will have been होगा, shall have been होगा, या will be, shall be होगा, और सब के साथ कौन सी फ इसका बनाएंगे passive, तो सीधी सी बाते क्या करेंगे, और क्या करेंगे, जो थी वही लेना, अब जो थी हम वही ले रहे है, has been, has been लिख रहे है, लेकिन अब तुम्हें एक ing form भी चाहिए, कि tense यही बना रहे है, और एक third form भी चाहिए, कि passive भी बन जाए, समझ रो मैं क्या कर इसलिए getting ले लेते हैं, get भी बी का substitute होता है, और बनने में अच्छा लगता है, अगर यह बी का issue ना होता तो मैं being ले लेता, कुछ grammarians being भी लेते हैं, आप गलत नहीं है, दिल चोटा ना करें, कुछ लोग being भी लेते हैं, कुछ लोग getting भी लेते हैं, लेकिन getting ज्यादा प्रफर किया जाएगा, did I make it clear, सोच कर देखो, he has been being invited since 2002, तो been being बिलकुल अच्छा, कभी आपको कोई मिलता नहीं लिखा हुआ, getting आ सकता है, समझ रो मरी बात कोई नहीं समझ रो, तो कौन सी form आ ग हिएवाग अर अब क्या लेंगे, और अब क्या लेंगे, और अब क्या लेंगे, बोलो समझ आ रहा है नहीं आ रहा है, आरा है, मैं अभी एकजमपल दे दूंगा, ठीक है, जली से नोट कर लो कन्फ्यूज मत हो ना पेशेंच के साथ पढ़ाना बड़ा टॉपिक है और अब डिटेल में पढ़ा रहा हूँ ठीक है आसान पढ़ाना होता तो खतम हो गया हो अभी तक और अभी तो वो चीज़े आनी बाकी हैं जो बहुत कन्फ्यूज करती हैं आपको गेटिंग और बिंग करके उसका पैसिव हम बना दिया करेंगे वो अपकी थर्ट फॉर्म ले लेंगे और जो है जो लिखा होता है वो सारा कुछ लिखा ही रहेगा कोई दिकत जैसे मैंने एक ऐक ऐग्जेंपल दिया जैसे मैंने जो है एक ऐग्जेंपल दिया आपको मैंने कहा की यह रहाज बीन सपोर्टिंग यू ना यू मत करो हर he has been supporting her since kya since 2002 since 2002 he has been supporting you since 2002 2002 he has been supporting her and has been supporting her before we start to understand the terms terms in the formula terms where what is guys here this sentence active because there is no third form has been what is what is what is what is what is what is and what will we say this part to any problem to anyone terms all of us make money see how it will make it she has been getting supported supported since 2002 by him clear and someone feels like what is what is the money we write like but when we don't know who is the money who is 10 days then when we don't know who is who is who is who is doing 10 days then we don't know who is who is doing had been supporting what happens past continuous perfect and what happens will have been supporting what happens future perfect continuous and that happens she will have been sorry he will have been supporting her since 2002 what is wrong since since you were sitting before why didn't you say it since not here did you forget you forgot let let bygone why you have done man this tense will since not here but we will have been written written has been written had been written will have been since from from what what have been since from from what be he will be supporting her that's it and what will be she positive negative active passive interrogative 4 formula 1 helping and 3 question word subject will sometimes and sometimes then write it what is is what what has been disturbing you since Monday what what has been disturbing you since Monday what has been disturbing you since by what by what have you been getting disturbed since Monday what what has been done what have you been doing since Monday what have you been doing since Monday what has been getting done since Monday by by you this is what need is it clear this I have written one thing on board I have written which number I have written I have written no problem I have written I have written let me I will do it come see with attention come see one more structure I am going to write do we have in passive wise get some structure get imperative imperative get him third form now see structure number 2 what is active and passive this is what is subject after helping can happen and what what is is then what is written what am I saying listen write he has got the room cleaned today by them understand what am I saying why is this structure passive wise who understand me V3 is V3 V3 is not for money you confused you are confused are getting who getting first he started getting getting can get get can understand I understand one work here from what I am getting you invited today by him this getting but the difference is what written this getting and v3 what was before getting and v3 nothing was not getting and v3 if nothing was but if getting or get what was written it no he does passive he has no passive I have got present I am getting present continuous but if I have got present am getting third firm I don't I don't know what I don't know I don't know I can change to what is active subject helping up will not change if say say what do to to write v1 object and rest part full stop big problem is not it will I will give you formula also note three four example to differentiate different for different but this is a little little difficult all easy to because all are nervous this will come and will if you note I will ask which structure structure this active is active and then this active and change meaning that's it it rough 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 teach that I don't involve community not need help not hurt enough check the and that is a rough को लग जाए जागे कहीं उसमें फिर दिक्कत मातम भी हो सकता है देखे मैं क्या बता रहा हूँ रफ कर दू मैं अभी मैं आपको समझाना सिखा रहा हूँ तॉम्स को देखेंगे और समझेंगे डिड़ा में के क्लियर एक एक्जमपल पर सिहां देखो पहले आप मैंने कहा कि Tom has been Tom has been getting Tom has been getting him promoted since 2002 by John कितना confusing structure लिखा है उसको हम समझेंगे तभी आगे बढ़ पाएंगे बात को समझ पाएंगे Tom has been getting him promoted since 2002 by John इतना तो सब को समझ में आ रहा होगा कि has been आ रहा है इसमें has been के बाद आएंजी आ रहा है तो 10 कौन सा present perfect quantity लेकिन देखना यह है कि यह structure कैसा है मैं आपको बता दूँ has been getting getting और promoted के बीच में क्या गया आप अभी यहां है ध्यान रखना इसका जब तुम जो भी बनाऊगे सो आधा इससा वैसा ही रहेगा अगला अधा बदला जाएगा समझ रहों मैं क्या के रहा हूँ इसका यह क्या एक्टिव है पैसी बताओ वो देखो बाए जौन और बाए जौन ना भी लिखा होता तो भी तो मैं समझना पड़ेगा टॉम हाज बन गेटिग गेटिग काम तो टॉम कर रहा है बड़ प्रमोट कौन कर रहा है ही प्रमोट नहीं कर रहा है ही प्रमोट खूब सिखाय था मैंने किसमें कॉजटिव वर्प्स में सिखाय था वही चल रहा है यह पता नहीं कौन कहां कहा ता है सब लिंक्ड है क्थुसरे से ना अब आप जब बनाओगे तो इस पार्ट को बदला ही नहीं जाएगा यह रहेगा Tom Has Been बोलो आगे क्या Getting आगे बोल दो John अगर इवो पैसिव तौशी का अक्ति बनाओंगा Has Been Getting John आगे बोलो तू बोलो तू कुछ समझ आया Tom Has Been Getting John to Promote Him Since 2002 यह कैसा अक्ति बना कि Getting गाय भी ना हुआ जबकि इससे पहले वाले में Getting आ रहा था और जा रहा था इसमें Getting Getting लिखाई हुआ है एक और देखो फुर अच्छी तर आपको डिफरेंस समझ में आएगा सिर्फ एक और एक्जामपल, that's it यह रफ कर दू लिख लिए यह यह एक और एक्जामपल आपको ना सारा समझा देगा फिर मैं और करूंगा क्लास को कोशिश करते हैं कल इसे खत्म करेंगे आप ठीक है देखो मैं क्या बता रहा हूँ मैंने कहा Tom has been Tom has been teaching English for 16 years Tom has been teaching English for 16 years सोला वर्शों से पढ़ा रहा है Tom इतना बता दो active है कि passive है active है passive तो passive बनाएंगे हम object को आगे लाएंगे subject को पिछले जाएंगे यह करना होगा तो बोलो क्या करोगे आप English English has been getting taught for 16 years by Tom कुछ अगया उसमें क्या हुआ यहां तक तो मैंने हाथ ही न लगाया तेखो आ रहा कुछ कुछ समझ में यह सुन हो इसके तीन चार एक्जाम्पल्स तुम्हे और चाहिए ठीक है थाए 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 कि कि थाए थाए कि थाए अपजेट पहचानने वाला अच्छा थीक थीक समन्में आ गया कल वो चार टेंसे वाला था जिनका नहीं बनता और एक गेट वाला था ठीक है और राइट नो प्रोल्म देखते हैं उसको समझते और चलते हैं शीट सभी के पास हैं जब यहमारा टॉपिक खत्म हो जागा ठीक है तो चलें आगे कोशन आगे सही है या गलत है अच्छा वेर हैव आई तू डिपॉजिट दफी बोलो सही है गलत है फीस लिको जरा फटाफट बताओ सही है कि गलत है वेर हैव आई तू जापूर से कोशन वेर हैव आई तू वेर हैव आई तू डिपॉजिट दफीस देखो जी एक्टिप ऐसे बनाएंगे बाद में बनाएंगे अगर बोल लिए पैसिव तो बना देंगे लेकिन पहली बात कि क्या ही सेंटेस सही है क्या गलती है आये पहले आना चाहिए पिर सही हो जाएगा कोई और गलती है है आये पहले कर दें तो फिर इंट्रॉक्रीटिव कैसे बनेगा अगर अगर आये पहले कर देंगे इंट्रॉक्रीटिव कैसे बनेगा हां कि इसकी जगे फिय होना चीए है एक साथ आता है और बताए भाए कोई सारी मेहनल पर पानी फिर रहे हो सब इस तरह के उकोशिशन करा चुका हूं मैं है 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 कि जगे एम होना चीए क्यों है कि आये पहले होगा तो इंट्रोगेटिव कैसे बनेगा वेर दू आइब तू डिपोजिट दिफीज होगा समझे आप सेंटेस इंट्रोगेटिव लिखते हो तो सब्यक्ट से पहले हेल्पिंग अब लिखते हो में वप कहा है उसमें तो हमने जिस टेंस में था उसी में रखा डू और हैप को बना दिया में वब अगर और कोशेंस तो अभी बताऊंगा थोड़े देर में बताता हूँ क्योंकि अभी हैनी सिस्टम पे कोई बताने वाला कोशेंस हैं चलिए देखें दान से पढ़ें और समझें देखें जी में क्या बता रहा था कल हमने यह देखा कि वो चार टेंसेज है ना चार वो टेंसे जिनका पैसिव नहीं बना करता था हमने कलोन का पैसिव बनाया वो चारो ही जिनका पैसिव नहीं बनता था उनके नाम देख लें एक था है FCT FCT बोलो क्या होता है future continuous tense is a clear बाकी तीनो three three बोलो क्या perfect continuous tenses मेरी बास अको सनम्यारी इन चार का हमें ऐसा लगता था कि इनका पैसिव नहीं बनता लेकिन कल हमने मिलकर इनका पैसिव बनाया तो पैसिव तो हम बनाएंगे उससे पहले active जो structure होता है वो अगर समझने की कोशिश करें तो आप सबको पता है चाहे यह continuous हो और चाहे क्या हो perfect continuous हो दोनों ही conditions में क्या होता है आइन जी आता है क्या था guys तो अगर आम इसके structure को देखेंगे तो subject हुआ कोई भी continuous chance जब होता है तो उसमें helping up जरूर आती है इसमें भी आएगी तो यह रह subject फिर क्या था हाँ और ना नहीं हाँ और इसके बाद वब की कौन सी form और फिर क्या लिखा था और rest part full stop यही था ऐसे बनता I am teaching या I will be teaching English right I will be teaching English यह हो गया active voice passive बनाने के लिए simple मैंने क्या था subject को उठाकर पहला step हम लुग यही करते थे तीन वाते लिखे थे subject को क्या बनाते है object और object को subject बनाते है यह बन गया फिर हम लेते है helping of इस tense में helping of इसी की रहती है जो थी वही बच singular plural देख ले न अपने past से लेते हैं getting क्या लेते हैं इसमें getting पहले था नहीं हम लेते हैं और फिर क्या लिखते हैं work key third form और फिर क्या लिखते हैं बन गया structure ठीक है ना clear है यह उन चार tenses का है जिनका समानिता नहीं बनता था तो नहीं क्यूं नहीं बनता था क्यूंकि उसमें क्या होता था ना उनमें एक B की form पहले सही होती है अगर ध्यान दो तो will be shall be में बी आ गया has been have been में बी आ गया had been में बी आ गया or will have been shall have been में क्या गया been आ गया हमें B की ही form लेके तो पैसे बढ़ाना होता है और पहले से B की form लेके तो अच्छा नहीं लगता भोलने में लिखने में समझ में नहीं आता तो अगर B की form पहले तो मैं B की form भी नहीं लूँगा B की जगे गेट यूज हो सकता है is that clear? get का कहीने कहीं मतलब B जैसा निकलता है तो यह दोनों पढ़ने में अच्छे नहीं लगेंगे be being यह been being अच्छा नहीं लगेगा तो हमने getting लिख लिया क्या लिख लिया? is that clear? इस तरह से यह passive बन गया कल का उन चार tenses का जिनका passive सामाने था नहीं बनता is that clear? अब हम बात कर रहे थे यह क्या लिखा? कोई भी tense कोई भी structure अगर आप ध्यान दो मैंने आपको यह बात imperative में पढ़ाई थी यह क्या लिखा था? imperative बता दो get लिखा था फिर क्या लिखा था? और फिर क्या लिखा? और फिर rest part हो भी सकता और और by plus subject हो भी सकता और यह मैंने imperative में समझाया था आपको कि get the door repaired get the room cleaned get John to clean the room आधा structure किसका ही? imperative का है यह क्या लिख दिया मैंने? और यह क्या लिख दिया मैंने? हो भी सकती और form किसकी आएगी? इसके according ismr तो getting has have to got यानि इसकी क्या आएगी अब? form आएगी और यह किसी भी tense में हो सकता है ismr getting हो सकता है has have got हो सकता है simple got हो सकता है यह किसी भी tense में हो सकता है यह sentence जो है यह जो structure है यह पहले से passive voice है कैसा है? इसका अब हम क्या बना रहे हैं? ध्यान देना दोनों के difference को समझ लो यह get की form बीच में क्या है? और फिर क्या है? get की form बीच में क्या है? और फिर क्या है? third form क्या मेरी बात समझ में आ रही है? उपर हमने पूरा subject को object और यह कर दिया था लेकि इसमें difference दिख रहा होगा यह passive है क्या लिखा है? इसमें getting ही लिखा होगा क्या लिखा होगा? और getting के बाद वह की कौनसी form आईगी? तो तुम समझ जाना गर ऐसा है बीच में object नहीं और getting third form है तो उन चार tenses में से किसी एक का है जिसका नहीं बनता था लेकिन भले ही यह getting लिखा हो getting लिखा हो लेकिन बीच में क्या हो? और फिर क्या हो? passive voice है लेकिन यह उन tenses का नहीं है कैमरी बात समय आ रही है? चलिए समझते हैं अब हम क्या करेंगे? इसमें यहां तक कोई change नहीं आएगा क्योंकि imperative में भी हम change इसके बाद करते थे करते थे न? वैसे लिख दो पूरा get के जो form आ जाए वो लिख देंगे और उसके बाद यहां लिखेंगे या तो someone या तो subject या क्या? commercial doer और फिर हम लिखते हैं to v1 object और अगर रेस पार्ट है तो लिख देंगे Is it clear? Hmm? structure तुमरे पास कल भी लिखा हुआ था? इस वाले में 2 प्लस v1 क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि दोनों के structure को बदलने में जो है na difference है एक है हमारा जो है tenses वाला और यह जो हमारा है यह costive आप से बना हुए है एक में getting हमने खुद लिया है उसमें costive नहीं है, costive समझते हैं costive वाले चीज होती है और वैसे जिसे मैंने का I got my salary इसमें got costive नहीं है मुझे मेरी salary बिल गई और मैंने का get the room cleaned, यह costive है अगर मैं काऊंगा I will get him punished यह costive है दो बंदे मिलकर काम कर रहे है तो costive के लिए 2 लेना पड़ेगा आपको लेकिन simple अगर I am getting angry I got my salary, I got I got tired ऐसा कुछ लिखा जाएगा तो इसमें costive नहीं यह जो 2 आ रहा है वह costive के वज़े से आ रहा है Is that clear? That's the only thing यह तो समझ लेंगे यह में structures को याद कर लेंगे मैं example देकर 2-4 बाते आपको समझा रहा हूँ मैं example में क्या लिखाया देखते हैं जैसे मैंने कहा पहला अजिए शीख दिए गटे. यह मैंब दान टूथ शीख गति क्थे लिफ आराट शीव गतित्व रो वाक्षाण खाव अगति क्रगत जाराangen शीख वाया वावति खाव जागत동ेंदट, ज理ा ओंवावति शी वाज गेटिंग दा क्लोथ्स वाष्ट इस अक्लिर अब हमें समझना होगा प्रैक्टिकली पढ़कर गेटिंग तो शी कर रही है लेकिन कपडे कोई और दोरह है राइट यह तो ऐसे समझ लो मेनिंग से यह दे को गेटिंग और वीत्री के बीच में क्या गया तो पैसे व हम इस केस में क्या करती इतना ध्यान एक यहां तक नहीं छड़ते हैं यह ऐसे लिखा रहे है बही यह हिसा पैसी बहें इसको एक्ति बना देंगे ना बोलो क्या क्रेंगे she was getting someone यह तो होगा she was getting someone to wash the clothes she was getting someone to wash the clothes, यहा लिख सकते हैं, she was getting the washer meant to wash the clothes, मेरी बास अब को संब रही है, मैं क्या रहा हूँ, ठीक है, साथ ही साथ, एक और एक्जामब देख ले, मैंने कहा, she has been, she has been getting, she has been getting invited since 2002 by him. structure नहीं संदर्स को पढ़कर समझ करी समझ में आएगा, structure नहीं होता, अब संदर्स को समझ मेनिंग समझ हो, उस वाले में कम संदर्स कोई तो काम कर रही थी वो, गेटिंग कर रही थी, वाशिंग कोई और कर रहा था, उस तरह से पैसिव निकला, इस वाले में देख लो, वो इनवाइट की जाती रही है, कब से 2002 से किसके दोरा, ऐसे समझो को तो समझ में आपको अपने आप आप आजाएगा, तो अब जब आपने समझा तो मैंने आपको ट्रिक क्या बताई थी, तो इन चारों में से किसी एक का है, उस चेस में पूरा-पूरा कनवर्शन होता है, इसमें न वो पूरी तरह से अब्जेक्ट है, वो कोई भी काम नहीं कर रही है, इस वाले में उ कम सकम ये तो कर रही थी, यसो नो, तो जिसका दूर कम सकम वहा तो लिखो, इसमें तो दूर है नहीं न, उसे पीछे लाओ, तो बोलो क्या करें, बताओ, ही, ही, हाज बेन गेटिंग हट जाएगा, क्या हो जाएगा? कुछ समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? समझ के करोगो तो structure के कोई जवत नहीं पड़ेगी, जिसमें शी दूर है तो दूर को दूर नहीं रखोगी तो passive बन जाएगा और वो पहले से passive था, अगर तुमने शी को वहां से बीछे किया तो फिर passive बन जाएगा और passive का passive बनाना होता है active, और active का क्या बनाना होता है? इस वाले में शी कोई काम नहीं कर रही, तो जब डूर नहीं है तो डूर उसे हटाओ ना जो डूर उसे वहां ले जाओ, डूर को action के पहले लिखना ही active होता है, लिख दिया, simple हो गया, किसी भी टेंज काओ, आगे बात समझ में, चले आगे कोई दिक्कत, दो example सोट देता हूं, फिर आगे बढ़ेंगे, मैं बार बार कहता हूं, rule है, समझ बिठाओ, अपने आप बात बन जाएगी, हाँ, पताएं, किस वाले काँ? पहले वाले का मतलब यह है कि वह जो है, अपने कपडे दुलवा रही थी, अपने कपडे दुलवा रही थी, दूसरे का मतलब है कि दो हजार दो से उसे बुलाया जा रहा है, इन्वाइट किया जा रहा है उसके दुडारा तो इन्वाइट को एक ही काम हो रहा है इन्वाइट करना वो कर रहा है उपर क्या है कप्डब थोल रहे है कि यू छी थोल रहा है कि 수ह बुबना रही है तुक्त अग्या कि वाला पार suitable मृतना चाहिए far पिसिवर ये Points, लिख देता हूं, ये passive voice है, क्या active voice है, ये activities है, ये passive voice है work लिख लिख लिखें सभीस,को दिख्यत नहीं ? स्रां कोई दिख्कत दे रही है और दिख्यत कोई बात नही aan, आप सम्झो के तो आजाएगा आप यह भूल लिए तुम्हें पढ़ा किया था यह तो यह आद कर लो कि पढ़ाया किया जा रहा है बात एक यह तीसरा एक्जामपल देखें और अगे चलें यह थोड़ा और मुश्किल ध्यान देना structure नहीं sentence समझेंगे he has been getting them he has been getting them punished since Monday by Tom since Monday by Tom लिख लिख लिए he has been getting them punished since Monday by Tom sentence को समझेंगे active है passive हर किस तरह का passive है कैसे active बनेगा सब समझाता हूं मैं आपको he has been getting them punished since Monday by Tom क्या आपको यह समझ में आया यह passive है बलो जिसको ना समझें वो भी दाहूं passive दिख्या अब हम देखेंगे किस तरह से active बनेगा मैं समझा देता हूं अगर यह किसी भी action का doer नहीं है और फालतू लिखा इसे हटाओ और अगर यह एक भी काम कर रहा है तो काम करने वाला काम करने के पहले लिखा जाएगा नहीं तो passive फिर से बन जाएगा doer किसके पहले होना चाहिए वर्ब के पहले फिर तो active बनाओगे तुमने कह दिया यह passive है कैसा है तो क्या बनाएंगे इसका अगर तुम इसको वहां लेके दुवारा passive नहीं बनाओगे देखो कैसे समझाता हूं दो काम हो रहा है यह क्या करना कौन पनिश हो रहा है यह हो रहा है यह करने रहा है यह हो रहा है लेकिन यूहीं को इनको पनिशने कर रहा है तो यह काम कौन कर रहा है इस वर्ब का डूर कौन है बोलो अगर तुमने इसको यहां से हटाया तो डूर वर्ब के अगर पीछे गया तो फिर जब ऐसे बन जाएग कि अगा, सेंटेस क्या है, वहां तक बात बहुत लगाना, यहां तक लिखा रहने तो, एक ट्रिक और थी, गटिंग और इसके बीच में अगर क्या जाए, तो मैंने कहा तक फिर मामला वहां से बदलेगा, तो उसे ही बदलो, यहां तक यह ही लिखो, क्या जागे यहां पर, आगे बोलो, तो, पानेश, देम, सेंस, बोलो क्या, बन गई बात, समझ का कोई तोड नहीं, समझेंगे को कोई दिक्कत कभी आने नहीं, पले वाले तरीके से, हाँ, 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 पैसिव तब बनता है, जब करने वाला काम जो होता, वर्प के पहले नहीं वर्प के, तुमने कहा ही, सेंटेस पैसिव है, क्या है, पैसिव है, क्या बनाएंगे हम इसका, एक्टिव बनाएंगे, तो अब हम जब एक्टिव बना रहें, तो एक्टिव का म इसलिए इसमें आधा structure बदला जाता है, और इस बाले को पढ़कर देख लो आप इसमें कुछ भी नहीं कर रही थी, यह कुछ नहीं कर रही थी, यह पैसे वे तुमने कहा, तो पैसे में क्या होता, दूर पीछे होता, दूर पीछे क्या है, उसे तुम आगे लिया, इसे पीछ कुछ लिखा नहीं आपर, हाँ, तो भई इसका दूर यह था, तो इसका दूर यहीं तो रहेगा, अगर इसे हिलाया तो पैसे फिर सन नहीं बन जाएगा, तो इसमें हमने आधा से इंटर्स मना दिया है, हो रही बास में आगी, चले आगे, अब तो आगया होगा, बाहर जो आपको बताया था, कि सेंटेस कही तरह से बनाए जाते हैं, कही तरह से बनते हैं, यह तो हमें समझना पड़ेगा, सारे स्ट्रॉक्चिर अपनी से, मैंने का, I want him to dance, I want him to dance, यह active है, dance कर रहा है हिम, उसके पहले है, और want कर रहा है उसके पहले है, लेकिन अकर मैंने का, I want the room को पीछे पहुचाया, तो तुम्हें पता ही नहीं पैसे बना रहे हो, want का आय वहीं लिखा रहेगा, भी आगे पढ़ाऊंगा आपको इन्फिनिटी वाला, किसी बच्चे ने कल पूछा था, जैपूर से, वो टाइम आरा में बताने हैं, आपको छूटे का, कुछ भी नही पैसिब का क्या बनेंगे आप, तरीका कोई भी हो, पैसिब का क्या बनेगा, अक्तिव और अक्तिव का क्या बनेगा, पैसिब बनेगा, I want the room to be cleaned by him का बनेगा, I want him to clean the room, ये मत बना देना, he is wanted, पता नहीं क्या क्या करके, वो गलत हो जाएगा, option दिया होगा, गलत हो बना, चले यागे, बता है, बता है, they say that he did that, they say that he did that, actually options के साथ ज्यादा बहतर होता, मैं इसके चार तरे से बना दूँगा, आपको बता नहीं क्या answer क्या आपके बस, they said that he did that, आप ही बता हूँगा, यह रफ कर दूँ, यह रफ कर दूँ, चलें आगे देखें, हाँ, इसमें डूवर पहले है, तो फिर पैसे हुआ क्यों, हुआ क्यों, इसमें 3rd form कहां दिख रही है, इसका डूवर कहां है, इसका डूवर को देखते हैं, इसका डूवर क्या था, यह रफ कहां है, इसका डूवर क्या था, यह गलात हो, सोमवार से पनिश करा रहा है, हिंदी निकाल लिया, अगरो क्या था, कुछ भी निखालो, एक्साम में थोड़ी बुझेगा, चलें आगे, चलें आगे, चलें जी, जब मैं तुम्हें डराइब बता रहूं, डराइब कैसे करते हैं, स्टेब बता रहा हो, तो भाँ निया दोगा मुझे, हो जाएगा, फर्मुला भूल जाएगे, अगर आपको यह निपता कैसे बन रहा है, अब आप नंबर कौँसा लिखेंगे, दो नंबर होगे ना, पह वर्व के बाद अगर प्रेपोजिशन आ गया तो तुम क्या कहोगे है यह कहो गêu pass है अब जानारियो बदल गया है सिनारियो बदल गया आप पैसी बनाके समय कॉनसी फार्म जो preposition लिखा गया था पहले, उसे पहले ही लिख दोगे, जो लिखा था उसे मही लिख देना, क्योंकि no passive कभी option नहीं आता, अब जो preposition तुम्हे लेना, तुम यहां लेना, यह बन गया passive, एक्जामपल देकर समझाता हूं, इस से आसान कुछ भी नहीं, पहले आप नोट कर लो कुछ से, लिख लेया सभी ने, लिख लेया, हाँ, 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 मैंने आपको बता दिया, एक्जाम में कभी no passive option नहीं आएगा, जो sentence आएगा, उसका passive बढ़ाना पड़ेगा, और बता दूँ, अगर no passive कभी option आगे, तो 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 question भी मत पढ़ना, वही गोला काला कर देना, अपने आप वही answer है, यह मेरा तजरूबा कहता है, इस से clear, आज तक no passive का option नहीं आया, अगर no passive का option आया, तो मैं कहूंगा कि question और option पढ़ना ही मत, no passive बढ़ना गोला काला कर देना, guarantee मेरी वो number तुमारे मिल जाएगे, एक paper को सेट करने के psychology एक methodology होती है, एक method होता से, जो options दे जाते हैं, अगर आपने उसकी psychology पकड़ दी ना, तो 80% तो आपने का यहाँ करेगा, जो जादा गिसे गाना उसी का भीक्सित होता है, उचाये paper set करने वाला हो, एक यह प्रिपर करने वाला हो, एक टामे के clear, जिसने इसको जितना use कर लिया उसको उतना चलेगा, field अलग लग होती है, वो अपनी field में मारती हो, वो रिक्षा एक पर चल अगले वाले पे, तुम चला लोगे क्या, तुम पेपर सेट करते रहो, पार्ट में डिवाइट करते रहो, अपना-पना काम है, तो जो options आते हैं, उसकी psychology होती है, आपको पता चल जाएगा, जब भी कभी ऐसा आता है, जब भी close test में ना, दो options एक जैसे लिखे हो, मतलब एक syn synonym, दो synonym, दो antonym, ऐसा कुछ लिखा हो, तो तुम यह ध्यान लखना, जिसे दो question आगा, एक लिखा good और एक bad, और यह दो अगले वाले बिल्कुल अलग है, यह जो अलग अलग है यह answer ही नहीं, यह तो good answer यह bad answer है, यह कोई grammar नहीं है, यह कोई trick नहीं है, यह observation है, यह उसकी clear, तो यह observe करके बता चलता है, यह कोई grammar का point नहीं है, अब observe करोगे, अच्छा, जब दो-चार paper हो जाते हैं, तुम्हारे number आ जाते हैं, तब उजागता, यह मैं क्या कर रहा था भी थक, लगता मेरी बात पकड़ ली लोगोंने, डिटा में की clear, यह होता है, और अगर एक option मिलकुल, अगर तीन सनौनी में, तो इहें मत पढ़ना, यह answer है, अगर तीन सनौनी में, तो वह मत पढ़ना, यह answer है, अब हमें रहा नहीं होता है, पहले तो होता था, आप शाद बदल दिया उनोंने, ऐसा हो जाता है, वो भी change करते रहते हैं, चलिए, इसका example देखें, he, तो यह जो exam में आएगा, इसमें कभी भी no passive का option नहीं होगा, तो हम ऐसे बनाएंगे, दिखना देना, क्या लिखाएं, he laughed at her, he हमारा क्या हो गया, laugh हमारी क्या हो गई, और at हमारा क्या हो गया, कुछ कहते हैं at preposition, कुछ कहते हैं phrasal verb, तो मैं जो मानना वो मानते रहो, यह फंडा लगाते रहो, हर को आगे लाओ, क्या हो गया, यह वो अपकी कौन सी form थी, तो बोलो क्या बनेगा, she was laughed at by him, जो by तो मैं लिखना at के बाद लिखो, did I make it clear, she was, यह तो पता है कहां से आया, यह हमारे चार्ट से आगया, और वो लिखा ता लिखा रहा by करके हमने लिख we should not, we should not look down upon the poor, we should not look down upon the poor, हमें गरीबों को घणा की दर्शी से नहीं देखना चाहिए, should हमारी helping verb है, look down upon पूरी वब मानी जाएगी, और यह हमारा क्या माना जाएगा, object, उठा कर आगे लाओ, बोलो जी क्या बनेगा, yes, the poor, should, model का बनाते हैं पैसिव तो क्या आता है, be, should not be, looked, down upon by us, by us लिख भी सकते हैं और नहीं भी, क्योंकि जब भी कोई general instructions होते हैं, उनमें doer हटा ही जा सकते हैं, everybody, we, you, हटा ही जा सकते हैं, इसे clear, अगर मैंने का जब भी तुम दो और दो जोडते हो, तुमें चार ही मिलेगा, तो यह तुम ही नहीं और मैं भी करूंगा, तब होगा, वो भी करेगा, तब भी होगा, तो ऐसे में बायू हटा सकते हैं, हम बोलेंगे, whenever two and two are added, four is received, और four is the result, इसे clear, यह वाद समझ में आ गई, जो proposition लिखी थी, वो लिखी रही, हमें जो लेना था अपने, पास से ले लिया, कोई दिकत, मैंने कहा, he turned down my request, एक्शाम में he turned down my request, उसने में रिक्वेस्ट को reject कर दिया, refuse किया, तो आप बोलेंगे, my request was turned down by him, is it clear, he will take over your company, my company or his company will be taken over by him, is it clear, I cannot zip through this work, I cannot zip through this work, मैं इस काम को zip through नहीं कर सकता, zip through क्या होता है, एक phrase love भायात की होगी आपने, वह कैब नहीं किया, वह कर दो कर सकता है, तो मैं नहीं बता हूंगा, ठीक है, यह काम zip through नहीं किया, मैं ऐसे ही बढ़ा हूंगा, यह काम zip through नहीं किया सकता, क्या बन जागा, this work cannot be zipped through by me, zip through का मतलब होता है, किसी काम को बहुत जल्दी करना, निप्टा देना, zip through, एक phrase love भाया है, तो आ गया समझ में, जो preposition लिखा, उसे वहीं लिखा रहने देना, बाकि चार्ट, subject को, और object को, subject बना देंगे, मतलब, किया लिखा है, जाएगा या नहीं जाएगा, हटाना है, मतलब समझानी बात, question है तुम्हेरे पास, सारा दोश मेरा है, निकालो question मताओ, आप कब बदलोग है अपने आपको, निकालो question मताओ मुझे फटाक से, do not blame me directly, आप का ही है, सब अइसे नहीं करते भाई, मुझे भी लाओ, sheet जल्दी से, और आगे चलते हैं फिर, कई बच्चे बहुत पढ़ लिख जाते हैं, आप लोग सारे पढ़े लिखे हो, ठीक है, लेकिन एक चीज जो आपको अपने नेचर में रखनी चाहिए, वो है तुम्हारा, याला ना, सत्रार नमर कौन सा? सत्रा, सत्रार कर्मज वाला दे दिया है इसने, एरोला क्या अगा, एरोला क्या, तुम्हारा दो, ये क्रमज वाला है, सत्रार नमर गांधी जी वाउज रिपीटित अल ओर टे वर्ल्ड बाइ द पीबल, अचा यह अटा दिया है C पाट रॉंग बता दिया है कौँछा C C अटा दिया है 17 नंबर C Gandhiji was repeated all over the world by the people by the people no error है C पाट हट जाएगा तो sentence तो रहेगा दो ही पाट में A और B C हो गई ही नहीं ऐसा कभी exam में आता है कि C में ऐसा correction किया जाए कि C पूरा हट जाए आई ऐसा नहीं होता ठीक है आप ना लिखते वो सही था ऐसा error नहीं होता कभी भी मैं समझ किया अच्छा question तभी मैं कहा तो दिखाओ आप मैं यह नहीं समझ पा रहा थे कि error का question है या फिर options में आप passive बना रहे हो अगर options के passive बनाओगे तो हम helpless होते हैं is that clear? मैं यहां कुछ गलत कर दूँ should be ना लिखूँ हां? और bias लिख दूँ तो यह गलत हो जाएगा और एक मैं bias ना लिखूँ लेकिं should be लिखूँ वो सही हो जाएगा समझरों मैंने क्यों पूछा question कौन सा है क्योंकि error में तो भाई कोई option नहीं होता ABCD करना होता है लेकि जब passive बनाओगे तो चार options होते हैं अगर तीन गलत हैं तो चौथा फिर मजबूरी में लेना पड़ेगा चलिए वास के साथ क्यों? तो यह पैसे से पैसिव है ना? वास से भी तो पैसिव बनता है यह पहले second form था और उसका पैसिव बना है वास वर से second form का पैसिव कैसे बनाते हैं वास वर third form से ना? तो यह वास वर third form इसलिए आई है पहले वीटू था the people repeated Gandhiji all over the world उसका बन गया was repeated पहले वास वर नहीं था, ठीक है? चले आगे यह नंबर समझ वे थार्ड आसान था, चौथा देखते है बता हू क्या पता चले? second form है third form है? second form है third form के लिए दुखो ना, बुक में वो दिया होता है बहुत pages होते है नहीं तो आपको यह पता है बार-बार third form बिना helping वाब? बस wanted, want, wanted, wanted होता है second भी है, third भी है अकेला wanted वी टू है और was wanted, has wanted यह हो जाएगा third form, समझ गे ना? helping के साथ होते हैं, ठीक है? चले आगे चलते हैं point number four देखते है point number four point number four देखते है इस बाले हैं, अगर पैसी बने दो, क्या बनेगा? देखो भाई, question था जिसका they say that he did it इसका एक पैसे अभी पढ़ाने जा रहा हो, आपको that का funder पढ़ाऊंगा एक तो बन सकता है, it is said it is said by them, लिखे है या ना लिखे है, option पर depend करता है that, आगे बताओ, he did that same, it is said that he did that, correct एक option ये बनेगा, दूसरा ये बन सकता है it is said that, that was, आगे बताओ, that was done by him, एक ये बनेगा clear? तीसरा क्या बन सकता है? he is said to have done that, he is said to have done that, he is said to have done that, ये बन सकता है, मेरी बासन में आरी है, चौथा ये बन सकता है that he did that, that he did that is said by them चारो एक्जाम में नहीं आएंगे जब ये एक्जाम में आएगा तो हम टिक नहीं कर पाएंगे ये वाल आपको बहुत कंफूज करता है, ये कैसे बनता है, he is said to have done that, ये मैं आपको बता दूँगा, इसली लिए गया, क्योंकि क्या लिखा है? और to have इसली लिखा गया, अगर मैं to do लिख देता है, समझना, he is said to do, तो मैंने आपको बता, to do अगर लिखो गए तो इनिफि तब use होता, जब काम अभी होने को है, ये तो हो चुका है, या तो gerund लिखूँ, होना काम कौन दिखाता है, gerund, और या तो perfect infinitive दिखाता है, तो क्योंकि काम पहले हुआ, कहा बाद में जा रहा है, इसली to have done लिखा है, did I make it clear? अगर यहाँ sad होता, क्या होता? sad होता, तो पस कर देते हैं, वाज कर देते हैं, क्या मरी बास हम जा रही है, तो options पर depend करता है, इन में से कोई ने को एक option आपको मिल गया होगा, exam में tick कर लेंगे, ठीक है? तो बचार नूट को रहा है, इसका number आ रहा है, मैं पढ़ाने जा रहा हूँ इसको, चलें अगला देखें number कौन सा चौथा number, guys, कई बार हमारे पास ना दो सेंटेंसे जुड़े होते हैं, किस से, किस से guys, क्या लिखा, conjunction से, इधर भी और इधर भी, conjunction से दो सेंटेंसे जुड़े होते हैं, देखो यह ऐसा है, अगर दोनों का पैसी बन सकता तो दोनों का पैसी बनाया जाएगा, सकता है समझ इसका नहीं बनेगा, है, पैले से ता पैसी नहीं बनेगा, एक और सिच्विशन, ऑब्जेक नहीं होगा, इनमें से जिनका बन सकता पैसी बना देना, जिनका बन सकता का मतलब जीहां, दो ही मतलब होते हैं, या तो उसमें ऑब्जेक नहीं किसी एक में, दोनों में ऑब्ज changes, this, changes, और this part, बोलो क्या, changes, अब ये changes का मतलब optional है, किसी पार्ट में अगर object नहीं है, मैंने का the patient had died, या the patient had taken the medicine before the doctor came, सुन्ड़े हो, क्या, the patient had taken the medicine before the doctor came, तो the doctor came में कोई object, उसका passive, clear, लेकि उधर बाले का बन जाएगा, the medicine had been taken by the patient before the doctor came, गर दोनों में object है, तो दोनों ही पार्ट किये जाएगे, मेरी बाद सम्झारी है, अगर दोनों passive है, दोनों active बना देना, दोनों active है, दोनों बन सकते बना देना, और अगर एक active और एक passive है, जिसका passive उसका active बना देना, जिसका active उसका passive बना देना, ये conversion सिखा और आहूं कैसे खा रहा हूं और में ऐसा नहीं हो ता यह थो फूरा Sub Of Water ्षिध होटा है लेकिन जब करांब कर दो देला किता है तो इसा थे चर्द सुझ रही है कि दोनोप पर प्रसेंगे और प्योंडेश हैो और possible का में तब समझगे, object नहीं होगा तो passive नहीं बनेगा, यह ची लिख रहे हो आप, लिख लो, example अभी थोड़ी देर में दूँगा, note करें इस बात को, हाँ बताए, हाँ जी हाँ, sentence में लिखा के हो तो language क्या लिखी होती है, समझ रहे हो, क्या लिखी होती है, तो जो है, तुम उसको change कर दोगे, active को बना दोगे, passive और passive को बना दोगे, active को दिक्कत परिशानी तो बताओ, चले आगे, चले अब देखते हैं अगला number, बोट पर देखें सारे, number 5, number 5, मैंने अपको क्या सिखाया इस बात को समझ लो, बहुत देखें से क्या लिखाएं, यह भी तो conjunction होता है, लेकिन एक बात इसमें ध्यान खना, यह जो पार्ट होता है, यह वाला, यह वाला पार्ट, यह must be changed होता है, समझ गे मैं क्या कर रहा हूँ, यह हिस्सा जरूर बदला जाएगा, चाहे इसमें object हो, यह ना हो, उसका logic और reason होता है, वो जो that करके अभी हमने लिखा था था न, they say that, वो that इसका object होता है, वो that इसका object होता है, sentence की शुरूर बात यहां से होती है, क्यों वहां से होती है, sentence का passive बनाता है हम, तो जब यहां से शुरू करेंगे, तो sentence यहां से बन गया, यह दो that clause होता है, noun clause होता है, subordinating में noun clause होता है, यह अभी के लिए अभी है ध्यानक को, कि that के पहले वाले clause का passive जरूर बनाते है, object दिया हो, तो subject object बदल कर बनाते हैं, ना दिया हो, तो अभी जिखाया था, it is said, it was said, it is believed, it is assumed, बन जाता है, that के बात का क्या होगा, that के बात का क्या होगा, जो हो सकता हो करेंगे, अभी वहां पर किया था न, क्या किया था है, एक जगे मैंने वह ऐसा ही लिख दिया था, एक जगे उसका passive बना दिया था, optional का मतलब समझ रहो, अगर passive बन सकता है, तो बना देंगे, बन सकता है, लेकिन exam में नहीं आया, कोई बात नहीं, इस पर पूरा ध्यान देना, मेरी बात समझ रहो, मैं क्या करा हूँ, क्या, that के पहले वाले का passive बनना, mandatory है, बाद वाला बना दिया, तो tick कर देना, एक ऐसा option आ जाए, जिसमें इधर का भी passive बना, और इधर का भी passive बना, एक ऐसा option आ जाए, जिसमें इधर का passive बना, इधर का नहीं बना, कौँ से tick करोगे, जिसमें दोनों convert हुए है, क्या मेरी बात समझ में आ रही है, जिसमें दोनों convert हुए है, उसे बनाएंगे, clear है, कैसे बनाते हैं, इस अब आपको पता ही बताए, say लिखा होगा, तो is and are said, said लिखा होगा, तो was but said, has said, तो has been said, और have been said, is saying, is being said, और am being said, और are being said, chart तो ही चलेगा, जो चल रहा था, चले आगे, अगला दिखते है, नमबर छे दिखते है, यह असाने तो example एक साथ दे दूँगा, कोई बहुत टिपकल नहीं है यह, कभी-कभी ऐसा लिखा होता है, जो इसमें क्या काम हो रहा है, non action verb है यह, compliment है लिखा हुआ जो लिखा है, फिर भी passive बना रहे है क्योंकि no passive option निया था, तो भाई यह structure ले लिया हमने किसमे, active में, इसका passive देखना कैसे बनेगा, बोलो, पता है आपको, it is time for, it is time for, और यह आगया object, passive निज़र आ रहा है आपको यह, बन गया पैसे, अब आपको के सर आपने कहा था, इस MR में बिंग जोड़ देते हैं, तो मैंने वहीं आपको बताया था, बिंग तब जोड़ देते हैं, जब पहले से ING फॉर्म हो, इसमें ING फॉर्म तो है नहीं, तो बिंग कहां से जोड़त होते थे ना, जब कोई continuous tense होता, tense नहीं बदलते हैं, being जुड़ने का मतलब, tense बदल गया, लिखो इसका example अभी देता हूँ, समझ आ रहा सभी को, कई बच्चे आने कम होगे इस बैच में क्या बात है, एक्जाम चल रहा है कोई, है कौन से, graduation exam चल लहा है, क्या हुआ हुआ, क्यों घर क्यों चले गए, अरे यार दिरू, लिख लिख लिया, example दो इसका, हाँ, बताए, कौन से बला, या बला, हाँ, कर सकते हैं, लेकिन, सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन अगर एक वैसा ही option दिया हो, जिसमें ये पीछे लिखा हो, और एक आगे वाला, तो जैसा लिखा अगर question में before से शुरुवात थी, तो तो मांसर भी before से लेना, एक मेरी ट्रिक मालो हमेशा के लिए, यह मैं तुम्हें बारबाट नहीं समझा पाऊँगा, क्योंकि कोई sentence कैसा कभ लिखा जाता, यह कोई नहीं पढ़ाता और अमें समझ में नहीं आता, अगर sentence के शुरुवा सारे option गलत, तीन गलत, एक चौथा ही टीक निकल पा रहा है, जिसमें before, बीच में लिखा है, इसलिए voice and narration दो topics ऐसे होते हैं, जिसमें हम सही नहीं गलत ढूंडते हैं, क्या ढूंडते हैं, गलत ढूंडते हैं, दो पूरी तेरह गलत हो गए और दो हो गए एक में before पहले, ए यहीं पर, जैसे मैंने कहा, यहाँ example देखनें पहला, it is time to, it is time to open the shop, it is time to open the shop, तो भही, यह क्या बन जाएगा, it is time, बलो क्या बनेगा, for the shop, for the shop, should be opened, should be opened, हैं, should गलत हैं, जी हां, गलत हैं, और ऐसा option exam में आ जाया करता है, जब तो में इस time बोल रहे हो, अलड़ी advice कर रहे हो किसी को, यही चला है, और यह उदर लिख दिया जाता है, हम वो नहीं लेंगे, is it clear, आप दो sentence जोड़ कैसे हो, समझ में ही नहीं आ रहा, यह दो sentence होगे पूरे पूरे, subject, verb, subject, verb, दो subject किसे जोड़ें यह तो बताओ, प्रेपोजिशन से थोड़ी जुड़ता है, कंजांक्शन से जुड़ता है, technical reasons on में आ गया, नहीं लिखा जाएगा ऐसा, आप यह तो बी ओपन करेंगे, अब यह दो sentence नहीं है, is it clear, अब फॉर प्रेपोजिशन चलेगा, it is time for the shop to be opened, लेकि इसका एक और यह बना सकते हैं, the shop should be opened by now, कुछ चीज है ना, structure पर नहीं पढ़ा ही जा सकते हैं, it is time for the shop to be opened, यह हो जाएगा, by the way, इसमें कोई गलती हो जाए, opened कीजेगे, open आ जाए, बी ना लिखा हो, तो option में और देखलेंगे, द्यान से देखलेंगे, आप संझेंगे इस बात को, बी के साथ जब तक third form ना यह पैसिव नहीं बनेगा, और meaning change नहीं होना चाहिए, कॉन स it is time, by now, by now, by now, by now time को दिखा रहा है, by door नहीं है, by now मतलब अभी तक, it is time, to, invite him, it is time, for him, it is time for him, it is time for him, it is time for him to, help them और चौता यहां देखलेंगे it is time for the topic it is time for the topic to be to be to be finished कल अम्हेन कोई प्रॉपर ली वाला कुछ ए कुछ अ-कॉशन किया تھ तगया के प्रॉपरलि वो वो व्ट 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 वी वाद्मोंस दो व्ट प्रॉपर्ली असा करके उसमने पर उप्सटेसिंट में आपार आपीड़ दॉन हमार में कुल्छा जाता हैud ज्वह कॉश्चन पूछा था आपने। कि ए्धारम कुछ्ड वाइस किया कि प्राफरटा कॉष्चन के बाद भुक में लिख की यह लिखा गया है लेकिते हुझे आ games ऐखर आप यह पता आपको पैसे वाश्य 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 गलतिया होती है, जब एक्जाम में को जाते हैं, उस्से बनाने को कहो कि मैं कुछ और बना दूंगा, और रो सही होगा, पूरी तरह सही बनाऊंगा, अब एक्जाम में क्या करता है, मैंने आपको बदाया था, he has not slept in his bed, उसका भी his bed has not been slept in by him, नहीं जाने क्या मतलब निकालना चाहरा है, कोई मतलब नहीं होता, तो properly done होना चाहिए था, done properly नहीं होना चाहिए था, done properly उसने तब लिया होगा, जो बाकी के options पूरी तरह गलत रहे होगे, otherwise manner को हम वीधरी के पहले लेते हैं, अब ये questions कर लेते हैं, it is time to invite him, ब for him to be invited, it is time for him to be invited, मेरी बात समझ में आगई, अगला, it is time for him to help them, क्या बनाऊगे, बोलो, ये सेंटर से active voice है, पैसे बनेगा, क्या बनाएंगे, it is time, आगे बताओ, it is time for him, for them, अरे बोलो भाई, it is time for, क्या लिखो, मत्म मैंने जरा सा बदल दिया, तो तुम पूरे बदल गए, दिवांग लेका हो ना, अरे इसमें करने वाले का नाम दिया हुए, ये doer हो जो क्या करेग, help करेगा, पीछे ले जाओ ना, काह तक समझा पैसे में doer अपने action के पहले नहीं आता, कौन help करेगा, तो पीछे ले जाओ, तब ही तो पैसे बनेगा, तो सोच किया रहे हो, हम फॉर फॉर करें, for him, for them, अरे भाई, them की help हो रही है, he कर रहा है, he को पीछे ले जाएंगे, them को आगे ले आएंगे, बोलो क्या बोलेंगे, it is time for them to be helped, मेरी बात समझ में आ रही है, नहीं आ रही है, by क्या हो जाएगा, अगर समझोगे नहीं, तो वहां for him, चपका क्या जाओगे, मीनिंग तो निकालोगे, मदद कौन कर रहा है, तो पीछे जाएगा, और जिनकी मदद हो रही हो आगे आ जाएगा, it is time for them to be helped by him, बो it is time for the topic to be finished, ये पहले से ही passive voice है, कैसा है ये, passive voice है, इसमें दूर का नहीं पता, तो it is time to finish, दा आ रहा है समझ में, दूर दिया हो तो पीछे ले जाना, ना दिया हो तो अच्छी बात है, इसमें दूर का पता किसने फिनिश किया, ना इसमें पता किसने फिनिश किया, तो दूर ना होने पर passive हो जाता है, ये, दूर ना हो सेंटेस पैसे हो जाता है, कब होता है, ये, वीधरी, यार तुम लोग कब मेरे question के सही answer देना शुरू करोगे, ना जाने वो दिन कब किसको देरो आपस ही में, मैं पूछ रहो मुझे बताओ ना, मैं क्या बता रहा हूं, डूर ना हो, मैंने कहा तक किसी और का डूर नहीं ढूर नहीं, ढूर ढूर ढूरते हैं, वो अब की, बस, third form हो तब दूर का अब जो है पंगा देखो, नहीं तो sentence active होगा, इसका डूर क यू है यू, रह यार बोलता कौन है, बोलता कौन है, आए बोलता है, यू बोलता है, आए बोलता है, और यू सुनता है, तो जब इस sentence बोला जाएगा, तो सुनेगा कौन, तो कौन ये topic कहतम करेगा, हम ना समझेंगे, मेरी हाइट कम होगे 6-4 फुट पे आगया, ये समझा समझा के घड़े-घड़े, लेकिन हम नहीं समझ रहे इस बात को, कोई बात में, और भी कई लोग नहीं समझते मार्केट में, चले आगे, ये समझ में आगया सभी को, right, active में dover होता है, लिखा जाय तो भी होगा, नही होगा, एक ही dover चिपा सकते है, वो होता ही हो, मैं तुम सही कह रहा हूँ, कहने का तरीका बदल दिया है, बस, मैं तुम सही कह रहा हूँ, finish the topic, क्या कह रहा हूँ, finish the topic, तो understood नहीं कि time आगया, finish the topic, और वसी बात को बोल दिया है, मैंने, it is time to finish the topic, तब भी तो यह है, इधर चलो यह उधर चलो, चले आगे, चली रफ करता हूँ, अगला एक और पॉइंट देखते है, हाँ दे रहा हूँ, चार पार एक जंपल दे रहा हूँ, एक पॉइंट और अचा से दिमाग में आ रहा है मेरा, रफ कर दू, चार पांच का बहुत आसान है, इसलिए मैं नबर देखें, नबर साथ, नबर सेट, नबर सेवन किया कहता है, जलो से समझेंगे, आप इनिफिनिट्टिव का का पैसिव जानते हो, इनिफिनिट्टिव का पैसिव, यस, र sickness, क्या होता है इनिफिनिटीव का का ह। टू भी, हाँ, टू भी, थर्ड फर्म, टू भी, थर्ड फर्म, ठीक है, कब लगाते हैं, इंफिनिटिव का पैसिव, जब वो, सेंटेंस पैसिव वाइज में होगा, या दखना, इंफिनिटिव का पैसिव होना, और सेंटेंस पैसिव वाइज में होना, दो बाते हैं, सेंटेंस पैसिव वाइज में होना और इंफिनिटिव पैसिव में होना दो बाते हैं इंफिनिटिव पैसिव में तब लिखा जाएगा जब इंफिनिटिव वाले काम को करने वाले का पता ना हो और पैसिव का बनता है जब इन्फिनिटिव वाले काम को करने वाले का या तो पता ना हो या उसके बाद में लिखा हो तब इन्फिनिटिव का पैसिव बना देना सेंटेंस की पैसिव की क्या बात हुई sentence की passive की बात होती है verb और भी finite verb कौँसी verb finite verb का अगर passive है तो sentence का passive है gerund का passive है तो sentence का passive नहीं है infinitive का passive है तो sentence का passive नहीं है are you getting my point or not? sentence कि sense में है उसका पता चलता है finite verb से sentence का passive बनता है finite verb के passive से बाकि non finite का passive बना तो non finite का passive बना did I make it clear? लेकिन हमारे पास exam में no passive या no active का कोई option नहीं आता, देखो मैं क्या बताना चाह रहा हूँ, active structure देखो, structure लिखने से पहले इस sentence देखो, she wants him to solve this question, पैशानो, sentence active या passive, active या passive है, सबको पता है, क्योंकि wants कौन कर रहा, और solve कौन कर रहा, बस doer अपने पहले लिखे हो sentence active ही रहता है, और वैसे भी third form है कहाँ, doer की क्या जोद पड़ गई, sentence कैसा हो गया, active, समझना, अब मैं जब इसका passive बनाऊंगा, तो कहीं हम इसे देखेंगे wants जो की S or E S है, S or E S का पैसी बनाते समें हम क्या लिखते हैं, is M, R, ये लिखते हैं, बताओ क्या बनेगा, बता दू, बलो, he is wanted, he is wanted to solve the question by her, ये बन जाएगा, हां, क्यों नहीं बनेगा, किसका, हां तो पैसे में यही तो होता है, object आगए आता है, सब्सक्राइब, क्या ये him wants का object है, है, इसका पैसे बताता हो, फिर दिमांग लगाएंगे, she wants this question to be solved by him, ये बनेगा, वो is wanted वाला नहीं बनेगा, या तो मैं भी structure board पे लिखूँ और सीधा, rule no.7 आप देखेंगे, सीधे लगा देगे, ऐसा क्यों होरा, मैं सम्झा देता हूं, ये जो him है ना, वो इसका object नहीं है, क्या ये कोई काम है, बहुलो, action verbs का पैसिव बनता है, non-action थोड़ी बनता है, काम तो ये है, solve कर देना, did I make it clear or not, ये ही reason है कि इसमें him को आगे ले जाकर पैसिव नहीं बनते है, आप इस infinitive का पैसिव बनते है, और infinitive का पैसिव तब ही बनाएंगे ना, जब उसका doer उसके बाद में हो या ना हो, question, इस infinitive का क्या है, और doer कौन है इसका, आगया पीछे, B form आगे, 3rd form आगे पैसिव बन गया, B form आगे, 3rd form आगे पैसिव बन गया, और doer भी बाद में आगया, यह इसका पैसिव है, सीधा structure board पे लिखूँगा, नहीं समझना, structure ato, अभी लिखने जा रहा हूँ, ऐसा क्यों होता है, इसमें अकस्तर want आएगा, want आएगा, like आएगा, ऐसी verbs लिखी होती हैं, जो हमें देखने पर लगती हैं कि वो क्या है, object है, sorry, action verbs हैं, तो उनके बाद हमें क्या लगता है, object, लिकिन ऐसा नहीं होता है, इसलिए infinitive part में कोई action हो रहा होता है, उसको हम convert कर लेते हैं, is that clear, कुछ बात समन में आ रही है, मैं लेखने जा रहा हूँ, यह structure यहाँ, देखो कैसे, हाँ, कुछा, नहीं, आप इसे transcript बोल सकते हैं, otherwise इसे जो हैं आप linking की तरह भी उस करते हैं, linking में इसमार was word भी आती है, देखें, get भी आता है, देखें, like भॉप भी आती है, तो linking के साथ साथ ऐसी भॉप जो अबजेक्ट नहीं लेती हूँ, उन्हें स्टेटिब भी बोलते हैं, यह पूरा अबजेक्ट है, निक अगर पूरा अबजेक्ट तो पूरे को आगे लिया हूँ, उसमें कौनसी आपता है, she is, she is wanted, नहीं, she to wants है न, he is wanted लिख सकते है, he is wanted to solve this question, कैसे, she is wanted कैसे करेंगे, she is wanted का मतलब उससे कोई कुछ चाहता है, बलकि she wants, she खुद कुछ चाहती है, तो she is wanted तो नहीं बन पा रहा है, समझे लो बात को न, तो देखो कैसे करेंगे, इसके स्पले active structure को समझो, guys, यह लिखा है क्या, यह क्या था, फिर यह क्या थी, main verb क्या थी, लेकिन जरूरी नहीं main verb सीधिया आ जाए, क्या हो सकता है, she would like to, she would like, यह सुनो, तो helping verb आ सकती है, उसके बाद यहां कोई main verb आईगी, और फिर आप लिखेंगे, यहां जो लिखेंगे, वो देखने में object होगा, लेकिन क्या होगा, him, object किसका, लग रहा है, subject किसका, समझ रहो ना, solve का वो क्या निकला, और इसका क्या निकला, यह, उसके बाद आपने 2 लिखा, फिर V1 लिखा, और फिर object लिखा, इसका एक passive और बना देता हूँ, ठीके, इसका passive structure और देख लो, इसका जब passive बनेगा तो कैसे बनेगा, subject वही लिखा रहेगा, यह जो OS है ना, OS, यह जाएगा पीछे और O उटकर आगया आएगा, ठीक है, इसे note कर लो, और इन तीनों के examples में आपको कल दूँगा, कैन्यांक्शन वाले दोनों और बोल देना यह इनिफिनिटिव वाला, इन तीनों के examples में कल आपको detail में दूँगा, कल आपको इस topic को खत्म कर लेंगे, ठीक है, फिर कोई दिक्कत कहीं से भी नहीं होगी आफ कहीं से करेंगे, कोशन सारे बन जाएंगे और फिर बार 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 में बता रहा हूं आपको कल का कल देख लेंगे बता दूंगा आपको फिर मैं आपको बार बता रहा हूं एक्टिव वाइस मतलब वाइस और निरेशन में दो टोपिक्स ऐसे होते हैं जिनमें हमें सही नहीं डूंडना होता है हमें गलत ढूंडना हो तो मैं बारवार आपको बता रहा हूं ठीक है रीजन क्या कुछ सही बनाने के तरीके बहुत सारे होते हैं और गलत वाले निकाल देंगे जैसे मीनिंग बदल रहा हो या पैसिव ना बना हो फिर जो बचेगा वो ले लिया जाता है ठीक है चली गईस मिलते कल थेंक्यों सो मच गण बारणी काईस क्या चला था लास्ट ख्लास में अहां वॉइस हाहां अच्छा हैंड़ाउट अब सभी के पास हैं दोनों ही तरह के हैंड़ाउट से आपके बास जड़ा एक बार handout निकालें कुछ कोश्यस में करा दूँ क्यों कुछ बच्चों को दिक्कतारी उसको करने में शायद हो नहीं पा रहे हैं जो भी है उसके बाद हम आपी जो दो चार पॉइंट्स रहते हैं उन्हें पढ़ेंगे ठीक है कलम लोग शायद वो लिख रहे थे ना करनमरजन वाला है उन्हें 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 पासी बनाने वाला एक तो मेरे पास है निचे भी है नहीं इसमें नहीं है कॉस्टिन टाइग वाइस हां नहीं यह वाला नहीं यह तो अर्रवाला है वे दूसा बनाने वाला जो था वो नहीं चार ओप्शन्स वाला कुछ नहीं हो रहे हैं यह यह आपके जो है एक तो अर्रवाला था और एक जो है आपका यह वाइस वाला था अब एक काम एक करो कि वाइस वाला जो अर्रवाले कॉशन्स थे एर्रवाले जिसमें 200 कॉशन्स थे ना कितने कर लिए होंगे पटास कर लिए होंगे आप लोगोंने सभी के पचास होगे पचास तक के डाउट ले लू मैं आज फिफ्टी तक में अगर कोई डाउट है तो बता दो फिफ्टी चार वर में खताम हो जाएगा न अच्छा अच्छा एक मिनट वही में काऊं वही इतो वह आला नारेशन वहाला है वहादिंग पड़ियो वाइसस में एक वही देना जो अभी दे रहे थी ना जो अबिश्य दे रहे थे वही देना अग्छा हाँ पार्शमा देखो अब यह है क्या the officers who were on inspection यह वाला है तो यह तो मैंने शाद बोट पर भी कराया था the officers who were on inspection in this factory were discovered many discrepancies है ना मैंने आपको बताया था discovered जो है अपने बाद object ले रहा है इसे passive में लिखा जाएगा active में लिखा जाएगा तो आप वर हटा देंगे ठीक है ना वर यहाँ drop करना पड़ेगा कोई परिशानी वर को हटा देंगे जब sentence का subject object वब के बाद और subject वब के पहले होता है तो structure होता है active voice इसलिए आपने वर डिसकवर्ड लिखना था ठीक है चलिए पांच में के बाद 10 था कोई और डाउट 37 था से 20 कोई डाउट 13 17 13 17 देखें सारे 13 लिखा है the teacher asked the students whether they could tell the name of the man who had been invented steam engine समझ गए? invent क्या किया गया है? steam engine वो वब के बाद है वब का object अगर वब के बाद होता है तो sentence active voice होता है had been गलत हो जाएगा who had invented हो जाएगा is that clear? सब को सम्म्यागी बाद? और यही था? पीछे को और दिया है? सम्म्यागी ना क्यों है? 17 17 देख लें 17 लिखा है गांधी जी was repeated all over the world by the people यह वेने कल अपको बताया था शाद पीछ यहां सगलत दिया यह no error है 17 नंबर no error है ठीक है? और बता दे कोई doubt 20 को गया अब तीस तक 15 भी है 15 as the first president of India Dr. Rajendra Prasad was known by all types of people in the world यह भी एक पॉइंट बाकी है कि कुछ वर्प्स जो है नहीं लेती है known और obliged to लेते हैं interested content engulfed in लेते हैं ठीक है ना? और satisfied, disgusted with लेते हैं surprised, shocked, alarmed, amazed, astonished at लेते हैं वो भी लिखाऊंगा बूट पर 28 और 60, 28 और 60 और देखें बिलकुल, 28 और 60 चलिए पहले आप बताएं तीस तक कोई doubt तो नहीं अब? चलिए आगे चलें अब 28 और डाउट है देख लें क्या लिखा है? she ought to be helped by him ought to be कुछ होते ही नहीं, ought to be helped by him हो जाए ठीक है? 37 क्या लिखा है? had the police not reached their on time, बहतरीन question एक्जाम में आया हुआ है had the police not reached their on time, तो क्या होता? क्या होता? तो robbers, नहीं, traders, traders would have robbed रॉब करना लूटना होता है और जिसको लूटा गया वो बताना चाहिए आपने कि भे मैंने किसे लूटा is it clear? तो rob जो है, transitive verb है, कैसी guys? और हर transitive verb अपने बाद क्या लेती है? और मैंने बार-बार चीक शिला कर आपको समझाया, जब एक transitive verb अपने बाद object ना ले तो गलत हो जाता है उसे या तो object दो, या उसका self दो, या क्या sentence का? पैसे बनाओ तो object में क्या लिख दू, मुझे तो पता नहीं किसे लूटा, तो आप उसे ही लूट लो, the traders would have been robbed वैपरी को लूट लिया गया होता, पैसे बना देंगे, जब तक या understanding clear नहीं होगी तब तक हम active passive खेलते रहेंगे, error नहीं कर पाएंगे, ठीक है? active से passive तो बना लेंगे अप, लेकिन error के questions नहीं बना पाएंगे आप से, वो गलत हो जाएगा, ठीक है? चलिए, यह हो गया, सहत्यस नमबर, 49, 39, in case you apologize, for having broken your promises, you will certainly be forgiven, forgiven, B के बाद second form तो कभी नहीं आते, या तो third form, या ING form, तो passive में forgiven आएगा, क्या एगा, forgiven आएगा, पचास तक कोई डाउट, जल्दी बताएं, भाई सहाव, जल्दी बताएं, अधे सहाव, या व्योगों, जल्दी इस आएगा, व्योगों, व्योगों हुआ एगा, सहाल कौछ नहीं एंगा, क्यों है, बताएं, नहीं एगा, जल्दी बताएंगा, जल्दी बताएं, voice, हम conversion की जो बात कर रहे थे, इसमें पचास questions तक देखते हैं, उसी में से 48, 45, 48, 45, तो 48, 45 भी देख लेते हैं, 45 लिखा है, he seriously wounded during the crossfire and was rushed to hospital, wounded, wounded, एक मिनट में कुछ सोच रहा हूँ, हाजी, wound मतलब होता है किसी को चोट पहुचाना, transitive love होती है, कैसी होती है, अगर आपने wounded लिखा तो बताना पड़ेगा आपने किसे चोट पहुचाई, वो आपने बताया नहीं, इसका मतलब उसे व्यक्ति ने चोट पहुचा ही नहीं, बलकि उसे खुद चोट पहुची है, और कर पहुची ही तो पैसे पना, तो क्या बन जाएगा, He was seriously wounded, और आगे देखो, पैसे भी लिखा हुए, तो पार्ट कौन सो रॉंग होग है इसका, ए, क्लेर वास अभी को, अड़त आलिस नंबर, The teacher said, years ago, it believed that the earth was flat, it believed, वर्शयों पूर्व, it ने बिलीव किया, कि प्रत्वी जो है वो flat है, it कौन है? क्या it believed कर सकता है, क्या it कभी मर सकता है, क्या it कभी सो सकता है, ऐसे काम it नहीं कर सकता है, तो it believed नहीं, it was believed, it believed करता नहीं था, ऐसा विफ्सुआज, मतलब ऐसा यकीन किया जाता था, it was believed हो जाएगा, क्लेरे हैं अभी को, फंडा वही है, बिलिव एक ट्रांसिजिव वह है, उसका object नहीं दिया, मैं बार बार समझा रहा हूँ, या तो object यह दो, या उसका पैसे बना दो, 32 गार देख ले, 32 तो दूसरे पेज पर है, यार, पीछे चले गए तुम, आगे चला गरो, पीछे मत आया करो, अच्छा तुम्हारे मज़े एक ही बेच पिए है, ओके, I was surprising, at not having seen her, even though she was standing, just beside my wife, हाँ, इसका मतलब है कि मैं बड़ा अश्यर चकित हुआ, जब मैं उसे तब भी ना देख पाया, जबकि वह मेरी पतनी के, पास खड़ी थी, इस बात पर मैं surprised था, या मैं surprised किसी को कर रहा था, surprise एक ट्रांस्टिव भब है, उसके बाद object आना चाहिए, तुमने object लिखा नहीं है, या तो object दे दो, या पैसे बना दो, तो I was surprised, है ना एक ही फंडा हर जगे वही फंडा लग रहा है, इतना बैठरी नुसका मैंने आपको जाएगा, इतना बढ़िया पढ़ाता हूँ, मैं आपको पता है, ठीक है, I was surprised होगा, क्या होगा, I was, वह उसे बात हसने वाली नहीं थी, सच बात है ये, हाँ कर दिया पर ओठीक है, I was surprising, ये सही हो जाएगा, अगर आप आप बाहर पढ़के देखो, और और कोई नहीं कराता है, एक्टिव से पैसी बनाते हैं, पैसी से एक्टिव बनाते हैं, एर्र कैसे जाते हैं, समझ में नहीं आता है, हाँ, क्या करो, अच्छा हाँ, इस बिए बिए इस बात का प्रमाड है, प्रितक्ष्यम किम प्रमाड में ऐसा नहीं होता, तो सब्सक्राम क्यों बैठे होता है, सही बात आपके, होगे questions, पचास तक दन, पचास के आगे कल करेंगे, ठीक है, कल करके आना आप लोग, मतलब यह की बीच में दो दिन का टाइम है, तो पूरे खतम कर लेना, 200, यह ना हो कि वोईस की प्रेक्टिशन इस ब कर लो, इसके डाउट में यही क्लास में ले लोगा, खतम करूँगा, अब हम आते कर नवर्जन में, अब हम चेंज करने वाले पर आते, यह चेंज करना इतना आसान है कि मैं बता नहीं सकता, बहुत आसान, एक्टिव से पैसी बनाना, पैसिव से अक्टिव बनाना, बड़ी ही आसान बात है, एक से दस तक कोई डाउट तो बताओ, पांच्वा, मैं अब कन्वर्जन करा रहा हूँ, एक्टिव पैसिव चेंज करा रहा हूँ, पांच्वा लिखा है, इट इस यूर ड्यूटी टु मेक टी एट एट एलेवन ओक्लॉक, देखो आसे कॉस्चिन एक्जाम में आते हैं, इट इस यूर ड्यूटी टु मेक टी एट एट एलावन ओक्लॉक, अच्छा किसी की ड्यूटी होना क्या होता है, ड्यूटी क्या, अगर मैं को तुमारी ड्यूटी है, तो यह अबलिगेशन है, मतलब यह काम मेंडिट्री है या उप्शनल है, बस समझ लो, इसका मतलब यह तुमसे कहा जाता है, तुम्हें ओर दिया जाता है, यू अर्रिक्वाइड जरूट है तुम्हें, यू अर्पोज़्टी इस तु बी मेंड बाई यू अट एलेवन ओक्लॉक, तो को डिफरेंस इस तू और हैस तू में डिफरेंस देखो, अगर मैंने का I have to teach, तो मतलब है कि मुझे पढ़ाना है, बे मन पढ़ाऊँगा मैं, और I am to teach, मेरा मन है मैं पढ़ाऊँगा, तो T is to be made का मतलब, खुशी-खुशी बनाई जाएगी, जबकि उपर क्या है, समझ रो ना, duty है, करता बे करना ही पड़ेगा तुमें, तो इस case में, supposed या ask गलत हो जाएगे, you are required का option लिया जाएगा, is that clear? हाला कि दिये हुए चारो ही sentences पैसिव वाइज है, लेकिन फिर भी जो meaning ना बदले, वो पैसिव वाइज लिया जाएगा, और, हां, suppose में, वो strong obligation नहीं होता, suppose को अंतर तब तुमसे आशा की जाती, you are expected, कहते हैं, you are not supposed to do it, तुमने कर दिया, तब बोलो, you are not supposed to do it, हां, बोलो, हां, बोलो, हो गया ना, हां, ऐसे ही questions आएगे, बहुत ध्यान चार पढ़ना होगा, जरूरी नहीं है, 25 में 25 कर लो, एक दो नहीं भी हों, तो, दिल छोटा नहीं करना, कि दुखी मत होना, सारे questions जरूरी नहीं होई जाएं, लेकिन ये जरूरी है कि गलत वाले attempt मत करके आओ, जो नहीं आते हैं, डाउट होने छोड़ देना भी, अच्छे नंबर पानी के तरफ बढ़ना होता है, सौ में सो attempt करना बहुत बड़ी बात नहीं होती, चीक है, 10 तक हो गए, 10 से 20, 6, 6 लिखा है, I don't like people keeping me waiting, I don't like, don't like, don't like, don't like, जब चारो में आप्शे don't like है, तो हमारी बचा क्या, पांच में एक और है, आप में ने बोला ना, चारो ही पैसे वे, मैं कहारो न, इस तू जब बोलते हैं, इस तू भी मेड, मैंने बता दिया, हैस तू मेक, मेक और इस तू मेक में क्या डिफरेंस होता है, इस तू में कोई काम विलिंग ली किया जाता है, हाँ वही मैं कहारो न, इस तू, मैंने का, I am to teach, और he is to teach, इसका मतलब है, वो खोशी-खोशी, विलिंग ली इस काम को करेगा, उपर तुमने बोले, दूटी है, दूटी तो करनी पड़ेगी, सोभी आट बजान है तो आए, आए, मन हो या ना हो, करना ही तुमारा दूटी तुमारा करता भी करना पड़ेगा, अबलिगेशन है तुमारा ही है, तो इस तू, एम तू, आर तू से ओबलिगेशन नहीं दिखता, उससे तो विलिंगनेस दिखाई जाती है, यह तो हैस्टू होता तो बात बनती, इसलिए रिक्वाइड ले लिया, ठीक है, अच्छा, कौंसा नमट शट्वा, दूखो हम कुछ नहीं कर सकते, जब चारों में डोंट लाइक लिखा हुआ है, तो शरुआट डोंट लाइक से होगी, इसलिए अगे की बाते देख लें, आइड लाइक पीपल आर केप्ट, यह कौंस यंगरिसी है, आइड लाइक कीपल वर वर वर, यह तो समझ नहीं आरा, आइड लाइक बिइंग केप्ट वेटिंग, इंतिजार किया जाना मुझे, अंतिजार करते रहना मुझे पसंद नहीं है, 15, पंदरा नंबर देखें, फटा फट, बिफॉर फेस्टिवल्स, अगे के बाद फुल स्टॉप नहीं है, ठीक है, कॉमा है वो, ठीक है, क्या लिखा पटे, समझ में आया मैं क्या करहा हूँ, यानि तेहवारों के पहले क्या होता, दुकानों मर भीड लगी होती है, में की, विमन की, बच्चों की, और वोई क्या कर रहे होते हैं, पर्चेस कर रहे हैं, खरीदारी कर रहे होते हैं, तो भाई, जब इनका हम बनाएंगे, तो क्या बनेगा, इसका अंसर कौन सा है, बी है, डी तो खुद में पैसे बे, और सी में तुमने वो तो बताया नहीं, थ्रॉंज वाला वर्ड नहीं लिया, समझ गे ना, है ना, मैंने का ना, आप सही मत धूंड़ना, आप गलट धूंड़ना, मैंने पहले ही कह आपको, सही मत धूंड़ना, गलट धूंड़ना और काम हो जाएगा, जली बताओ, 10 से 20 तक कोई और, 16 नमबर देखें, तो इसमें ये हो जाएगा, कौन सांसर होगा, C, it was not realized by the smuggler that their conversation was being recorded, और पहला क्या लिखा है, the smuggler did not realize that someone was recording their conversation, okay, B तो नहीं होगा, है ना, और D भी नहीं होगा, A और, C में से कौन सा है, it was not realized by the smuggler that their conversation was being recorded, हाँ, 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 वोई में कर रहो, आदा active और अदा क्या है, अचा, ऐसा option हमें मिला नहीं, जिसमें जो क्या हो, कि उस active वाले का passive बना दे और passive वाले का, तो मैंने अपको एक बात सिखा ही थी, कर साथ optional होता है, जबाँ है यदा है, यदा है भको, यदा के पहले वाला पार्ट होता है, असे बदलना ही पड़ता है, main sentence भी होता है, तो अचा, अच kep में क्या रहेंगे, एक बदलनों को तो तो क्या बन जाएगा, अचा ता, जागे न, इसलिए answer इसका लिए, that के पहले वाले part को convert जरूर किया जाएगा, और एक कौन सा था, did not realize that someone was recording their conversation, नहीं यह यह answer, C वाला है, हाँ, वो optional होता है, जिसमें दोनों बदले जाते हैं, फिर वो ही लेते हैं, ठीक है, 20 to 30, 20 to 30, 24, I am doing sums, sums, sums are being कोई भी नहीं है, I must be doing the sums, sums are being the sums, sums are done by me है, B में done guyp नहीं किया है, A में being guyp किया है, option A tick cross में being लिख लो, sums are being, ऐसे लिख लो, A में being छूट गया है, लिख लो, sums are being, ठीक है, sums are being, clear हो गया, चलिए, 40 तक, 40 तक, 34, कौँछा, 32, 32 लिखा है, A loin does not grass, however hungry he may be, eat, यहां गायब हो गया है, A loin does not eat grass, does not eat grass, however hungry he may be, तो grass is not eaten by a loin, ऐसे कहां लिखा है, A answer हो गया, A और C दुनों में है, नहीं, तो C में not कहीं और पहुच गया है, है न, not तो कहा होगा, क्या होगा, is not eaten होगा, आंसर हो गया, A, 34, 34 देखें, he was obliged to resign, he was obliged to resign, was वर के साथ, जब third form लिखते हैं, तो sentence पैले से ही passive होता है, इसका हम क्या बनाएंगे, तो active देखें कहां बना है, was obliged को वापस लाएंगे, तो V2 चाहिए होगा, क्या चाहिए होगा, क्या कहीं होगा, क्या कहीं वीटू लिखा है, बोलो, किसमें लिखा है, C, और, C में क्या लिखा है, circumstances obliged him to resign, resignation obliged him, बताएं क्या होगा, C, A, D, आप meaning समझते हो, या match करते हो, उदर लिखा शुगर, इदर लिखा शुगर मिला दिया, meaning भी समझना होता है, कोई बच्पन वाला, match वाला गेम थोड़, या column A, column B, उदर लिखा शुगर, इदर लिखा शुगर मिला दिया, S, meaning भी तो समझो, resignation obliged him, गलत है, circumstances obliged him to resign, परस्चितियों की वज़े से उसे resign करना पड़ा, ठीक है, answer C, होगा, होगा 50 तक सारे, 50 तक होगा, कोई डाउट और, नहीं, चले आगे, 46, do not speak until someone speaks to you, तब तक न बोलो, जब तक कोई तुम से न बोले, do not speak, do not speak, do not speak, हमारे पास options, यही हैं do not speak, तो आगे का passive yeses बनाएंगे, until someone speaks to you, until you are spoken to, until someone is spoken to, until you have been spoken to, तखो ऐसा है, speaks लिखा है, क्या लिखा है, तो speaks का जब passive बनेगा, तो is mr spoken बनेगा, is mr, तो is mr spoken कहां कहां लिखा है, एक a में और एक b में, एक a में, कौन सा होगा, बता दो, कौन सा होगा, a answer है, ठीक है, you को अठा कर आगे लाएंगे, और preposition जहां लिखा, उसे मही छोड़ देंगे, you are spoken to, ठीक है, चले भाई, आगे, पचास तक के questions आज ही हो गए, बाकी 200 पूरे ये और 200 पूरे वो जब करोगे, तो next class में पूरे ही डाउट में ले लूँगा, ज्यादा questions में बनेगी नहीं आपसे, मैं जानता हूं नहीं बनेगी, क्या नहीं है, नहीं है answers, किस वाले में, ये चेंज करने माले में, दिला दूँगा answer कोई बात नहीं, ठीक है, आँसर के दिला दूँगा, चलिए, आगे चलते हैं, जो हम पढ़ रहे थे, कल कितने points पढ़े थे हमने, अच्छा एक examples खुछ के रहते थे शायद, वह conjunction वाला था, और लास्ट में क्या पढ़ा था, तू, तू वाला, हाँ, conjunction ये example थे, और किसका example बाकी है, टाइम वाला हो गया था, और ये टू वाला ना, तो देखें, जो कल points हैं, उनको देखते हो चलते हैं, ध्यान से समझे जरा, पहला example, क्या लगा है, ये वोद लएक नियम टो, ये वोद लएक नियम टो, दाणस अदाणस, दाणस अगरत दाणस, भी ऑनस, वो चाहते हैं कि वह है एक खतरनाक बड़ा ही अच्छा डांस करें तो यह लिखा हुआ है यह हमारा सब्जेक्ट हो गया यह हमारी हल्पिंग वर्ब, यह में वर्ब, यह S.O. याद आया? यह तू, वी वन, और अग्रेट डांस उसका क्या हुआ? टर्म समझ रहे हूँ, का लास्ट वाला जो फाम लिला था उसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है? इसका अगर हम बना दें, तो He, sorry They Would like They would like A great dance A great Dance To be danced क्या मन जाएगा? To be danced By Him क्या मरी बाद संद में आरी है? संद में आरा ने आरा? पहला हमने क्या किया? जो S.O. था वो पिछे चला गया और O.T. कर यहां आ गया यही तो कल लिखा था हमने ऐसे तो कुछ दिखा होगा है ना? समझ रवरी बाद को? हमने पैसे बढाना है पैसे बढाने के लिए बी की फॉर मारनी चाहिए थर्ट फॉर मारना चाहिए और डूर वो उपके बाद होना चाहिए या नहीं होना चाहिए तो तुमने देखा एक doer तो पहले लिखा है कि like तो देख कर रहे हैं, लेकिन dance करने वाले doer dance के बात चले गाए है, तो ऐसे बना कि नहीं बना, मैंने यही आपको बताया था, ठीक है, दूसरा देखें, मैंने कहा, she wants them, she wants them to solve her questions, ठीक है, समझ रहों सारे, कोई परिशानी, they wants them to solve her questions, वह चाहती है कि वह उसके questions solve करें, तो बताओ जी कैसे बनेगा, she wants her, बोलो क्या, questions, आगे बोलो, to be solved by them, कोई परिशानी, नो परिशानी, third, third थेखे, no problem, थेखे, जैसे मैंने लिखा, he wanted them to be punished, he wanted them to be punished, वह चाहता था कि उन्हें punish किया जाए, he wanted them to be punished, मेरी वासन में आगी, देखर जी, हमें पैचाहना होगा, sentence active है या passive है, want कौन कर रहा है, he, और punish कौन कर रहा है, है, पता नहीं है, punish कर नहीं रहे है, बलकि punish हो रहे है, तो हम समझ गए कि be your third form भी है, और doer missing भी है, इसलिए क्या हो जाएगा, यह passive है, हम इसका बनाएंगे active, उस condition में, जब हमें doer का पता ना हो, जैसे मैं to be punished by them लिख देता, बाए हर लिख देता, तो यहां क्या हो जाएगा, he wanted someone अपने पास ले लो, commercial doer ले लो, या कुछ ऐसा ले लो, नहीं है तो हमने someone ले लिया, he wanted क्या, someone to punish them, punish them, he wanted someone to punish them, ठीक है जी, he wanted someone to punish them, यह तुवाला फंदा समझ में आगया आपको, yes or no, right, यहां हम infinitive का पैसे बना रहा है, किसका, infinitive का, infinitive का passive भी वैसे ही बनेगा, जो आम passive होते है, infinitive को करने वाला उसके पहले है, तो अगर करने वाला उसके बाद में है, तो वो क्या है, passive wise है, और infinitive का passive form क्या होता है, to be third form, to be third form, क्या मेरी बात समन में आगई, कुछ भी हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं है, यह तो मैंने भी संझाने के लिए दिया, अगले example दे रहा हूँ, यह सब उसमें नहीं लिखा हुआ है, यहाद रखना हम इसमें बना किसका passive रहे है, main verb का नहीं infinitive का, किसका, किसी भी third form का do, अगर उसके पहले नहीं तो sentence infinitive treat किया जाएगा, options दिये होंगे, हम उसे उस पर trick करेंगे, मैं कि, हाँ, बताएं, हाँ, अगर object लेंगे तो भी, देखो इन में क्या है, वो कहीं नहीं object तो बनी रहा है, फिर भी हम बना रहे हैं, देखो मैं बता रहा हूं, इसा क्यों होता है, अगर आगे वहां से बनाएंगे, जैसे wants का बना देंगे, they are wanted, ऐसा बना देंगे, तो they are wanted से पता है कि उसका meaning बदल जाएगा, is that clear? they are wanted से उसका meaning बदल जाएगा, और reason भी क्या होता है, a cup of tea नहीं होता है, I want a cup of tea होता है, यह reason होता है कि इस case में लिखने वाले इस verb को जो की देखने में object होता है, यह noun-pronoun, वह object में इसका compliment ही होता है, तो compliment को मा आगे लाने ही पाते हैं, तो गलत हो जाएगा, sentence गलत हो जाएगा, उसको वह ही लगते हैं, अगले वाला जो action ही परफॉर्म कर रहा है उसे बना देते हैं बैसे, that's the logic, is it clear? और अगर आपने लिखा कि they are wanted to punish, they are wanted to be punished by him, तो तो तुम्हें ऐसा नहीं लग रहा है, they are wanted to be punished by him, हा, जबकि punish वो कर नहीं रहा, ऐसा लगेगा, they are wanted to be punished by him, तो punished by him थोड़ी हो रहा है, punish तो कोई और ही कर रहा है, मेनी बतल जाएगा, यही reason होता है, क्योंकि वो ना इसके बारे में बता रहा होता है, compliment इसका है वो, इसको यहीं लिखना है उसको वहीं लिखना है, तो आगे वाले पार्ट को पैसे बना देते हैं, हां, जिसा भी मने किया है, I do not like people telling me what to do, exam में आया, I do not like people telling me what to do, मैं नहीं पसंद करता लोगों को बताएं मुझे क्या करना है, I do not like being told what to do, क्योंकि like, समझे ना, like उसके बाद वो action तो नहीं है, I do not like people, जो people who like का object नहीं है, is it clear? समझ रहों नहीं समझ रहों, वहना rule number कर लिखाई दिया था मैंने, हर चीज का अपना एक logic होता है, like स्टेटी वर्व होती है, state बताती है, वो मिन वर्व नहीं होती है, आपने का like want होता है, like want अच्छी तरह समझा सकता हूं, समझ में आ रहा होगा आपको, एक question और exam में आया, जब तक बहतर से बहतर तरीके से हम meaning नहीं समझेंगे, तब तक गल्ती होगी, रफ कर दू, अभी conjunction वाले example दूँगा, जो कल conjunction वाला था वो example दूँगा, देखो समझते हैं जर एक example और, जैसे exam एक sentence आया, His uncle gave him a novel to read, सब्सक्राइब को, His uncle gave him a novel to read, उसके uncle ने उसे एक novel दिया पढ़ने के लिए, किस ने दिया? पढ़ेगा कौन? समझ में आराने सबीकों? अब जो भी तुम करना meaning मजएंग करना, मतलब जैसे भी पैसे बनाओ, इसका meaning मजएंग करना मैं आपको बना कर दिखा रहा हूँ, ठीक है? एक ये बना, a novel was given to him to be read by his uncle. सही है या गलत है? गलत हो गया? क्या गलती हो गई? नोवल अंकल पढ़ लिया? नोवल हाँ, यही चीज़ा में समझनी है, यह sentence खुद में तो सहीग है, यह sentence खुद में तो ठीक है, लेकि मीनिंग कुछ और है, एक ये लिखा था, a novel was given to him to read, to read by his uncle, ठीक है? हलाके एक और इसका पैसे बन सकता कर he को आगे लाकर बना ते, he was given a novel, he was? नहीं बन सकता क्या? दो अब्जेक्ट से नहीं यादे नहीं यादे आपको? direct, indirect, पहले तो direct लाते हैं, मैंने direct से बनाया है, indirect object non living होता है, direct non living होता है, he was given a novel to read या to be read, बोलो क्या होगा? to read या to be read by his uncle, चले इंचेजों को समझ लेते हैं, देखो जी, पहला वाला गलत होगा, क्यों गलत होगा मैं आपको बना लेता हूँ, आपने इसका भी पैसे बनाया, आपने इस वर्ब का भी पैसे बनाया, यह गलत नहीं होता है, meaning change नहीं होना चेह, यह पैसे इसलिए बना होगा, क्योंकि इसके जो पहले लिखा इसका दूर नहीं होगा, और है भी ऐसा, novel दिया गया है ना कि novel ने दिया है, तो यह तो सही लग रहा है न, पर दूर तो यह नहीं, लेकिन यह क्या लिखा आपने, यह पैसे में है न, तो यह पैसे तब होना चाहिए था, जो इसके पहले लिखा हो, इसका दूर नहीं हो, पढ़ कॉन रहा है, तो फिर पैसी क्यों बना रहे हो, समझे भी बात को, यह गलत हो गया, sentence grammatically correct है, उसका meaning कुछ और है, नहीं तो इसमें अंकल पढ़ेंगे, पढ़ना अंकल नहीं था, तो फिर मुझे क्यों देगे, यह गलत हो गया, अनौल वास गिवन टो हिम तो रीड बाइस अंकल, अब कुछ बच्चे क्या समझे, sentence पैसिव है तो पूरा ही पैसिव चलेगा, अब आप देखो, इसमें यह पैसिव बना, यह नहीं बना, कुछ बाले में यह नहीं बना था, यह बनना था, अभी आगे जो एक्जांपल दिये थे, तो हमें यह समझना होता है कि दूर, कौन किसका है, इसका दूर यही है, इनिफिनिटिव तो अक्टिव में है, लेकिन जो finite verb वो passive में और हमें doer किसका चेक करना होता है 3rd form का उसका doer पहले वो passive sentence माना जाएगा बोलो मैंने इस इखाया था पेले क्लास से बता रहा हूँ फिर चाहब वो V3 infinitive का हो या gerund का हो V3 अगर आपने लिखा है तो उसका doer पहले नहीं होना चाहिए ये sentence बिलकुल सही लिखा और passive है और he was given a novel to read इसमें क्या एगा to to be read इसमें भी नहीं आएगा क्योंकि इसको पढ़ने वाला इस verb का वो doer नहीं है लिकिन इस action का वो doer है तो आप ये नहीं ये लिखेंगे या तो ये होगा या ये होगा और दोनों आ जाएंगे तो वो अला होगा direct object को पहले बाहर लाते हैं clear है सभी को? दोनों options लिख लें question अच्छा अब चल लए अच्छा ठीक ठीक जली से note करें indirect नहीं बोलता है indirect लिखा होता गया indirect लिखा हुआ है indirect को पहले लाते है अच्छा उसमें कितने pages हैं बुक में बताना कल बताना मुझे उसमें जो शुरुवात के pages हैं वो मेरी बुक के हैं ठीक है? तो मैं आपको बता दूँगा फिर तो मेरी लिखा मामला है कुछ बहुत बहुत किया होगा तो बता दूँगा उसमें जो वक्या पार्ट शुरुवा ना वक्या पार्ट तुम देखो ग्रामर उसमें लास्ट टॉपिक है शायद सब्जग वगर्मेंट या इन्वर्शन होगा शायद एडवप का जो भी है नहीं क्या हो शुपर फ्लॉवस तुम देखना अगर वो ग्रामर में लास्ट टॉपिक है तुम में बता तूँगा थोड़वा बदलागया क्या है ठीक है? उसी बुक में कई लोगों के फोटोचिप का के नाम बदल बदल के लिखे गए ठीक है वो खुद उन्हों भी लिख दी उनके दोस्तों ने भी लिख दी उनके भाईयों ने भी लिख दी जिसके बैच में जितने बच्चे कुल मिलाकर बोकोच चली जाए अब मैं अब मैं आपको कंजंक्शन वाले एक्जामपल देता हूं फड़ा फड़ा आप लोगों ने कभी क्वासी पैसिव सुना क्वासी पैसिव क्वासी नाई और राइट सुना है रफ कर रहा हूं मैं से हाँ दोनों कर आजाएंगे तो आप पहले और लेंगे डिरेक्ट अबजेट को क्या कर देंगे पहले लेकर आते हैं हम लोगों ठीक है डिरेक्ट अबजेक्ट ही सेंटेंस में में अबजेक्ट होता है और उसे हम पहले लाते हैं ठीक है चलिए देखें अभी रिवाइज कर आपको, want वाला example है, इस शीर को देखें जड़ा example यहां से देखें, मैंने कहा, you cannot change your destiny, if you cannot, change your masters, masters का मतलब है हम मालिक है, you cannot change your destiny, if you cannot change your masters, अगर अब अपने मालिक नहीं बदल सकते हैं, तो अपनी किस्मत नहीं बदल सकते हैं, ठीक है, यह एक्जाम में आया, और यह हमारे पास क्या रहा, conjunction है, और एक जो है, conjunction के पहले, एक conjunction के बाद है, देखेंगे, जो सिखाया था, वही करेंगे, दूसरा example देखते है, मैंने कल आपको पता है, था, था पेशेंट, हैड, टेकन, था मेडिसेन, the patient had taken the medicine before the doctor died before the doctor died iso me conjunction before hai at bharati concept exam at bharati concept exam at bharati concept at bharati concept every question is answered every question is answered because baki sabo hai hai because we believe that because we believe that even Einstein asked questions exam mein aai tha because we believe that because because we believe that even even Vivekananda Sudhir Shiro even Vivekananda asked the questions to so bhai yaa harayak prashna ka uttar diya jata hai kyunki hum ye maantte hai ki prashna to Vivekananda ne bhi poochet hai eaasa question aya hai तैयार है आप आप मुझे पता सर क्या बोलते हैं don't worry तैयार हां तैयार होता है तैयार है आप लोग हां चले देखें एडभार्ती concept every question is answered because we believe that even Vivekanand asked a question Vivekananda एक साथ लिखा जाता है एक साथ एक नाम है ना तो सौरी हाँ gap नहीं है ठीक है Vivekananda हाई की साथ होगा देखें एडभार्ती concept अब आप देखो कि इन तीनों questions में आपको समझा रहा हूं और समझ में आ जाएगा ठीक है इसके बाद में एक को था example और दूँगा नोट कर लिया सभी ने पहले हम sentences को पहचानेंगे की active है की passive है क्या है और क्या नहीं और फिर आगे चलते हैं हम् हाँ हाँ, हाँ क्या होगा हाँ नहीं तू नहीं लिखेंगे उसे में नहीं बदल जाएगा तुमने ये भी दे तो दिया जो भी बोलना चाते हो इसमान गया आगर भी तीन होते हैं एक आथ सब के नहीं में होते हैं तो किसी शप्राइजंग उसे मिवाल गा जाता है जो एकस्पेक्ट आहीं था और वो हो गया अगर मैं को कि तॉमैस हले इडिशन ने तेरा वर्ष की उम्र में ही, तेरा वर्ष की उम्र में भी 16 एक्सपरिमेंट्स कर लिये थे, तो वो matter of surprise है, वहाँ इवन आएगा, ठीक है, और सिफ यह जानकारी देनी हो, तू जो होता है, जिसके बारे में बात करता है, उसके बाद आता है, और जिसके बारे मे सब्सक्राइब होगे, तो जब तू इवन यहां लिकित होगे, तो तू किसकी बात करना चाह रहे हो, छुब आता हुए है, जिसके बात करना चाह रहे हो, यह संटेस होगा, गलत नहीं होगा, लेकि मिन्हीं ही मस बुँबड़ जाएगा, कि विवेका अनंद ने भी, क्वे पूछे थे, जो कि तुम्हें यह कहरा नहीं चारो, चले, देखें, यह sentence लिखा हुआ है, यह part active voice है, है, यह भी कैसा है, right, और दोनों में हमारे पास objects है, तो दोनों को क्या बना लेंगे, right, the patient had taken the medicine, यह भूरा क्या हुआ, active, object है, यह भी active है, लेकिन object, तो भाई इसका passive नही नहीं बनेगा, मेरी बास सम्झा रही है, yes or no, right, अब जब यह sentence देखोगा ना, इसमें कई टुकड़े हैं, कई parts है, every question is answered, passive voice, because we believe that के पहले वाला, active voice, that के बाद वाला, अँँ, active voice है नहीं है, विवे कानन्त, आस question यह भी कैसा है, active voice, अब हम करेंगे क्या, सब को हम convert करेंग एक्जाम में तो options देखेंगे, लेकिन अभी हम बना रहे हैं, तो सब का पूरा-पूरा conversion करेंगे, इन दोनों active का passive बन सकता, बनाएंगे, इसका बनेगा, उसका नहीं बनेगा, छोड़ देगे, इसका बनाएंगे, इस वाले part का active बनाएंगे, दोनों का passive बनाएंगे, समझ इसका बनाएंगे, इसका बनाएंगे, दोनों be changed by you, लेकिन बनाएंगे, लेकिन बनाएंगे इसका बनान ड्चाएंगे और हम नाहीं लिखें, क्योंकि यह जर्नल फैक्ट है, हम बात किसी एक बंदे की नहीं कर रहे हम सब के लिए बात बोल रहे हैं, you का मतलब सिथ, not you, it's आस्टर्स गांट भी चेंज़्ट भाई यू लिखने की यहाँ कोई जरूरत नहीं है और लिखना भी पड़े तो एक बार लिखोगे सिर बाद में ठीक हैं? लिखना भी होगा तो एक बार सिर बाद में लिखा जाएगा that's it, note करें चीज़ को और फिर हम आगे चलते हैं ठीक है? लिख लिया? इस वाले का बनाए है तो बताओ क्या बनेगा दा क्या मैजिसेन आगे बहलो हैड बीन हैड बीन टेकन बाई दा पेशेंट बिफोर पुरा वई बिफोर दा डॉक्टर टाइड हो जाएगा इंट्रेंसिट वहाँ क्या? लिख लिया? दा मेदिसिन दा बीन टेकन और राइट taken लिखा जाएगा, miss हो गया था हो अब इस वाले का जब बनाएंगे आप तो देखो क्या होगा इसका बनेगा at भारती concept at भारती concept we answer every question वी कहांसे लिया गया? वो लिखाय हुई ठीके ना? at भारती concept we answer every question because because it is believed by us it is believed by us that that आगे बताओ questions were asked यह तो होगा भई asked भी टू था उसका पैसे उपनाएंगे वोस बड़ से तो questions were asked हो गया by us that questions were asked इसके बाद बताओ क्या लिखू? बाई इवन विवेकानन या इवन बाई विवेकानन क्यों अचिये इवन बाई यह option भी था और यह option भी था विवेकानन अब बता दो क्या आएगा अब तो पता चली गया होगा सरकारी नोकरी है जो लगए हो बिलकुल, नहीं होता अरे, सिंपल सा लॉजिक है तुम्याज एवन कहा होगा हो इवन किसके पैले लिख देख रहे हो पाय के पहरे पैले प्हरे था क्या पर्ले तो फाय था नहीं, तो तुमने आप कैसे लिख दिया तुम्हें पता ही नहीं चलेगा तुम्हें मेनिंग मदल दिया है इवन अडबर्ब होता है जिसके पहले लिखा जागा यह पहले आके यूज़ जिसके पहले आएगा उसे तुम्हें पहले लग जाएगा हो सकता है तुम ट्रांसलेशन ना कर पाऊ इसका समझ महीं ना है लेकिन यह ऑप्शन गलत होता है इवन ने शॉरी मोल्टा कर रहा हूं सॉरी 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 यह वाला ही ठीक होगा यह बाय Skills आए और उधर से कुछ दिख दिख रहा था यह दर कुछ दिख रहा है इवन बैका नद एक साथ लिखा जाएगा और बाय यहां आएगा यानि यह जो हमने लिखा बाई इवन बश्मोज कोई डिफ्रेस्ट लगता अब को He came even by bus और He came by even bus में कोई हिईफेन्स लगता अपको को मेंनी मोरे poly Carn tun एंच hours ने होता हुँ बस से भी लेया अब दस से भी है और एक में हैं और एंपर एक में क्या बस से ही आया बस से भी आया हिंदी में की मतलब निकलेगा लेकिन इंफसाइज अलग जगे कर रहे हो इवन बाई का मतलब समझते हो इवन बाई बस हो सकता आते समय जो है न उसने कई टांस्पोर्टेशन के मीडियम स्चेंज की होंगे और उसमें एक बस भी रहा होगा बस भ इसके पड़े लिखोगे इसे मोडिफाइ करेगा और जब बस के पड़े लिखोगे तो इसकी बात करेगा एक बिद भी होता है एक इन बस भी होता है एक अन बस भी होता है और बाई बस भी होता है इसे क्लियर अगर बस के पड़े लिखोगे तो सिभी इस पर होता है वो डिफरेंस यहां पर रहे है इसे क्लियर वह बस के साथ ही नहीं बस के द्वारा भी आया अब आरा को समझ में वह बस में नहीं बस में नहीं बस में का मतलब बस के अंदर नहीं बस के ऊपर भी आया तो ऊपर भी का संस्ट कैसे लिए इवन ओन दबस इवन तो वो इ हम बोन गई इसमें दोनों पार्ट बदल दिए ह сх share modelसकते हैं इसमें किसका उसका बदल सकता इसक्ता इसमें mix मिक्स ता यह सब्सक्राइब आगीमि है य्सेंटेस पैसिवाइस था यह दोनों कैसे थे every question, because we believe का पैसी बनेगा, it is believed by us, it is believed by us, that even Vivekanand asked questions, asked वर्ब की कौन सी फॉर्म, इसका पैसी बनेगा वोज वर्ट से, किसे बनेगा, यह लगा दिया आपने, that, एक option में तो यहां भी आया था even, even यहां पर भी आया था, even questions were asked, questions were asked by even Vivekanand, तुम्हारा focus emphasis यहां है, कि Vivekanand के द्वारा भी, Vivekanand ने भी questions पूछे थे, is it clear, ना कि questions भी पूछे थे, है ना, ना कि questions पूछे भी थे, यहां लगा होगे तो भी sentence सही होगा, यहां भी सही होगा, व तो आपने जैसा लिखा था, even Vivekanand, बाए के बाद door को place कर देंगे, is it clear, अब भी नहीं समझ रहे हो, कि even by or by, even Vivekanand में क्या difference है, even by का मतलब पता क्या होगा, Vivekanand के साथ ही question नहीं पूछे गए, Vivekanand के द्वारा भी question पूछे गए, is it clear, Vivekanand के पहले ही question नहीं पूछे गए, ब I hope I'm able to, done, यह सम्झे गए बाद, थोड़ा और देख लेते हैं, रफ कर दो इसको, पहला वला, इफ के बाद मॉडल नहीं आता, alright, देखे, यह जो चीज लिखी हुई है, आप समझेंगे, यह सही लिखा है कि इफ के बाद मॉडल नहीं आता, you cannot change destiny, your destiny if you cannot change your masters, यहाँ पर य यह कोई condition नहीं है, यह general fact है, यह general fact है, कोई शर्त नहीं है, हम किसी को यह बाद condition की form में बता रहे हैं, अगर तुम वर्फ को गर्म करोगे, पिखल जाएगी, is it clear, इसका actual meaning क्या है, मैं पको पता रहू न, error नहीं निकाले है active voice में, यह sentence सीधा exam में आया था, वो मैं आपको स वो भी सकता और, लेकिन अगर मैं primary verb लिख दूँँगा, तो काम पक्का होता है, टेंसेज वाले काम पक्के होते है, model वाले में doubt होता है, is it clear, तो लेकिन अब उसने यह बात लिखी क्यों है, कही ने कहीं उसको 1% doubt भी रहा होगा, क्या पता बिना master बदले भी destiny, बदल जाए इसलिए उसने fact form में नहीं लिखा, ऐसा लिखा हुआ है, तो यहां पर लिखना गलत नहीं है, हमेशा model के बाद, if के बाद model गलत नहीं होता, सही लिखा होता है, चले आगे guys, मैं रफ करता हूँ एक बात सुनो धहन से, कुछ वापस ऐसी होती है, जिनके बाद passive voice में हमेशा बाद नहीं आता, हमेशा बाद कुछ अलग अलग prepositions आते हैं, बाद का बाता है, यह समझ लोगे तो वो रटने नहीं पड़ेंगे, नहीं वाब जाएगी, आप समझ जाओगे, जब हमारा doer, living हो, human being हो, काम को perform कर सकता है, फिर तो बाद लेना, राम ने कमरा साफ किया, र मुझे सर्प्राइज कर दिया, तो strange behavior कोई living agent नहीं है, living doer नहीं की काम को कर पाएगा, बोलो मरी बाद सम्झारी है, तो हम इसमें by his strange behavior नहीं करेंगे, या तो with लिखें या at लिखें, उसके behavior पर या उसके behavior से, say के लिए with भी आता है, मेरी बाद सम्झारी नहीं आ रही है, तो ऐसी कुछ verbs में आपको दूँगा, जिनके साथ हर बार बाई नहीं आएगा, कोई और अलग prepositions आएंगे, तो मैं कल यही बताना है जब नेक्सलास में होगे, कि बाई नहीं आएगा, यह पुछोगे सर बाई कहानी आएगा, और एक नाम ले दोगे, कुआसी, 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 और यह खत्म हो जाएगा, हला कि अब आप कर सकते हैं, जहां से चाहें, वहां से कर लें, कुछ रहन रहना ही गया है, तो यह दोनों हैंड़ोट पूरे-पूरे कर लेंगे, 200 कॉश्चिंस यह और 200 कॉश्चिंस हो, ठीक है, और आपके जो डाउट समें ले लूँ अब आपको कर लिया है, काफी समय मिल गया बीच में आपको कर लिया है, वह 200 कंवर्जन वाले और 200 स्पोर्टिंग इनर्स वाले हो गये थे, चलिए, कुछ डाउट ले लेंगे, उसके आगे चलेंगे, लाए तो हो ना हैंड़ोट सरे, सभी के पास है ना, चलिए, तो अगले की तरब बढ़ते हैं, देखते हैं, समस्ते और आगे चलते हैं, चलते हैं, क्या लिखा है, क्या नहीं, समस्ते उन्से, हाँ जी, मेरी खाल से मैं लास्ट में जो बात बता के गया था आपको, वो दो बाते थी, हाँ बोलो, हाँ वही वाला वही वाला यही दो बाते रहती थी हमारे उसमें बाई और कौन सा क्वासी वाला वह मैं अभी आपको बताने जा रहा हूं ठीक है एक लंबी लिस्ट होती है कुछ वर्प्स ऐसी होती है जिनके साथ प्रपोजिशन बाई नहीं आता अभी तक हर बार जहlä प्यसी बनाते हैं तो क्या लेते हैं थीजर के साथ हाँ जिसके बाद कौन साथ प्रपोजिशन आता है जैसे addicted to ही आता है, escaped from आता है, तो कुछ चीज़ें क्या होती ही, fix होती है, कि इसके साथ, उसका reason क्या होता न, मैं आपको बता देता हूँ, fix वैसा कुछ नहीं होता, कई बार एक word सिफ एक ही मतलब दे सकता है, एक ही context में use हो सकता है, जैसे, अगर हम बात करें, ऐसे कह दें कि, die, तो एक तो यह कि यह verb intransitive है, कैसी यह गाईज, intransitive का मतलब यह हो गया, यह बात fix हो गई, कि इसके बाद कोई object, मतलब noun pronoun नहीं आएगा, तो यह बात सिर्फ इसी verb के बारे में थोड़ी है, वो तो कोई भी जो intransitive verb होगी, अपने बाद object नहीं लेगी, उसके बाद noun pronoun नहीं आएगा, क्या मेरी बात समन में आ रही है, दूसरा, और यह भी अब जानते हो कि यह जो action है, वो कोई living being करेगा, इसको कोई non living भी नहीं कर सकता, हम ऐसे नहीं बोल सकते, कि the chair died, the door died, the room died, यह भी नहीं बोल सकते, क्योंकि मरने का काम कौन करेगा, जो जीवित हो, और जीवित हो वो living होगा, तो ऐसा नहीं होता कि फिक्स हो गया, फिक्स नहीं होता, हमें समझना होता है, context में word किस तरह use हो सकता है, क्या मरी बाद समझा रही है, ऐसे ही जो escape होता है, escape का एक ही मतलब होता है, बोलो क्या, बच के निकलना, है न, बच के निकलने का सीधा मतलब होता है, कि किसी की गिरफ्थ से, पकड से भाग जाना, यह तो होता है, इसलिए escape अपने बाद from लेता है, क्या लेता है, he escaped from prison and all that, तो क्योंकि इसका एक ही मतलब निकलता है, इसलिए इसके साथ क्या लिख देते हैं, from लिख देते हैं, डिटामे के क्लिया, लेकिन ऐसा हमेशा पॉसिबल भी नहीं होता, क्योंकि वह भाग निकला, किसी के गिरफ से अगर यह बोलना हो, तो from आएगा, लेकिन वह अगर किसी के साथ भाग निकला, किसी के साथ बच कर भागा है, तो with भी तो आ सकता है, तो इसलिए एक तो हमें लगता है कि कुछ वह स्फिक्स हैं, बट वह लगता है, most of the times उसी कॉंटेक्स में यूज होंगे, लेकिन कई बार ऐसा होगा, क्या, कि वह किसी और मीनिंग में यूज होंगे, और नया प्रपोजिशन यूज हो जाएगा, वह भी ठीक होता अपनी जगे, मेरी बाद समझा रही है, तो वही चीज़ें मैं आपको बताने जा रहा हूँ, कुछ verbs में लिखूँगा, जिनके बाद प्रपोजिशन बाई नहीं आता, कुछ और प्रपोजिशन आते हैं, लिखते हैं जरा एक पॉइंट, ये पॉइंट कौन सा होगा, 6, 7 कौन सा, नमबर कौन सा होगा, 8 दिख ले, 8 नमबर क्या है, 8 नमबर, पॉइंट नमबर 8 क्या है, पॉइंट नमबर 8 जो है ना वो ये है, 8 ये लिखा हुआ है, कि कुछ verbs होती है, जिनके बाद पैसी में हम क्या नहीं लिखते हैं, बाय नहीं लिखते, कौन सी वर्प्स हैं वो, कोई और प्रपोजिशन्स वहां आती हैं, जैसे, इसमें क्याटिगरी नमबर 1, अगर सेंटेंस में, पैसिब बनाते समय, क्या गया, 9 ना गया, या क्या आगया, क्या आगया, औबलाइज़ आगया, नोन आगया, औबलाइज़ आगया, तो याद रखना, यह समझें वाली बात है, वह मेरे दुवारा जाना जाता है, यह थोड़ी है, उसके अपनी पहचाना तुम्हारे दौरा क्या जाना जाता है उसने पहचान बनाई है लोग उससे जानते तुम्हारे दौरा थोड़ी जानते है हम मेनिंगी गलत निकाल लेते हैं वो तुम्हारे दौरा नहीं ऐसा है अगर तुम उसे जानते हो तो बोलो तुम उसे जानते हो या तुम उसे जानते हो या क्या उसके बारे में मुझे पता है ऐसा बुलना चाहिए हमें यह नहीं बुलना चाहिए कि वह मेरे दौरा जाना जाता है मेरी पार सम्झा रही है यहां दौरा डौर गलत हो जाता है इसके साथ सही प्रपोजिशन क्या माना जाता है नोन टू मी लिखा जाता है नोन टू लिखा जाता है चीके ना उसके बारे में पता होता है ना कि उसके दौरा तो he knows me कपैसिप बनेगा I am known to him I am known by की जगे क्या हो जाएगा known to him हो जाएगा मेरी पार सब को सम्झा रही है राइट दूसरा अगर कभी alarmed क्या लिखा alarmed यह क्या लिखा है alarm alarm है alarm है आप conscious हो गए सारे ठीक है नहीं तो सारे alarm बोलते हैं पारक गया पारक ठीक है कोई बात नहीं पाक alarm ठीक है alarm हो गया amazed हो गया amazed और क्या surprised और क्या astonished alarm हो अमेज़ अस्टोनिष्ट यह से नहीं सांग बोलाएं पाले वाले में पाले वाले में क्योंकि जानने का काम किसी के द्वारा किया जारह रहा है अक्शली जानना कोई काम होता ही नहीं है अगर ध्यान दोगे तो जानना कोई action नहीं होता है ना भई तुम उसके वारे में जानते हो या तुम उसे जानते हो वह है मेरे द्वारा जानना जाता है उसको क्या मतलब निकलना चाहरो मेरे द्वारा जानना चाहता है तुम्हारे द्वारा नहीं उसके अपनी पैचान है वो तो उसने पैचान बनाई है निया मैंने वह भी लिख दी ना नोन और अबलाईजी वह भी ऐसी लिख दी कि नॉन एक्षन होगी हो मैंने तो आपको रिस्ट को लिम्टेट कर दिया जिसमें होगा एक्षन तो फिर तो पैसिवी तो बतारा हूँ मैं आपको इन सभी को मतलब कहीं न कहीं होता है आश्यर चकित कर देना तो इनके साथ जो लिखा जाता है वो क्या होता है एट ठीक है और और एक होता है इन्ट्रस्टेट इन्ट्रस्टेट हाँ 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 होता है लेकिन होता क्या है अभी जब सेंटेस को पढ़ो गए आप तो क्या हो जाएगा वह उसके द्वारा नहीं कोई काम किया जाता है उसके द्वारा होता है आप कभी किसी बंदे के द्वार अश्र चाकित नहीं होते हो, सारे हम एक जैसे होते हैं, किसी को देखर कोई सर्प्राइज नहीं होता, बल्कि किसी को देखर कि वो कुछ ऐसा कर दे, उसके आक्शन के द्वारा, तो आप किसी बात पर सर्प्राइज होते हैं, जैसे his performance surprised me, he did not surprised me, और his performance एक non-living agent है, non-living है na, his performance क्या कर पाएगा वो, तो we were surprised at his performance, बाई नहीं लिखा जाएगा, living doer नहीं हो आप, ठीकिना, अगला देखें, क्या, क्या लिखा हैं, interested, और क्या लिखा, content, engulfed, interested, contained, engulfed, इसके साथ क्या लिखेंगे, in लिखा जाता है, ठीकिना, हम बोलते हैं, I am interested in this book, अब ये book मुझे कैसे interest कर सकती है, बोक मेरे लिए गाना नहीं गा सकती, अच्छा खाना नहीं पका सकती, तो सच में कोई काम नहीं कर सकती, है न, वो living doer नहीं होता, हम बाई नहीं लिखते हैं, हम क्या बोलते हैं, this book interests me, और I am interested in this book, ऐसा लिखा जाता है, इस box में 500 books हैं, तो 500 books are contained in this box होगा, by this box नहीं लिखा जाता है, living agency नहीं होते हैं, इसलिए by नहीं लिखा जाता है, क्या मेरी बाद सब को सम्मिजा रही हैं? यह मैं कुछ ही लिखा रहा हूँ, बहुत जादा ड़ा डिटेल में तो आप preposition म नहीं हो रहे होंगे, इसलिए preposition बदल रहे होता है, एक और देखें, कई बार हम लिखते है satisfied, क्या लिखते हैं? satisfied, और फिर क्या लिखते हैं? dissatisfied, या pleased, pleased भी क्या होता है, खुश करना किसी को, pleased करना, satisfied, pleased, और dissatisfied, इसके साथ हम लोग with लेते हैं, क्या लेते हैं? with लेते हैं, by नहीं लिखा जाता, by नहीं लिखा जाता, with लिखा जाता है, note करने, इसको, ठीक है? इसे आप note कर लेंगे, note कर लिया हो, तो दो जार examples में आपको देता हूँ, लिख लें, मैं आप करता हूँ, examples clear हो जाएंगे, यह और लंबी list होती है, मतलब हर category में और वी words होते हैं, ठीक है? या और वी बेलग words होते हैं, तो उन्हें हम बहतर समझ पाएंगे, जब हम preposition पढ़ेंगे, और मैं फिर आपको बता रहा हूँ, कि लिखते जरूर बटा ऐसा होता, कई आपको देखने को मिल जाएगा, यहां मैंने at लिखा हैं, तो कई आप with भी हो सकता है, कई आप ऐसा भी मिलता है, एसा भी हो सकता है कि non-living के साथ with लगाते हैं, और living के साथ at लगाते हैं, बट केस दोनों में एक होता है, आप उस पर surprise नहीं थे, उसके किसी काम पर ही surprise थे, लेकि अगर सीधे वह non-living ना लिखकर living लिख दिया जाए, तो आप at ले देते हैं, और उसको कोई action लिखा जाए, his singing, his dancing, his performance तो आप with लिख देते हैं, चीक है, चलिए मैं इसको rough करता हूँ, examples देखते हैं जरा क्या लिखा हुए, और simple है, इसे कर पाएंगे, जितनी बाते हमने सीखी थी सारी apply करनी है, बस preposition by को हटा देंगे, that's it, जैसे एक example देखते हैं, और फिर देखते हैं quasi passive, जैसे मैंने लिखा, मैंने कहा राम, नोज, शाम, क्या लिखा, राम, नोज, शाम, राम शाम को जानता है, तो अपने हिसाब से मिसका पैसे बनाते हैं, शाम यहां गया, क्या बन जाएगा, शाम is known by राम, तो बस सब कुछ वही, सिर्फ आप preposition by को drop कर देना, और क्या लिखोगे, to, बागी सारा कुछ वही है, शाम is known to राम हो जाएगा, clear है, एक और एक्जाम्पल देखे, हो नियू हिम, लिख लिए असा भी ने, हो नियू हिम, उसे कौन जानता था, तो हम जब पैसे बनाएंगे, इसमें हू हमारा क्या है, और ये क्या माना जाएगा, ठीक है, सब्जेक्ट डूर के पहले बाई लगाते हैं, लगा दिया, by whom was he, क्या, known, बस बाकी सब कुछ ठीक है, सिर्फ by को drop कर दो, क्या हो जाएगा, to whom was he, known हो जाएगा, ठीक है, to whom, to whom was he, known, by की जाएगे, सिर्फ, to लग जाएगा, और पहले भी मने आपको बताया था, अगर दोनों options आजाएगा, हम to को पीछे भी ले जा सकते हैं, क्या बन जाएगा, who was he, known, to, to पीछे लिख देंगे, to भी चीक होता है, गलत नहीं होता, ठीक है, नोट करें शीशको, पहला एक्जम्पल, दूसरा एक्जम्पल, तीसरा देखते हैं, this book does not, this book does not interest me, this book does not interest me, fourth, that box contained two guns, that box contained two guns, ठीक है, फिर लिखेंगे, हैस् क्राइब अलाम्प्ड मी, हैस्ट क्राइब अलाम्प्ड मी, फिर लिखेंगे, फिर लिखेंगे, अलाइब, customers, he satisfies all his customers, note करें, अब हम इनका पैसे बनाएंगे सब कुछ वही रहेगा सिर्फ क्या बदलेगा हमारा प्रेपोजेशन चेंज रहेगा सब्जेट को अब्जेट बनाएंगे यह सारी बाते ठीक है चलिए देखते हैं तो पहला बताओ क्या बनेगा कौन से हैं इस बुक डज नॉट इंटरेस्ट मी यह ऐसा एक सेंटेंस है जिसे हम शायद अक्टिब में बोलते ही नहीं क्या बोलते हैं प्यासिव में, बोलो क्या बोलेंगे, I am not interested, I am not interested in this book. बाए के प्लेस पर हमें सिफ क्या लिखना है, इन लिखना है, बस, I am not interested by this book, गलत हो जाएगा, I am not interested in this book हो जाएगा, अगला लिखा, that box contained two guns, that box contained, contained verb की second form, तो भाई two guns यहाँ लिया हो, वाज की जगे वर आजाएगा, मतला वाज बर आता है वर लिए जाएगा, two guns वर contained, third form भी यही होती है, अब बाई that box की जगे, क्या हो जाएगा, in that box, in that box, two guns वर contained, in that box, मेरी बाद सब कुसम भाई रही है, his cry alarmed me, तो I was हो जाएगा, alarmed कौनसी form है, वर की, तो पैसिप बनादिसे में क्या लेंगे, was or, तो his cry alarmed me का बनेगा, I was alarmed at his cry, at his cry, उसकी चीक सुनकर मैं चौकन ना हो गया, सावधान हो गया, ठीक है, फिर क्या लिखा अपने, he satisfies all his customers, he satisfies all his customers का क्या बनेगा, all his customers, all his customers, यह जामार आएगा ना, क्योंकि satisfies लिखा हुए, तो are, आगे बोलो, satisfied by him or with him, with him, उस से ना कि उसके द्वारा, note करें इसको, ठीक है, note कर लेंगे, कर लेंगे, अभी ने, तो बाकि सब कुछ वही है, subject को object बनाया हमने, और जो verb ली है, helping up, वो चार्ट से ही ले रहे हैं, अभी भी, सिर्फ proposition जो है, buy के place पर, धूसर proposition यूज करते हैं, क्योंकि वो living doers नहीं होते हैं, ठीक है, rough कर दो मैं इसको, simple test में कुछ नहीं नहीं था, quasi passive पढ़ा आप लोगों ने घर पे, क्या होता है, देखा किसी ने, quasi passive या क्या, mid passive, ये क्या होता देख लेते हैं, रफ कर दूँ, चलिए, quasi और mid passive क्या होता है, quasi passive और mid passive, quasi passive का ही दूसरा नाम क्या है, mid passive, आधा passive, mid का मतलब आधा होता है, है ना, तो ये वो structures होते हैं, जिनमें sentence आधे active रहते हैं, और आधे passive रहते हैं, आधे active और आधे passive होते हैं, हलाकि गलत होते हैं, हमें पता हैं, अगर हमें बनाना है, या तो पूरा sentence कैसा हो active या पूरा कैसा हो passive लेकि इसमें ऐसा नहीं होता इसमें आधा active होता और आधा passive होता है जैसे एक example देखो पहले मैंने कहा sugar tastes क्या sweet sugar tastes sweet sugar जो है sweet taste करती है करती है या देती है मीठा स्वाथ देती है ऐसा कर लेते हैं अभी sentence लिखा हुआ है क्या हम इसका पैसे बना पाएंगे अगर technically चलेंगे तो यहाँ जो taste है वो हमारी एक couple वब अगर मैंने कभी पढ़ा हो आपको couple वो वब होती है इसके बाद क्या आता है एजेक्टिव आता है बताया कभी नहीं बताया नहीं बताया वो पढ़ाया नहीं पढ़ाया नाम भी नहीं लिया ऐसा नहीं हो सकता sugar tastes sweet अशा यह तो पता है कि sweet adjective है चलो फिर ठीक है इससे काम बनेगा यह क्या है और यह क्या हो गया हम object को आगे लाते हैं subject को तो यह object है जो आगे चला जाएगा यह तो क्या है adjective और object क्या होता noun यह इससे बता चल गया passive नहीं बनेगा क्योंकि object होता तो ही आगे जाता ना object थोड़ी है यह तो प्ला वर्ब है मैंने बताया था आपको यह तो adjective में बताया होगा वो वर्बस जिनके बार एड़ वर्बब नहीं adjective आता है या मैने वर्ब में कही नाम लिया होगा कि couple of ups क्या होती है जो state बताती है, काम नहीं करती है फिर भी हमारे पास sentence चाहे जैसा आ जाए, हमारे पास exam में हो है ना, no passive जैसा कोई option नहीं होता है इसका passive यह बनेगा sugar is sweet when it is tasted समझ गए यह इसका passive बनेगा और आप देखेंगे, इसमें आधा sentence active है, sugar is sweet part active है और when it is tasted कैसा है, passive है, है ना आधा passive और आधा कैसा है active, क्या मेरी बासन में आ गई, हम, मैंने आपको passive बनाना जब सिखाया था तो आपको बताया था किसी ट्रांस्टिव वब में object मिस हो जाता है तो बनाते हैं और subject उतना important नहीं होता doer उतना important नहीं होता, तब उसका पैसे बनाते हैं object को आगे लाते हैं इसकी क्या जरूत पढ़ गई, जो ऐसा बोला जाता है कि sugar test sweet को पैसे बनाए sugar is sweet when it is tasted बिना टेस्ट किये हुए कैसे पता चलेगा कि वो मीठी है, यह कोई कहने वाली बात है कि जब आप चखेंगे, टेस्ट लेंगे, स्वाद लेंगे तो आपको sugar जो है मीठी लगेगी बिना टेस्ट किये कैसे लगेगी यह बात अभी संजाता हूँ यह संजाया, कैसे बना? सिंपल, यह सारा प्रेजेंट में क्यों है? क्योंकि पूरा सेंटेज किसमें था? अगर यह टेस्टेड होता, कैसा होता? तो सब कैसा बनता? वाल स्वीट वेन टेस्टेड इसमें कोई रूल नहीं होता है खुच समझ लेंगे एक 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 ऐसमपल देता हूं भास्च का मैंने कहा कर्ड, कर्ड क्या होता है? दही होता है? कर्ड smelt sour क्या होबा? दही जो है वो खट्टा था या खट्टी थी जो भी था खट्टी थी, tamam तो दही जो थी, वो खट्टी महकी यही ना? यही, उसे तो स्मेल आ रही ही, वो कैसे थी, सौर थी, सौर क्या होता, कट्टी होता है, all right curd smelled sore इसका पैसे बनाते है बोलो क्या बनेगा curd was sore when it was आगे बोलो smelt when it was smelt बन गया, इसमें कोई वो नहीं होता भाई यह वो आपके second form है यह past बन गया और second form का passive यह बन गया कपला, अभी पिता दूँगा कपला वो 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 वोती है जो अपने बाद अजेक्टिव लेती है अडवर्ब नहीं लेती है ठीक है, अभी लिखा दूँग उसको यह क्या लिखा अपने curd was sore when it was इस बात से थोड़ा सा अलर्ट रहना केरफुल रहना कि वो क्या करता है it was हटा देता है when smelt, when tasted exam में एक option यह भी आता है जल्दी में हम होते हैं, ज्यान नहीं देते हैं कि sugar is sweet when tasted यह गलत होता है sugar is sweet when it is tasted और curd was sore when it was smelt जल्दी में हम उसे tick कर देते हैं, वो गलत होता है ज्यान अखना, ठीक है अब मैं आपको बता दूँगा ऐसा passive हम क्यों मनाते है subject हमारे पास वही जो था important भी होता नहीं है बात भी दही की हो रही, किसी और की तो हो नहीं रही कि किसी ने महका, इसकी तो बात ही नहीं हो रही कर्ड, समल्ड, सौर का क्या मतलब अप समझते हो बताए दही, खटी, महकी तो कै इसकी दो मतलब नहीं हो सकते हैं क्या महकी तो खटी, लेकिन थी नहीं नहीं समझें ऐसा नहीं होता है, यह कह रहे हो ज्यादा तो दुरूब आपको दही का चलिये, कोई नहीं, दूसरा एक्जाम्पल देते हैं, हो सकता है, दूसरा एक्जाम्पल, इसमें तो खर्मे नहीं जीच सकता आपसे, कि सर जब खटी महकते तो खटी होती है, लगा लो आप, ने तो जमा के दिखा दो, हैं, देखो मैं कलवी, कलवी थी तीखी थी, तीखा क्या होता है? तीखा बढ़य होता है? मसाला होता है? चीली, ओक चीली. The medicine tasted bitter, यह लिखा हुआ है, इसका passive बना लेते हैं, the, भूल, भूलू, the medicine was bitter, आगे बोल दो, when it was, when अब दही छोड़कर में इसकी बात करेंगे The medicine was better when it was tested यानि नहीं आप test को फिर लग लग ले जा रहे हो कोई भी चीज जब आप खाते हो तो पहले उसका test आता है खाना न खाना बाद में होता है सबसे पहले हमारी स्वादिंदरी जो होती है test buds जो होती है वो अक्तिव होती है पहले test ही करते हैं ठीके ना अब मैं आपको बताता हूं इस sentence के क्या मतलब है इंफेक्ट दवा को खाय नहीं test ही किया जाएगा खाना खा सकते हैं, सेव खा सकते हैं, दवा कैसे कोई खायगा दोक्टर बलता है take the medicine does he ever see eat the medicine? नहीं ना कीटनस लिए हो ही लेंगोज है सब बता जाती है, हम वही समझे तो कलिए है गलत होता है दवा नहीं खाय जाती है दवा ली जाती है ज़ा खाना क्या होता है और दिक्सिन करना eat का मतलब क्या होता दूने उट एट होता है क्रिया इँट क्या है हम तो हुँ हम तो हाएं जैंना वो भी ए भाई रहे हो तो देखो वह से एड़मेटिक होता है एड़मेटिक ऒधिंग measurement अछना का मतलब संज़ो पहले किया होता इसका मतलब क्या है कि दवा जो थी वो कैसी थी कड़ुन लग थी यह कोई भी चीज का टेस्ट को अच्छा लगा था उसे में अच्छा नहीं लगता, खाने का मन नहीं करता, पीने का मन नहीं करता, दो-तीन दिन बाद फिर टेस्ट आई होता है न, उस बीच में जो भी चीज खाऊगा आपको कैसी लगेगी, कड़ भी लगेगी, तो the medicine tested better की क्या यह indefinite है, यह indefinite है, कहां गया, यह indefinite है, भाई वो present का, यह past का है तो indefinite ही, और indefinite का नाम समझते हो, indefinite होता है, क्योंकि उसमें कुछ भी श्योर नहीं होता, दो बाते जरूर होती है, वहाँ भी ऐसा ही है, sugar, taste, sweet के दो मतलब होते हैं, हो भी सकता और नहीं भी, कई ब शुगर को एक pot में रखो और यूज ना करो, काफी समय बाद यूज करो, देखना उसका टेस्स कैसा निकलता है, आंगरी जी पढ़ने पढ़ने क्लिए क्या क्या नहीं क्या मने लाइफ में, आपको नहीं बता, ठीक है, यह सब करना पढ़ता है, तब आपको प्रैक्टिकल और एक यह कि उस टाइम बींग पर दवा आपको कड़वी लगी, लेकिन अगर आपने यह लिख दिया, तो इसमें डाउट नहीं है, यह बात होगी पक्की, इसमें जिसने भी दवा को टेस्ट किया, उसको क्या लगा, यह मतलब है इसका, डेटामे की क्लियर, तो यह इसका पैसिव होता है, हलां कि हम क्या कहते है, अक्टिव से पैसिव लाओ, पैसिव से अक्टिव ले जाओ, मिनिंग नहीं मतलना चाहिए, कल मैंने बहुत गुस्य में एक बच्चे को रिपला है, क्या बहुत कोश्यन पूछ रा था हो, काफी कुछ लिखना पड़ा, ताइम नह कर दो, it is me होना चाहिए, it is me whom he wants to meet, मैंने आपको बताया है न, it is I am me करके, अब उसे मैंने समझाया कि दो वाक्याक ने कभी भी लिखे हैं, चाहे दो शब्द हो या दो सेंटेंसे हो, अगर अलग तरह से लिखे गए हैं, तो उनका अलग usage होता है, पर्टिकुलर कॉंटेक हैं, यह तो शब्दों के दो मतलब निकालने हैं पड़ेंगे, उसमें तो शब्द जोडएगा हैं, तब ही हमने वह मतलब निकाला, तो अलग मतलब होते हैं, इसके अलग मतलब हैं, हम वो नहीं समझते हैं, जो वक्ता कहना चाह रहा हैं, हम वो समझते हैं, हम सुनना चाह तो महक अगरी तो लेकिन खा के देखा तो नहीं ऐसा कही बार होता है, कही बार होता है, अगर भालवाय के यहां जाओ तो उसमें बहुत सारे दही के पॉट रखे होते, अब उसमें से कौन सा वला खट्टा, महक तो आएगी खट्टे की, अब कौन सा खट्टा तुम्हें तो महक आएखट्टी लेकिन नहीं थी और आई और थी तो यह होगा, अब एक एक्जामपल दे रहा हूँ तो बना देना पैसे उसका, ठीक है, इसमें कोई रूल नहीं होता, देखकर बन जाएगा, ठीक है, एक्जामपल देखो, एक्जाम में आया, कुनीन, जानते आप कुनी कुनीन टेस्ट बिटर, कुनीन जो होती है, वो कैसी होती है, इसका अगर हम पैसे बनाएंगे तो बताओ क्या बनेगा, कुनीन इस बिटर विन इस टेस्टेट, कुनीन इस बिटर विन इस टेस्टेट, बना लेगे, अभी बना दूगा, ठीक है, एक और देखते हैं, water feels cool at the bottom, water feels cool at the bottom, water is cold at the bottom, what happens in the bottom, what happens in the bottom, what happens in the bottom, it happens in the fields, we don't know if it happens or feels like this, because you go to bottom and get water, you are cold, is that clear, so the water is cold, or you are cold, sentence is already written, but if I make one indefinite tense, से बदल दूँगो तो बात पक्की होगी, is that clear? समझ में आ रहा है ठीक बढ़ना पैसे बना दे न आब यह बना दोगे पैसे, मीनि में क्या रखास तक अब निकाला जो आब निकालेंगे, yes or no active passive tick करवा आगे बढ़ो, एक और देखते हैं, would, feels, ठीक है, would feels hard, लकडी कैसी होती है, hard होती है, लकडी कैसी होती है, hard होती है, यह लिखा हुआ है इसमें, लकडी hard होती है, कभी soft नहीं होती है, हो सकती है, mostly hard होती है, है, लेकिन कई बार ऐसा नहीं है, अच्छा वो बताओ, जैसे कोई पौदा है या कोई पेड़ है, कद जिए होती है, जब उसमें ब्राउटे सारी होती है शुरुवात में, तो लकडी नहीं होती है, he would like, क्या होता है, Yeah. या, मसल्स होती है, क्या होते क्या है, हम समझते ही नहीं, लकडी है वह वह bands, बदा हो बनेगा, लकडी है और लो है क्या, आप उसे किस केटगरी में रखोगा, लोगा तो है नी, स्टील तो है नी, लकडी है, उस स्टेज पर वो सॉफ्ट हो आगे जाके वो टॉफ हो जाएगी, मेरी बास नम्यारी नियारी, तो किस स्टेज की बात करें, मुझे क्या बता, अगर फैक्ट लिक दो को तो फैक्ट हो जाएगा, डिटाइ में की क्लियर, चलिए, ये तीन-चार एक्जाम्पल्स लिखे हो है, इसका बना लो, इसका भी बनाओ, और इसका भी बनाओ, मैच करते आगे चलते हैं, इस कैट्गरी में बहुत ज़्यादा एक्जाम्पल्स नहीं आते हैं बोड पर, जो आते हैं आसानी से बन जाते हैं, नोट करने फैर में बना देता हो और आगे चलते हैं, लिख लिया है सभी ने? इधर वाले रफ कर दूँ मैं, यह वाले, इसी को क्वासी पैसिव या मिड़ पैसिव बोलते हैं, जिसमें आधा सेंटेंस अक्टिव होता है और आधा पैसिव होता है, ठीक है? इन तीनों का पैसिव देख लें, समझें और आगे चलें, इसका तो बन गया होगा, क्या लिखा है? कुनीन एज, इट एज, तेस्टेट, और इसका क्या बनेगा? वाटर इस कूल, वाटर इस कूल, आगे बताओ, यहीं लिखना, ठीक है? अट दा बॉट्टम, वाटर is cool at the bottom, वैं, यहीं लिखना, बना लोगे? वाटर is cool at the bottom, वैं, वैं, वाटर इस कूल, और आगे अगला क्या बना लोगे? वॉट इस हार्ड, क्या बनेगा? would is hurt when it is felt तो ये हमारा कौसी पैसे हुआ बढ़ी आसानी से ने कर पाते हम हम options देखकर बना लेंगे क्योंकि हमें वहां लिखने की जुद्ध रड़ी पड़ेगी हमें तो सिर्फ देखना होगा options में अपने आप मिल जाएंगे when felt गलत हो जाएगा when it is felt, when it was felt लिखा होना चाहिए, क्योंकि when के बाद felt लिखा गया ना जाने क्या लिखा गया, grammatically वह गलत होता है when या तो conjunction होता है और या तो conjunction होता है कुछ और होता नहीं, adverb भी होता हो तो अगर वो adverb होगा ना, तो time की बात करता है वो time की यहां कोई बात हो नहीं रही अगर आपने यह अटा दिया, it is अटा दिया when felt में फिर time की बात नहीं हो पाएगी ठीक है, तो पुरा clause लिखा होना चाहिए पुरा clause, या तो relative adverb बनता है या यह conjunction बनता है तो relative adverb भी किस चीश को relate करता है और conjunction पुरा-पुरा sentence जोड़ता है तो when felt गलत हो जाएगा, when eaten गलत हो जाएगा हाँ, when conjunction भी होता है, relative adverb भी होता है ठीक है, relative adverb भी होता हाला कि यह conjunction है क्योंकि मैं relate नहीं कर रहा मैं relate नहीं कर रहा, ठीक है, रफ करता हूँ इसको तो यह quasi-passive, mid-passive ऐसे हो जाएगा कोई भी example आएगा, आप आसानी से कर पाएगे, ठीक है चली आगे चले पैसी में कोई category जो आपने पढ़ी हो, ना हुई हो यह questions कर ली है सारे 200 वहाँ से और 200 वहाँ से handout निकलो फटा-फट सारे handout निकले यहाँ से लाएगा निकले handout साभी ने, साभी के पास है कियें कुछ questions कियें, आप लोग ने कर लिए हैं कुछ doubt जो आप से ना बन रहे हो, ना हो पा रहे हो वी प्लेट होकी और वी प्लेट होकी पेला सिंटेंस दूसरा वी, वी रूड रस्ट रस्ट देखो, यहां everybody लिखा हूँ, यहां लिखा हूँ, दोनों में difference समझना कब यह लिखे जाते हैं, पीछे कब हटा दिये जाते हैं, अगर आप pronounce से, दो बाते हैं, somebody, nobody, anybody तो वैसे हट जाते हैं, बड़ी वाले जो होते हैं, उन्हें लिख भी सकते हैं, जैसे somebody broke the door, the door was broken by somebody भी हो आते हैं, इस बात का ध्यान अकना जब पढ़ोगे तो आपको मिलेंगे, दोनों options नहीं होते हैं, और अगर दोनों options होगे, तो ध्यान देना कहीं कुछ ने कुछ गलत होगा, कहीं door के पहले से article हटा देगा, कभी दा लिखा था तो ए लिख देगा, अगर ध्यान से पढ़ो होगा, we play hockey का मतलब हम hockey कहलते हैं, हम का मतलब कौन, दुनिया जहां में सब hockey कहलते हैं, ऐस दुनिया है, कुछ ही लोग होगे अपनी बात कर रहे होंगे और कह रहे होंगे कि हम hockey खेलते हैं, ये कोई fact नहीं, ये universal fact नहीं है, जबकि इसमें जो आप कह रहे हों, we should respect our elders, ये ब point of time पर नहीं किया ना करते हैं, लेकिए अगर ये लिखा जाएगा, तो पीछे से अगर bias आपने हटा दिया, तो गलत हो जाएगा, यहां लिखना पड़ेगा, क्या मरी बात संब्यारी है कुछ? जेनरल सिनारियो में, bias, by them, by people, by everybody, हटा दिये जाते हैं, लेकिए अगर उन क लिखना mandatory होता है, क्या मरी बात संब्यारी है, अगर मैं कहूं, we helped him, इसमें नहीं हट सकता है, लिखा ही जाएगा, did I make it clear? लेकि, somebody helped him, somebody से कभी fact बनने ही नहीं था, तो somebody हट सकता है, क्योंकि important ही नहीं ना वो तो, दो बाती थी ना, या तो हमारे पास doer का पता ही नहीं है, और या doer उतना important नहीं है, तो somebody तो important ही नहीं, हम अटा सकते हैं और लिख सकते हैं, he was helped, somebody helped him का क्या बनेगा, he was helped, मेरी बात संजारी है, यह we, they कभटेगा, संजारी बात, तब जब वो general sense में आएगा, हम उसे हटा सकते हैं, वो सब के लिए होगा, लेकिन अगर मैं कहूं, they they are making paintings, इसमें they नहीं हट सकता, we नहीं हट सकता, कुछ भी लिखा होगा, नहीं हटेगा, clear ना, यह doer को कभ लिखा जाए, कभ लिखा जाए, यह भी दिख कर देता है, यह दोनों सेंटेंस कैसे थे, जड़ा पैसिव देख लें, मैंने कहा, she was, called, she was called, संटे समझ ना, she was called, क्या लगता है तुम्हें, क्या यह कोई general fact है, नहीं ना, तो जिस तरह से हमने वहाँ हटा दिया था, उस तरह से हम वापस नहीं लेंगे आप, कैसे मैं आपको बता रहा हूँ, यह वी कभटा था, जब general sense था, general sense में भी को हटा सकते हैं न, यह fact तो नहीं है, इसका मतलब यहाँ बाइस नहीं हटाए गया, यहाँ कोई buddy हटाए गया, buddy, somebody, anybody, someone, no one, by us या by people यह नहीं लिखा जाएगा वापस, तो जब हम इसको वापस active बनाएंगे, तो हम नहीं ले लिया somebody, क्या ले लिया, somebody called her, क्या मरी बास न में आई, somebody called her, और मैंने कहा, books are sold, are bought everyday, books are bought everyday, किताबे हर दिन क्या होती है, खरीदी जाती है, books are bought everyday, तो अब इस चीज़ को आप समझोगे, वो specific था, यह general लग रहा है, books are bought everyday, क्या पता इसमें से मैंने क्या हटा रखा है, बायस, और यह वो अस हो सकते हैं, हम सारे ही, भई कभी आप तो कभी मैं तो कभी वो, हम सारे क्या करने हैं, कभी ने कभी, book खरीते हैं, हर दिन book की बिक्री हो रही है, यहां नहीं तो कहीं और हो रही है, हम मतलब human beings, हम मतलब क्या, human beings, हम वापस यह वी ले सकते हैं, कुछ खास लोग हैं जो daily book खरीते हैं, वे daily book खरीते हैं, ऐसा भी हो सकता है, यह by us का meaning भी दे सकता है, और by them का meaning भी दे सकता है, by the students का meaning भी दे सकता है, या by the players का meaning भी दे सकता है, जो यह तो नहीं है, क्या पता किस context में भोला गया है, कि खिलाडी जो हैं हर दिंग किताबे खरीते हैं किसीने देखा होगा और ये बात वो बोलना चाह रहा होगा तो हो सकता है एक मीनिंग इसका ये भी हो सकता आपका निफ्यूज मत हो न सारे नहीं आ जाएंगा एक्जाम में मैं आपको भी बताना चाह रहा हूँ ऐसा के देखा नहीं करता कि दो आंसा निकलना इसके या तो वी आगे ले लेगा वी बाइबुक्स एवरी डेए ये जनरल से नाज़िव बता रहा है वी बाइबुक्स एवरी डे या तो ये आएगा उप्शन में और अगर ये ना आया तो स्पेसिफिक बताने के लिए कुछ भी ले लेगा कुछ भी सम्बडी बाइबुक्स एवरी डे मुझे लिए बता कौन खरीता है माइफ्रेंड बाइबुक्स एवरी डे ये भी हो सकता है कई बार आपको एक ऐसा डूर मिलेगा एक्टिब में जो पैसिफ में कहीं था ही नहीं और हम सोच नहीं सकते वो इसलिए लेता है क्योंकि अगर सेंटेंज जर्नल फैक्ट नहीं है तो हम वी और एवरी बड़ी और पीपल नहीं ले सकते अगर ऐसा है जिस इस वाले में hasSoci was called, तो यहां वी लेना गलत हो जाएगा इसे clear? तो हम subject खुड decide करेंगे कि वापस आकर subject क्या लिया जाएगा उन्हें इसे कोई भी ले सकते है, वी ले सकते है इस वाले में वी आ सकता है, जनरल बन सकता है, और उनमें से कोई भी आ सकता है, मेरा यही कहने का मतलब है कि इन दो टॉपिक्स में, वाइस और नरेशन में, आप सही मत ढूंड़ना, गलत ढूंड़ना, सही बनाने के तरीके, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, लेकि इतने तरीके होते हो पढ़ाएं नहीं जा सकते, एक सेंटेस को कही तरह से एक्टिप ऐसे में किया जाता है, तो बहतर होगा, आप चार ओप्शन में से क्या डूंड़ोगे, जो गलत है वो निकाल देना, गलत कैसा मुझे बता, अगर R bot है, तो वापस जाके या तो V1 बनेगा by या byes, ऐसा option आपको एक ही मिलेगा, इसे जो प्रैक्टिस के questions हैं, उसमें इस सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाती है, हाँ बोलो बोलो, I like looking, test कहिए, हाँ, इसका वीडियो आज पढ़ जाएगा शायद, चलो कोई नहीं, इसको आज में share करूँगा, फिर में डाल दूँगा, I like looking, looking बोलो क्या, at, at the moon at night, looking at the moon na, I like looking, I like looking, at the, आगे, at night, I like it, अब देखो, इसमें ध्हांते समझदा, ये like कौन सी form है, इसका जब पैसे बनेगा, तो is MR लेना पड़ेगा, और third form आएगी, मैं बता दूँ आपको, ये हमारी verb होगी, looking इसका क्या माना जाएगा, तो looking अगर आगे आएगा, looking subject आगे आएगा, तो इस ही तो आएगा, is like, पहले आप ये ढूड़ो कि is like किस में लिखा है, कितने options हैं, देखो, हैं ये options, कितने options हैं is like के, अगर ये तो टिक कर तो वही answer है, तीन options है, अच्छा, अब जब तीन हैं तो फिर दिक्कत है, एक answer नहीं, तीन में से कुछ भी होगा, तो समझेंगे कैसे मैं आपको बता लोकिंग नहीं, लोकिंग अट, और जब अट ले लिया, तो आगे भी बढ़ना पड़ेगा, प्रेपोजिशन क्या करता है, नाउन प्रणान को जोड़ता है, लुक होता देखना, क्या बाद सिफ देखने की हो रही है, उसे देखना पसंद है, तो तो तुम खुदी मताची नहीं पने बाद ऑन प्रणान लेता है, तो आएगा इनीजीचर में, फिर तो ओमने क्या लेन मे मठाएगा, लुकिंग वुकिंग अट धे बून, हुदा उसे रात में देखना पसंद है या चांद रात में देखना पसंद है, इसे लिए मैं इयां पताजशन होगा यहाद रखना at night को अगर आप कहीं यहाँ महा लेगे तो meaning बदल जाएगा और आपको पता ही नीच रहेगा इसलिए मैं कहता हूँ जैसा sentence लिखा हो कोशिच करो वैसा ही जिपका दो आप इस पूरे को उठा कर आगे ले जाओगे looking at the moon at night looking at the moon at night is liked by me looking at the moon at night यह आगे जाकर पूरा नहीं तो गलत हो जाएगा इसलिए भूलो looking at the moon is liked at night by me इसका मतलब हो जाएगा कि चांद को देखना मेरे दौरा रात में ही पसंद किया जाता है और अगर कभी चांद देख जा तो मैं पसंद नहीं करता यह sentence grammatically correct होगा और practically गलत होगा चांद रात में ही दिखता है तुम रात में मुझे देखना अच्छा लगता है दिन में में देखता है तो तुम किस ग्रह में चले जाते हो भाई जहां रात में चांद लिखता है हम रिलाइस ही नहीं करते हम क्या लिख गए सार यहां लिखते है वो भी नहीं गलत हो जाएगा अगर हम चीजों को ऐसे समझे तो मैं एक ट्रिक देता हूँ जो वर्ड जहां प्लेस किये गए है कोशिच करो वहीं प्लेस किये जाए नहीं तो मिल जाएगा looking at the moon is light at night by me आपको कुछ कुछ सुन में आ रहा है looking at the moon चांद को देखना पसंद किया जाता है रात में मेरे द्वारा चिक है तो गलत हो जाएगा चले आगे मैं आपकर रहा हूँ डाउट हो कर रहा है मुझे लग नहीं राभ लूको ने किये हैं डाउट्स हाँ बताए हाँ बोलो हाँ I don't like people telling me what to do एक मैं डाला आपने देखा था वीडियो क्या था वाला वीव नाएएजी वाला देखा कुछ सुन में आया थोड़ा बहुत कुछ को देखा होगा कुछ एग्जामपर्स दिये हैं अब मैं आपको जेरंड और क्या था वह जेरंड और पाटिसिपल के बार हविंग क्या है आइजी फॉर्म है क्या है आइजी फॉर्म है ये क्या क्या बन सकती एक आइजी फॉर्म क्या क्या बन सकती है एक ये बन सकती है और एक है है क्या बन सकती है प्रेजन पार्टिसिपली तो बनता है वर्ब के आइजी फॉर्म प्रेजन पार्टिसिपली यह तीन होते हैं, जब यह बनेगा तो इसके पहले एक helping वग होगी, I'm having dinner ऐसा करके, जनर बनेगा तो यह खुद sentence का subject क्या, और participle मैंने आपको पढ़ा है क्या होते हैं, adjective होते हैं, ठीक है, चली बिल्गुच छीक है आप यहां पर, यहां तक बिल्गुच छीक है, अब ध्या पल कहते हैं, बोलो जी, yes or no, पढ़ाया था, और यह क्या होते हैं, क्या होते हैं, adjective होते हैं, लेकिन एक पते की बात और बता दू, यही having threat from, gerund भी होता है, यह gerund भी होता है, यह बात जब तक आप समझदार नहीं बनोगे, समझोगे नहीं तक समझ में नहीं आएगी, इस बीच में थोड़ा बोड टाइम लगा, एक दो वीडियो मैं भी देखे यूटूब पर, इतने खतनाग वीडियो की, शायद में बच्पन में भी इतना बुरा नहीं था, जब मुझे कुछ भी नहीं आता था, तब भी मैं आसा नहीं था, लेकिन फॉलोवर्स पता आप वो उस तरह की majority को target कर लेते हैं, लोग देख रहे हैं, समझ रहे हैं, उनकी चल रही है, तो मुझे क्या लगता है, कि मेरे आपकी जैसे लोग बहुत कम हैं, अगर आप क्लासों बैटके पढ़ रहो हो, और मैं समझा रहा हूँ और समझ बाते हो, तो हम बहुत ऊपर की जैरंड है, अगर जैरंड है, तो तुम्हें पता sentence में subject या, यह पूरी जिंदगी तुमारी help करेगा, इसे हम active का past बोलते हैं, active voice, active में past होता है, दोनों के example देकर में समझा दूँगा, ठीके, वो telling वाला न, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, telling वाला, telling जो होता है, जैर passive voice, लेकिन having third form क्या होता है, having third form, यह active voice है, कौन सा है, बोलो आप समझ पारो नहीं, समझना तभी मजाएगा, वरना कई लोक मेरी बाते मानती नहीं, मैं समझाना नहीं चाहता, बस मैं कुछ बाते सोच करना बैठ जाता हूँ, क्या answer दूँए इसको, यह समझ पाएगा नही having third form जो लिखा active voice और passive voice नहीं, क्यों passive voice बिना B की form के बनती नहीं, जब तक B की कोई form नहीं आएगी, third form नहीं आएगा, passive नहीं बनेगा, यह किताब और नहीं लिखा हो ता personal observation है, तुम भी करो, passive मत कह देना इसे, यह active gerund है, active, लेकिन याद रखना है, तुम्हें हमेशा past बत ही चल जाएगा, और अगर कोई काम complete हो चुका तो जाहिट सी बात है past है, क्या है, इसे clear, एक बत मैने ही आप से कही थी, कल को कोई पूछले में पहले ही बता देता हूँ, कोई भी non finite verb, sir आपने कहा था, ना subject के बारे में बताती है, ना tense के बारे में बताती है, कई मान भाव टेंस नहीं बताता, अब यह तो वहां गलत थे, यहां गलत, अब कौन समझा है इनको, एक बात बता ना, डॉक्तर के आने के पहले पेशेंट मर गया कौन सा tense है, past है, past है की नहीं है, उसमें भी दो बात है, कौन सा काम पहले हुआ, कौन सा बात में हुगा, तुमारे आने स पहले वह platform पहुच चुका होगा, tense कौन सा है, काम तो दो हो रहे है, इनने कौन समझाए, tense एक ही है, tense में भी तो दो काम हो सकते हैं, एक आगे और एक पीछे, बोलो मरी बात समझा रही है, I remember to meet you tomorrow का मतलब यह होता है, कि मुझे याद में तुमसे मिलूंगा, यह काम बाद म सा बाद में होगा, यह बात वो नहीं समझते, यह जो है na active है और sentence के, sorry, काम के पूरा हो जाने को दिखाएगा past में, यह है passive, पहले मैं यही समझाओं कि past perfect participle कैसे बनता और gerund कैसे बनता, एक example समझ देना, जैसे मैं ने कहा, I am proud of having completed my post graduation, my post graduation, यह पहला example, Satish, तुमने question पूछा था काफी समय पहले, मैं time का wait कर रहा था, जब आउंगा ता बताउंगा, तुमने एक question मुझे फोटो खीज कर भेजा था, कि सर यह साही हैं, गलत हैं, तो कई बार इसलिए सही गलत नहीं कहा पाता कि तुम पता नहीं समझ क्या रहा हूँ, चीज को मैं सही गलत बोल दूँ तुम कहीं और जाके लगा दो, तो समझो जरा मैं आपको बता रहा हूँ, अपने ऐसा ही कुछ पूछा था मुझे, I am proud of having completed my PG, मुझे मेरे post graduation को complete कर लेने पर बड़ा गर्व है, गर्व तो अभी भी है, लेकि पीजी हो गया complete, आर यह बात को समझ में, having completed को ही दूसरे example में बना रहा हूँ, यह पहला है और यह दूसरा है, दूख इस बात का है कि बड़ा छोटा हिस्सा समझदार है यार, पढ़ने वाले बच्चों में few, I must say not a few, few, इस बात का बड़ा दूख है, इसलिए मार्केट में दो तीन ही टीचर हैं जो चल पाते हैं देखो, having completed, having completed my PG, I joined a new company, I joined a company, देखो जी मैं आपको बता दूँ, दोनो ही sentences active voice हैं, किसी में भी बी की form के बाद third form नहीं है, active बोलेंगे, इसलिए clear, अब हम having completed के role को अगर समझ गया है, तो आज के बाद आपको कहां सरब कुछ भी होता है, समझोगे नहीं, किताब हैं नहीं बता पाती हैं आपको, having completed third form यहां भी है, having completed third form यहां भी है, आप बताओ इनमें से कौन सा gerund है और कौन सा perfect participle है, सोचो बताओ और फिर मैं आपको बताता हूँ, परस्वला जेरंड है, कैसे बता, बस, बहुत बड़ी help, बहुत बड़ा clue दिया है मैंने आपको, पहले वाले में अपने preposition के बाद लिखा है, preposition के बाद adjectives नहीं लिखे जाते, noun या, pronoun लिखे जाते, आप teacher को भी बोलत रहो मानेगा नहीं, क्योंकि तुमने पढ़ाई आने वाला word, noun या, pronoun होता है, और यह having completed पूरा noun है, मैं इसको subject भी बना सकता था, वो बड़ा obvious दिखता, वो अपके पले लिखा होता, तो तुम बोल देते, मैं चाहरा थोड़ा tricky समझ लो, इसमें of, preposition of का यह object बना हुआ है, समझनारी बात, इसमें having completed जैरंड है, और दिख अपनी कब join करी, और नहीं तो अब चेक कर लो, having completed, ना किसी preposition का object है, ना किसी verb का subject है, ना किसी verb का object है, बोलो बनी बात समय आ रही है, इस verb का subject क्या है, आए है, इसका object क्या है, इसमें लिखा गया having same word, same words, यहाँ adjective है, यह PPT है, perfect participle, बोलो बात समय आ रही है, clear है, यह perfect participle ह है, और वो हमारा gerund है, past में दिखाने वाला, मन तो कर रहा था मैं आप YouTube पर ऐसे follow video डालूँगा और लोगों को पता ही नहीं होगा, लेकि मुझे क्या लगा, ना ना ऐसे तो चली नहीं पाओगे, वो डालो, जो थोड़ा बहुत पता हो, जो पता ही नहीं हो देखे गई को मैं यसा लगा फिर मैं तो थोड़ा बदलूगा, बात को सीखने को मिलता है, लाइफ में, बात को सीखते है, फैक्त है यह, ये डाल दो थो थो तो उते पर ले उड़ जाने, यारी क्या बढ़ा रहा बड़ा, बढ़ा बढ़ा, इसके बाद ये बढ़ा रहा है, उनको तो telling me what to do, what to do, I do not like people telling me what to do, आप समसकतो like जो अना stative verb होती है, यो कोई कामाम नहीं होता, इसे object मानका गलत कर दोगे आप, आगे लाओ की तो गलत हो जाएगा, इसलिए आप इसे यही रखा रहने हो, I do not like being told, being told what to do, और तुमने जर्नल लिखा था, कोई भी मुझे कुछ भी बताए करने के लिए मुझे उपसंद नहीं है, तो people जर्नल थे न, जर्नल बला हटा दिया मैंने, यह है जर्नल का passive, बी की किसी भी form के साथ अगर third form आजाएगी तो passive माना जाएगा, अगर उसके doer और होता है, doer पहले ना हो, I doer है like का, tell तो नहीं कर रहा, passive हो गया, यह option लिया गया होगा इसमें, ठीक है, यह passive है आई जी का, अगर इसका passive बताऊँ, इसका, यह भी तो passive बनेगा कल को, having been third form लगेंगे, कैसे, have की किसी भी form के साथ आप third form लिखते हैं, और passive के लिए third form लिखते हैं, तो been mean आया, having की वज़े से, और बीतरी जोगला आएगा, वो passive की वज़े से आएगा, solange कर चलोगे, सब बना लोगे, did I make it clear, I am proud of, जैसे मैं बोलू, I am proud of, you having been selected, you having been selected, तो अभी having been selected, जो है na, gerundi है, did I make it clear, मेरी पाँ संजा रही है, और कैसे, प्रपोटिशन के बाद ही लिखा हुए, ठीक है, और passive क्यों है, क्योंकि you select हो नहीं रहा, और मैं भी select हो नहीं रहा, करने वाले का पता नहीं है, बी की third form के बाद, doer अगर पहले नहीं है, तो sentence कैसा होगा, passive wise होगा, ऐसी चीज़े भी exam आती है, ऐसी चीज़े को पढ़ान चलने दो, कोई दिखकत नहीं है, आपको और डाउट था, चले आगे, आफ्टर कम्प्लीटिंग, I am proud of after completing, ऐसा, a second का है, यह वाला, after completing my pgi joint, हाँ, लिख सकते हैं, having third form जो होता है, यह after का ही sense होता है, अगर आपने ऐसा लिखा, after completing, हाँ, लिख सकते हैं, और इस चीज़ को समझ लो, ऐसा क्यों लिख सकते हैं, इसका यह मतलब ना, complete करने के बाद, मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, completing यह gerund बन जाएगा, preposition है, यह gerund बन जाएगा, यह noun हो गया, क्या हो गया, noun के पहले कोई preposition लिखते हैं, उसे क्या बनाते है, adverb, समानता है, क्या बनाते है, लेकिन समानता है बनाते है, 1% adjective कैसे बनता है, अगर मैंने का, he is in the room, he is in the room, यह जो in the room है, इस बार adverb नहीं है, क्योंकि यह non action verb, यह क्वा कॉंपलेमेट एजेक्टिव है, क्या है? तो जब तुम आफटर पॉंपलेटिटिंग लिखोगे, तब भी सेंटेस सही माना जाएगा, और इस केस में, जो यह एजेक्टिव था, यह भी एजेक्टिव ही होगा, स्टेट बता रहा है, having completed मतलब क्या है after completing my PGV correct हो ठीक है चले आगे हम जब शब्दों को जानते हैं तो substitute कर सकते हैं बोलो क्या हाँ हाँ the earth moves around the sun इसका पैसी बनाना है औप्शन से हैं मारे बास तब भी बनाना है तो इसका जब पैसी बनाना है तो तो कई तरह के से तुम एक तो यह बना सकते हो it is said it is believed जब जब अशनी के लगा रहा हूं में इसमें है नहीं कुछ भी मुझे पता ऐसे question जब आते है तो ऐसा ही पैसी बनते है the earth moves around the sun का कोई पैसी बना चाहिए क्योंकि उसमें around आ गया preposition adverb आ गया object नहीं है उसमें कोई तो पैसी बनना नहीं था लेकिन एक्जाम में नो पैसी का option नहीं आता इसको ऐसे बना देते है it is said general बना दिया people say it is said that the sun sorry the earth moves around the sun ऐसा कुछ दिया होगा हाँ हाँ सब में आगे लिए सब में आगे लिखा तो इन्वर्जन नहीं किया यह कह रहे हो हाँ हाँ देखो ऐसा क्या है मैंने बुला तो है लेकिन बात यह ना कि last week अगर आपने आगे लिखा क्या कॉमा लगा उसके बाद नहीं लगा है तो वो इग्णोर कर दी उसने कॉमा लगा होगा होगा होना चीए last week जब option ही चारो हमारे पास ऐसे हैं तो यह मालो तुम यह गलत नहीं सही है अब दूसरी गल्दी ढूणो जब चारो में लास्ट वीक लिखा है तो भे चारो में लिखा हुआ है अब अगल आप लिखेंगे last week a shirt was bought my image मैं फिर चारों बार बार आपसे क्या आपको सही ने ढूंड़ना है सही कई तरह के बनाएगा जनली होना हुआ ही चाहिए था लेकिन आगे लिखेंगे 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 और बताएं के डाउट है रफ कर दूँग अभी आप लोगों ने शायद किया नहीं है पूरा यह क्या कहते है इसको अब तो नहीं कुष्चन अभी आप लोगों ने हैंड़ाओट पूरे नहीं किया है कल कर लो में इनके डॉट्स लोगा तभी आगे बढ़ूँगा एक आत बच्चा वदा किस वालेगा इसका नहीं बनेगा क्यों इसमें आक्शन नहीं है यह एमवब होगी आक्शन नहीं इसका भी बनाओगे न तो having completed my PG I'm proud of my PG having been completed वो गलत हो जाएगा कभी बन पाएगा कभी नहीं बन पाएगा चले आगे गाईस तो कल आप लोग जो है दोनों ही handouts जो है आपके वो conversion वाले और यह दोनों करके आएंगे दोनों के doubts लूँगा तब आगे बढ़ूँगा तब आगे बढ़ूँगा तब मै मिलते नेक्स क्लास में doubts ले आएंगे सारे